स्वागत है आपका Self Study Classes पिस्टुमिच जैन यूटूब चनल में सभी साती आजए और एक बार जदी से वीडियो को लाइक कर दें किस्टार्ड हो चुका है दोस्तो आज का एसेशन और जिन भी सातियों ने Self Study Classes का एप डानलोड नहीं किया है वो नीचे पिले स्टोर में लिंक दी गई है दोस्तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिंक दी गई है आप Self Study Classes का एप जरू डानलोड कर लें ठीक है और दोस्तो ये सेशन आपका रोज इन रंतर रात प्री नौवजे चलता है जिसमें आज हम गद्दे साहित थे हैना गद्दे के विकास से सम्मंदित कुछ प्रशनों पर चर्चा करने वाले हैं अब दोस्तो यहां पर हम आपको बता दें कि Self Study Classes में बहुती बढ़िया कोर्स लांच किया गया है जिन भी सात्यों को नोड्स मंगवाना हिंदी साहित के वो नोड्स भी मंगवा सकते जो क कई पुस्तों का निचोड के नोड्स हैं टॉपिक वाइस हैं क्रमबत हैं दोस्तो इस नंबर पर आपको संपर करना यह नंबर दिया है और यह नोड्स आप अपने घर पर मंगवा सकते हो ठीक है हिंदी साहित के गद्द साहित वाले 3000 mcq वाली बुक भी मंगवा सकते हो ठ काब वसासर के भी हैं और महत्भूर इसमें कथन भी हैं तो जिनको भी मंगवाना हो संपर कर सकते हैं दोस्तों और यह हिंदी साहित के गद्दूर पत्द साहित वाले नोड्स हैं और दोस्तों 700 के 2 नोड्स हैं सास सासो के चउदा सो और दो सुरोपे पोस्ट चार्ड, सोला सुरोपे में आप अपने घर पर मंगवा सकते हो, ठीक है, और ये दोस्तों तीन हजार MCQ की साथ में, अगर तीनों साथ में मंगवाना तो 2100 रोपे पे करके, ये बाई पोस्ट, स्पीट पोस्ट से आप अपने घर पर मंगवा सकते हो, संपर करना है, नीचे नंबर दिया गया है, और जिन भी सातियों ने TGT, PGT में अड़िसर नहीं लिया, वो आज ही दोस्तों TGT, PGT में अड़िसर ले सकते हैं, ठीक है, एप डाउनलोड करना है, और इस कोर्स में मात्र 15 रोपे में 12 महिने के लिए अड़िसर ले सकते हैं, चाहिए TGT, PGT वाले हो, MPTED वाले हो, हैना KBS वाले हैं, ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आज कुछ अभ्यास प्रशनों को हम ले कर आए हैं, ठीक है, यहाँ पर अपन को क्या करना है दोस्तों, प्रैक्टिस करना है, निम्न मैंसे किस गत्यकृति का निर्माण, फोर्ट विलियम कॉलेज में हुआ, यह question पूछा गया है, तो बताए किस का गत्यकृति का निर्माण हुआ है, फोर्ट विलियम कॉलेज की बात आई है, तो फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कब हुई थी, यह भी आपको बताना है, ठीक है, दोनों चीज़ें आपको बताना है, तो यहाँ पर आपसे question पूछा गया है, किस गत्यकृति का निर्माण होर्ट विलियम कॉलेज में हुआ, चैन कर लो और एक बार share कर दो, रोज रात त्री नोवजे इस किलास से आपको जुड़ना है दोस्तों सभी सातियों को, ठीक है, तो किस गत्यकृति का नि पराण गलत, उत्तर क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा नासी केतो पाख्यान, नासी केतो पाख्यान की रचनाकार कौन है, ये भी बताइए, और फिर्ट बिलियम कॉलेज की स्तापना कब हुई थी, तो अठाराशो में हुई थी, अठाराशो इस भी में, है ना, नासी क भी आपको बताना है जल्दी से बताए कौन सी रचना ललू लाल की नहीं है दो नंबर का क्वोस्चन है सुरेंडर जी पिरमोध जी आर्ती गौर जी तो कौन सी रचना दोस्तो ललू लाल जी की नहीं है नासी के तो पाक्यान की रचनाकार सदल मिस्र बताया आपने बिलकुस सही बताया बहुत बढ़िया ठीक है तो ललू लाल जी की रचना देखो सिंगासन बतीसी के ललू लाल जी की है रचना बैताल पच्चीसी भी है दोस्तो ठीक लेकों का संबंद फोट बिलियम कॉलेज से था, तीन नमबर का कॉस्चन है, किन कभियों का, दोस्तों किन लेकों का संबंद था, ये तीन नमबर के कॉस्चन में सभी को बताना है, जन्दी से चैन करिये, रीता जी, बहुती बढ़िया कॉस्चन है, सभी लोगों को आंसर चै ललू लाल जी और सदल मिस्तर जी का जी नमबर ललू लाल और सदल मिस्तर का जो संबन्द था वो फोट विलियम कॉलेज से था ठीक है तो आपका जो डी है वो बिल्कु सही है डी नमबर आपका राइट आंसर है ललू लाल द्वारा रचित नहीं है क्या नहीं है रचत कंचंजी दीता जी पायल रानी जी बताईए जद्दी से चार का उत्तर बतना है लल्लू लाल जी द्वारा रचत नहीं है क्या सिंगाशनБदतिस ही है शकुंतला नाटक की रचना भी नोने की थी प्रेम सागर की रचना भी नोने की है लेकिन चार का उत्तर वतना है किन का उत्तर है चंद्रावती D. नंबर D. नंबर अपन को याद रठेना दोस्तो ये रचना लल्लू लाल जी की नहीं है दी आपका राइट आंसर है दी जिनोंने बताया चंद्रावती वो बिल्कुस आंदर आंसर है शेयर कर दो एक बार जदी से पाच नंबर का क्वेशन है गत्य साहित अपन पढ़ रहे हैं दोस्तों शबी सात्यों को पढ़ना है रेगूलर अध्यन करना है तो यहां पर कॉस्चन दिया है फोर्ट बिलियम कॉलेज की स्थापना कब हुई फोर्ट बिलियम कॉलेज की स्थापना कब हुई ऐसा कॉस्चन आया है और लगबग शबी लोगों को पता है कि सर्फोर्ट बिलियम कोलेज की जो स्ठापना हुई थी वो कब हुई थी विजय जी, लाइक कर दो जिन भी सातियों कोई अड्वीसर लेना है वो मातर 15 सुरोपे में 12 महिने के लिए अड्वीसर ले सकते हैं दोस्तों ठीक है तो पोड़ बिलियम कॉलेज की स्थापना हुईती काव 18.00 ECB में ये नमबर आपका बिल्को सही है ये नमबर ठीक है वेरी गुड इसकी स्थापना किसने की थी ये भी आप बता दे जल्दी से उसके वाद सुक सागर की रिचना कार कौन है ये क्वश्चन पूजा गया है लल्लू लाल जी सदल मिस्त्रे बाबु हरिस चंदिया पर मुंसी सदा सुकलाल नियाज सुनीत जी बताइए परविंदर जी बिजय गुपता रादिका जी सभी को बताना है छे नमबर का सांदर कौस्चन है नामबार सिंग जी आरूसी जी चेन करिए सुक सागर के रचना कार कौन है तो आपको पता है कि सर मुंसी सदा सुकलाल नियाज यानि कि डी नमबर आपक सही है राइट आंसर है नेक्स्ट कौस्चन की और हम बढ़ेंगे जब तक एक बार सेर जरू कर देना शबी साती लाल चंदरीका लाल चंदरीका की रचना कार बताइए लाल चंदरीका बताइए साथ नमबर का कौस्चन है लाल चंदरीका कि किसकी टीका मानी जाती है लाल सातियों को एडवीसर लेना है वो सभी साती ले सकते अभी दोस्तों नया बैद चालू हुआ है हिंदी भासा का चेप्टर चल रहा है हिंदी भासा का चेप्टर चलना और आपको टॉपिक वाइज बिलको तैयारी करवाई जाएगी बहाँ पर ठीक है तो लाल चंद्रिका की रचनाकार कौन है उत्तर है लल्लू डाल कि किसकी टीका मानी जाती है लाल चंद्रिका बताइए राइट आंसर बताना है और यहाँ पर आपका उत्तर है बहुत बढ़िया कुमोद सिंगल जी ने बताया है कि सर यह जो लाल चंद्रिका है कि टीका है और यह टीका किसकी है यह बताया है बिहारी सथ़सय ठीक है बहुत बढ़क नमबर का बहुत ही बढ़िया question है अधर नमबर का बहुत ही बढ़िया question है संजु जी बताइए मिस्तर बढ़कोन ने किसे हिंदी का प्रदम गध्द लेकक माना है और ऐसे सभी साती self study classes इस एप की लिंक दी है दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में उपर देखेंगे तो वो लिंक दी है सेल्प स्टडी किलासेस एप की मनुझ गुपता जी तो इस एप को आप डाउनलोड कर सकते हैं health, study, classes, ये आपको practice set भी हैं, बिलकुल practice set हैं, है ना, recorded course भी है, live class भी हैं दोस्तों, है ना, तो मिस्टर बंदु आने किसे हिंदी का प्रितम गद्देले का माना है, आठ नंबर का question है, शबी का उत्तर है, ब, यानि की गोरकनात, गोरकनाथ आपका बिलकुल शही है ठीक है गोरकनाथ आपका राइट आंसर सही हो जाएगा मिश्रबंदु ने किसे हिंदी का प्रतम गद्द लेखक माना एक क्वेस्चन पूछा गया और आपने सही उत्तर बताया कि सर गोरकनाथ को है ना जो की नाथ संपरदाय के प्रबर् स्क्रीन पर है शबी लोग बताये और चैन कर दीजे सीर भी कर दें दोस्तो तो और अच्छा रहेगा यहाँ पर प्रेम सागर के लेखक कौन है इसके बाद नौपैतालिस पर टिर्की गुरु यूटूब चैनल पर एक किलास आती है आप सभी सातियों के लिए नौपैतालि इस पर वो किलास भी आप सभी को देखना है प्रेम सागर के रचनाकार कौन है प्रेम सागर के लेखक कौन है इंसाल लाखा है सदल मिस्र है ललू लाल है बाल कशन भट है प्रेम सागर के रचनाकार कौन है जन्दी से बताये प्रेम सागर पुरिसर प्रेम के सागर ने कुंद पड़े ठीक है कुंद पड़े इस प्रकार से याद कर ले ना स्जी नंबर ठीक है नेक्स्ट कॉस्चन है आपका वोड विलियम कॉलेज के किस सिख्छक के मात्यम से हिंदी भासा की पाठ पुस्तकों का प्रकासन आरंब हुआ तो बताईए किस के मात्यम से हुआ ये चार विकल्प आपके सामने हैं लाइक तो कर दो पटाक से सभी साती ये लाइक करिये जदी से तो बताओ किस के मात्यम से हिंदी पुस्तकों का प्रकासन चालू गुआ था किरण चौदरी भावना जी लाड मेकाले या फिर किस के मात्यम से तो शबी लोग क्या बता रहे है है ना कि अपना उत्तर है गिल क्राइस्ट गिल क्राइस्ट यानि कि जो डी नंबर है आपका डी नंबर बिलको सही है गिल क्राइस्ट आपका राइट आंसर है बहुत बढ़िया अध्यात्म रामायन का खड़ी बोडी में रूपांतरन फोड बिलियम कॉलेज से संबंद कि रचनाकार ने किया था अध्यात्म रामायन का खडी वोडी में रूपान्तरन पूछन पूछा गया ग्यारा नमबर का सांदार क्वेस्टन है अध्यात्म रामाईन का खड़ी वोडी में रूपांतरण किस ने किया था नीता कुमारी जी और ग्यारा नमबर के प्रशन में आपका उत्तर है सदल मिस्टर सदल मिस्र यानि कि आपका जो ये डी नंबर है सदल मिस्र आपका राइट है अध्यात्म रावान का खड़ी बोली में दोस्तों रूपांतरन किया था सदल मिस्र ने सांदार कोश्चन बहुत बढ़िया हिंद हिंदू हिंदी सब्दे का प्रियोक सरप्रतम किस ने किया हिंद हिंदू और हिंदी सब्द का बारा का उत्तर दो बिकल्प हैं आरियों ने कीसाईयों ने या पिर दोस्तों आपके बिकल्प में दो और बिकल्प आपको से यहाँ पर मिल जाएंगे दो बिकल्प है यहूदियों ने या फिर मुशलमानों ने हिंद, हिंदू, और दोस्तों बताए किसने सबसे पहले प्रियोग किया था बारा नंबर के क्वेश्चन में आरेयों ने या फिर मुशलमानों ने जेन करो एक कोस्चन है आपके तो आपका सही उत्तर है अकांचा गुपता जी की सबसे पहले हिंद हिंदू की सब्दों का प्रियोग कियाता दोस्तों किसने मुशल मानों ने तब आपका राइट आंसर डी नमबर बिल्कु सही है डी नमबर जिनों ने भी बता है वो बिल्कु सही है अंगला कोस्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है कि ब्रजभासा गत्य का आरंबिक रूप मिलता है किस सती में मिलता है ब्रजभासा ब्रजभासा गत्य का आरंबिक रू 12 सती से शत्रवी सती से या पिर 11 सती से ब्रजबहसा जिसका अन्नाम है पिंगल अपन को याद रखे ना और 13 का उत्तर है किसर 14 सती से आरंभिक रूप इसका मिलता है 14 सती ये नंबर आपका विल्कु सही है ठीक है नेक्स्ट है खडी बोडी में רचित, चंद चंद वर्नन की महीमा, नामक गद़ पुस्तक की रचित को उन है, चंद चंद वर्नन की महीमा, इस पुस्तक की रचना कार कोँ है, यह रचना किसकी है, अनुझी निदिदुबे जी, Self Study Classes का एप डाउनलोड कर ले नीचे comment box में लिंक दी है आप उपर देखेंगे तो नीले color में दोस्तों आपको एक लिंक देख रही होगी है ना उस लिंक से आप Self Study Classes के एप को डाउनलोड कर सकते हो है ना और जिनको एडवीशन लेना है वो मात्र 15 रोपे में एडवीशन भी ले सकते हो ठीक है तो खड़ी बोडी में रचेत चंद चंद बरनन की महिमा नामा गद्ध पुस्तक के लेका कोन है चवदा का उत्तर बताना है चवदा नंबर में शबी लोग बता रहेगी सर वो है कभी गंग या फिर गंग कभी यानि की बी नंबर आपका बिलकुस है ठीक है उले चंद चंद वर्नन की महिमा है ना गंगे गंगा पर कभी बता रहे थे गंग कभी बता रहे थे ऐसे भी याद कर सकते हो नाबादास क्रती अस्ट्याम नामक पुस्तक में किसकी दिन चर्या का वर्नन है पंद्रा में अस्ट्याम नामक पुस्तक में किसकी दिन चर्या का वर्णन है क्रश्न की विश्णू की ब्रह्मा या फिर राम की दिन चर्या नागेंदर जी सुनीता बर्मा जी चैन करिये जदी से नाभादास की करती अस्टियाम नामग उस तक में किसके दिन चर्या का बरनन है पंद्रा कोस्चन नमबर 15 और 15 में शभी लोग आंसर बता रहे कि सर वो है राम की दिन चर्या अस्टियाम में ठीक है नेक्स्ट है उर्दू साहित की प्रतम गद्यकरती मानी जाती है उर्दू साहित की उर्दू साहित की कौनसी मानी जाती है सोला में उर्दू साहित की प्रतम गद्यकरती कौनसी मानी जाती है तनु जी, आनंद जी सभी लोग बताईए जन्दी से कुर्दू साहित की प्रितम गत्य किर्थी 9.45 से टिर्की गुरु यूटूब चैनल पर आपको किलास रोज रोज मिलेगी दोस्तों तिर्की गुरु यूटूब चैनल पर आपको साथ 15 से मिलेगी ठीक है, और सुबे 10 बजे किलास मिलेगी तिर्की गुरु यूटूब चैनल पर रात 3, 945, रात 3, 7.15 और सुबे 10 बजे से एक किलास है आपको देखना है दोस्तों ठीक है वो और सेल्फ इस्टड़ी पे सुभे साड़े नो वजे मिलती है आपको है ना इसको याद करें तो उर्दू सायत की प्रतम गद्य कृति मानी जाती है कौनसी मानी जाती है तिला वतुल वजूद है यानि कि आपका जो सोला नंबर का उत्तर है वो सोला नंबर में सब्रस आपका सही है दोस्तों सब्रस राइट अंसर है ठीक है कुबला ए माला कथा कि किस की करती है सत्रा का उत्तर है कुबला ए माला कथा मुलाबजी बिल्कु सही है ममता जी कुबला ए माला कथा किस की करती है वो ध्योतन सूरी की है है ना या पर स्वांपरफ सूरी की सा 17 नमबर का कॉस्चन है 17 नमबर की कॉस्चन में लगबग सभी को पता है उद्योतन सूरी की किर्ती है कोबला ए माला कथा ये नमबर आपका बिल्कु सही है आचार सुकल के अनुसार प्रज भासा गत्य का सरप्रतम प्रियोग किस ने किया अठारा में प्रज भासा गत्य का सरप्रतम प्रियोग किस ने किया प्रज भासा गत्य का सिद्धों ने जैनों ने गोरक पंती योगियों ने या फिर आलवारों ने किस ने किया है अठारा नंबर का प्रस्ण है शबी लोग चैन करिए आचार सुकली के अनुसार ब्रजभासा गत्य का सरप्रतम प्रियोग किस ने किया है आचार सुकली के अनुसार अठारा नंबर का कॉस्चन है और अठारा नंबर का कॉस्चन है गोरक पन्ती योगियों ने गुरक पंती योगियों ने किया है ब्रजभासा गत्य का सबसे पहले प्रियोग हैना किस की अनुसार रामचन सुगली जी की अनुसार तो उत्तर आपका कहा जाएगा सी नंबर की ओर जाएगा बिलको सही है खड़ी बोड़ी गत्य में रचित पंचाग हैना पंचाग दर्सन नामग जोतिस गरंद की रचना की खड़ी बोड़ी गत्य में किसने की नया क्वेश्चन है बहुती बड़ी या क्वेश्चन है दो मैंसे बता दो पंचांग दर्सन नामाग जोतिस गरंत है जोतिस गरंत की रचना किसने की है किसने की है उन्नीस नंबर का क्वेस्चन है और जदी से बताईए दीपक गिरी जी जदी से बताओ परविंदर जी अनीता जी सुनीता जी पंचांग दर्सन के जोतिस गरंत है पुरे मतुरा नात स पन्चांग दर्सन के खड़ी बोडी गत्त में रचित रचना थे पन्चांग दर्सन हैं ना किसकी मत्रुआनात सुक्ल है ठीक है लाइक कर दो सबी साती दोस्तो रोज रात त्री नौबजे किलास आती है सबी सात्यों के लिए बढ़िया प्रैक्टेस नैना इक वस्टेनों पर अपन प्रेक्टिस करते हैं ठीक है अंगला कोस्चन यहाँ पर है सदल मिस्तर कहां के निवासी थे 20 नंबर में सदल मिस्तर कहां के निवासी थे आरा बिहार के पटियाला आगरा या फिर नई दिल्ली के सदल मिस्तर कहां के निवासी थे 20 नंबर का कॉस्चन है सदल मिस्तर कहां के निवासी थे ममता जी चैन करना है सदल मिस्तर कहां के निवासी थे पटेयाला के थे क्या आगरा या फिर आरा विहार के सदल मिस्तर और बंदरा जी ने बिल्कुर राइट अंसर लगाया कि सर सदल मिस्तर जो थे आरा के थे, आरा वेहार के, आरा वेहार, ठीक है, सदल मिस्र आरा वेहार के थे, ठीक है, बहुत बढ़िया, नेक्स्ट है, मेरा जुल आसकीन, मेरा जुल आसकीन, इसके लेखा कौन है, मेरा जुल आसकीन के लेखा कौन है, मेरा जुल आसकीन, 21 नमबर में निधी दुबेजी चेन करिए Self Study Classes का एप डाउनलूट कर लिजे सभी साती 9.45 पर टिर्की गुरु यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना सभी साती बेल आइकन को दबा देना ताकि इन्फॉर्मेशन बिलती रहे मेरा जुल आसकीन के ले का कौन है 21 नमबर का क्वोस्चन है अपन को याद रखे ना इनकी रचना है मेरा जुल आसकीन तो ख्वाजा बंदा बंदा बोले आसकीन है ना अपन को याद रखे ने आसकीन ठीक है बंदा ख्वाजा बंदा नेवाज हैं गया सुद्राज ठीक है बहुत बढ़िया इतिहास तिमिर नासक इतिहास तिमिर नासक इतिहास तिमिर नासक बताना अनीता सरोच जी इसके रचनाकार बताना है और सबी लोग बताएंगे इतिहास तिमिर नासक इसके रचनाकार राजा से उपर सा सितारे हिंद, राजा लक्षमन से हैं, राजा सदल मिस्तर या फिर लल्लू लाल चेंड करिए इतिहास तिमिर नासक इतिहास तिमिर नासक बाइस नंबर का क्वेस्चन है बाइस नंबर के क्वेस्चन में शबी लोगों को आइसर बताना है इतिहास तिमिर नासक सभी का आइसराय की राजा स्यो परसास सितारे हिंद सितारे है ना तो सितारे क्या होते हैं सित सितारे तिमिर नासक होते हैं राजा से उपर साथ सितारे हिंदी की रचना इतिहास तिमिर नासक ठीक है खुसरों की खालिक बारी में भासा के लिए किस सब्द का प्रियोग किया गया खुसरों की खालिक बारी में भासा के लिए बताना है भासा के लिए किस सब्द का प्रियो तो खाले के बारी में भासा के लिए किस सब्द का प्र醉क किया गया? ये Q49 बताना है और आपका राइट आंसर है किसर वो किया गया हिंदी भी अपन को याद रख perpendicular या ठीक है ये भासा के लिए हिंदी भी सब्दे का प्रयोग किया गया ये नमबर आपका बिल्कों सही है ठीक है नेक्स्ट है राजस्तानी गत्य का सुत्रपात कब हुआ 24 में राजस्तानी गत्य का सुत्रपात कब हुआ 12 सताप्दी से 10 सताप्दी से 13 सताप्दी से या फिर 9 सता चौबीस नंबर का बहुत इच्छा क्वेश्चन है राजस्थानी गत्र का सुत्रपाद बताना एकरण चोदरी जी रीना तिवारी जी सबी लोगों का इंसल आरा है कि सर राजस्थानी गत्र का सुत्रपाद इसकी बात करोगे तो वो हुआ है दस्वी सताब्दी से दस्वी स सताप्दी से रायस्तानी गद्द का सुत्रपात हुगा नेक्स्ट आचार सुकल ने खड़ी बोड़ी की प्रतम रचना किसे माना है बहुत अच्छा क्वेस्चन है खड़ी बोड़ी की प्रतम रचना किसे माना है आचार रामचन सुकल ने सरिता जी आस्ता सिंग जी चैन करि जिन भी साथियों को Self Study Classes में 80-20 सल लेना अभी मौका है 15 शॉमें 12 महीने के लिए आपे 80-25 सल ले सकते हैं 15 सो में 12 महीने इतना सस्ता कोर्ष है है ना सभी के लिए हैं दोस्तों सभी साथियों के लिए 15 में 12 महीने के लिए जिनको नोट्स मेंगाना है 3,000 MCQ की बुक 599 में घद्र पद्दे साहित की दोस्तों जो बुक है, जो आपके नोट्स है वो 16 सों में पोश्ट 4 साहित और अगर 3,000 MCQ गद्र पद्दे साहित 3ो मंगवाना चाहते हैं तो आप 21 रोपे में दोस्तों घर बैठे, पोश्ट 4 साहित मंगवा सकते हैं जो की गंग का भी की है दौलत राम जैन दौरा लिकित गद्दी की पुस्तक है कौन सी है। तो कौनसी है, शबी लोग बताएंगे, 26 नममर का question है और वो कौनसी है, सेबक चरित्र कौनसी है दोस्तों सेबक चरित्र थीक है, यह पुस्तक है गद्ड की, लेके गद्ड की पुस्तक कौनसी है, सेबक चरित्र यानि कि आपका C नंबर दौलत राम जैन द्वारा रिखे थे गत्त की पूची है C नंबर आपका बिलकु सही है ठीक है अंगले question के और हम बढ़ेंगे अंगला question है आपके द्वारा रानी केतिकी की कहानी इसके लेका कुण रानी केतिकी की कहानी लगबख सभी को पता है चेन करो जद्धी से फटाक से प्रीति कुमारी जी रानी केतिकी की कहानी बुरिसर रानी केतिकी की कहानी आदर्स जी राजी उरेखा जी पताइए जेल्प स्टेडी किलासे इसका एप डाउनलोड करो उपर लिंक दी है सभी सातियों को 9.45 पर 9.45 पर किलास करना है आपको काई की दोस्तों है ना टिरकीगुरू यूटूब चैनल पर टिरकीगुरू ठीक है रानी केतिकी की कहानी इनसा अल्लाखा ने सुनी वोले रानी केतिकी की कहानी ठीक है वासायोग बसेस्ट प्रेम सागर या फिर नासी के तो पाक्ष्यान यानि की 28 नंबर का क्वेश्चन है 28 नंबर के क्वेश्चन में शबी साती बताएंगे यह ना निखरे हुए खड़ी बोडी गत्दी की पहली रचना रीना जी क्या उत्तर लगाओ गया खड़ी बोडी गत हुए खड़ी बोरी गद्दी की पहले रचना है आपका उत्तर सी नंबर आपका सही है थापका किसकी कथा वरनित है, कथा वरनित है, स्रीमद भागवत पंचम इसकंद, स्रीमद भागवत नवा मिसकंद, स्रीमद भागवत दसा मिसकंद, या फिर स्रीमद भागवत चतोर्त इसकंद, प्रेम सागर में किसकी कथा वरनित है, तो राइट आंसर आपको चैन करना है चैन करिए शबी लोग बताइए प्रेम सागर में किसकी कथा वरनित है राइट आंसर सभी का स्रीमत भागवत दसमिसकंद यानि कि C आपका बिल्कुश है प्रेम सागर में वासा मुंसी के रूप में पहली निक्ति किसकी हुई थी पहली निक्ति बताना है बहले निक्ति किसकी हुई थी जल्दी से पोड़ विडियम कॉलेज में भासा मुंसी के पतपर भासा मुंसी के पतपर बताए तीस का उत्तर पोड़ तीस नमबर में उत्तर है कि सर लल्लू लाल जी की निक्ति हुई थी भासा मुंसी के पतपर ठीक है नेक्स्ट है संस्कृत प्रेश की स्थापना किसने की 31 नमबर में संस्कृत प्रेश की स्थापना किसने की इंसाल्ला का संस्कृत प्रेश की स्थापना किसने की संस्कृत प्रेश राइट आंसर चैन करना है और सभी लोग बता रहे कि सर संस्कृत प्रेश की स्थापना किसने की थी इंसालला का जान गिलकराई शदल मिस्री या फिर ललू लाल जी ने संस्कृत प्रेश की और संस्कृत प्रेश की यानि की 30 नंबर का क्वेश्चन है सभी का उत्तर है D, क्याने कि लल्लू लाल जी ने संस्कृत प्रेश की स्ताफना की थी दोस्तों D नमबर आपका बिल्कु सांदार क्वेश्चन है Next है ब्रजभासा गत्य की पुस्तक स्रंगार रसमंडन स्रंगार रसमंडन की रचनाकार कोन है? बत्तिसमें सुसमा जी 32 नमबर का उत्तर बताना है 32 का राइट आंसर आपका क्या जा रहा है ब्रज भासा गत्य की पुष्टक स्रंगार रस मंडन किसकी रचनाकार कौन है 32 नमबर में सभी सात्यों ने उत्तर लगाया कि सर स्रंगार रस मंडन स्रंगार रस कर दिया किसने बैठे बैठे स्रंगार रस कर दिया स्रंगार का रस किसने कर दिया बिठलना आदिकालीन गद्दी की रचना नहीं है कौन सी नहीं है 33 नमबर में आदिकालीन गद्दी की रच के साथ ठीक है आदि कालिन गत्ति की रचना नहीं है तो कौनसी नहीं है तेटीस नंबर का क्वेस्चन है तेटीस नंबर की क्वेस्चन में शभी साती बताएंगे आदी कालिन गत्ती की रचना देखो उक्ती बेक्ती प्रक्रण है बरन रतना का रहे लेकिन कीर्टी लता नहीं है कीर्टी लता आदी कालिन गत्ती की रचना नहीं है गत्ती की नहीं है तो आपका जो C नंबर है 33 में वो बिल्कुल सही है 33 में C नंबर रानी केतकी की कहानी किस सेली में लिखी गई 34 में रानी केतकी की कहानी किस सेली में दोस्तों बताए किस सेली में लिखी गई है 34 का उत्तर आपको बताना है 34 में आपका उत्तर है कि सर रानी केतकी की जो कहानी है वो किस सेली में लिखी गई 34 में फुत्तर है हाथ स्यात्मक सहली में यानि कि आपका जो B नमबर है हाथ स्यात्मक सहली ये बिलकुस ही आज़तर है ठीक है अंगले question क्यों जाएंगे वीडियो को सभी साती like share जरूर कर देना ठीक है अंगला question यहाँ पर है नासी के तो पाख्यान का दूसरा नाम है तो क्या है 35 नमबर में नासी के तो पाख्यान का दूसरा नाम क्या है निसा जी आस्ता जी share कर दिया करो दोस्तों एक बार जदी जदी से ठीक है नासी के तो पाख्यान का दूसरा नाम बताना है उदाइभान चरित है चंद्रावती है दौनों या फिर इंड में से कोई नहीं है 35 नमबर में और नासी केतु पाख्यान का जो दूसरा नाम है यानि कि 35 में 35 में आपको बताना है और आपका उत्तर है कि सर वो है नासी केतु पाख्यान का क्या नाम है नासी केतु पाख्यान जिसके रिचनकार सदल मिस्र मान जाते हैं किसका दूसरा नाम है चंद्रावती यानि कि आपका जो बी नमबर है चंद्रावती आपका बिल्कु सही आंसर है Next है सदल मिस्र की भासा की विसेशता क्या है सदल मिस्र की भासा की विसेशता वताना है पूर्वी पन है, पुर्दू की प्रमुकता है, सहजेबं प्रवाह मई भासा है या फिर किस्सा गोई है, नीचे दोस्तों कमेंट बॉक्स में आपको एक लिंक देख रही होगी, वो लिंक है सेल्प स्टडी किलासे से अपकी, सभी साती डाउनलूट कर लेना, सदल मिस्र की भासा की विसेस्ता क्या है, 36 नंबर का क्वोस्चन है, 36 नंबर में पुरापका उत्तर है, कि सदल मिस्र की भासा की विसेस्ता है, क्या है? पूर्वी पन है क्या? क्या फिर पूर्दू की प्रमुक्ता सहय जेबं प्रभाई में भासा है बताइए तो आपका उत्तर है किसरे पूर्भी पन इसकी विशेष्टा पूर्भी पन है ना तो आपका जो का नंबर है इसमें का नंबर लगा दो ये नमबर पूर्वीपन एक विसेश्ता मानी जाती है इनकी गिलक्राइस्ट के बाद फोर्ट विलियम कॉलेज के हिंदुस्तानी विभाग के अध्यक्ष के रूप में कैप्टन विलियम प्राइस की निउक्ती कब होई बहुत अच्छा क्वोस्चन है गिलक्राइस्ट के बाद फोर्ट विलियम कॉलेज के हिंदुस्तानी विभाग के अध्यक्ष के रूप में कैप्टन विलियम प्राइस की निउक्ती कब होई एक बहुत अच्छा क्वोस्चन 37 नमबर के क्वोस्चन में तो आपको पता है, 1800 ESP में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना हुई थी दोस्तो ठीक है उसके बाद के अप्टन विलियम प्राइस की जो निउक्ती हुई थी वो हुई थी कब अभा अथारा सो अथारा सो चौवीस ESP में कब हुई थी 1824 में किसकी Captain William Price की निउक्ती हुई थी ठीक है तो आपका जो C number है वो बिल्कुल सही answer है ठीक है आरफन प्रेश आरफन प्रेश की स्थापना कहां हुई आरफन प्रेश नीतू सिंग बिनीता जी आरफन प्रेश की स्थापना कहां पर हुई थी 38 नंबर का question है आरफन प्रेश इसकी स्थापना कहां पर हुई थी 38 नंबर का उत्तर राइट अंसर है औरफन प्रेश मिर्जापुर कहा पर उती मिर्जापुर में और मिर्जापुर में कौनसी बोली बोली जाती है बोली सर भोजपुरी कौनसी भोजपुरी मिर्जापुर में है ना औरफन प्रेश किस्ता अपना मिर्जापुर किसने कहा कि व्याकरण की सुत्तिता और भासा की सफाई की प्रवर्तक दुवेदी जी ही थे गद्धी की भासा पर दुवेदी जी के इस सुभ प्रभाव का इसमरण जब तक भासा के लिए सुत्तिता आवस्तक समझी जाएगी तब तक बना रहेगा कि किसने कहा था अच्छे से पढ़ लो कि किसने कहा कि ब्याकरण की सुद्धिता और भासा की सफाई की प्रवर्तक दुबेदी जी ही थे ये गतन बताना किसका है 49 नंबर में 49 नंबर का question है कि गतन किसका है पताईए ब्याकरण की सुद्धिता है ना और दोस्तों कहा गया कि भासा के लिए सुद्धिता आवस्तक समझी जाएगी जब तक है ना जब तक दोस्तों इनका क्या है ना किस्मरण बना रहेगा इस प्रकार से ये जो कहा है ये कहा है किसने आचार सुगल जी ने आचार सुगल जी ने सी नमबर आपका बिल्कु सही है खीक है जिन भी सात्यों के अड़िसर लेना है अभी ले सकते हो दोस्तों अभी अभी विश्त्रित अध्यन में पैड क्लास में साहित उध्यान जी नया बैच चाड़ हुआ है अभी हिंदी भासा का चेप्टर चला है सबसे पहला जिसको हम विश्त्रित पढ़ा रहा है पूर छाली बोडी राजा लक्षमण सेहं जनदी से बताई ये प्रयांका उपाध्याजी चैन करिये excel कर préc Argent कर हिए जो राजा लक्षमन सें थे किस भासा के पक्षकार थे संस्कृत निस्ट हिंदी के संस्कृत निस्ट हिंदी के पक्षकार थे ये कौन राजा लक्षमन सें किनों ने एक पत्र निकाला था प्रजा हित्यसी ठीक है सबी को बता भी होगा अंगला कोस्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है जब तक सभी साती लाइक करो हिंदी गद्य के विकास में सरवादिक योगदान है तो किसका है हिंदी गद्य के विकास में सरवादिक योगदान किसका है रजन जी बताइए सरीता जी राजरानी डाक्तर नीता जी बताइए 41 नंबर के क्वेस्चन में 41 का सही उत्तर हिंदी गद्य के विकास में सरवादिक योगदान किसका है ये बताइए तो उत्तर है कि सर 41 में आर समाज आर समाज का योगदान, हिंदी गत्य के विकास में सरबादी के योगदान किसका है, आर समाज का है, वी नमबर आपका बिल्कु सही है, हिंदी गत्य का प्राचीनतम रूप किस भासा के रूप में मिलता है, रायस्तानी भासा के रूप में, मराथी भासा के रूप में, भासा के रूप में मिलता है 42 का उत्तर है सभी साती लाइक तो कर देना और आपका उत्तर है किसर हिंदी गत्य का जो प्राचींतम रूप मिलता है वो मिलता है किस भासा के रूप में राजिस्थानी भासा के रूप में ठीक है तो आपका ये नंबर बिल्को सही है तेरणी जी वीरेंद्र जी के नमबर आज्थानी वासा के रूप में अभियान सकुंतलम है ना खड़ी बोनी हिंदी में अनुबाद किस ने किया अभियान सकुंतलम का खड़ी बोनी हिंदी में अनुबाद किस ने किया 43 का उत्तर सेयर कर दो और 495 पर टिर्की गुरू यूटूब चैनल पर किलास आने वाली दोस्तों सभी लोग टिर्की गुरू यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है न 945 पर किलास आएगी जिसमें भक्तिकाल की किलास आएगी दोस्तों अभिज्यान सकुंतलम खड़िवोरी हिंदी में अडुबात किस ने किया है 43 का उत्तर चैन करना है सभी का उत्तर एकिसर वो किया है राजा लक्ष्मन सेहने ये नंबर आपका सही है माधाव बिलास की रचना कार कौन है माधाव बिलास 44 नंबर का कॉस्चन है सेल्फ इस्टडी क्लासेस का सभी साती एप डाउनलोड करें जिनको एडवीसर लेना है एडवीसर ले सकते हैं जिनको नोट्स मंगवाना हिंदी साइथ के नोट्स भी मंगवा सकते हैं पीटेट बाले, टीजिटी, पीजिटी, के वीएस बाले सभी साथी मंगवा सकते हैं दोस्तों माधाव बिलास की रचना कार कौन है 44 का एक सांदर कोस्चन पूछा गया है और आपका उत्तर है का नंबर यानि कि लल्लू लाल के माधाव बिलास के रचनाकार मान जाते हैं कौन मान जाते हैं लल्लू लाल मान जाते हैं माधाव बिलास के रचनाकार लल्लू लाल बहुत बढ़िया बनारस संस्कृत कॉलिज की स्थापना कब हुई 45 नमबर का question है बनारस Sanskrit College की स्थापना कब हुई? शबी बताएंगे ज़ंदी से 45 बनारस Sanskrit College की स्थापना दोस्तो Kaiser 1654 में ये नमबर आपका भिलकु सही है अंगले question के ओर बड़ेंगे हम अंगला question आपकी screen पर है सबी लोग बताईए राजा सियोपरसास सितारे हिंद किस भासा के समर्थक थे किस भासा के समर्थक थे 46 का उत्तर चैन करना है और सभी साती Self-Study Classes का नीचे लिंक दी है एप की तो एप डरूर डाउनलोट कर लें दोस्तो राजा सियोपरसास सितारे हिंद किस भासा के समर्थक थे ये 46 नंबर का क्वेश्चन पूचा गया सभी सातियों का उत्तर है किस तर ये जो जन थे वो किस भासा थे सियोपरसास सितारे हिंद किस भासा के समर्थक थे उर्दू के किस भासा के समर्थक थे है ना ऐसी बासा के समर्टक थे दोस्तो जिसमें अर्मी फार्सी के भी सब्दों हो है ना तो यहाँ पर आपका जो यह नंबर है वो बिल्कु सही है ठीक है नेक्स्ट है भूगोल हस्ता मलक के लेका क्वण है भूगोल हस्ता मलक किसके लेका क्वण है भूगोल हस्ता मलक लास्ट कॉस्चन है सभी साथ ही बताएंगे 47 नमबर के कॉस्चन में उत्तर है भूगोल हस्ता मलक राजा से उपर सास से तारे हिंद बिल्कु सही है हिंदी का प्रथम मौले को पन्यास है तो कौन सा है शबी लोग बताईए बहुत ही सांदार question रोज रातरी नौबजे के class होती है दोस्तों नीचे description में comment box में दोस्तों आपके लिए app की link दी है self study classes app की तो सभी साती app को download कर लें हिंदी का प्रता मौले को पन्यास कौन सा है आपको बताना है एक नंबर का question है हिंदी का प्रता मौले को पन्यास कौन सा है नूतन ब्रमचारी है परिक्षा गुरू है निस्ताहा हिंदू है या फिर रहस से कथा है ये एक नंबर के question में सभी साती बत कि सर हिंदी का प्रता मौले को पन्यास पूचा है और मौले को पन्यास में आपका उत्तर है परीक्षा गुरु परीक्षा गुरु 1882 का यह पन्यास माना जाता है और परीक्षा गुरु जी निवास पर ही होगी गुरु जी परीक्षा तो निवास पर ही होगी तो परीक्षा गुरु 1882 और कहां पर हो भी निवास पर तो स्री निवास दास जी यानि की वी नमबर आपका बिल्कु सही है ठीक है अंगला क्वश्चा ने गोपाल राय ने हिंदी का प्रतम मौले को पन्यास के से माना है दिवराणी जठानी की कहानी परिक्षा गुरु भागबती आपे नूतन ब्रमचारी को। गोपाल राइ ने हिंदी का प्रतम मौलै को पन्यास किसे माना है। इसके रचनाकार कौन है तो आपको पता है मैंने कई बार आपको बता है देवरानी जठानी से क्या है गोरी है गोरी गोरी है तो पंडित गोरी दत्त है पंडित गोरी दत्त का दोस्त ये क्या है वो पन्यास है और इसे गोपाल राय ने हिंदी का प्रतम मौले को पन्यास माना है ठीक है दिवरानी जठानी से क्या है गोरी तो पंडित गोरी दत है ठीक है बहुत पढ़िया अंगला कोस्चन है परिक्षा गुरु उपन्यास के लेखक तीन नंबर का कोस्चन है अपन पढ़ भी चुके हिंदी का प्रता मौले को पन्यास भी माना जाता है शबी लोग बत स्री निवास दास हैं बालकश्न भट्टे हैं कौन माने जाते हैं शबी लोग चैन करें जल्दी से चैन करो परिक्षा गुरु उपन्यास के लेखक कौन है परिक्षा गुरु परिक्षा गुरु तो परिक्षा गुरु तो स्री निवास दास बहुत बढ़िया नेक्स्ट क और पूँचा जाता है कि अंग्रे जी के धंका हिंदी का प्रतम मौले को पन्यास कौन सा है तो अंग्रे जी के धंका हिंदी का प्रतम मौले को पन्यास भी यही माना जाता है परिक्षा गुरू आचार राम चंशुक ने हिंदी का प्रतम मौले को पन्यास किसे माना है तो पर नोट्स मंगवाना है आप संपर कर सकते हैं दोस्तों नीचे नंबर चलना है 909098609291 इस नंबर पे आपको संपर करना है और दोस्तों नोट्स आप अपने घर पर मंगवानी के लिए ओडर कर सकते हैं ठीक है चाहे 3000 MC की हों चाहे हिंदी साहित का इतिहास गद्ध पत्य साहित ठीक है तो भाग बत्ती और बोले सर हैना भाग हमारा जरूर खोलेगा बोले स्रद्दा रखो स्रद्दा स्रद्दा से पूजा करो भगवान पर स्रद्दा रखो भाग हमारा चमकेगा भाग बत्ती हैना तो आपका यह नंबर है स्रद्दा राम फिल्लोरी ठीक है यह नंब का question है बाल कश्ण भट्ट ने कौन सा उपन्यास नहीं लिखा है अर्जुन सरोच जी सेर कर दो दोस्तों सब्सकाइब कर लेना चैनल को बेल आइकन को भी दवा देना कौन सा उपन्यास बाल कश्ण भट्ट ने नहीं लिखा है यह 5 नमबर का question है तो आपको पता रहस्य कथा बोले बालों की रहस्य की कथा तो सुनी है बाल कश्ण भट्ट नूतन ब्रमचारी भी है है ना सोजान एक सुजान भी है बाल कश्ण भट्ट का लेकिन यह नहीं सुना भी तक सौंदर्य उपासक है ना सुना है क्या बोले नहीं सर तो उत्तर क्या हो जाएगा आपका उत्त एक लाख बेकैंसी एक लाख बेकैंसी किए बहुत सारे बिभागों में पटवारी पुलेस टैट हैना बिवन्य प्रकार के विभागों में एक लाख बेकेंसी की घोषणा हो गई है है ना अब यहाँ पर स्यामा स्वपने नामक उपन्यास किस ने लिखा है छे नंबर का क्वेश्चन है पुरुत्तर है स्याम का स्वपने है जग मोहन बनादो बुले निस्ताहाई हिंदू साथ नंबर का क्वेश्चन है साथ नंबर के क्वेश्चन में सबी लोग बताएंगे बालकर नवटका है के सोरि डाल गो Assahami या फिर बिना विकल्ब के भी आप लोग बता सकते हो निस्ताहाई हिंदू किसका उपन्यास है एक question आ चुका है दोस्तों निस्ताहाई हिंदू तो बताईए जल्दी से है ना ये चार विकल्फ हैं दो विकल्फ और है कि वो निसर जम निस्ताहाई हो जाता है हिंदू तो रादा क्रश्ण का दास बन जाता है रादा क्रश्ण दास थी नंबर आपका बिल्कूँ सही है ठीक है बिगडे का सुधार अत्वा सती सुक देवी उपन्यास के लेका क्वन है आठ नंबर का क्वेस्चन है ठीक है यह नंबर बहुत बढ़िया अब दोस्तो जिन भी सात्यों 9.45 पर किलास आएगी जो आपने अभी किलास देखी तिछाया बाद की उसका जो छूट गई है किलास वो 9.45 पर आएगी तिर्की गुरू यूटूब चैनल पर अठ पूर्ण प्रस्ण चाया बाद की आदर्स इंदू पन्यास के लेका कौन है आदर्स हिंदू 9 नंबर का क्वेस्चन है आदर्स हिंदू हरी कश्न जोहर के सोरी राल या फिर लज्जा राम महता चैन करना है फटाक से वीडियो को सेर भी कर दो आदर से हिंदू के ओपन्यास किसका है नौ नंबर का कॉस्चन नौ नंबर के कॉस्चन में कौन कौन सही बता रहा है बोले सर आदर से हिंदू को लज्जा नहीं आती आदर से हिंदू को क्या नहीं आती लज्जा नहीं आती लज्जा से क्या वनेगा लज्जा राम महता आदर्स हिंदू को लज्जा नहीं आती उत्तर हो जाएगा लज्जा राम महता अभी पढ़ाता परने निस्था हाए हिंदू जब हिंदू निस्था हाए होता वो लिराधा क्रश्न का दास बन जाद राधा क्रश्नदास और आधर सिंदु को लज्जा नहीं आती तो लज्जा से लज्जा राम महता दी आपका सही है नेक्स्ट है अंगूठी का नगीना अंगूठी का नगीना उपन्यास किसने लिखा है दस नंबर का क्वेश्चन है सुनील कुमार जी गीता जी सबी लोग बताईए अंगूठी का नगीना यह उपन्यास किसका है चैन करी अंगूठी का नगीना दस नंबर के क्वेश्चन में दोस्तों वीडियो को सेर भी कर देना अंगूठे का नगीना ये किसका किसका उपन्यास है ये उपन्यास किसने लिखा है दस नंबर के question में right answer है का यानि कि किसोरी लाल गोशौमी अंगूठे का अंगूठी का नगीना किसोरी की अंगुठी का नगीना क्या हो गया है गिर गया गिर तो किसोरी लाल गोसामी अंगुठी का नगीना या देवाला उपन्यास किस ने लेखा ठेट हिंदी का ठाट या देवाला सबी लोग बताईए लाइक भी कर दो दोस्तो और सेल्प स्टडी गलासे इसका एप डाउनलोड कर लो नीचे कमेंट बॉक्स में लिंक दी है आप उपर देख रही होगी नीले नीले गलर में है ना तो 11 नंबर का उत्तर हो रहा है कि सर ठेट हिंदी का ठाट के उपन्यास है ह आयुद्या से मुपात्या ह्रियोद वी नंबर आपका बिल्कु सही है बहुत बढ़ीया अदिखिला फूल पन्यास किसने लिखा है 12 नंबर में अदिखिला फूल क्रियटेव बताईए दीपक पभार जी अदिखिला फूल 12 नंबर का क्वेश्चन है और 12 नंबर की अधिखिला फूल रह गया, कहां पर अयोध्या में, तो अयोध्या से हो पाध्या हर्योद, आपका जो B-Number है, B-Number आपका बिल्कु सही है, B-Number, Right Answer, कस्मीर पतन, कस्मीर पतन उपन्यास, कस्मीर पतन तेरा नंबर का क्वेस्चन है, कस्मीर पतन बताना है, डाक्टर रिंकी प्रतिमा जी, कस्मीर पतन तेरा नंबर के क्वेस्चन में सभी साती बताएंगे, और Right Answer है, कस्मीर पतन उपन्यास, किसने लिखा है, लाइक जरू कर देना, कस्मीर पतन, तेरा का Right Answer, तेरा में कौन-कौन सही आंसर बता रहा है, यहां पर, सही है, कस्मीर पतन, कशना सिंग जी, चैन करिए, कस्मीर पतन, पुर आपने उत्तर बता है, जैराम दास गुप्त, जैराम दास गुप्त का यह दोस्तों पन्यास है, कौन सा, कस्मीर पतन, C नंबर आपका सही है, जैराम दास गुप्त, C, जिन्होंने भी Right Answer चैन किया, उनका बिलकु सही है, जैराम, कस्मी जी अनार कली अनार कली उपन्यास चौदा का राइट आंसर बतना है अनार कली के उपन्यास किसका है पिंकी गोर जी अविशेक है चोदरी जी धीरेंद्र जी है ना तो अनार कली और इसर अनाल करी को बल देओ अनार कली को क्या देओ बल देओ बल अनार कली को बल देओ बल द अनारकरी को बल देओ, यानि कि आपका उत्तर C नमबर, C नमबर बल देओ, उरस्तर अनारकरी को बल देओ, ठीक है, नेक्स्ट, तिलिजमी अयारियो पन्यासों के प्रवर्ण तक कौन माने जाते हैं, पंदरा में, तिलिजमी और अयारियो पन्यासों के प्रवर्ण तक कौन म अइसा पूछा गया 15 नमबर के प्रबर्तक मांडे जाते हैं नमबर आपका बिल्कू सही है बहृत बढ़ जाते हैं नेक्स्ट दो इंदन खतरी के किस पन्यास को पढने के लिए लोगों ने हिंदी सीखी थी 16 नंबर का question है बताओ देव की नंदन खत्री के के सो पन्यास को पढ़ने के लिए लोगों ने हिंदी सीखी थी अब बताओ कितना powerful पन्यास होगा इनका लोगों ने हिंदी सीखी उस पन्यास को पढ़ने के लिए रुद्रशागर जी और सभी का अंसर है कि सर देव की नंदन खत्री के किसो पन्यास तो चंद्रकांता चंद्रकांता है ना तो याद रखे ना बोले सर चंद्रकांता को देखने के लिए तो लोग अपना काम छोड़के आ जाते हैं और ये चंद्रकांता को पढ़ने के लिए लोग हिंदी नहीं सीख सकते क्या सीख सकते हिंदी है ना तो चंद्रकांता को पढ़ने के लिए क्या सीखी हिंदी सीखी हिंदी अपन को याद करेंगे निराला नकाब पोस्ट उपन्यास किसने लिखा 17 नंबर का question है share कर दो सबी साथी निराला नकाब पोस उपन्यास किसने लखा है सत्रा नंबर के कॉस्चन में नकाब पोस नकाब पोस नकाब पोस निराला नकाब पोस अरे भाई नकाब पोस ब्यक्ती है ना पताईए क्या पुलिसर निराला नकाब पोस ने क्या कर दिया जोहर कर लिया नकाब पोस ने जोहर कर लिया है ना तो 17 नमबर का question है नकाब निराला नकाब पोस नकाब पोस ने जोहर कर लिया जोहर जोहर से बनेगा हरेक रश्न जोहर इनका दोस्तों ये निराला नकाब पोस उपन्यास है निराला नकाब पोस इन्होंने भी निराला जोहर, ठीक है, नकापङोस ने क्या कर लिया, जोहर कर लिया, जासूसी उपन्यास, जासूसी अपन को याद रख लियना है, है ना, जासूसी उपन्यास के प्रबटत कोने, 18 नमबर काकश्चन है, आपने देखा अउगा दोस्तो, कंसे, करश्ण जी के भेजते थे तो जासूसी अपन को याद रखे ना किसकी जासूसी बोले गोपाल की तो गोपाल से हो जाएंगे गोपाल राम गहमरी है ना और जासूसी तो जासूसी पन्यास के प्रवर्ट तक हो जाएंगे कौन गोपाल राम गहमरी वी नंबर आपका बिल्कु सही हो दोस्तों उपन्यास आएगा आपको 19 नंबर का question बताना है शबी लोग बताएंगे 19 का right answer तो गोपाल राम गहमरी आपको बता ही है कि सर गोपाल राम गहमरी जो है कि माने जाते हैं कैसे जासूसी उपन्यास के प्रवट तक इनके उपन्यासों की बात करें गोपतेचर सरकटिलास जासूस पर जासूसी और जासूस की अयारी है ना तो यह आपका जो B नंबर है यह यहाँ पर B बिल्कु सही हो जाएगा B नंबर गोपतेचर सरकटिलास ठीक है यह आपका B नंबर बहुती बढ़ी आ question हो जाएगा अंगले question की और हम जाएगे शबी लोग बताएगे और share भी कराएगे ठीक है तो यहाँ पर आते हैं कौनसा उपन्यास गोपाल राम गहमरी का नहीं है 20 का उत्तर बताना है माहिसें आरती जी कौनसा उपन्यास गोपाल राम गहमरी का नहीं है ये question बताना है और KF को download कर लेना है self study classes आपको 945 पर टिर्की गुरू यूटूब चैनल पर आप सभी सातियों के लिए class आईगी छायवाद के कुछ मात्पून प्रशनों की तो वो जरूर देखना आप सभी साती नीचे comment box में आप देखेंगे तो link दी है दोस्तो है ना self study classes आपकी जिनको एडवीसन लेना है पंदराशों में 12 महीनी के लिए डवीसन भी ले सकते हो ठीक है तो कौन सा उपन्याज गोपाल राम गहमरी का नहीं है ये 20 नंबर का पूचा गया है 20 का उत्तर पूचा गया और आपके उत्तर बेकसूर को फांसी ये तो है जादू गर्नी मनोला के भी है भोजपुरी की ठगी के भी है तो फिर कौन सा नहीं है 20 का उत्तर तो आपका उत्तर है कौन सा कौन सा नहीं है पुलिसर वो नहीं है जासूस के घर खून जासूस के घर खून ये नहीं है κिए तो जासूस के घर खून के गोपाल राम गह्मरी का नहीं है फुत-तर हो जाएगा आपका धी नमबर धी नमबर आपका बिलकु सही है Next Question है जिन्दे की लास किसका है जिन्दे की लास किसका है जिन्दी से चैन करना है जिन्दे की लास उपन्यास किसका है सबी लोग बताएंगे दोस्तों सबी को चैन करना है बहुत यह अच्छा क्वेस्चन है और यहाँ पर दोस्तों अपन एक कर देख रहे हैं यहाँ पर जो क्वेस्चन पूछा गया है कौन सा ठीक है यह आपसे पूछा गया है जादू गरनी मनोला है ना तो यह भी अपन को याद रख लेना है कि यह जादू गरनी कि जासूस के घर पून तो इनका है दोस्तों अपन नियास किसका गोपाल राम गहमरी का इनका अपन नियास माना जाता है ठीक है इसको next पर छोड़ो यहाँ पर आजाओ पहले ठीक है जिन्दे की लास यह उपन नियास किसका यह बताना है आपको जल्दी से बताए जिन्दे की लास जिन्दे की लास सभी लोगों ने बताया 21 नंबर का question है और सभी का उत्तर है किसर यह जिन्दे की लास यह जो उपन नियास है कि 20 नंबर में सभी लोग बताये राइट अंसर सभी का उत्तर है कि सर कि जिन्दे की लास कि सोरी लाल गोसों में सी आपका सही है जिन्दे की लास ठीक है बहुत बढ़िया ठीक है वेरी गोड अंगले question क्यों और हम जाएंगे अंगला question आपकी screen पर आ रहा है next है प्रेम चंद का कौनसा अपन नियास जलबा एसार का हिंदी रूपांतरन है जलबा एसार का हिंदी रूपांतरन कौनसा है जलबा एसार का हिंदी रूपांतरन चैन करिए जल्दी से प्रेमचंद का कौन सा अपन्या जल्बा ए इसार चैन करना है बहुती अच्छा क्वेस्टन है और बाइस नंबर के कौस्चन में शबी लोगों ने बिलकु सांदरांस लगाया कि सर बरदान बरदान राइट आंसर है ठीक है प्रेमचंद ने अपने केसो पन्यास को हिंदी का भैतरीन नॉबिल कहा है तेईस नंबर का कौस्चन है शबी लोग बताईए किसने कहा है प्रेमचंद का बताना है चैन करिये जग्दी से प्रेमचंद ने अपने केसो पन्यास को हिंदी का भैतरीन नॉबिल का ये कौस्चन पूछा गया और तेईस नंबर में 27 का उत्तर है शेवा सदन को यानि कि आपका जो ये नंबर है वो बिलको सही है ये नंबर आपका राइट आंसर है दोस्तों है ना बहुती सांदार कौस्चन आपने लगाया है ये नंबर अंगला कौस्चन है आपका प्रेम चंदि के किसो पन्यास को हिंदी का प्रतम राजनेते को पन्यास माना जाता है प्रतम राजनेते को पन्यास प्रतम प्रतम राजनेते को पन्यास माना जाता है 24 नमबर का question पूछा पुर्वो माना जाता है प्रेम चंदि को 24 का आपका उत्तर है बी नमबर बी नमबर आपका बिलको सही है दोस्तो बी नमबर बहुत बड़ी आंसर प्रेम चंदि का कौनसा पन्यास बाजारे हुसन का हिंदी रूपांत्रण है बाजारे हुसन का हिंदी रूपांत्रण जल्दी बताना है और यहाँ पर यह जो कॉस्चन है दोस्तों अपने पड़ा था कौनसा के बेकसूर को फांसी भी है जादूगर्नी मनोला भी भोजपुर का ठगी है जासूस के घर खून भी है है ना ठीक है फिर इधर आजाओ इस कॉस्चन को पढ़ें पहले प्रेम चंद का कौनसा अपन्यास बाजारी हुसन का हिंदी रूपांत्रण है पच्चीस का उत्तर बताना है और राइट आंसर है से बाशदन ठीक है दी आपका राइट आंसर हिंदी में लेकित प्रेम चंद का पहला अपन्यास कौनसा है एक question पूछा गया सभी साती बताएं और एक बार share भी कर दें दोस्तों जल्दी से share भी करना है सभी सातियों को बहुत अच्छा प्रेमचंद का पहला उपन्यास 26 नंबर के question में सभी लोगों ने आंसर बताया कि सर है ना हिंदी में हिंदी में लिकेत प्रेमचंद का पहला उपन्यास है काया कल डी नंबर आपका बिल्कुस है नेक्स्ट है प्रेमचंद के किस उपन्यास में हरी जनों की इस्तिती उनकी समस्याओं का चित्रन किया गया है उनकी समस्याओं का चित्रन किया गया बताएं बहुत अच्छा question है और 27 नंबर के question में सबी लोग बता रहे कि सर 27 में तो आप टिक लगा दो D नंबर करमे भूमी हरी जनों की इस्तिति और उनकी समस्यां को चित्रन करमे भूमी में किया गया बहुत था अंदर सब्सक्राइब कर देना सबी साती नेक्स्ट कोच्चन है प्रहेमचंद के किसो पन्यास में दहेज पिरता और ब्रद्य विवाय की समस्या का वरणन किया गया है दहेज पिरता प्रहेमचंद के किसो पन्यास में दहेज पिरता और ब्रद्य विवाय की समस्या बहुत अच्छा कोस्चन है दोस्तो 28 नंबर का कोस्चन है 28 नंबर के कोस्चन में कौन-कौन सही उत्तर बता रहा है शबी लोग बताएंगे और शबी का उत्तर है कि सर आप सही उत्तर लगा दो निर्मिला दहेज प्रता ब्रत्य विवाय की समस्या बैरिगुण प्रेमचत का कौन सा उपन्यास गोस आए आफियत का दोस्तो हिंदी रूपांत्रण माना जाता है पताएंगे बहुती बढ़िया तो यहाँ प्रेमचत का कौन सा उपन्यास गोस आफियत का हिंदी रूपांत्रण है यह 29 नंबर का ही क्वेस्चन है और 29 नंबर के क्वेस्चन में सभी लोगों ने का नंबर लगाया प्रेमचत्रण में दोस्तो इसका उत्तर आप लोगों के लिए बहुती बढ़िया उत् उत्तर सही है है ना इसको एक बार सुधार लो कि तीनों बेकसूर को फांसी गोपाल राम गहमरी का है जादू गरनी भी है भोचपुर का ठगी भोचपुर का ठगी भी है लेकिन जासूस के घर खून क्या ही उत्तर सही है यह दोस्तों गोपाल राम गहमरी का नहीं है है ना ये किसका है ये है रामलाल बर्मा का इसका है दोस्तो रामलाल बर्मा का ठीक है ऐसे ही बहुत सुपर कॉस्चन है दोस्तो ये इसको याद रख लेना बेकसूर को फासी जादूगरनी मनोला भोजपुर का ठगी जासूस के घर खून कि रामलाल बर्मा का दोस्तो पन्यास माना जाता है इसको एक बार सोधार लेना ठीक है बहुत बढ़िया अंगले कौश्चन की और हम जाएंगे अंगला कोश्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है जब तक एक बार सबी साती ताली बजाकर दोस्तों इस question का स्वागत करेंगे अंगला है प्रेमचंद का कौन सा उपन्यास? चोगाने हस्ती का हिंदी रूपांत्रण है कौन सा उपन्यास है? सबी लोग बताएं और एक बार share कर दें जल्दी से प्रेमचंद का कौन सा उपन्यास? कौिंसा उपन्यास चोगाने हस्टी का हिंधी रूप आंतरण है 30 number का question है 30 number के question में chain करना है सेबा सदन है रूठी रानी है रंग भूमी है या फिर प्रेमास्रम है तो 30 number का question है बहुत ही बढ़िया question और चौगाने हस्ती का हिंदी रूप अंत्रण माना जाता है कौन तीस और तीस का उत्तर बिल्को सही है रंग भूमी यानि कि C नंबर आपका सही है C नंबर बिल्को सही बहुत बढ़िया नेक्स्ट है प्रैमचंद के उपन्यासिक पत्रों को तो यहाँ पर चैन्द करना है, नीचे बिकल्प भी दिये हैं, प्रश्न किरमांग आपका है दोस्तो 31, 31 में उत्तर बताना है, 31 का सही उत्तर बताना है, और 31 में आपका उत्तर हो जाएगा दोस्तो, कि सुमन जो है, ये किसकी पात्र है, सुमन किसकी है, सुमन है सेबा सदन की पात रहें ठीक है प्रेम संकर प्रेमास्रम के पात रहें ठीक है उसके बाद दोस्तों आपका रामनात जो है ये गवन के पात रहें और होरी होरी गोदान के पात रहें सही है ठीक है सुमन सेबा सदन प्रेम संकर किसके पात रहें प्रेमास्रम के रामनात किसके पात रहें प्रेम चंद के उपन्यासों का बताना है राखी जी संजु दुवे जी बीनु नीलम जी सभी लोग बताएंगे सबी साथी नीचे दोस्तों आपको एक लिंक दी है सबी साथी डाउनलोड कर लेंगे जिनको भी दोस्तों कोर्स में अड़िसर लेना है है ना हरीस सरोज जी तो 32 नंबर का कोस्चन आपके सामने है सभी ने उत्तर लगाए कि सर सबसे पहले सेवाश अधन ठीक है रंग भूमी गवन और फिर गोदान इस प्रकार से आपका क्रम ए सही होगा बी नंबर बी नंबर है मंत जी बहुत बढ़िया कौन सा उपन्यास प्रसाद जी का नहीं है प्रसाद प्रसाद का नहीं है आपको पता है जैसंकर प्रसाद है ना 1889 में जिनका जन्म हुआ था इन्होंने तीन उपन्यास लेखे थे तीन उपन्यासों में इनके उपन्यासों को लगभग आप सभी सातियों को पता है कि कंकाल तितली और इराबती इनका अंतिम उपन्यास है इराबती इनका एतिहासे को उपन्यास है इराबती इनका अधूरा उपन्यास है किसका जैसंकर प्रसाद का तो इराबती में आपको यहाँ पर नहीं है पूँचा है तो उत्तर आपका यहाँ पर छमा हो जाएगा यह नमबर बाकि कंकाल, इराबती और तित्री यह तो है ठीक है फिस्वंबा ना सर्मा कोशेक का उपन्यास है तो कौनसा है 34 में आपको बताना है दोस्तो 34 में तिर्की गुरु यूटूब चैनल को सभी लोग सब्सक्राइब कर लेंगे अभी 9.45 पर उस पर किलास आएगी छायाबाद के बहुत ही टॉप महत्पून क्वेस्टन की ठीक है जो अभी आप 7 बजे किलास पढ़ रहे थे उसी के महत्पून क्वेस्टन जो रह गए थे है ना उसके किलास आएगी वो आपको पढ़ना है ठीक है तो विस्तुमबर नास्तरमा का अपन्यास आपको बताना है और कल इसी सेल्फ स्टडी किलासे इस पर सुबह 8 बजे से 10 घंटे की किलास आएगी दोस्तों 10 घंटे की पूरा हिंदी साहित आदी कालचे लेकर नई कविता तक पूरे टॉप 800 कॉस्चन आप लोगों के लिए 10 घंटे में है ना सुबह 8 बजे से किलास आएगी सभी लोग तयार है ना सेल्प स्टडी किलासे इस पर के 10 घंटे की किलास जिसने पढ़ ली उसका कॉंफिडेंस लेविल बहुत हाई लेविल पर पहुँच जाएगा है ना तो बिस्वंबना सरमा उपन्यास इनके मा भी है और भेकारनी दोनों आपका बिल्कु सही है ठीक है अंगला कॉस्चन अपन यहाँ पर आते हैं बहुती बढ़िया कॉस्चन है दोस्तो देहाती दुनिया उपन्यास किसने लेखा 35 नमबर में देहाती दुनिया कई बार पूछा गया रादिकार अमण प्रिसास से जो पूजन सहाइस याराम सनगुप्त चंडी प्रिसाद हिरदेश 35 नमबर के कॉस्चन में रस्मी जी टारगेट जी कुमोथ पटेल जी सबी लोग बताएं देहाती दुनिया को पन्यास किसने लेखा है 35 का राइट अंसर बताना है और 35 में शबी लोग अंसर बताएंगे कि सर देहाती दुनिया में सियो की पूजन ही सहाइ होती है तो B नमबर देहाती दुनिया में सेव की पूजन सहाय होती है होती की नहीं एक क्वेस्चन पूचा भी गया है B नमबर आपका बिल्कु सही है दोस्तो सेयर कर देना और अपने मित्रों को राजा रादिका रमण प्रसाद सहे के उपन्यासों का प्रकासन वर्ष के अनुसार सही करम बताना रादिका रमण प्रसाद सहे 36 नमबर में 36 का उत्र बताईए निसाजी 36 का राइट आंसर रादिका रमण प्रसाद सहे के जो उपन्यास है उनको करम से बताना है क्रम से तो इनके उपन्यासों को अपन को याद रख लेना की सर इनके उपन्यासों में राम रहीम रादिका रमण ठीक है पुरोस और नारी संसकार है ना और दोस्तो चुम्बन और चांटा ये आपका जो बी नंबर है बी नंबर सही हो जाएगा राम रहीम ठीक है गोद नार की उपन्यास किसने लेखे हैं असमे ठाकोर जी नीता जी सभी साती सेल्प इस्टडी के लासे इसका एप जरूर डाउनलोड कर लेंगे निरंतर अध्यन करना है तो जुड़े रहें बेल आइकन को दबा दें सेल्प इस्ट्राइब और दोस्तों टिर्की गुरु यूटूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें सभी साती है ना गोद नारी उपन्यास किसने लिखा है सियाराम की गोद में जाना चाहती है कोई भी नारी जिससे काहें कि बताई आपकी अंतिम स्टा एक रहें नारी और गोद किसकी C अराम, B नमबर आपका बिलकु सही है, C अराम की सरन मिल जाए और क्या चाहिता है बैक्ति? है ना सतरंज के महरे जीबन के अंतिम दिनों में बोले अंतिम एक्षा क्या है? कुछ खाने की एक्षा तो नहीं ऐसे होता ना जब यक्ति के अंतेम एक्षा क्या कुछ खाने की बोले नहीं अब तो एक एक्षा है कि प्रभू की सरण मिल जाए है ना सतरंज के महरे को पन्यास किसने लेखा है 38 नंबर का क्वेस्चन है सबी लोग बताएंगे सतरंज के महरे हैं पुली सर सतरंज के महरे को क्या करना है अमरत दिलाना है जिससे वो अमर हो जाएं क्योंकि सतरंज के महरे बार बार मारे जाते हैं मारे जाते नहीं मारे जाते कभी ना मारे जाए, सत्रंज के मुहरे को क्या दिलाना है, अमरत दिलाना है बोली सर, मैंने का बिलकुल दिला देंगे, अमरत, तो अमरत लाल लांगर, भी नमबर आपका बिलकुल सही है, कौन सा उपन्यास तुलसी के जीवन से संबंदे थे, 49 नमबर का कॉस्चन है, जिन भ आपका उत्तर है, यहाँ पर, C नमबर, बिलकुल सही है, रामकुमार बर्माने किसके उपन्यासों को, हिंदी का गैर मानक रूपों का पितारा कहा है, 40 का बहुत ही अच्छा question है दोस्तो रामकुमार बर्माने किसके उपन्यासों को हिंदी का गैर मानक रूपों का पिटारा कहा है गैर मानक रूपों का पिटारा कहा है ठीक है तो जल्दी जल्दी से आप लोगों को पढ़ना है प्रताब जी धीरेंद्र जी 40 नंबर का question है 40 नंबर के question में सभी लोग यहाँ पर उत्तर बता रहे हैं और आपका उत्तर है B यानि कि अमरतलाल नांगर अर्द नारीशोर उपन्यास किसने लिखा है अर्द नारीशोर उपन्यास किसने लिखा है यह आपको बताना है जल्दी से बताईए और एक बार जल्दी से स्तियर भी कर दीजे अर्द नारीशोर उपन्यास लिखा किसने है किसने लिखा है बहुत ही सांदार question है अर्द नारीशोर जल्दी से 3000 MCQ के लिए कुलदीप जी 500 ने 99 पोस्ट चार्ज सहेत है 3000 MCQ ठीक है तो अर्द नारीशोर उपन्यास के रचनाकार कौन है एक तालीस नंबर का question आप से पूछा गया है एक तालीस नंबर के question में सभी साती बताएंगे अर्द नारीशोर अर्द नारीशोर में बताना है तो शभी का उत्तर है कि सर कि जो अर्दनारी सुर उपन्यास आप पूछ रहे हो यह विश्नु प्रभाकर क्यानि कि आपका जो भी नंबर है विश्नु प्रभाकर जो है आपका बिलको सही है ठीक है यह अर्दनारी सुर इनका उपन्यास है नेक्स्ट है उदैस अंकरवट का कौनसा उपन्यास आंचलिक है 42 नमबर में 42 नमबर में चैन करो सेर कर दो शबी साती दोस्तो Self-study classes का app डाउनलोड कर लेना उदैस अंकरवट का कौनसा उपन्यास आंचलिक माना जाता है आंचलिक बताना है कभी ता है यादव जी तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा 42 नमबर के question में कुदैस अंकरवट का कौनसा उपन्यास आंचलिक है तो वो उपन्यास है सागर लहरे और मनुष्ट B नमबर आपका बिलकु सही है ठीक है नेक्स्ट है कुली भाट और बिल्ले सुर बक रहा कुली भाट और बिल्ले सुर बक रहा के उपन्यास किसने लिखा 43 नमबर में राजियू जी हैमंत जी सभी साथी बताएंगे कुली भाट और बिल्ले सुर बक रहा क्या बक रहा 43 नमबर के question में सबी सोती, बुली सर बिल्ले सुर कुछ निराला निराला बिक रहा है, कुली, कुली, कुली जो होते वो निराले होते हैं, कुली कैसे होते हैं, बुली सर बड़े निराले होते हैं, तो कुली भाट पुर बिल्ले सुर बक रहा है, यह जो दोस्तो पन्यास है, पुर निराला का कि कुणी देखे आपने कुणी बड़े निराले होते हैं है ना बिल्ले सुर बकर हाए क्या बकरा? बोले बड़े बड़े निराले निराले सब्द बकर हाए ठीक है तो यह निराला जी जिनका जन्म हुआ था दोस्तों कभ 18.berg थीक है याद रहोगे नेक्स्ट है अमरतलाल नांगर के किस उपन्यास पर साहित अकादमी पुरुषकार मिला है 44 में प्रताब जी मौटी बेसनल अविनास जी सबी लोग बताएं अमरतलाल नांगर के किस उपन्यास पर शाहित अकादमी पुरुषकार मिला है किस उपन्यास पर मिला है मुन्य जी सन्जय जी आदर्स के अमसालनी जी सिल्पा मौर जी 44 नंबर का question है बहुती बढ़िया question है अमरत लाल नागर के किस उपन्यास पर साहित अकादमी पुरुष्कार मिला है जबालीस का उत्तर और राइट है कि सर अमरत और विस अमरत और विस पर इनके लिए साहित अकादमी पुरुष्कार विला धी नमबर आपका बिलको सही है नेक्स्ट कॉश्चन है निर्गुनिया, मोहिना, अमरत लाल लागर के किस उपन्यास के पात्र हैं? निर्गुनिया और मोहिना बताना है किस उपन्यास के पात्र माने जाते हैं? संजय पठक दी, चैन कर दो, सेयर कर दीजे दोस्तों और एक बार जन्दी से पठक से सेयर करना है, है ना, सेल्प स्टडी किलासेस का एप डाउन्लोड करना है, नीचे कमेंट बॉक्स में लिंक दी है सेल्प स्टडी किलासेस एप की, तो आप सभी साती डाउन्लोड करके और दोस्तो एडवीशन भी ले सकते हैं ठीक है तो निर्गुनिया, मोहिना, अमरतलाल लांगर के के सुपन्यास के पात रहें 45 नंबर का क्वोस्चन है 45 नंबर के क्वोस्चन में सभी सातियों का उत्तर जल्दी से आना चाहिए और राइट है सर नाचो बहुत गुपाल निर्गुनिया है ना और ये नाचो बहुत गुपाल इसके रचना कार कौन है अभिनास जी बी नंबर तो आपका बिल्कु सही है निर्गुनिया और मोहिना अमरतलाल लांगर के सुपन्यास नाचो बहुत गुपाल बी राइट आंसर बेकसी का मजार बेकसी का मजार ये उपन्यास किसने लिखा है 46 नमबर में बेकसी का मजार प्रताप नाराण स्रीवाश्तों रादिका रमण पिरसास सें चतुरसें सास्त्री उदै संकर भट बेकसी का मजार उपन्यास किसने लिखा है 46 नंबर का question है बेकसी का मजार बताना है कि उपन्यास किसने लिखा है और सबी साती बहुती सांदार question बता रहे कि सर बेकसी का मजार इस उपन्यास के ये जो लिखा है 46 नंबर में पुत्तर है आपका का नंबर यानि कि प्रताप नारण श्रीबास्तो प्रताप नारण श्रीबास्तो ठीक है तो प्रताप नारण श्रीबास्तो आपका बिल्कु सही है ठीक है बेकसी का मजार ठीक है बेकसी का मजार 46 नंबर के question में सभी लोगों ने लगाए कि सर प्रताप नारण श्रीबास्तो है ना प्रताप बेकसी के मजार का क्या है बोले बास्तों में बेकसी के मजार का प्रताप है प्रताप है बान भट्ट की आत्म कथा यह उपन्यास है दोस्तों बान भट्ट की आत्म कथा जबकि इसको कई बार पूछा जाता है यह उपन्यास है कि क्या है तो बान भट्ट की आत्म बता यह उपन्यास है और यह उपन्यास लेखा किसने हैं कमला कात्य जी बताइए संजु जी अनिता जी इसने तालिस नंबर का क्वेश्चन है वीडियो को लाइक भी कर देना सभी साती यह तीन हजार एंसी क्यूं की बोक है दोस्तों आप सभी सातियों के लिए बहुत ही सब्स्तर के अर्डर के लिए दोस्तों थे रुख है कि आत्मकत्त आप से पूछा गया है बाणभन थे की आत्मकत्त लगवग सभी लोगों को पता है कि सर के बान भट्ट की आत्म कता तो हमने हजारों बार पढ़ी है हजारों बार तो हजारों बार से हजारी परसा दुबेदी आपका बिल्कु सही है ठीक है बेरी गुड इतने सांदार कॉस्चन आप लोग लगा रहा है कौन सा है पत्रातमक प्रिविरदी में 48 का उत्तर शबी लोग बताईए और ये दोस्टो आपके हिंदी साहित के गद्द और पत्ति साहित के ए पत्ति साहित और ए गद्द साहित ये जिनको नोट समंगवाना है बिस्त्रित वाले बहुत ही बढ़िया तरीके से पढ़ना है करमबद पढ़ना है तो आप मंगवा सकते हो अपने घर पर ठीक है तो यहाँ पर पत्रा अर्तमक प्रिविर्दी में लिखा गया हिंदी का प्रता मुपन्यास कौन सा है 48 नंबर का क्वेस्चन में सांदार वो है चंद हसीनों के खतूत और चंद हसीनों के खतूत क्या होते हैं बोली सर चंद हसीनों के खतूत हैं उग्र होते हैं तो पांडे बेचन सरमा उग्र द्वारा लिखित चंद हसीनों के खतूत कैसे होते बोली सर उग्र होते हैं तो उग्र जी प हजारी परसाद दुवेदी का कौन सा उपन्यास छांदोग उपनिसद की कथा पर आधारत है। कौन सा है चांदोग उपनिसद पर आधारत अब यह देखना इचारों उपन्यास तो दोस्तों कि इसकी अजारी परसाद दुवेदी बाढ़ बट की आत्मकता भी इनका है। इनका कौन सा नहीं है दिल्ली का व्याभी चार दुराचार के अटे हर हाइनेस समाज की पेदी पर। पचास का उत्तर बहुत सांदार कॉस्चन है वीडियो को लाइक कर दो सबी साती। कैसा हो जाएगा कुल दीप जी संपर करना नीचे नंबर चला है। नंबर है 9098 है ना 6092 और 91 है ना 9291 इस नंबर पर संपर करना जिसको बोक ओडर करना है। पचास का राइट आंसर सभी लोगों ने बता है समाज की बेदी पर यह नहीं है। दी आपका बिलकु सही है दी राइट आंसर भगबती चरण बर्मा को के सो पन्यास पर साहित कादमी पुरुषकार मिला है। चैन करना है और सेर भी कर देना अपने साथ की चित्र लेखा। तेड़े मिड़े राश्ते भूले विश्रे चित्र किस पर मिला है। इस पर मिला है चानदार और बहुती बढ़िया जानदार कोस्टन है। भगबती चरण बर्मा को किस उपन्यास पर साहित कादमी पुरुषकार मिला। इंक्यावन नंबर का कोस्टन है और सभी का उत्तरे की सर वो मिला है। भूले बिश्रे चित्र, भूले बिश्रे चित्र पर इने मिल गया कोईसा अकादमी, साहित अकादमी प्रुष्कार, ठीक है, तो आपका जो C नंबर है, बिल्कु सही आंसर है, नेक्स्ट है, भगबती चण बर्मा के किसो पन्यास को, हिंदी का प्रतम किलासे को पन्यास कहा जाता है, किसे कहा जाता ह। भगबती च्रण बर्मा के किसो पन्यास को, हिंदी का प्रतम किलासे को पन्यास कहा जाता है, पतन को तीन वर्स, अपने खिडवाने या फिर चित्र ले खाको। जल्दी से बताईए बीनु सरोजी बिलको लाइव किलास चल रही है सबी सातियों के लिए लाइव किलास भगबती चरण बर्मा के किस्ट्र पन्यास को हिंदी का प्रतम किलासे को पन्यास कहा जाता है बाबन नंबर में पूर हिंदी का प्रतम किलासे को पन्यास किलासे को पन पन्यास मना जाता है चित्र लेखा दी नमबर आपका चित्र लेखा बिलकु सही है राइट आंसर है संजय जी बहुत बढ़िया नेक्स्ट किसो पन्यासकार को मध्य बर्ग का प्रिशिद्ध चितेरा कहते हैं मध्य बर्ग का चितेरा किसे कहा जाता है मध्य बर्ग का चितेर प्रेंका जी आस्ता जी, जहिन करिये शुनीत गुमार जी, रेकातरपाटी प्रतिबा कुमकुम यादव जी, सभी लोग सेल्प स्टडी ग्लासेज का एप जरू डाउन्डूट कर लेंगे, जिनको एड़ी सर लेना अभी अभी नया बैच चाड़ हुआ है दोस्तो, पंद्र कि क्या करता है, असक बहाता है, ठीक है, नेक्स्ट कॉस्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, सहर में घूमता आईना, इस उपन्यास, ये उपन्यास किसने लिखा है, सहर में घूमता आईना, सहर में घूमता आईना, वेधा जी, शंगीता जी, पताईए जदी, सहर में घूम गूमता आइना उपन्यास किसने लिखा है चंगवन नंबर के कोश्चन में चंगवन नंबर का बहुत ही बढ़िया कोश्चन है सभी का उत्तरे की सहर सहर में गूमता आइना असक बाहरा है क्या बाहरा है असक बाहरा है सहर में गूमता आइना असक से असक यानि यह नंबर ब उपन्यास कोपेंद्रनात अस्क का नहीं है, अस्क का कौनसा उपन्यास नहीं है, गिर्ती दिवारें, गर्मराइख, पतिता की साधना बांधो न नाव इस्ठाव, पच्चपन नंबर का दाएं, 55 नमबर के question में सभी साती बताएंगे right answer वो पेंदरनात असक का नहीं है भाई गिर्ती दीवारें तो है गर्म राक में अगर हाट चला जाए असक निकल जाएंगे पतिता की साधना भी है फिर कौन सा नहीं है 55 नमबर के question में सभी को बताना पतिता की साधना है क्या बोली सर पतिता की साधना ही नहीं है है ना तो उत्तर क्या है C नमबर सहिए पतिता की साधना ये वाला नहीं है ठीक है बांकी बांदोलना नाव इस्ठाओं बोले क्यों असक बहाती है नाव गर्म राक भी गिर्ती दीवारी में पतिता की साधना नहीं है Ben killie sir C number आपका सहीय नहीं है C पतिता की साधना बहुत बढ़िया Next मनुस और देउता उपन्यास किसका है मैंने एक बार बोल दिया C है तो आदी लोगों के उत्तर चांज हो गया D है ना तो मनुस और देउता उपन्यास किसका है ये 56 नमबर का question है शबी लोग बताईएगा जद्दी से मनुस्त और देउता मनुस्त और देउता ये बताना है मनुस्त और देउता ये जद्दी से बताओ उपन्यास किसका है मनुस्त और देउता उपन्यास किसका है मनुस्त और देउता उपन्यास शबी लोग बता रहे हैं और शबी लोगों ने बताए कि सर 56 नमबर के question में आपका बिलकुश रही है भगबती प्रशाद बाजपेई मनुस और देवता 56 नमबर में राइट आंसर है और भगबती प्रशाद बाजपेई मनुस और देवता के उपन्यास बाजपेई यानि कि आपका उत्तर है बी नमबर आपका सही है ठीक है रामिस और सुकल अंचल के उपन्यासों का सही अनुक्रम क्या होगा सही अनुक्रम, रामेस्त और सुकले, अंचल के उपन्यासों का, तो यहाँ पर उत्तर है चड़ती धूप है, नई ये मारत है, कोलिका है और मरू प्रदीप दोस्तों, ये C नंबर आपका सही होगा, C, ठीक है, मरोज गुपता जी, C, राइट अंसर, बया का गोसला, बया का गोसला, उपन्यास के लेखा कोन है, बया का गोसला, अंठावन नंबर के कोस्चन में, बया का गोसला, बताईए, बया का गोसला, उपन्यास के लेखा कोन है, चैन करना है, धरम बीरवारती है, लच्चमी नारण लाल है, देवेंदर है, सत्यारती है, या फिर पनिशो नात रेनू हैं बयां का गोंसला एक बार फिर सांदार कोस्चन पूचा गए आपसे अंठावन नंबर के कोस्चन में अंठावन में और उत्तर है आपका लच्चमी नारण लाल यानि B नंबर बयां का गोंसला लच्चमी नारण लाल ठीक है बयां के घोचले में बोले लच्छमी का लाल कहां बैटा है लच्छमी का लाल तो बयां के घोचले में बैटा है ठीक है सचिदा अनंद हीरा अनंद वास्तायन अगे इनका पूरा नाम था 1911 में इनका जन्म हुआ था प्रियोगबाद के प्रवर्तक मान जाते हैं अगे जी है ना और अगे का कौनसा उपन्यास फिलैस बैक सहली में लिखा गया ऐसा करके question आप से पूछा गया 2060 नंबर का question है सबी सात्यों का उत्तर है किसर बो लिखा गया है कौनसा कौनसा लिखा गया सेकर एक जीवनी ये लिखा गया है फिलैस बैक सहली में उत्तर ये नंबर आपका सही हो जाएगा ये right answer है very good ठीक है जल्दी से दोस्तो सब्सक्राइब कर लो बेल आइकन को भी दब आदो रोज रात त्री नो बज़े इस किलास को जुड़ना है ठीक है नो पैतारिस पर टिर्की गुरु यूटूब चैनल पर किलास आएगी साथ नंबर का question है रेखा और भोबन अगे के किस उपन्यास के पात्र है रेखा और भोबन रेखा और भोबन अगे के किस उपन्य नदी के दीप अपने अपने अजनभी ये निमय से कोई नहीं साथ नंबर का question है सभी का उत्तर फटाक से आना चाहिए रेखा और भोबन रेखा और भोबन पुलिस सर जदी से चैन करिये रेखा और भोबन तो उत्तर हो जाएगा कि सर रेखा और भोबन है ना हम कहां बोले रेखा ने भबन बनाया कहां पर नदी के दीप पर नदी के दीप पर रेखा ने भबन बनाया बी नमबर बैरी गुट नेक्स्ट कौनसा अपन्यास लच्छमी नारण लालका नहीं है लच्छमी नारण लालका कौनसा नहीं है रोहिनी जी स्वरभ बर्मा जी सुनीता जी फुलिसर ये प्रेम आपावित्र न दिये तो है, गली अनारकली ये भी है, कनार्ट पिलेस भी है, लेकिन इंप्रेट और छाया नहीं है। पुलिसर यही तो नहीं है यही तो नहीं है यानि कि 61 नंबर का question है 61 नंबर की question में प्रेत और छाया यह नंबर आपका बिलकुल सही है फिर एक इसका है प्रेत और छाया बता दू जरा जैनेंद्र के निम्रे लेके तो पन्यासों का सही प्रकासन बर्ग के अनुसार दोस्तों को करना है जयनेंद्रे कुमार की कौन सा प्रिकासन करम से अनुसार सी कौन सा शही हो जाएगा इसमें प्रदीप जी से बताइए संदर कौस्टन है माज़ट में बासट का आंसर चैन किया है कि सरभासट में हा यानि आपका जो B नमबर है वो बिलकुत सही है थीक है परक सुनीता, त्याक पत्र जैनेंद्र को के स्वपन्यास पर सहित अकादमी पुरुषकार मिला है साहित अकादमी पुरुषकार मिला है 63 में और शबी का उत्तर है C क्यानी की मुक्ति बोध ठीक है? जैने अंदर को किस उपन्यास पर साहित अकादमी प्रुषकार मिला है? तो वो मिला है मुक्ति बोध मुक्ति बोध इनका उपन्यास है तब आपका उत्तर यहां पर C नंबर बिल्कु सही हो जाएगा very good answer सन्यासी उपन्यास के लेका कौन है? सन्यासी किसका उपन्यास है? सन्यासी अरुन राजपुजी, नीरजजी चैन करना है जल्दी से बताइए और सन्यासी किसका उपन्यास है? आपको पता है कई लोग क्या होते जोस में आकर के सन्यासी बन जाते है जोस में आके क्या बन जाते है? सन्यासी बोले अब हम इस माया मोई से कुछ नहीं करना जोस में आगया व्यक्ति बोले अब तो हम सन्यासी बन जाएंगे है ना? अपने गुरुप में तो नहीं आ रहा कोई जोस में कोई बात नहीं अगर आ जाए तब भी कोई बात नहीं है अगर जोस में आए अपन विवस्ता करबा देंगे उसकी ठीक है तो यहाँ पर जोस में आया बोले सन्यासी उपन्यास सन्यासी है नुझ पताना थे तनू जी प्रतिबाख है ना सैली भावना जी अर्जून जी 65 नंबर के question में जग्दी से लाइक जरूर करो देना लाइक 65 का उत्तर मुक्ति पत है मुक्ति पत है के इस परन्यास के लेख कोन है मुक्ति पत के right answer है 65 नमबर के question में सभी का answer है इला चंद्र जोसी मुक्ति पत इला चंद्र जोसी ये नमबर आपका सही है ये नमबर right answer है अजाई की डायरी नामा को पन्यास के ले का कोन है 66 में अजाई की डायरी अजाई की डायरी लच्मी जी आन्या जी ममता जी अजाई की डायरी नामा को पन्यास 66 का राइट आंसर बताना है वीडियो को लाइक और सेर जरू कर देना है 66 नंबर का question राइट आंसर है का यानि की डाक्टर देवराज देवराज है अजय की डाइरी देव तो देव से क्या हो जाएंगे देवराज ये नमबर आपका सही अजय की डाइरी देव ठीक है नेक्स्ट कोस्टन की और हम बढ़ेंगे अंगला कोस्टन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है वो है किसपाल का कौनसा उपन्यास भारत पाकिस्तान बेभाजन पर आधारित है यसपाल का कौनसा बताईए प्रियंका जी दीपक पबार अर्जुन जी भावना गंगवार जी बताने में जदी से समय नहीं लगाना है इसमें तो आप बी लगा दो जूटा सच ये यसपाल का उपन्यास है दोस्तो भारत विभाजन पर आधारते जूटा सच याद रख लेना है ना यह पूचा जाता है निम्ने मैं जी बताईए कोणसा भारत विभाजन पर आधारतो पन्यास है तो बी नंबर जूटा सच आपका बिल्कु सहिए रतीनाथ की चाची बलच नमा नमा को पन्यास किसने लिखा रतिनात की चाची और बलच नमा दीपक जी बताईए और जो भी हमारे नए साती है Self Study Classes एप जिसकी लिंक आपको कमेंट बॉक्स में उपर दी है उसे आपको जरूर डाउनलोड कर लेना ठीक है तो यहाँ पर रतिनात की चाची और बलच नमा यानि की 68 नमबर का question पूछा गया सभी का उत्तर है कि सर नागरजुन नागरजुन याद रख ली ना दोस्तो 1911 में जन्म हुआ था इनका बास्तविक नाम था बैदनात मिस्र किसका नागरजुन का ठीक है तो रतिनात की चाची और बलच नमा इनकी उपन्यास है नागरजुन जी के नागरजुन को याद रख लेना इनकी एक पंक्ति है आओ रानी हम ढ़ाएंगे पाल की और यही हु प्रश्न आपसे पूचा गया है 59 नमबर के कोस्चन में रांगे रागों का कोई सा अपन्यास जीवनी परक नहीं है 59 नमबर में शबी साती लाइक तो कर दो जदी से सियर भी कर दो हमारे सबी मित्रगन है ना शबी लोग मिल जुलकर राइट आंसर लगा रहे कि सर जीवनी परक नहीं है देवकी का बेटा जीवनी परक है लोई का ताना भी है रतना की बात भी जीवनी परक है लेकिन इनका एक उपन्यास है चीवर चीवर इनका जीवनी परक उपन्यास नहीं है और चीवर उपन्यास ऐसा भी पूचा जाता है कि चीवर है किसका उपन्यास तो यह जिंदिगी के बारे में बरनन है नटों की जिंदिगी के बारे में बरनन है रांगे रागव के किस उपन्यास में नटों की जिंदिगी के बारे में बरनन है घरोंदे कब तक पुकारूं अंधेरे के जुगनूं या फिर मोड़ों का तीला सत्तर नंबर के कॉस्चन में आपक को बताना है चयान करना है सत्तर का राइट आंसर क्या हो रहा है सत्तर में शत्तर में बताइए और शबी लोगों ने उत्तर बताये कि सर नटों के जिंदिगी नटों की जिंदिगी के बारे में बरनन है तो वो कौन सा है कब तक पोकारूं कब तक पोकारूं P नमबर आपका कब तक पोकारूं सांदार कॉस्चन है 9.45 पर टिर्की गुरू यूटूब चैनल पर एक किलास आती है हैं इंद्र रेखाजी 20 मिसाइनी का कौन सा उपन्यास भारत पाकिस्तान विभाजन की त्राश्दी पर लिखा गया 71 नंबर के क्वेस्चन में रेगूलर किलास करो confidence हाई लेबर पर पहुँच जाएगा और भारत विभाजन पर आधारेतिन का उपन्यास है तमस तमस है का नंबर आपका सही है तमस आपका right answer है दोस्तों तमस ठीक है इनी हत्यारों से इनी हत्यारों से उपन्यास किसका है मोहन राकिस कमलेस दोर सिलाल चुकल अमर कांत इनी हत्यारों से पुरिसर हम इनी हत्यारों से क्या हो जाएंगे अमर हो जाएंगे अमर इनी हत्यारों से इनी हातों से इनी हत्यारों से हम अमर हो जाएंगे है ना तो इनी हत्यारों से क्या हो जाएंगे अमर हो जाएंगे तो ये उपन्यास किसका हो जाएगा पुरिसर इनी हत्यारों से अमर हो जाएगे उपन्यास है अमर कांत का दी नमबर आपका बिलकुल सही है आधा गाओं आधा गाओं उपन्यास के लेका कौन है तेतर में बिना बिकल्प के भी आप बता सकते हो आधा गाउं कमले सुर वदी उजमा या फिर दोस्तों यहां पर और भी बिकल्प हैं आधा गाउं आधा गाउं पन्यास किसका है और मैंने आपको कई बार याद करवाया त्रिक भी बताई है इसकी कि सर आधा गाउं तो कैसा है आधा गाउं मासूम है आदा गाओं मासूम है अनुच्तिवारी जी बात कर लेना कॉल कर लेना आदा गाओं कैसा है मासूम है मासूम तो राही मासूम रजा C नंबर दोस्तो एक 3000 MCQ की बोक है 3000 MCQ की बोक है जिसमें हिंदी साहित का इतियास और दोस्तो ब्याकरण की MCQ है लगबक 3000 ये 599 में आप अपने घर पर मंगवा सकते हो और एक दोस्तो हिंदी साहित की गद्ड और पद्द्द साहित के दो नोट्स है और दोस्तों बहुत ही बढ़िया तरीके से बनाए भी गए हैं कई पुस्तकों के निचोड़ हैं दसों पुस्तकों का निचोड़ मिलाकर ऐसे नोट्स बनाए गए हैं तो जिनको भी मंगवाना है संपर करें आधा पुल चोहतर नंबर का कॉस्चन है और चोहतर नंबर के कॉस्चन में जगदीस चंदर यानी बी नंबर आधा पुल जगदीस चंदर ठीक है नेच्ट कॉस्चन है टोपी सुकला टोपी सुकला के लेका 75 नंबर में कॉस्चन है टोपी सुकला बताना है रोस सिंग जी, शिका पांडे जी, टोपी शुकला, टोपी बताना है, 75 में आपको बता है कि लोग मासूम समझ करके टोपी पहना देते हैं, देखा आजकल का योग, उन्होंने समझा ये तो बड़ा मासूम है, टोपी पहना देते लोग, टोपी है ना, तो टोपी शुकला, टोपी पहना देते, क्या समझ के मासूम, तो राही मासूम रजा, ये नंबर आपका सांदार कोस्चन है, ये नंबर बहुत ही बड़िया, धर्ती धनना अपना उपन्यास के लेका कोण है, 76 नंबर का कोस्चन है, धर्ती धनना अपना के उपन्यास, इसके लेका कोण है, सु पुलिए तो जगदीष जगत के इसका है है ना जब इसे एक चोदरी जी धरती धन अपना पन्यास किसके लेका कौन है फुत्तर है जगदीष चंद्र यह नमबर आपका बिलकु सही है नेक्स्ट है एक चूहे की मौत एक चूहे की मौत 77 नमबर के क्वेस्चन में बताएए प है ना एक चूहे की मौत बदी तो बदी से क्या हो जाएगा आपका बदी से हो जाएगा बदी उज्जमा एक चूहे की मौत बदी थी तो बदी से हो जाएगा बदी उज्जमा और उत्तर हो जाएगा आपका बी नमबर बिलकु सही हो जाएगा ठीक है बदी उज्जमा का द में Self Study Classes का app है दोस्तों link दी है आपको comment box में उपर देखना link है चार दर्वेस उपन्यास के लेखा कौन है 78 नंबर का question आपको बताना है 78 में आपका right answer क्या जा रहा है चार दर्वेस उत्तर है क्रश्णा शोपती चार दर्वेस में क्रश्णा सोती है क्रश्णा कहां सोती है और चार दर्वेस में सोती है कौन क्रश्णा तो क्रश्णा सुपती का उपन्यास है चार दर्वेस चार दर्वेस ठीक है मुर्दागर मुर्दागर उपन्यास किसने लिखा 89 नमबर का कोस्चन है मुर्दागर उप 80 नंबर का question है, शबी साती, right answer chain करेंगे 89 में पुर उत्तर जा रहा है कि सर मुर्दा घर, है न, पुर इस सर मुर्दा घर में हम कहां दीख्षित होंगे, मुर्दा घर में दीख्षित होंगे, कहां पर मुर्दा घर में, जग दंबा प्रिशाद दीख्षित, D नंबर, आपका बिल्कु सही है, टी नंबर, ठीक है, बहुत बड़ी है, सेमल का फूल उपन्यास के लेका कौन है, सेमल का फूल, 80 नंबर में, 80 नंबर में, लाइक तो करदो शबी साती जदी से, लाइक करदो फटाक से, सेमल का फूल, इस उपन्यास के लेका कौन है, 80 नंबर का question है, 80 का right answer बताना है और सभी का उत्तर है सेमल के फूल को मार कंडे सेमल के फूल अगर आपको सेमल के फूल चाहिए तो मार कंडे कंडे मारना कंडे समझते गोबर गोबर वाली कंडे मारना सेमल के फूल गिर जाएंगे नीचे सेमल के फूल को मार कंडे मार कंडे तो सेमल के फूल और मा आपकी स्क्रीन पर आ रहा है रहन पर रगदू रहन पर रगदू बताना है इस उपन्यास एक्यासी में रहन पर रगदू परबिंदर जी उस्पा जी अंसू जी प्रिंसी जी और आप लोगों ने साहिट 10 घंटे का वीडियो नहीं देखा होगा दोस्तों जिसमें पूरा आदी काल से लेकर के पूरा नई कविता तक दोस्तों आप लोगों के लिए लगभग 800 कॉस्चनों का एक वीडियो बनाया गया है जिसने देख लिया उसका कॉन्फिडेंस हाई लेविल पर पहुंच जाएगा है ना कितने घंटे का 10 घंटे का पूरा इंदी का सूपड़ा असाप कर दिया 10 घंटे में है ना पूरा आदुने काल पूरा दोस्तों पत्यसाहित रहन पर रगदू उपन्यास के लेकर के तो वो कौन है कासिनाद ठीक है ये नमबर नेक्स्ट कॉस्चन रह गई देखाएं किसी पार किसी पार उपन्यास के लेकर के तो कौन है पता ये जन्दी से बहुत बढ़िया ना और मेधा जी कह रहे हैं सर हमने पूरा वीडियो देखा है बहुत बढ़िया मेधा जी है ना तो यहाँ पर आपसे कॉस्चन आया है रह गई देखाएं इसी पार रह गई देखाएं इसी पार तो बताईयों पन्यास के लेका गबदू सब in टोग बताएंगे दोस्तों सेल्फ स्टडी किलास से आपको जूड़े रहना है MPTED वाले, TGT, PGT, Master Kader, LT Grade वाले, RPSC वाले दोस्तो, HTED, HPTED, KBS, NBS वाले हिंदी साहित के लिए बंपर तरीके से पढ़ें, है ना, और 83C नंबर का कॉस्चन है, 83C नंबर के कॉस्चन में, शबी सात्यों ने बताए, C, यानि कि बुनकरों के जीवन का संगर से, इसमें, किस पलट के भी कॉस्चन आ सकता है, कि निमन में से बताए, किस उपन्यास में, बुनकरों, बुनकरों के जीवन, बुनकरों के जीवन का संगर से, तो वो है, जीनी, जीनी, बीनी, चदरिया, ठीक है, next है, राहुल सांक्रित्याइन के उपन्यासों का प्रिकासन बर्स के अनु क्या है जो राहुल सांक्रित्यायं राइट अंसर है यह शैना जạय योद्धे मधोरश्वप्ण और दिवोदास क्यों पन्यास भी आप याद रख लेना क्योंकि कभी कभी राहुल सांक्रित्यायं का कॉणसा पन्यास नहीं है तो आपको पता ही यहिए का सेनापती है, जैयोद्दे है, मदुर्श अपन है, दिवोदास है, दिवोदास भी इनका उपन्यास है राहुल सांक्रित्यान का, याद करेंगे, तो आँगे बनेगा, कौनसा उपन्यास, ब्रंदावनलाल बरमा कर नहीं है, 85 नंबर का question है कौनसा उपन्यास नहीं है दोस्तो चैन करेंगे नीचे comment box में self study classes app की link दी है सभी साथी download कर लेना है ना और दोस्तो यहाँ पर कौनसा उपन्यास ब्रंदावनलाल बर्मा का नहीं है यह आपको बताना है 85 नंबर के question में बताना है right answer है फिक्स किया आपने नीला चांद नीला चांद उपन्यास के लेका क्वन है नीला चांद चैन करीए संजय पाटग जी सरीटा जी गुलाब यादो जी पताइए जंदी-जंदी से कुलदीप जी आरूसी जी अरुनराजपूजजी ममता स्रीवास्ताओ जी नीला चांद और नीला चांद तो आपको बताई है अपने कई बार पढ़ा भी है अदेन भी किया है कि सर नीला चांद कहाँ पर है सिव प्रसाद से हैं है ना किनका है दोस्तों कि नीला चांद कई बार पूचा गया कई बार संकर जी कि आपने पोटो देखी होगी मोर्ती देखी होगी यहाँ पर चांद है मस्तिस पर चांद है ना चांद याद रख ले ना नीला चांद है बोले कहां सेव सेव से अपने यहाँ पर याद कर लेंगे ट्रिक सेव प्रिसास से ठीक है next question आपकी screen पर आ रहा है दोस्तों बहुती सांदर question आ रहा है शबी लोग यहाँ पर बताएंगे बावन दास रेणू के किस उपन्यास का पात्र है बहुत अच्छा 87 नंबर का most important question है बावन दास रेणू के किस उपन्यास का पात्र है किस उपन्यास का पात्र है मेला आचल का है क्या चैन करिए जदी से या पर तोस्तों परती परीकता जुलूस या पर कितने चोरा है सरोच जी है मैं निलम जी चैन करो बावन दास रेणू के किस उपन्यास का पात्र है 87 नंबर का question है 87 नंबर की question में आपका उत्तर है कि सर ये नंबर लगा दो आप मेला आचल 52 रेणू के किस उपन्यास का पात्र है उत्तर है मेला आचल का मेला आचल का पात्र है ये नंबर बिल्कु सही है वहती गंगा वहती गंगा किसका उपन्यास है 88 में वहती गंगा बहती गंगा उपन्यास किसका है बहती गंगा किसका उपन्यास है 88 नमबर का बहुत अच्छा क्वोस्चन है बहती है गंगा तो बहने दो लेकिन 88 में उत्तर आपको बताना है चेन करना है हैना आपन पढ़ते ना मानो तुमें गंगा माहूं ना मानू तो बहता पानी 88 नंबर का उत्तर है पुरापका उत्तर है कि सर बहती है गंगा रुद्र रुद्र कासी के रुद्र है है ना, C नंबर, ठीक है काला जल, काला जल उपन्यास की लेका कोण है 89 नंबर की question में बताना self study classes का app download कर ले ना, 95 पर एक किलास आएगी तिर्की गुरू यूटूब चैनल पर ठीक है, तो काला जल उपन्यास की लेका कोण है, ऐसा question पूछा गया 89 नंबर का प्रश्ण है पुत्तर है आपका कौनसा काला जल 89 में पुत्तर है, सानी सानी सानी, पुरिशरम काले जल सानी बनाएंगे, सानी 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 वी नंबर सानी सानी कर देना ठीक है, एह पतबंदू था उपन्यास के लेका के एह पतबंदू था 90 में ठाकवर प्रिसास से हैं, मैंने कई बार आपको बताया है, तो पतबंदू था नरेश कैंसे बन गया नरेश कैसे बन गया ठीक है तो एपतबंदू था उपन्यास इसके लेखक बताना नरेश कैसे बन गया तो नरेश से आपका राई टांसर हो जाएगा नरेश महता एपतबंदू था नरेश कैसे बन गया इस से स्टार्ट करना है ना आने वाला कल ये उपन्यास किसने लेखा है जल्दी से बताना है और एक बार वीडियो के जल्दी से लाइक भी कर देना है पटापट से जैन करो ना आने वाला कल ये उपन्यास किसने लेखा है किसने लेखा है दोस्तों जैन कर दो एक बहुत ही बड़ी असांदार कॉस्चन है शबी लोगों का अंसर आ रहा है 92 नंबर के कॉस्चन में 92 नंबर के कॉस्चन में आ रहा है कि सर ये तो ना आने वाला जो कल है कि उपन्यास है मोहर राकेस का ना आने वाला कल मोहर राकेस डी नमबर आपका बिल्कु सही है ठीक है डी नमबर मौहर राकिस राग दरवारी उपन्यास के लेका कौन है 93 नमबर के क्वेश्चन में सबी लोगों को बताना है राग दरवारी राग दरवारी ये किसका उपन्यास है 93 नमबर के question में आपसे पूचा गया रोज रात त्री नौबजे self study classes में दोस्तों एक class होती है live class सभी साती इसमें जुड़ना है चीक है तो यहाँ पर राग दरवारी राग दरवारी ओपन्यास इसके लेखा कौन है 93 नमबर का question है और सभी लोगों का उत्तर हो जाएगा कि सर दरवार में मेरा लाल बैटा दरवार में मेरा लाल बैटा लाल तो लाल से हो जाएगा स्री लाल सुकल स्री नमबर आपका बिलकुस सही है ठीक है बहुत बढ़ जाएगा स्री नमबर गुनाहों का देउता गुनाहों का देउता, ये उपन्यास बताना है, इसके लेखक कौन है, इसके रचनाकार कौन है आनंद जी, बहुत बढ़िया, कमला कांत जी, नगेंदरी जी, शवी लोग बताएंगे, गुनाहों का देउता, इस उपन्यास के लेखक कौन है, 94 नंबर का क्वोस्चन है, गु गुनाहों का कोई देवता बन जाता है ना गुनाह करते करते देवता बन जाता है तो फिर वो क्या करता है धरम की सरण लेता है गुनाहों का देवता भी धर्म की सरण में आ गया धर्म तो धरम भी भारती खिक है बेरी गोड धरम भी भारती आपका बिल्कु सही है जिन भी सा जारी हैं दोनों हैं दोनों नहीं है 95 नंबर के question में एक इंच मुस्कान इसके लेखक कौन है लेखक आपको बताना है बताइए सरोज निगम जी पबन कुमार जी बाहु बली यादव जी अनीता जी चेंड करना है राजन जी बिलको लाइब क्लास चल लई है लाइब है एक इ एक इंच मुस्कान राजन रियादा उर्णिकी पतनी मन्नु भंडारी इन्होंने सньक्त रूप से दोस्तू ही लेखाता है एक इंच मुस्कान ठीक है तो वत्तर आपका क्या हो जाएगा यहाँ धौनों सही होगा ठीक है एक इंच मुस्कान दौनों बहुत बढ़िया फिल दिन आपको बताना है राज कमल चौधरी, राजेंद्र यादाओ, निर्मल बर्मा या फिर सहीद दोस्तों सेह, तो वे दिन किसका उपन्यास है, वे दिन उपन्यास आप लोगों से पूछा गया, 96 नमबर का कॉस्चन है, और शबी साती बता रहें मिलकर के वे दिन, वे दिन किसका है, 97 में दोस्तों, सभी साती जिनको भी अड़िसर लेना है, पवन कुमार जी, अभी आप 15 में 12 महीने के लिए अड़िसर ले सकते हैं, दोस्तों, उखडे हुए लोग, ये उपन्यास किसका है, निर्मल बर्मा का, मोहर राकेस, राजेंद्र यादाओ, या फिर कमले स्वरका है, 97 नंबर का कॉस्चन है, 97 नंबर का कॉस्चन है, शबी लोग बताएंगे, राइट आंसर हो जाएगा, राजेंद्र यादाओ, पुखडे हुए लोग, पुखडे हुए लोग, राजेंद्र यादाओ, C, बिलकु सही है, next, मचली मरी हुई, उपन्यास के रचन आपको बताना है, 98 नंबर का कॉस्चन है, और सभी साती जो उत्तर बता रहे हैं, 98 नंबर के कॉस्चन में, देख रहे हैं, राइट आंसर बता रहे हैं किसा है, राजकमल, चौधरी, राजकमल, चौधरी, ठीक है, चौधरी, चौधरी की मचली मरी हुई, ठीक है, काया इस तनु जी, ममता जी, आर्ती, बर्मा जी, रोहित जी, सभी लोग बताएंगे काया इसपर्ष की उपन्यास किसी लेका कुण है ये गुप्ति है ज्राण वीर कोईडी है नरेंदर कोईडी है या फिर रबिंद्र कालिया है पताइए जद्दी से रादिका जी साधना प्रतिमा यादो जी काया इस पर्ष के उपन्यास के लेखा कौन है काया इस पर्ष उपन्यास के लेखा कौन है 99 नंबर का कॉस्चन है काया इस पर्ष में सभी का उत्तर है कि सर कोहिली के कोहिली की काया का मैंने क्या किया साथ सब्स किया था कोहिडी रॉण और कोहिडी कि इकायब कोख्या था है कि तने पाकिस्तान रिखा त्रपाटी जी मुकनत जी आर्ति वर्मा जी इतने पाकिस्तान यह तो कई बार पूचा भी गया है तो बता दो चैन कर दो जदिसे कितने पाकिस्ताने उपन्यास बताना है नीरज जी आरती जी चैन कर ये और दोस्तो सेल्फ स्टडी क्लासेस का एप जरूर डाउनलोड करना है कितने पाकिस्तान के किसका उपन्यास है सब भी लोगों को बताना है तिर्की गुरू यूटूब चैनल की बता दें तो सुभी 10 बजे टिर्की गुरू यूटूब चैनल पर एक किलास आती है फिर साम को 7-15 पर एक किलास आती है और 9-45 पर एक किलास आती है दोस्तों काई पे टिर्की गुरू यूटूब चैनल पर वे किलास हैं आप देख सकते बहुत ही बंपर किलास है तो कितने पाकिस्तान उपन्यास है, तो किसका है, तो वो है सरकमले सुरका, यानि कि आपका उत्तर C नंबर बिलकुल सही है, एक पती के नोट्स, एक पती के नोट्स के उपन्यास, इस उपन्यास के लेखक कौन है, 101 नंबर में एक पती के नोट्स, एक पती के नोट्स के किसक बक्षी महेंद्र भला एक पती के नोट्स एक पती के नोट्स 101 नंबर के क्वेस्चन में शबी लोग बताओ और आपका उत्तर है कि सर एक पती के नोट्स किसी को नहीं देना नहीं तो भला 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 पड़ेंगे भला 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 यानि किस से डी नंबर भला आपका विलको सही नेक्स्ट है ना भूतो ना भविस्यती के उपन्यास किसने लिखा है ना भूतो ना भविस्यत के उपन्यास किसने लिखा नरेद्र कोहिली रबिंद्र कालिया रमेश बक्षिया फिर दुसियंत कुमार ना भूतो ना भविस्यत के उपन्यास के उपन्यास लिखा किसने है ऐस पूचा गया 102 नंबर का question पूचा गया right answer चड़ा जाएगा क्या हो जाएगा ठीक है right answer है नरेंद्र कोहिली यानि कि ना भूतो ना भविस्तियती वोले sir कोहिली जैसा ना भूतो है ना भविस्तियती यानि कि आपका जो का number है वो बिलकु सही है का number आपका बिलकु सांदर question है ठीक है अंगले question के और हम जाएंगे वीडियो को सबी साती like जरूर कर देना ठीक है यहाँ पर आता है कौन सा उपन्यास मनोहर से हम जोसी का नहीं है पुल्दीप जी बताइए इंडिया फैसन जी अंकित सीपी जी अनिता पुस्पा देवी जी है ना उपन्यास मनोहर से हम स्याम जोसी का कौन सा नहीं है एक सुतीन नंबर का question बताना है subscribe कर लो सभी साती ठीक है channel को तो यहाँ पर question पूछा गया है ocean बताना एक कौन सा उपन्यास मनोहर से हम जोसी का नहीं है और 103 में 103 का right answer है कि 스व नहीं है कंदील और कोहा से कंदील और कोहा से कहार नमबर है यह ब अनुहर स्याम जोसी का नहीं है ये आपका बिल्कु सही है राइट अंसर है पहला गिर्मिटिया में किसकी जीवनी है एक सुचार में पहला गिर्मिटिया इसमें किसकी जीवनी है जबाहलाल नहरू की है राजेंद्र प्रिसाद की है है ना गांदी जी की है या फिर रबेंद पहला गिर्मिटिया इसकी रचनाकार भी बताना है और इसमें किसकी जीवनी है ये भी बताना है बताई अनीता सरोज जी एकता वर्मा जी 104 नंबर का कॉस्चन है सभी का उत्तर है की सर गांधी जी की जीवनी इसमें है किसमें पहला गिर्मिटिया और इसकी रचनाकार कौन है ये भी बता दो जद्दी से कुमुत सिंगल जी बताईए जद्दी से नेक्स्ट कौन सा उपन्यास वावरी मस्जिद ध्वन्स की घटना को आधार बना कर लिखा गया है 105 में 105 का उत्तर बताना रोहिनी मिस्राजी है ना तो उत्तर क्या हो जाएगा यहां पर बताईए जद्दी से चैन करना है गिरी राज के सूर बहुत बढ़िया तो बाबरी मस्जिद ध्वन्स की घटना को आधार बना कर लिखा गया है तो कौनसा उपन्यास लिखा गया 105 नंबर का उपन्यास आपको बताना है तो वो उपन्यास है कौनसा उपन्यास है वो उपन्यास आकरी कलाम आकरी कलाम उपन्यास के बाबरी मस्जिद ध्वन्स की घटना को आधार बना कर लिखा गया B नमबर आपका बिल्कु सही है गोवर गड़ेश उपन्यास के लेकक कोण है 106 में 106 में बतादू गोवर गड़ेस उपन्यास के लेकक कोण है गोविंद मिस्त्र है गुरी राज के सोरे रमेशचंद्र साह या फिर देवराज है गोवर गड़ेस उपन्यास के लेखक कौन है 106 नंबर का question है और कौन-कौन सही उत्तर बता रहा है कौन-कौन right answer गोबर गड़ेश उपन्यास के लेखक कौन है लेखक कौन है right answer 106 नंबर में सभी का answer है रमेश चंदर साह है क्यानि कि C है ना गोबर गड़ेश ठीक है गोबर गड़ेश रमेश चंदर साह है very good next question रमेश चंदर साह को 2014 का साहित अकादमी प्रोषकार उनके किस उपन्यास को मिला था बताओ किस उपन्यास को मिला था 2014 में साहित अकादमी प्रोषकार बताइए रमेश चंदर साह के किस उपन्यास को मिला था चार विकल्पें आपके पास किस्सा गुलाम, पूर्बा पर है ना असवावे विरानी या फिर विनायक चेंड करो दोस्तों सेर भी कर दो वीडियो को लाइक भी करना है है ना अनय बर्मा जी साधना जी और सेल्फ स्टड़ी किलासेज का एप जरूर डाउनलोट करने प्लेस्टोर में जाए सच करें सेल्फ स्टड़ी किलासेज ठीक है तो एक सो साथ नंबर का कोस्चन है और विनायक आपका राइट डी नंबर बिल्कु सही है डी नंबर ठीक है नौकर की कमीज नौकर की कमीज उपन्यास किसने लिखा है एक सो आठ में नौकर की कमीज उपन्यास किसने लिखा है नौकर की कमीज उपन्यास एक सो आठ का उत्तर है सांदार कोस्चन है दोस्तो एक सो आठ में एक सो आठ में राइट अंसर आपका क्या जा रहा है? सबी लोग बताएंगे दोस्तों. और आपका उत्तर क्या है? नौकर की कमीज. नौकर की कमीज में आपका उत्तर जा रहा है कि सर विकल्प नंबर है आपका बिनोद कुमार. बिनोद कुमार शुकल है. ठीक है? तो यह आपका जो बी नंबर है नौकर की कमीज बहुत बढ़ गया. नेक्स्ट कॉस्चन आपकी स्कीन पर. गोबिन्द मिस्ट को 2013 का सरश्वती शम्मान किस उपन्यास पर मिला था? एक सो नौ नंबर का कॉस्चन है. सही आंसर क्या है? 2013 का सरश्वती शम्मान किस उपन्यास पर मिला था? राइट आंसर है. किसर एक सो नौ नंबर का कॉस्चन पूचा है. पुरिन के 109 में धूल पौधों पर. धूल पौधों पर. इस उपन्यास के लिए ने 2012 में शरश्वती शम्मान मिला था? धूल पौधों पर. धूल पौधों पर. ठीक है? नेक्स्ट कॉस्चन. नेक्स्ट कॉस्चन आपके स्क्रीन पर आ रहा है दोस्तों. शबी साती लाइक जरू कर दें. ठीक है? दीबार में एक्ढ की रहती थी. इस उपन्यास के लेककवण 110 में? मंजू रहते साम. रमेश्द चन्दर साय, विनूत कुमार सुक्री या फिर गोविंद मिस्रे. दीबार में एक्ढ की रहती थी. ये उपन्यास बताना है, ये उपन्यास किसका है? आरती जी अंतोस जी रमा सर्मा जी 110 नमबर के उत्तर में वीडियो को लाइक कर देंगे दोस्तों 110 का राइट अंसर है दिवार में एक खिड की रहती थी और इसकी रिचना का रहें बिनोद कुमार शुकलए शी नंबर ठीके बिनोद किसकी दिवार में खिलकी रहती थी सपेद मेमिने इस उपनियास के लेका कोन है सपेद मेमिने दोस्तों प्रेक्टिस करना है जितनी जड़ा प्रेक्टिस करोगे उतनी ज़ादा आपकी जो पकड़ है लेकोCome साहत में बनती जाएगी, अब किसी भी अग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, KBS बाले हैं, TGT, PGT बाले हैं, NBS बाले हैं, MP, TET या, Master केडर बाले साती हैं, Practice ज़्यादा से ज़्यादा करिए, सफेद मैमने उपन्यास, 111 नंबर का कोस्चन है, शबी को पता है कि सफेद मैमने, मन मदूकर, मनी के सफेद मैमने, किस के मनी के, मनी के, यानि कि का नंबर सही है, ठीक है, कौनसा उपन्यास मंजूर एहदि सामका नहीं हैं, सूखा बर्गत, अपने अपने राम दास्तान इलापता या फिर मदर्सा कौनसा उपन्यास मंजूर एहते साम का नहीं है 112 नंबर का क्वेस्चन है 112 में शबी लोगों को बताना है प्राप का उत्तर है कि सर मंजूर एहते साम का सूखा बर्गद है दास्ता इलापता है मदर्सा भी है लेकिन अपने अपने राम यह नहीं है मंजूर एहते साम का भी नंबर आपका बिल्कुश चाहिए बी नंबर रणिशना जी राई टांसर बहुत बढ़िया मुझे चांद चाहिए मुझे चांद चाहिए यह पन्यास बताना है नामबार जी बताइए रमाशरमा जी मुझे चांद चाहिए विजय संकर जी मुझे चांद चाहिए बोले सर ले लो कहां से ले लो बहुत चांद चाहिए तो इंद्र के पास जाना पड़ेगा सुरेंद्र है ना इंद्र है सुरेंद्र है तो सुरेंद्र बर्मा सुरेंद्र बर्मा सी नमबर आपका बिल्कुस है बोले मुझे चांद चाहिए बोले किसका चांद चाहिए बोले सर सुरेंद्र बर्मा का सुरेंद्र बर्मा का चांद लगाई उपन्यास पताईए 114 में कमला का अंतरपाटी असगर बजाहत मंजू रहते साम प्रिकास मनू कैसी आग लगाई कैसी आग लगाई एक सो चोटा में बताना है सभी सात्यों को दोस्तों सेलफ स्टेडी किलास इसका याद कर ली ना बोले असगर बजाहत ने कैसे आग लगाई असगर बजाहत भी नंबर असगर बजाहत ने लगाई आग जिंदिगी नामा किस ने लिखा जिंदिगी नाम कर दी किसके एक सो पंद्रा में जिंदिगी नाम कर दी वो रिसर तो किसके नाम कर दी जिंदिगी नामा और जिंदिगी नाम कर दी किसके क्रश्न के तो क्रश्ना सोप्ती, जिंद्गी नामा, क्रश्ना सोप्ती, भी नमबर आपका बिलकुश है, भी नमबर आपका राइट अंसर है, सेस यात्रा नामा को पन्यास की लेखी का कोई है, सेस यात्रा, सेस यात्रा नामा को पन्यास की लेखी का बताना है मन्नु भंडारी है, मेत् वह पिस आंदार कोश्चन पूछा क्या से सी आत्रा enjoy the second बचिये भुली सर हैणा वो किस प्रिये के साथ प्रिये के साथ प्रिये के साथ जो से सी आतर है ना वह अपनी उसाअ जोसा प्रिये के साथ हम काटेंगे गांकी की से से आत्रा इछना तो उसाफ्रेंबदOOOO台 आपका उत्तर है सबसे बड़ा सिपहिया के उपन्यास किसने लिखा 117 नमबर का question है और आपका उत्तर है सबसे बड़ा सिपहिया लिखा है किसने वीरेंद्र जैन ने सबसे बड़ा सिपहिया वीरेंद्र जैन, वीरेंद्र जैन का उपन्यास है सबसे बड़ा सिपया, डी नमबर आपका बिलकुस है दोस्तों, ठीक है, अंगले कोस्चन के ओर जाएंगे फटा फटा आंसर बताना सभी साती, ठीक है, नेक्स्ट कोस्चन उपन्यास का ये तीसरा वीडियो, इसके पहले क दो वीडियो भी देख लेना, आप लोग, महाभोज जो पन्यास किस ने लिखा, महाभोज, और महाभोज तो आपको पता ही है, भुले सर भंडारा होगा, महाभोज, भंडारा, भंडारा, महाभोज, तो महाभोज जो पन्यास किस ने लिखा है, एक क्वेस्चन आपसे पू उपता जी, सी राइट आंसर, गुलाम मंडी उपन्यास की लेखी का कौन है, 119 में गुलाम मंडी, गुलाम मंडी 119 नंबर का कॉस्चन है, इसकी लेखी का बताना है 119 नंबर के कॉस्चन में और गुलाम मंडी, किसकी गुलाम मंडी, बोले सर, निर्मिला भूराडिया, किसक नमबर आपका बिल्कु सही है, अनारो किसका उपन्यास है, अनारो किसका उपन्यास है, बताओ जल्दी से, 120 नमबर का कॉस्चन है, अनारो किसका उपन्यास है, ऐसा कॉस्चन पूछा गया है, और आपका उत्तर है की सर भगत, भगत ने क्या कर दिया, अनारो कर दिया भगत भगत ने क्या कर दिया अनारो भगत जो हो जाएगा मंजोल भगत ने क्या कर दिया वने थोड़ा सा अनारो कर दिया अनारो अनार Ça है कंगा सब पळूशक दफार कि लिखी का खुलाप पोचा गया कट गुलाब आप Psalm में आप 112 के मिर्दल होता है मिर्दुल, कट गुलाब, गुलाब क्यासा होता है, मिर्दुल होता है सर, मिर्दुल होता है, तो ये उपन्यास भी मिर्दुला गर्ग का होगा, कट गुलाब, गुलाब बड़ा मिर्दुल होता है वोली सर, ये नमबस्री नमबर आपका बिलकु सही है, ठीक है, मिर्दुला गर्ग को 2013 का साहित अकादमी पुरुषकार उनके किसो पन्यास पर मिला 122 नंबर का कोस्चन है 122 नंबर के कोस्चन में सभी का अंसर जारा की सर वो है मिल जुल मन मिल जुल मन के लिए मिला है है ना मिर्दुला गर्ग 2013 का साहित तकादवी पुरुषकार मिला है मिल जुल मन के लिए मिल जुल मन मिर्दुला है ना तो जब मन मिर्दुल होते ना तब ही मिलते जुलते हैं मिल जुल मन मिर्दुल ठीक है बहुत बढ़ गया कथा सतीसर और पन्यास की लेकी का कोई है 3000 प्रशनोत्तर वाली बुक मंगवाना है वो दोस्तों संपर कर सकते हैं मात्र 5999 में ये बुक मंगवा सकते हो बहती बढ़िया बुक है प्रैक्टिस के लिए दोस्तों कथा सतीसर की उपन्यास ये सुपन्यास की लेखी का कौन है 123 में उत्तर है चंद्रकांता की कथा सतीसर न नीलम जी बताइए दुकं सुकं किसका उपन्यास है जिनको एड़ीसर लेना ह। बहुत बढ़िया टरीक से तरिक से दुकं सुकं उपन्यास की लेखी का कौन है 124 मास्टर और वाले ममता कालिया है ना फुरसर चाहे दुख्खम हो या सुक्खम हो ममता तो कालिया ही बन जाती है दुख्खम हो या सुक्खम हो ममता क्या बन जाती है कालिया कौन सा उपन्यास ममता कालिया का नहीं है 125 में कौन सा उपन्यास ममता कालिया का नहीं है 125 में 125 में शबी लोगों को बताना है और राइट आंसर है कि सर ममता कालिया का उपन्यास नहीं है तो वो नहीं है पूर्वा द्वार नहीं है कि आपका जो D नंबर है पूर्वा द्वार आपका सही आंसर है ये पूर्वा द्वार नहीं है ठीक है आबा उपन्यास की लेकी का कौन ह है ना पताओ जद्दी से आबा निरुपमा सेप्टी हैं कश्णा अगनी होतरी आबा और आबा का अपन को क्या बनाना है बुली सर हम आबा का चित्र बनाएंगे चित्र है चित्र बनाएंगे है ना आबा का क्या बनाएंगे चित्र है तो चित्र से हो जाएगा चित्रा मुद है विश्वास मलिक जी सभी लोग चैन करेंगे एप डाउनलोड नहीं हो रहा है क्या बात है कॉल कर लेना मुझसे सब पर कर लेना हो जाएगा रोहिनी जी अनीता कुलदीप जी जिंदा मोहावरे ये उपन्यास किसकी लेखी का कौन है 227 नंबर का कॉस्चन है और 127 में राइट अंसर है नासीरा सरमा जिंदा मोहावरों का कोई सिरा नहीं है सिरा तो ना सिरा ना सिरा ठीक है कुईया जान कुईया जान उपन्यास की लेखी का कौन है 128 में 128 में बताना है कुईया जान बताईए जन्दी से रोहिनी जी साधना जी निसा वर्मा जी कुईया जान के उपन्यास और इस उपन्यास की लेखी का कौन है चित्रा चत्रवेदी है नासिरा सर्मा है कश्णा अगनी होतर है आपर कश्णा सोबती है 128 में शबी लोग जन्ती से बता दो 128 का उत्तर को राइट आंसर है V यानि की नासिरा सर्मा बी नमबर आपका बिल्कु सही है कोई याजानो पन्यास की लेखी का है नासिरा सर्मा B राइट आंसर जूला नट पन्यास की लेखी का कौन है 139 नमबर का क्वेश्चन है प्रतिवा जी दीपक जी आस्ता जी 129 में 139 का राइट आंसर बताना है सबी का उत्तर है जूला नट है जूला की नट से जूला नट से क्या करनी है अपन को मैत्री करनी है जूला नट से जूला नट से मैत्री करो तो जूला नट उपन्यास मैत्री पुष्पा मैत्री पुष्पा याद रखे न जूला नट जूला नट से क्या करना मैत्री करना अल कबूतर ने कबूतर बोले कबूतरी से every three three re अब कबूतर और कबूतरी क्या ? मैत्रई थो मैत्रई से क्या हुजाएगा ? मैत्रई पुष्पा ए नंबर ठीक है आओ पेंपें घर चलें आओ पेंपें घर चलें 131 में आओ पेंपें घर चलें उपन्यास और कहां थे बोले कहां से घर चलें कहां से कहीं बाहर होंगे कहां पर थे बोले खेतन में थे खेतन में खेतन में थे इसलिए बोले आओ पेंपें घर चलें खेतन प्रभा केतन सेश कई बार पूचा गया अलका सरावगी बी नंबर सेसका अधंबरी का उपन्यास भूल नहीं जाना मोबाइल उपन्यास की लेखी का कोण 133 मोबाइल है ना मोबाइल 133 नंबर मैंने एक बार बोला सभी सातियों से किलास के सभी सातियों से बोला ति आज मोबाइल को त्याग द वो छोड़ दो बोले छमा करना छमा तो छमा सर्मा ये नंबर मोबाईल छमा सर्मा फिक है ये नंबर सही है दस द्वारे का सपना ये उपन्यास किसका 134 नंबर का question है सभी का उत्तर है 134 में कि 10 द्वारे का सपना किसका है अनामिका अनामिका का सपना कैसा है बोले अनामिका क सपना की बात ही मत करो उसका सपना तो दस द्वारे का है का नंबर अनामिका का सपना दस द्वारे का है तो दस द्वारे का सपना अनामिका महापो है उपन्यास की लेखी का को ने 135 में बताना है महापो है है ना तो महापो है याद करोगे उपन्यास इस उपन्यास की लेखी का बताना है तो सबी साती बता रहे कि सर महापोय पन्यास प्रतिबा राएं प्रतिबा महापोय पन्यास प्रतिबा राएं very good next question ठेक है अंगले question के और हम जाएंगे वीडियो को सभी साती लाइक चरूर कर देना दोस्तो नेš्ट कॉस्चन आपकी स्कीड पे किस्सा कॉता है किस्सा कोता है, 136 में किस्सा कोता है राजेस जोसी द्रॉनवीर कोईली, नरेंद्र कोईली, या फ़र सुधर्सन, नारंग किस्सा कोता है इसके रचना कार कौन है 136 है नमबर के कॉस्चन में सबी सातियोंने पिल्कु सही उत्तर बताए कि सर ये राजेस जोसी कभी कई लोग किस्सा सुनते सुनते जोस में आ जाते जोस है ना तो किस्सा कोता है राजेस जोसी 136 में ये नमबर very good मैं बोरिसा इल्ला मैं बोरिसा इल्ला उपन्यास की लेखी का बताना है आर्ती आजमगण से मैं बोरिसा इल्ला बताइए जदी से पिरदी पाठक जी स्याम सुंदर जी अनीता राजपूत रीता जी इंदर रेखा जी 137 नमबर का क्वेस्टन है और आपका उत्तर है मैं वोरिसा इल्ला और वोरिसा इल्ला से के महुआ माजी महुआ बोले महुआ मैं इल्ला इल्ला इल्ली इल्ला याद रख ले न महुआ वी नमबर आपका सही है महुआ माजी महुआ माजी वोरिसा इल्ला ठीक है नेक्स्ट तेब्या है स्वधा तेब्या चाहे MPTED बाले हो एना MPTED बर्ग एक बर्ग दो बाले साती हिंदी साहित के लिए चाहे दोस्तों आपके TGT, PGT बाले हो चाहे LTE grade बाले हो Master Kader बाले साती हो KBS बाले जिनको भी हिंदी पढ़ना है इस पंदराशो बाले कोर्स में अड़िसर ले सकते हैं Hadha 131 में और right answer है निर्जा माद YE यातना सिभर 149 में यातना सिभर उपन्यास किसका है 149 का right answer बताना है दोस्तों तो देखते हैं कौन-कौन बता रहा है, यातना सिबिर, क्यातना सिबिर उपन्यास की लेखी का कौन है, क्यातना सिबिर उपन्यास की लेखी का कौन है, आनंद डवराज जी, खुश्पा देवी जी, 145 नंबर के question में, शबी लोग बता रहे हैं कि सर, यातना के सिबिर में हरस हरसेत हैं हम यात्ना की स्वियर में कैसे बड़े हरसेत हैं तो हरसीता हमी हरसिता की बहुत बड़ी नेक्स्ट है मैकलुस्की गंज उपन्यास के लेखा क्वान है मैकलुस्की बताइए नया सा उपन्यास है मैकलुस्की उपन्यास है प्रीती प्रोहिजी 140 नंबर का क्वेस्टन जब पूचा गया है तो तर आपको बताना कि सर मैकलुस्की मैकलुस्की गंज उपन्यास कि उपन जा किसकी मैकल उसकी गंज ये नमबर आपका बिल्कु सही है ये नमबर आपका सही है ठीक है उसके बाद सलाम आखरी उपन्यास सलाम आखरी इस उपन्यास की लेकी का कोड़ है आदे से लोग तो ये लाइव क्लास अरे पढ़ने से आपको अच्छा लग रहा है कि नहीं लग करा है ना एसे देखो कई लोग तो बस यह लाइव है क्या अरे लाइव है तो क्या है भाई आपको पड़ने से मतलब है या कैसा है यह यह चलाम आकरी उपन्याज की लेखी का बताने 141 नंबर का कौस्चन है 141 में और कई लोग तो अपना नाम लिवाने के लिए पूछ ले क क्या लाईव है क्या। जी, रमा से हैं, बीना से हैं, मदूका करिया हैं, रजनी गुपता हैं, लट आउ हैरी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा राइट आंसर लेट आओ हैरी 142 में सोत्तर क्या पताना है यहां वोई पता ही नहीं चलता है लोगों को की लाइब है की नहीं है किलास कर रहे हैं और लोटाओ हैरी उपन्यास की लेकी का 142 नंबर का question है राइट आंसर है रामा रामासें 143 में सभी साती बताएंगे लाइक सेर कर देना तो बेतबा बहती रही किस के साथ बहती रही बोले अपने मित्रों के साथ बेतवा बहती रही मित्रई मित्रई के साथ बेतवा बहती रही मित्रई ठीक है तो याद करना है ये लोटाओ हैरी है लोटाओ धार नहीं है है ना बेतवा बहती रही किसके साथ मित्रों के साथ मित्रई पुष्पा ये नमबर आपका बिलकुश है, अंगला है माई, माई उपन्यास की लेकी या माई किसका उपन माई, है ना, माईरी माई मोडेरे पे तेरी, तो माई उपन्यास की लेकी का बताना 144 नमबर का क्वेस्टन है, सबी लोग बताएंगे दोस्तों, और माई, और माई के क्या गाना माई के गीत तो माई के गीत तो माई उपन्यास गीत से गीतांजली स्री गीतांजली स्री का उपन्यास है माई माई के क्या गाना है गीत गाना बुले सर गीत ठीक है अंगला कोस्चन यहां पर आ रहा है है ना कली कता बाया बाइपास मैंने बताया भी था कई बार बताया है कि कली कता बाया बाईपास ये सुपन्यास की लेखी का कौन है अपने पड़ा है कि राइट आंसर क्या है जदी से बताइए है ना दीपक पबार जी जब आप देखते हो ना किलास यूटूब पर उसमें लाइव अलग लिखा रहता है प्रीमियर किलास अलग लखा रहता है क्या देखते हो आप कली कता बाया बाईपास और बाया बाईपास आपका उत्तर है कि बोली सेर अलका का पलका बाईपास में डला है बाईपास में डला बाईपास अलका सरावगी बी नमबर आपका सही है नेक्स्ट पत्रंग पुराण उपन्यास की लेखी का क्वान है पत्रंग पुराण उपन्यास की लेखी का बताने है नीलम जी साधना जी विजय कांत जी पत्रंग पुराण उपन्यास की लेखी का 146 नंबर का question 140 में रीता जी चैन करिये जल्दी से बहुत बढ़िया 140 नंबर किसका बोले पटरंग पुराण मिराल बित्ता भर की चोकरी बित्ता भर की चोकरी बताई 147 में बित्ता भर की चोकरी इस उपन्यास की लेखी का बताना है बित्ता भर की चोकरी बित्ता भर की चोकरी है ना के प्रिंसी जी बित्ता भर की चोकरी है ना और 147 में राइट अंसर है क्या उत्तर है सी सी यानि की कशना अगनी होतरी बित्ता भर की चोकरी कशना अगनी होतरी कशने की पूजा करती है कशन की पूजा करती है कशन की ठीक है बहुत बढ़ी है अंगले कोस्टिन के और बढ़ेंगे सभी साती सेर कर देना बित्ता भर की चोकरी है ना यह बित्ता के पार दहकन के पार उपन्यास की लेखी का कौन 148 में दहकन के पार दहकन के पार उपन्यास नासिर्या सर्मा है निरुपमा सेबती हैं चित्रा मुदगल है मिरनाल फांडे हैं दहकन के पार बताना है बताइए जल्दी से दहकन के पार 148 में दोस्तों 148 का शबी सातियों का जो right answer जा रहा है कि देहकन और देहकन किसकी पुलिसर निरुपमा निरुपमा सेबती निरुपमा सेबती हैं इनकी देहकन देहकन के पार निरुपमा सेबती देहकन के पार लगा देना बी नमबर लगा देना निरुपमा सेबती भी आपका बिलकु सही है नेक्स्ट है, अम्बा नहीं मैं भीसमा, मैं अम्बा नहीं, भीसमा, भीसमा ओपन्यास की लेखी का कौन है, अम्बा नहीं मैं भीसमा, एक सो नन्चास में, एक सो नन्चास का राइट आंसर, अम्बा नहीं, भीसमा, पुले अम्बा नहीं, भीसमा का चित्र बना रहे हैं, कै यह चित्रा चतरवेदी है, चित्रा वहुत चतर है, खोले अंबा नहीं, भीसमा का Чत्रवेदी केमार जी थी नमबर थी और 150 में राइट अंसर है कि सर हीरामन हाई स्कूल कुसुम कुमार कुसुम कुमार यानि कि आपका जो बी नंबर है कुसुम कुमार बिल्कु सही है और आज दोस्तों तत्सम उपन्यास की लेखी का कौन है ये आपको बताना है और पता है आज अपने 159 प्रशन पढ़ दिये क आएके उपन्यास के 159 प्रशन पढ़ दिये दोस्तों बहुत बढ़िया तत्सम उपन्यास की लेखी का कौन है ये और बता दो पूनम जी जिन भी सात्यों ने लाइक नहीं किया भी तक लाइक कर देना 9 बच के 45 मिनिट पर तिर्की गुरू यूटूब चनल पर दोस्तों क 9 बच के 45 मिनिट पर ये किलासें भी आपको सेलेक्टेट किलासें देखना है तत्सम मैंने का तत्सम पढ़ने के लिए राजी हो बोले सर राजी है राजी तो राजी सेड तत्सम उपन्यास की लेखी का है कौन राजी सेड ये नंबर आपका बिल्कु सही है दोस्तों पुस करें सांदार क्वेस्चन है हिंदी कहानी का जन्म किस पत्रिका से माना जाता है बताइए जदी से हंस से शरश्वती नागरी पिर्चारनी या फिर उदंत मारतंडी से एक नंबर का क्वेस्चन है एक नंबर के क्वेस्चन में हिंदी कहानी का जन्म किस पत्रिका से माना जाता है बताईए पवित्र तौबर जी राइट आंसर क्या हो रहा है यहां पर शबी साती बिल्कुल मिलजुल कर आंसर लगा रहे है बी नंबर यानि कि स्रश्वती पत्री का ठीक है उन्नीस्तों में इस रश्वती पत्री का निकली थी ठीक है बहुत बढ़िया है ना अंगला कहानी मानी जाती है तो कौनसी मानी जाती है दो नंबर में हिंदी की प्रथम कहानी मानी जाती है रानी केतिकी की कहानी दुलाई वाली 11 वर्ट का समय आप हिंदू मती हिंदी की प्रथम कहानी कौनसी मानी जाती है निस्टा त्रवेदी जी अकांचा गुपता जी हिंदी की प्रथम कहानी और दो नंबर का question है दो नंबर के question में शबीलोग बता रहे कि सर हिंदी की प्रथम कहानी किसमें अगर पूछाए आपने तो ये 1900 में प्रकासित है किसोरी लाल गोश्वामी की कौनसी किसोरी किसोरी इंदू मती किंदू मती यानि की D number आपका इंदू मती बिलको सही हो जाएगा D number right answer है किसोरी लाल जी किंदू मती किस की चाया मानी जाती है दोस्तो तीन नंबर का question है आनन्द जी 찾ू मती किस की चाया मानी जाती है ओ थेलो की मैग बेथ की Tempest की या Merchant of Venice की किस की छाया मानी जाती है ये आपको चेहन करना है और सभी साती एक बार Like जरू कर देना Share कर देना याना Target Government Job जी तीन नमबर का Question है दोस्तो जल्दी से आपको बताना अंदुमती किस की छाया मानी जाती है अंदुमती किस की चाया मानी जाती है तीन नमबर की Question में और तीन का उत्तर है की सर वो मानी जाती है Tempest की Tempest की चाया है C नमबर C सांदर Question 11 वर्ष का समय इस कहानी के लेखक कौन है 4 नमबर का Question है ज़दी से आपको बताना है 11 वर्ष का समय इस कहानी के लेखक कौन है और जिन भी सातियों ने self और study glasses इसका app डाउनलोड नहीं किया वो सभी साती app डाउनलोड जरूर कर लेंगे खीक है तो 11 वर्स का शमय इस कहानी के लेखक कौन है चार नमबर का उत्तर है राइट है रामचंद्र शुकले इस कहानी के लेखक है रामचंद्र शुकले C नमबर आपका बिल्कु सही है C नमबर रामचंद शुकले ठीक है Next है राकी बंद भाई कहानी के लेखक कौन है राकी बंद भाई पांच नमबर में राकी बंद भाई कहानी के लेकक राकी बंद भाई कहानी के लेकक कुण है पांच का उत्तर बताना है और लगवक सबी लोग बता रहें कि सर राकी बांदने भाई को राकी बांदने भाई को कहां गएते बोले ब्रंदा बन गएते तो ब्रंदावन लाल बर्मा आपका बिल्कु सही हो जाएगा सी नंबर आपका राइटांस हो जाएगा राकी बंद भाई ठीक है आदुने किंदी कहानी का आरंब किस कहानी से माना जाता है आदुने किंदी कहानी का आरंब किस कहानी से माना जाता है एक question पूछा गया है इंदू मती से प्रड़ यानी परिनाय उसने कहा था या फिर दुलाई बाली छे नंबर के question में आदुने हिंदी कहानी का आरंब किस कहानी से माना जाता है ऐसा question पूछा गया है मनीस पांडे जी और सबी लोगों ने बिल्कु सटी कांसल लगा है कि सर आदुने के हिंदी कहानी का आरंब माना जाता है उसने कहा था आदुने के हिंदी कहानी 6 नंबर का आपका C नंबर उसने कहा था उसने कहा था ठीक है सी नमबर आदुनिक हिंदी कहानी का आरम बना जाता है किस कहानी को हिंदी कहानी का माइल स्टोन कहा जाता है माइल स्टोन हिंदी कहानी का माइल स्टोन किसे कहा जाता है माइल स्टोन किसे कहा जाता है रक्षाबंदन पंच परमिश्चर मन की चंचलता या फिर उसने कहा था किस कहानी को हिंदी कहानी का माइल स्टोन कहा जाता है साथ नंबर का question है शभी का उत्तर है कि सर माइल स्टोन कहा था कहा जाता है उसने कहा था ठीक है यानि कि चन्दरधर सर्मा गोलेरी उसने कहा था D number आपका बिल्कुल शही आंसर है ठीक है Next question के ओर जाएंगे एक बार जल्दी से लाइक तो कर दो फटाक से आधने खिंदी कहानी के जनक किस से माना जाता है आधने खिंदी कहानी का जनक किस से माना जाता है जैसंकर पिरसाद को प्रेम चंद गुलेरी जी के सोरीलाल गोसवमी आठ नंबर का question है आधने खिंदी कहानी आधने खिंदी कहानी का जनक किसे माना जाता है दोस्तों जिन भी सातियों को नोट्स मंगवाना हिंदी साहित के नोट्स आप अपने घर पर मंगवा सकते हो जिन को एडवीसल लेना है अभी self study classes में आप एडवीसल ले सकते हो दोस्तों ठीक है question आपकी screen पर है सभी साती बताएंगे जन्दी से बताए राइट answer है आपका चंद्रधर सर्मा गुलेरी गुलेरी आपका बिलकुस सहिए गुलेरी जी इनकी रचना कौन सी उसने कहा था के कहानी सभी को पता है बच्चन से ने हिंदी की पहली कहानी किसे माना है नौ नंबर का question है बच्चन से ने हिंदी की पहली कहानी किसे माना है प्रण यानी परिनाय को फिलेक की चुडेल मन की चन चलता है या फिर रक्षा बंदन को बच्चन सेहने हिंदी की पहली कहानी किसे माना है 9 नमबर का कॉस्चन है 9 नमबर के कॉस्चन में शबी लोगों को बताना है बच्चन सेहने तो बताइए रोहिनी जी, जानवी जी बच्चन से ने हिंदी की पहड़ी कहानी के से माना शबी का अंसर है प्रण यानी परिनय को रचनाकार कौन है रचनाकार कौन है प्रण यानी परिनय के बताइए बच्चन से ने माना हिंदी की रख्चा बंदन कहानी के लिएक रख्चा बंदन एक रक्चाबंद भाई है, रक्चाबंदन है, तो रक्चाबंदन बताना है अरविंद सरोज जी, है मंत जी, Self-study Classes का एप सभी साती डाउनलूट कर लेंगे, 10 नमबर का question है, दस नमबर के question में रक्षा बंदन तो रक्षा बंदन कहां मनाया जाता है विश्वंबर नात सर्मा कौसिक यानि कि विश्व में मनाया जाता है रक्षा बंदन विश्वंबर नात सर्मा कौसिक सी नमबर आपका बिलको सही है राइट अंसर है प्रेरणा कहानी के लेखक कौन है प्रेरणा कहानी के लेखक कौन है राहुल राज जी प्रेम सिंग जी वताइए प्रेरणा कहानी के लेखक कौन है ये आपको चैन करना है प्रेरणा कहानी और जिन भी सात्यों ने अभी तक एप में एड़ बीसन नहीं लिया है सात्यों आप पंद्राशों में सबसे कम रासी दे करें पंद्राशों की एक साल के यानि कि बारा महीने आप रेगुलर खिलासे अटेंड कर सकते हो रेगुलर मार्ग दर्सन दोस्तों प्राप्त कर सकते हो प्रेरणा कहानी के ले का कौन है ग्यारा नंबर का क्वेस्चन है ग्यारा नंबर की क्वेस्चन में आपका उत्तर है प्रेम चंद यानि की बी नंबर प्रेरणा ठीक है कि मेरे पती की युद्ध में रख्चा करना है ना उसने कहा था तो उसने कहा था कहानी का मुख पात्र है मुख पात्र बताना है नीता जी शीला गुपता जी अभी से एक सर्मा जी जन्दी से बताईए जी एफ जे जी है ना बारा नंबर का क्वेश्चन है और बारा नंबर क क्वेस्टर में उत्तर है मुख पात रहे लहना से हैं यानि सी नंबर है ना इसका रचना काल क्या है उसने कहा था रचना काल बता दू जरा हार की जीत कहानी के लेका कौन है तेरा नंबर में हार की जीत तेरा का उत्तर है तेरा का राइट आंसर बताना है तेरा हार की जीत यह पर विकल पानुसार उत्तर आपको बताना इसके रचनाकार कौन है नामबार जी बताईए है मंत जी अंसु देवी जी ममता जी हार की जीत हार की जीत कहानी इसके लेखक कौन है 13 नंबर का उत्तर बताना है और 13 का राइट आंसर है कि सर ए हार की जीत जो है प्रेमचंद की कहानी है हार की जीत है एक और कहानी है हार की जीत वो किस की है वो आपको बताना है फिर उसके बाद घीसू और माधाव प्रेमचंद के किस कहानी के पात्र है घीसू और माधाव घीसू और माधाव किस कहानी के पात्र हैं घीशू और माधाव घीशू और माधाव वताना है किस कहानी के पात्र हैं दोस्तो अरकी जीत सत्रंजी के खिलाड़ी कफण या फिर बोड़ी काकी चुदा का उत्तर वताना है घीशू और माधाव किस कहानी के पात्र हैं तभी का उत्तर है कफण यानि किसी नमबर ठीक है बहुत बढ़ी है सी नमबर आपका सही है कफण सही है अंगले क्वेश्चन के और हम बढ़ेंगे दोस्तो अंगला है पंच परमेश्चुर कहानी किस ने लिखी है पंच परमेश्चुर कहानी पंच परमेश्वर कहानी के रचनाकार कौन है कौसिक हैं, जनेंद्र हैं, प्रिसाद हैं, प्रेमचंद हैं बताइए निस्टा जी, स्योकुमार जी, योगेंद्र जी पंच परमेश्वर, पंच परमेश्वर बताना है जिन भी सात्यों को ये नोट समंगवाना है ये गत्य पत्य हिंदी का पूरा विश्त्रित वाले नोडस हैं दोस्तों ये नोडस हैं विश्त्रित वाले हिंदी साहित का पूरा इतियास हैं हिंदी भासा से लेकर के दोस्तों पूरा एक पार्ट में नई कविता था दूसरे पार्ट में नाटग निबंद उपन्यास कहानी संश्मन ये हैं तो ये दो पार्ट हैं हिंदी साहित के इतियाज के जिनको मंगवाना है संपर करना पूर्दोस्तों ये टीन हजार mcq की वुक है जिसमें टॉपिक बाइज mcq है साहित प्लस ब्याकरण कौब सास्त्र के इसमें mcq है महत्पूर कथन भी है ये मात्र पांशों नियानवे में आप अपने घर पर पोश्ट चार सहित मंगवा सकते हो पंच पर मेंस्तोर सभी को पता है प्रेम चंद स्टी नंबर आपका सही है नेक्स्ट है जैसंकर प्रसाद के निमनलेकित कहानी संग्रहों का प्रका इनकी क्रमबद्य दोस्तों कहानी संग्रहे है तो उसके बाद आती गुंडा कहानी के लेखक कौन है गुंडा गुंडा प्रेमचंद है जैनेंद्र कुमार है प्रिसाद है या प्रिसपाल है गुंडा कहानी बताना है बताईए बीनु जी चैन करिये साधना हिंदी साहित जी बताईए गुंडा कहानी के लेखक कौन है वैस ते चार-पांच लगा दिये गुंडों ने प्रशाद बुले लूट लिया प्रशाद देते हैं प्रशाद गुंडा प्रशाद दे देते हैं यहना दिवाली और होली यह कहानी किसकी 18 नंबर में सब्सक्राइब कर देना सभी साती 945 पर आएगा आपका एक और वीडियो 945 प पर तिर्की गुरू तिर्की गुरू दिवाली और होली कहानी के लेखक कौन है 18 नंबर का पुत्तर बताना है और आपको पता है बोली सर दिवाली और होली में सबी लोग कैसी रहते बोली सर जोस में रहते जोस जोस में रहते तो जोस से क्या बनेगा जोसी इला चंद्र ज तुझ का लिखाइया, इस कहानी के लेखकवन है? पुनीस नंबर का क्वेस्चन है रबिनद जीव, नीलम देश्की राजकन्या तो कई बार एक क्वेस्चन आया है, कई बार पूछा गया है, रेगुलर आपको अटेंड करना है दोस्तों एकलास है विजय संकर जी नीलम देश की राजकन्या NBS की डेट आ गई है ना NBS एक्जम की डेट आ गई है नीलम देश की राजकन्या 19 नमबर का क्वेस्चन है और उत्तर है जैनेंद्र कुमार नीलम देश की राजकन्या जैनेंद्र कुमार बी नमबर आपका बिल्कु सही है डाइट है नेक्स्ट डाइरी के नीरस प्रस्ट कहानी के लेखक कौन है डाइरी के नीरस प्रस्ट इस कहानी के लेखक कौन है कीला चंद्र जोसी है भगबती चन बर्मा है इस नंबर का question है और राइट आंसर है क्या कीला चंदर जोसी है ना डायरी के नीरस प्रस्ट राइट आंसर है ये नंबर कीला चंदर जोसी के राइट है डायरी के नीरस प्रस्ट है है ना मक्रील कहानी मक्रील कहानी किस के है मक्री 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 बताईए जद्दी से 21 में 21 का राइट आंसर है सबी लोग बताएंगे मक्री और बोले सर मक्री मक्री होती ना मकडी मक्री बोले मक्री का भी बोले सर अपना यस होता है यस मक्री का भी यस होता है यस तो यस ते क्या बनेगा यस पाल मक्रील और मक्रील यस पाल यनि कि यह नंबर आपका सही है यह राइट अंसर बहुत बढ़िया अंगले question की और हम जा रहा है यहां पर शबी साती बताएंगे फटापट सिफ पिंजरा कहानी के लेखक कौन है 22 नमबर का question है पिंजरा कहानी के लेखक आपको बताना है मुक्ति बोद हैं कैस पाल है असक जी है इला चन जोसी है पिंजरा कहानी के लेखक कौन है पिंजरा कहानी पिंजरा बताईए 22 नमबर का question है मैंने आपको याद भी करवाया है कई बार कैसे अगर आपको पिंजरे में डाल दिया जाए जैसे तोते को कई लोग पिंजरे में डालते हैं तोता पता है कैसा गाना गाता है पिंजरे के पंचीरे तेरा तर देना जाने कोई है ना तो ये पिंजरा पिंजरा बोली सर पिंजरा में जिसको डाल दिया जाता है वो अस्क बहाता है अस्क से हो जाएगा वो पेंदर नाथ अस्क अस्क है अपन को याद रख ले ना धर्ती अब भी गुम रही है कहानी किसकी किरपा से गुम रही है पताईए हिंडी बित जी राकेश जी धर्ती अब भी गुम रही है पताओ केम सालनी जी 23 नंबर के क्वेस्चन में सभी साती स्तियर कर देना दोस्तों धर्ती अब भी गुम रही है धर्ती अब भी गुम रही ह सरती अब भी घुम रही है सरनार्थी कहानी के लेकक को अने 24 में सरनार्थी कहानी के लेकक बताना है रादिका जी 24 नंबर का question है और सबी साती आंसर बता रहे कि सरनार्थी अब मैंने आपने दोस्तों एक सरनार्थी समस्या पड़ी होगी जब देश का विवाजन हुआ तो सरनार्थी समस्या थी अब अगर मैं आपसे पूछू कि सरनार्थी कितने सरनार्थी थे अपने भारत में आप क्या बोलोगे अग्गे अग्गे मलब पता नहीं अग्गे है ना तो सरनार्थी कितने थे अग्गे काट का सपना क्या है काट का सपना सतह से उठता आदमी बताओ सतह से उठता आदमी जब बताओ मैंने कई बार याद करवाया कि जब व्यक्ति की क्या हो जाती मुक्ती हो जाती मुक्ती मुक्ती हो जाती तो सतह से उठा करके ले जाते हैं आदमी को सतय से उठता आदमी है ना और काट का सपना क्या है पुलिसर काट का सपना है कि हमारी भी क्या हो जाए मुक्ती हो जाए काट का सपना है कि हमारी मुक्ती हो जाए तो मुक्ती बोध सतय से उठता आदमी मुक्ती बोध की रचनाए के कहानिया जो है मुक्ती बोध की कहानिया है C number आपका सही है चीप की दावत कहानी के लेखक कौन है 26 में चीप की दावत अनिता जी, अर्जुन जी चीप की दावत बताना है इस कहानी के लेखक भीष में साहिनी है होहार राकेस हैं, अगे हैं या पिर जैनेंद्र कुमार है शबी दोग बताएंगे 26 नंबर का question है चीप की दावत बताना है दोस्तों चीप की दावत संजय जी, प्रदीप पाटक जी चीप की दावत बताईए चीप की दावत कहानी के लेखक कौन है और शबी साती बिलकुल बता रहे कि सर भीस में साइनी लगा दो चीप की दावत बहुत भीस में दावत दी बोले भीस में साइनी नेक्स्ट निठले की डाईरी 26 नंबर का question है ऐसे कितने साती है जिनोंने self study classes का एप डाउनलोड नहीं किया सभी साती एप डाउनलोड कर लें दोस्तो है ना चैट TGT PGT वाले हो MP TED वाले साती हो और दोस्तो Master Kader वाले KBS वाले जो भी साती है जिनको हिंदी साइथ पढ़ना है आजा है सभी साती एडवीशन भी ले सकते हैं ठीक है निठले की डाईरी क्यानि की 27 नंबर का क्वेशन है सभी का उत्तर है कि सर्व हरी संकर ने निठले की डाईरी परसाई निठले की डाईरी किस ने परसाई बोले हरी संकर ने परसाई निठले की डाईरी ठीक है मुर्दों का गाउं कहानी के लेका कुन है धर्म होने लगा है कहाँ पर मुर्दों के गाउं में धर्म होने लगा है धर्म धर्म होने लगा है तो उत्तर क्या लगाओगे आप 28 मुर्दों के गाउं में पताईए प्रताप जी हरिस्चंद प्रीती जी मुर्दों के गाउं में क्या होने लगा है धर्म धरम से हो जाएगा उत्तर धरम बीर भारती यानि B नमबर आपका बिल्कु सही है बहुत बढ़िया है कौनसी कहानी अमर कांत की नहीं है 29 नमबर का question है अमर कांत की कौनसी नहीं है तो यहाँ पर इनी दो मैंसे बता दो जिंदिगी और जौक यह तो जिंदिगी की नौक जौक में अमर हो गई तो है जिंदिगी और जौक बाकि कानों में कंगना की अमर कांत की नहीं है बलकि एक इसकी है यह राधिका रमन है ना राधिका के कानों में कंगना ठीक है तो आपका ये नमबर ही आपका बिल्कु सही है उन तीस नमबर के question में अंगला question है जहां लच्चमी कैद है कहानी के लेखक कौन है जहां लच्चमी कैद है इस कहानी के लेखक कौन है मोहराकिस, राज़ेंदर यादव, अमरकांत, धरमवीर भारती जहां लच्चमी कैद है जहां लच्चमी कैद है, वो है राज़ेंदर यादव नमबर कसाई बारा कहानी के रचना कार कौन है एक टीस नमबर में बताना है सिखाजी अंस जी सभी लोग बताएंगे कसाई बाड़ा इस कहानी के लेखक कौन है 31 का उत्तर बताना है 31 में सभी लोग राइट आंसर क्या बता रहे है 31 नंबर में और सभी का उत्तर है किसर कसाई बाड़ा स्यो मूर्ती पर बताया है कि कमली की पंखुडियों में समान अंतर होता है शमान अंतर होता है है ना शमान अंतर होता है वो लिशर शमान अंतर कहां कमल तो कमल छे कमले सुर धी नंबर सही है कौनसी कहानी कमले सुर की नहीं है कौनसी कहानी कमले सुर की नहीं है ये वताना राजा निर्वसिया जानवर और जानवर कस्वेक आदमी या फिर खोई हुई दिसाएं कौनसी कहानी कमले सुरकी नहीं है 33 नंबर का कॉस्चन है 33 नंबर के कॉस्चन में सभी साती राइट आंसर बताएंगे कौनसी कहानी नहीं है कमले सुरकी कमले सुरकी कौनसी नहीं है पताईए 33 का राइट आंसर सभी लोगों ने चैन किया है राजा निर्वसिया है कस्वेक आदमी है खोई हुई दिसा है लेकिन ये जानवर नहीं है बी नमबर आपका बिल्कुश चाहिए Next question मौहर राकेश की कौनसी कहानी भारत विभाजन के फलसरूप पैदा हुई मना हिस्तिती पर आधारत है पताओ भारत विभाजन के फलसरूप पैदा हुई कौनसी कहानी है वो पताईए असोक प्रजापती जी 34 नमबर का question है और मौहर राकेश की वो कहानी है कौनसी मलबे का मालेक कहने की ली नमबर आपका सही है मलबे का मालेक बंद गली का आखरी मकान 35 नमबर में सबी जो लोग लाइक कर देंगे दोस्तों जिन भी सात्यों को हिंदी साहित के नोट समंगवाना है गत्य पत्य साहित वाले यानि की हिंदी साहित का पूरा इतिहास या फिर 3000 MCQ वाली वोग तो संपर कर सकते आप लोग बंद गली का आखरी मकान इस कहानी के लेका कौन है 35 नमबर का कॉस्चन है 27 आतियों का उत्तर जारा 35 में कि सर धरम होता है बंद गली के आखरी मकान में क्या होता है धरम धरम होता है तो धरम भी भारती लगा देना भी नमबर लगा देना ठीक है कब्बे और काला पानी इस कहानी के लेका कौन है कब्बे और काला पानी है ना बुरी सर कब्बे को काला पानी कैसा लगता है कब्बे को काला पानी बड़ा निर्मल निर्मल लगता है निर्मल निर्मल लगता है कब्बे को काला पानी कब्बे को काला पानी कैसा लगता है बुली सर बड़ा निर्मल निर्मल लगता है तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा निर्मल बर्मा ठीक है अंगले कोस्टिन की ओर हम जाएंगे सबी साती जदी जदी से लाइक करेंगे दोस्तों नेच्ट कॉस्चन है तीसरी कसम और फ मारे गय गुलफाम के कहानी किस लेखकी है तीसरी कसम और फ मारे गय गुलफाम निर्मल बर्मा मारकंडे फणिशो नात रेनू क्रश्न बल्दे उबैद पताईए नीता जी, प्रदीप जी, प्रेंसी, सोनी जी 37 नमबर का कॉस्चन है और 37 का उत्तर है कि सर तीसरी कसम किसकी फणी वाले की तीसरी कसम फणी वाले की है ना तो तीसरी कसम किसकी उले सर दो कसम खाली तीसरी कसम फणी वाली की खाली रहे भड़ी शुनात रेणों सी नमबर ठीक है Next question आपकी स्क्रीन पर है स्यो प्रिसास सेंकी कहानियों का प्रकासन वाट्स के नुसार रही अनुकरम बताना है अपनको 38 नमबर का question है स्यो प्रिसास सेंकी के कहानिया यहाँ पर दी हैं दोस्तो 38 नंबर के question में सबी लोगों का उत्तर यहाँ पर ही लगा दो आप कर्मनासा की हार किनेवी इंतजार है मुरदा सराय और भीडिया इस किस्टे जिजार है आपका सही हो जाएगा next देखो लाल पान की बेगम इस कहानी के लेखन को है लाल पान की बेगम लाल पान की बेगम तास खेलते हैं नो तास तास में होती है लाल पान की बेगम पत्ता है ना 45 नंबर का question है सभी का उत्तरे की सर फणी है ना पुलिस सर लाल पान की बेगम को बेगम को क्या कर दिया फणी वाली ने क्या कर दिया टेस लिया फणी, फणी से फणी सुनात रेणू, C नमबर आपका सही है, फणी सुनात रेणू, ठीक है, हंसा जाई अकेला, इस कहानी के लेका कौन है, हंसा जाई अकेला, 40 नमबर के question में, शबी लोग बताएंगे, right answer, हंसा जाई अकेला, अगर हंसे अकेला जा रहा है, तो क सही बताना है, 40 नमबर के question में, हंसा जाई अकेला तो, मारकंडे, ये नमबर आपका बिलको सही उत्तर हो जाएगा, बोलगा से गंगा, एक इसकी रचना है, बोलगा से गंगा, एक इसकी रचना है, शबी लोग बतादो दोस्तो, बोलगा से गंगा, 41 नमबर का question है, 41 नमब नम्बर के कॉस्टन में सभी साती आंसर बताएंगे ऊतधर ऐ कि सरभोलगा से गंगा राहुल, सांकृत्या, कया नि भी नम्बर, बोलगा से गंगा, है ना पुलगा से गंगा राहुल सांकृत्यान ठीक है महाबोज की लेखी का कौन है महाबोज 42 नंबर के क्वेश्चन में महाबोज मन्नु भंडारी है मट्यानी है करशना शोपती है मैत्री पुष्पा है महाबोज महाबोज बताना है 42 का उत्तर है महाबोज कहानी की महाबोज की लेखी का कौन है 42 नंबर के क्वेश्चन में शबी साती राइट अंसर चैन कर रहे हैं कि सर महाबोज 42 का उत्तर सबी लोगों को उत्तर बताना है महाबोज में उत्तर है मननू बंडारी है ना लेखी का के नंबर मननू बंडारी ठीक है बहुत बढ़िया की पहली कहानी कौनसी है और राइट अंसर है कि सर सेकर जोसी जोसी और कोसी का गटवार कही है इनकी ठीक है तो ये नंबर आपका सही हो जाएगा नेक्स्ट कोस्टन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है आपको बताना जहां लच्छमी कैद है ये तो आपने परसे ही आगया कोस्टन जहां लच्छमी कैद है बता दू जन्दी से निश्टा जी प्रमोद जी बताईए जहां लच्छमी कैद है और जहां पर लच्छमी कैद है वो है राजेंद्र यादाओ राजेंद्र यादाओ बी नंबर जहां लच्छमी कैद है राजेंद्र यादाओ बी सही है नेक्स्ट है कसाई वाड़ा कहानी के लेकक कोन है कसाई वाड़ा कहानी के लेखक कौन है 31 नमबर में बताना 31 में और कसाई वाड़ा तो सिव स्राजा निर्वसिया Hamby है कौन सी कहानी कमले सुरकी नहीं है तो इसमें अपने पढ़ दिया था कि सराजा निर्वसिया है, जानवर और जानवर नहीं है, बी नमबर आपका बिल्कु सही है, ये दोस्तों कॉस्चन अपन पढ़ चुके हैं, मौहर राकिस की कौनसी कहानी, तो यहाँ पर अपने देखा था, कौनसी कहानी मलबे का माले, है निर्मल बर्मा, ये भी अपने देख लिए 36 का, ठीक है, और यहाँ पर सेकर जोसी किये, जो दोस्तों ये पन नहीं गलत हो गया है अपना, हैना कोई बात नहीं है, पिता दर पिता, पिता कहानी है, तो किसकी है, चबालिस का उत्तर बताना है, जल्दी से बताईए, पिता पिता दर पिता, पिता दर पिता, हैना, चबालिस का राइट अंसर, और सभी लोग अंसर बता रहें कि सर, यहाँ पर पिता दर पिता, पिता दर पिता है, पिता अलग है, चबालिस में, तो पिता दर पिता, पिता कहानी नहीं पूची, पिता दर पिता पूची है, तो पित अब पिता किसकी कहानी है देवरतची पिता किसकी कहानी है पै 1700 में सभी का पिता क्या देती ज्यान देती ज्यान तो ज्यान-अरञ कि नहीं रोड़ कि यू komma अआध्यंग नेक्स्टि सदीका सबसी बड़ा आदमी 46 नंबर में सती का सबसे बड़ा आदमी 46 का उत्तर और सबी लोग बिल्कु साई आंसर बता रहे बुले सर सदी का सबसे बड़ा आदमी कौन है कासिनाथ तुम सदी के सबसे बड़े आदमी हो कासिनाथ तुम्हें पता हो कि ना पता हो तुम सदी के सबसे वड़े आदमी हो, कासिनाथ, है ना, सदी के सबसे वड़ा आदमी, कासिनाथ, कासिनाथ से हैं, यानि किसी नमबर, ठीक है, नेक्ट है, माई का सोक गीत, माई का सोक गीत, 47 नमबर का क्वेस्चन है, बोली सर, हमने माई का सोक गीत, दूद पी-पी कर गाया है, माई का स तो गित कैसे गाया है, दूद पीपी कर गाया है, दूद है ना, तो दूद से क्या हो जाएगा, 47 नंबर का question है, राइट अंसर है, दूद नास है, भी नंबर आपका सही है, ठीक है, अंगला question है, पेपर बेट कहानी के लेखक कौन है, सीला जी, मुकनच जी, पेपर बेट 48 मे इस कहानी के लेखक कौन है, गिरीराज के सोर है, महेंद्र भला, गोवेंद्र मिस्र है, हेमानसू मिस्र है, 48 का बहुती सांदार question है, 48 नंबर में सबी लोग बताएंगे, और पेपर बेट, है ना, अपन कोई भी कागज गिर जाता ना, गिर जाता तो अपन उस पे क्या का कौन है, आदेम गंद कहानी के लेखक बताना है दोस्तों, कितना अच्छा question पूछा गया, आदेम गंद 49 नंबर का question है, और ऐसे कितने साती है, जिन्होंने अभी तक self study classes का एप डाउनलोड नहीं किया है, और दोस्तों कोर्स में जिनको भी अड़िसर लेना बिल्कुल भ ठीक है, बहुत बढ़िया, सागर तटके सहर, सागर तटके सहर, सागर तटके सहर, बताओ सागर तटके सहर, 50 नंबर का question है, और सागर तटके सहर होते ना बड़े जोस में होते हैं, सागर तटके सहर, कैसे होते हैं, सागर तटके सहर, सागर तटके जो सहर हैं, वो जोस में जोस, यानि है मांसु जोस deux नंबर आपका सई हो जाएगा, अंगले question की ओर हम बढ़ेंगे, अंगला question आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, अंगला question है, और वो question है, कि कौन ता तार से बीनी चंदरिया कहानी के लोग लेखा कहें? तार से बीनी चंदरिया, कौन तार से बीनी चंदरिया कहानी के लेखक कौन है कौन तार से बीनी चंदरिया इंक्यावन नमबर का बुले नया सा क्वोस्चन है सर कौन तार से बीनी चंदरिया कौन तार से बीनी चंदरिया ये रमेश चंदर साह की है रमेश चंद्र साह है, साह याद रक्रिन रमेश चंद्र साह ने कौन तार से बीनी चंद्रिया, अंधेरी गली का रास्ता, अंधेरी गली का रास्ता, बाउन नमबर का क्वेस्चन है, कहानी के लेकक बताना है, सेल्प स्टेडी किलासिस का एप डाउनलोड करने सभी साती, है आंधेरी गली का रास्ता कहानी के लेकर बगवती चंद भ्रमा हैं, हिर्देस हैं, रमेज चंदर साह हैं, गोविंदर मिस्ट हैं, बाउन नंबर के question में बाउन का right answer बताना है दोस्तों और सभी को पता है कि सर अंधेरी गली का जो रास्ता है ना वो हिर्दय में हिर्दय में बोले समा है थे अंधेरी गली का रास्ता हिर्दय में है ना हिर्दय अपर को अपर बोलते रास्ता सर दुनिया की वोले सर दुनिया की सबसे हसीन वरत संजीव की है संजीव के सिद आद हो जाएगा संजीव है। कैसे भी याद करते हूं निर जीव और संजीव ये सी नमबर नेक्स्ट कॉस्चन है तिरिया जनम कहानी तिरिया जनम कहानी के ले का कौन है रीना जी मितले स्वरह राकेश बस सानी है बहादुर हुसेन रिजबी है अनिल कुमार जी भी आगया अनिल ठाकर जी बहुत बड़ी आश्वागत है आपका चंवन नमबर का कॉस्चन बताना है तिरिया जनम न की कहानी है मितले सुर की तिरिया जनम कैसे होअ मैथी खाका कर हुआ है ठीक है चार महरावों वाली दालान चार महलावों वाली दरन, दोस्तों ऐसी नहीं होती है कहानी याद, इनको ट्रिक से ही याद करना पड़ता है, है ना, और जब ट्रिक से याद करते हैं तो यह कभी भूलते भी नहीं है, समिठ ठाकुर जी, सीला जी, ठीक है, इंदी साहित के नोट्स जिनको भी मंगवाना है दोस्तों, इंदी साहित के विश्तरित वाली, वो संपर कर सकते हैं, इस नंबर पे संपर करना है, नप्पे अंठानवे, साथ, बानवे, एकानवे, खीक है, इस नंबर पे संपर करेंगी, चार महरावों वाली दालान, पचपन नंबर का कॉस्चन है, और पचपन में उत्त बातसाहे हुसेन रिजबी बातसाहे कहां बैठते हैं चार महराववाली दालान में बैठते हैं बातसाहे चार महराववाली दालान में कौन बैठते हैं बातसाहे ठीक है नेक्स्ट लोग हांसिये पर कहानी के ले का कौन है लोग हांसिये चपन नमबर का क्वेश्चन है शबी पर सबी साथ्यों ने अंसर लगाया Clay कि सब राइट लोग असीने लेकिन ाको भीडिरे अधनर अंसर है्गell है लोक कासी दी दी देरे विन्हूं भाव धीदिूटी देवब्ञ इसमें आपको बताना है चलिए अतिति देवोभाव कहानी के लेखक कौन है चैन करना सभी साती बताएंगे 57 नमबर का कोस्चन है 57 नमबर के कोस्चन में आप सभी सातियों को बताना है और एक बार लाइक जरूर करना है ठीक है 57 नमबर के लुप्त बताएंगे तो अच्छा लगेगा माजा आयेगा कि सभी साति बिल्कुर सही आंसर बता रहे कि सर नमबर का करना 17 कहानी में नमबर आपका बढ़िया नेक्स्च कोस्चन के उर बढ़ेंगे नेक्स्च वंस्चन पूरा सन्नाटा, पूरा सन्नाटा कहानी के लेका क्वन है अंठावन नंबर का क्वोस्चन है पूरा सन्नाटा, पूरा सन्नाटा हो या पिर आदा सन्नाटा हो पुत्तर सभी सात्यों को बताना है पूरा सन्नाटा कहानी के कहानी कार कौन है रचनाकार कौन है, अच्छा कॉस्चन है भीमसीं त्यागी हैं मदुकर से आए हैं नरेंडर कोहली हैं, कौन वान जाते हैं पूरा सन्नाटा अंठावन नंबर का प्रशन है पूरा सन्नाटा आपको बताना है और सभी लोगों का अंसर है कि सर पूरा सन्नाटा के मधुकर मधु उर सर मधुकर के आने से मधुकर सें के आने से पूरा सन्नाटा हो जाता है मधुकर सें मधुकर सें बी नमबर आपका सही है मोहनदास कहानी के लेखक कोन है 69 नमबर का क्वेश्चन है मोहंदास कहानी के लेखक कौन है अमर जीत जी, प्रतिमा जी, सुवास चंद जी सभी साती बताएंगे दोस्तो एक बार लाइक जरूर कर देना ठीक है यहाँ पर मोहंदास कहानी के लेखक कौन है योगेश गुपते हैं उदय प्रिकास है रमेश उपात्या या फिर स्वयम प्रिकास हैं 69 नमबर के कॉस्चन में सभी सातियों का अंसर आना चीजिए फटा पट से 69 में राइट अंसर है मोहंदास कहानी और मोहंदास कहानी मोहंदास का क्या हुआ बोलिश रोड़ पुदय से क्या हो जाएगा ओदय प्रकास B नंबर आपका सही हो जायगा ओदय प्रकास आपका राईट अंसर एठीक है मौहनधास का ओदय भी आपका बिल्कुँ सही है बुदय प्रकास की कौन्सी नहीं है शाथ नंबर का क्वेस्चन है सीमा सुकला जी जिन भी सातियों ने अभी तक Self Study Classes का एप डाउन्लोड नहीं किया है शवी साती एप जरूर डाउन्लोड कर लेंगे कौनसी कहानी कहानी ओदय प्रकास की नहीं है साथ नंबर के कॉस्चन में साथ नंबर का बहुती सांदार कॉस्चन है और आपका उत्तर है कि सर केसर कश्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च लेना अभी भी अड़ीसर ले सकते हैं दोस्तों है ना कल से आधीकाल स्टार्ड हो रहा है नए बैच का कल से आधीकाल स्टार्ड हो रहा है जिनको एड़ीसर लेना बिल्कुल भी नहीं चुगना लाइफ क्लास में आधीकाल स्टार्ड हो रहा है ठीक है त्रास्ती माइफोट कहानी के लेकक बताना है 60 नंबर का question है कुमोद जी, पंकज जी 61 नंबर में right answer क्या बता रहे आप लोग सभी का answer है कि sir यह है रमेश उपात्या त्रास्ती माइपोट ठीक है तो आपका उत्तर B नंबर बिल्कुँ सही है next question क्यों बढ़ेंगे Warren Hastings का साण Warren Hastings का साण इस कहानी के लेखक कौन है दोस्तो Self Study के लासे इसका एप डाउनलूट करना है Play Store में जाकर के ठीक है और अगर नोट्स मंगवाना है दोस्तो तो आप नोट्स भी मंगवा सकते हैं Hindi साहित के नोट्स बहुती सांदार नोट्स है Hindi साहित के Warren Hastings का साण इस कहानी के लेखक कौन है इस कहानी के लेखक कौन है अच्छा ही कॉस्चन है शबी लोग बताएंगे Right Answer 62 नमबर के कॉस्चन में Warren Hastings का साण इस कहानी के लेखक बताना है जन्दी से बताए चैन करिए और एक बहुती सांदार कोस्चन है सुयम प्रिकास है या फिर 62 में शबी लोग चैन कर रहे हैं कि सर सी नमबर रगा दो ओदै प्रिकास ओदै Warren Hastings के साण का क्या हुआ है ओदै ओदै प्रिकास जी की कहानी है सी नमबर आपका विलकुँ सही है आम आदमी जात आदमी कहानी के लेखक कौन है आदमी जात आदमी आदमी जात आदमी बताईए कुलदीप जी आदमी जात आदमी कहानी के लेखक बताना है रमा जी और आश्ता जी स्वयम प्रिकास हैं नरेंद्र कोईली हैं योगेस कुमार हैं पोदय प्रिकास हैं आदमी ज जात आदमी आदमी जात का आदमी आदमी जात का आदमी मरोज गुपता जी चेंड करो 63 का राइट अंसर आदमी जात का आदमी जात का आदमी जात का आदमी स्वयम प्रकास कर लेता आदमी जात का आदमी स्वयम प्रकास कर लेता उसको ज़ुरत नहीं है किसी की है ना तो जात का आदमी ये नमबर बहुत बढ़िया केसर कष्टूरी कहानी के लेखक कौन है 64 में केसर कष्टूरी बीनु जी प्रदीप जी प्रमान्सू जी प्रेम कोरी जी सबी लोग बताएंगे केसर कष्टूरी कहानी के लेखक कौन है बताएं रमा सर्मा जी तनू सीला गुपता जी 64 का बहुत ही अच्छा उत्तर बताना है 64 में और सभी का उत्तर है केसर कष्टूरी केसर कष्टूरी कहानी के लेखाक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है और सभी का अंसर है किसर स्यो मूर्ती केसर कष्टूरी यह जो कहानी है यह कहानी स्यो मूर्ती के है दोस्तों ती नंबर आपका बिलकुस है थ Sicher मूर्ती नैक एक दुखिया दास कबीर कहानी के लेखा कौन है 65 नंबर का कॉस्चन है नीतु गुपता जी बताओ दुखिया दास कबीर किर्टी गुपता और मिला जी तनु जी दुखिया दास कबीर कहानी के लेकक चंदर के सोर जायस बाल विम्लेश्तर पाटी रामदेव सुकल या फिर साली ग्राम सुकल प्रमानसू 65 नंबर के क सेएन करना है राह उला जी और ठुखिया दास कबीर जायसवाल है ना तो दुखिया दास कबीर जायसवाल याद करेंगे जायसवाच चंदर किसौर जायसवाल के नंबर आपका बिलकुछ सांदार क्वेश्चन हो गया इस नंबरर राइट राहन पाला हनस कहानी के लेक disastrous न नंबर में काला हंस बताईए जडी से बताओ काला हंस कहानी popstrack नागेंदर पिताब जी 66 नंबर में पाला हंस बताणा जिन भी साथ्कियों को नोट्स मंघवाना एंधी साहिट के गत्व और सिठेखित के अबने घर पर कहीं भी रहते आप technique सकते हैं गोलेटि लेना है तो सेल्प स्टेडी क्लासेTime अप यह लेके आई है साली साली से साली ग्राम सख़क है ना यह कहने सर साली याद आगई होगी है अपनी अपनी अ STEVEN reminds साली राहराज जी साली प्रिसर साली काला हंस लेके आई बड़ी बात है काला हंस कहानी साली ग्राम सोकले बहुत बड़ी आप next question की ओर हम बढ़ेंगे अंगला question आपकी स्क्रीन पर आ रहा है सबी साती यहाँ पर आ जाएं दोस्तो है ना आपको बताना है नीलाम नीलाम घर नीलाम घर बताओ नीलाम हो जाते ने घर तो नीलाम घर कहानी के लेका कौन है 67 में राजियो जी बताइए केम सालनी जी संजू दोवे जी नीलाम घर कहानी के लेका कौन है पताओ 67 नंबर का question है और नीलाम घर नीलाम घर यात करो पताओ जड़ी से है ना बोले सर नीलाम हो जाए है घर कब कब हो जाएगा बोले राम देव सुकल राम देव सुकल की कहानी है राम देव है ना बोले राम देव के पूरे प्रोडक्ट खरीद ले अगर सर तो हमारी घर तो नीलाम हो जाएगा घर नीलाम हो गया बोले क्यों बोले राम देव के हमने पूरे राम देव के क्या करिए बोले पूरे प्रोडक्ट खरीद लिए है ना तो का नंबर उसी नाव में सेलानी कहानी के लेखा कौन है उसी नाव में सेलानी 68 नंबर का क्वेश्चन मैंने याद भी करवाया है कई वार कुमकुम जी बताईए जदी से और विसाल जी प्रियंका विश्वास मलिक जी 68 नंबर का क्वेश्चन है 68 में उसी नाव में सेलानी उसी नाव में सेलानी किस कहानी के लेखा कौन रामधारिशें दिनकर है मदन मोहन है नरेंदर नाग देओ है श्रीकांत दुबे है तो मैंने आपको कई बार बताया है 68 में कि सर उसी नाव में सेलानी है और उसी नाव में नाग देओ उसी नाव में नाग देओ तो नरेंदर नाग देओ उसी नाव में कौन बैटे सेलानी बैटे है और उसी नाव में नाग देओ है नाग देओ तो नरेंदर नाग देऊ यह आपका सी बिल्कु सही हो जाएगा तस्वीह कहानी के लेखक कौन है उनत्तर में तस्वीह कहानी जिसके लेखक बता नहराम देऊ सुकल है नव नीत मिस्र है मंजूर एहते साम है या पर राजियु कुमार है तस्वीह कहानी जिसके लेखक कौन है बहुती सांदार क्वेश्चन है आस्ता सिंग जी, कंचन जी, सुनीता कुमारी जी, साधना जी सभी लोग बताएंगे तस्वीह 79 नंबर का क्वेश्चन है 69 नंबर के क्वेश्चन में और सभी को तस्वीह है तस्वीह हमें मंजूर है तस्वीर, मंजूर है तस्वीह है या तस्वीर है ना, तो तस्वीह मंजूर है तेसा मंजूर है, मंजूर C नंबर, ठीक है अंगले क्वेश्चन के और बढ़ेंगे गंदर्व गाथा गंदर्व गाथा सत्तर नंबर के question में बताइए सीमा सुकला जी चैन करिये जंदी से रोहिनी जी रमा जी गंदर्व गाथा इसके रचनाकार कौन है दोस्तों और जिन भी सात्यों ने सेल्फ स्टेडी किलास इसका एफ डाउनलोड नहीं किया जल्दी सी करें 9.45 पर टिर्की गुरु यूटूब चैनल पर किलास आएगी 9.45 पर सभी लोगों को देखना है है न गंदर्व गाथा इस कहानी की लेखी का कौन है सत्तर नंबर का question आप से पूछा गया सत्तर में और सत्तर में आपका उत्तर है मनीशा कोलिस्रेष्ट गंदर्व की गाथा कौन बता रहे हैं मनीशा कोलिस्रेष्ट बता रहे हैं B नंबर कामरेड का कोट कहानी संग्राई के लेकक को आने कामरेड का कोट 71 नमबर का कोस्चन है कामरेड का कोट कहानी संग्राई के लेकक बताना अखलेस है जैनन्दन है, स्रंजाय है, क्या फिर ट्रियम बद है कामरेड का कोट 71 में, शबी लोग बताईए 71 नमबर में और कामरेट का कोट का क्या करना है अपन को प्रमानसुजी बोले सर स्रजन करना है स्रजन कामरेट के कोट का स्रजन करना है स्रजन तो स्रजन से स्रंजय है ना स्रंजय हो जाएंगी सी नमबर हरी हर काका तथा अन्य कहानिया के किसका संग रहे है हरिहर काका तथा अन्न कहानिया के किसका संग्रह है सानी हुदै प्रिकास मित्रे सुर या फिर जै नंदन हरिहर काका तथा अन्न कहानिया पताई ये हरिहर काका तथा अन्न कहानिया 72 नंबर का कोस्चन है 72 में आपको चैन करना है हरिहर काका तथा अन्य कहानिया के संग्रह किसका है 72 नमबर का सांदर कोस्चन है सभी का उत्तर है मिथले सुर मिथले सुर यानि कि आपका सी नमबर हरिहर काका तथा अन्य कहानिया के संग्रह मिथले सुर ठीक है सी नमबर बहुत बढ़ी है महुआ घटवारन महुआ घटवारन कहानी संग्रह के किसका है महुआ घटवारन महुआ घटवारन बताना है दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर देना सबी साती अपने मित्रों तक सेर कर दो महुआ घटवारन कहानी संग्रह के रचनाकार कौन है रचनाकार आपको बताना है पंकज सुबीर है अजय नावरिया है मनोज सौनकर है सेलेंद्र कुमार है महुआ घटवारेन महुआ घटवारेन तेहत्तर नंबर का क्वोस्चन है 73 नंबर के क्वोस्चन में सभी का उत्तर है का क्यानिकि पंकज सुबीर पंकज सुबीर महुआ गटबारिन हैना महुआ घटबारिन की रचना कार बताना है तेत्तर नंबर में और तेत्तर नंबर में सबी लोगों का अंसर है पंकच सुभीर पंकच सुभीर की रचना है महुआ घटबारिन ठीक है तो यहाँ पर आपका जो यह नंबर है यह नंबर आपका सही है ठीक है यह नंबर महुआ घटबारें है ना नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्का बदल गया शिक्का बदल गया इक कहानी के लेखा क्वाने चोहतर में बताईए अनामिका ठाकोर जी आरती सुनीता सीमा जी शबी लोग बताईए संजय दोबे जी सिक्का बदल गया और कश्णा क्या करती रही बताईए सिक्का बदल गया तनमय सर्मा जी चोहतर नंबर का क्वेश्चन और राइट आंसर है कि सरसिक्का बदल गया और कश्णा सोती रही कश्णा सोती रही कश्णा सोबती भी नंबर आपका सही है क्रश्णा सुप्ती राइट है ठीक है नेक्स्ट है एक पिलेट सेलाव एक पिलेट सलाद सलाद आगे है सलाद बताओ सेलाव एक पिलेट सेलाव इस कहानी के इस कहानी संग्रह किसका एक कहानी संग्रह पच्छतर में पच्छतर का उत्तर बताना है पच्छतर मे अच्छा क्रश्ना लेटी रही बहुत बड़ी है तो एक प्लेट से अलाव एक प्लेट सलाद सलाद मिला कहाँ पर बोले भंडारे में सर भंडारे में क्या मिला एक प्लेट सलाद मिला सलाद प्लेट सी नमबर आपका बिलकुँ सही है ठीक है बेरी गुड अंगले कॉस्चिन की और हम जाएंगे दोस्तों अंगला कॉस्चिन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है बापसी कहानी की लेखी का कौन है और कितने साती हैं जिन्होंने सेल्फ स्टडी किलासे का एप का डाउनलोड नहीं किया सबी साती एप को डाउनलोड कर लें कल से आदिकाल हैना पैड किलास में आदिकाल का विश्तरित वाली जो किलास है वो स्टार्ड हो रही है चाहे वो साती MP TET वाले हो हैना चाहे TGT PGT वाले हो सबी साती दोस्तों मात्र 15 रोपे में 12 महिने के लिए अड़ीसर ले सकते हैं सु प्रिये ने बापसी की प्रिये ने बापसी कर ली प्रिये ने हरी बिंदी हरी बिंदी किस साहित कार की कहानी है हरी बिंदी बताना है विजय संकर जी हरी बिंदी कैसी लगती है बताए जल्दी से हरी बिंदी कैसी लगती है बुरिस्तर हरी बिंदी बड़ी मिर्दुल मिर् सभी सात्यों को बताना है और राइट अंसर आपका जा रहा है सपेद कव्वा कहानी की लेखी का कौन है सभी का अंसर है कि सर सपेद कव्वा भगत गाता है मंजुल की भगत गाता है काई की मंजुल की है ना सपेद कव्वा मंजुल की भगत गाता है मंजुल भगत मंजुल भगत याद रखने ना मंगुझुल की क्या गाता है? भगत गाता है सपेट कववा, खोले भगत, मंजुल भगत, ठीक है? जगदंबा बाबु गाउं आ रहे हैं, इस कहानी संग्राय, एक कहानी संग्राय किसका है? म्रलाल पांडे, मिर्दुला गर्ग मेत्री पुस्पा चितरा मुधगल, जगदंबा बाबु गाउं आ रहे हैं। इस कहानी संग्रह के रचना कार कौन है। पता ये जगदंबा बाबु गाउं आ रहे हैं। जगदंबा बाबु गाउं आ रहे हैं। जगदंबा बाबु गाउं आ रहे हैं। इसके रचना कार बताना धाई आकर प्रेम के। बताईए धाई आकर प्रेम के कहानी संग्रह मेधाजी, दिप्ती खंडेलबाल, मनिका मोहिनी, माल्ती जोसी, सूरवाला के क्या सी नंबर का कौस्चन है। धाई आकर प्रेम के पुलिसर बड़े मोहिनी मोहिनी लगते हैं। धाई आकर प्रेम के बड़े मोहिनी लगते हैं। खंडेल कोते हैं। काला शुक्रवार कहानी की लेही का को है। कालाशुक्र. सर काला सुक्रवार हमारा रोडा वन रहा है रोडा रोडा से क्या हो जाएगा शुधा रोडा सी नमबर आपका बिल्कुस है काला सुक्रवार रोडा वन रहा है ठीक है जब भी ये क्वेस्चन आएगा काला सुक्रवार बोले तो रोडा वन रहा है रोडा रोडा से रोडा ठ ठीक है बिना चत का मकान कहानी की लेखी का कौन है तेरासी नंबर का क्वेश्चन है सेरनी जी विंदू लता जी गगन जी दीपा कनीता जी बिना चत का मकान किस कहानी की लेखी का कौन है 83 नंबर का question है सबी साती बताएंगे बिनाचत के मकान से क्या हो गया जैन करो तेज प्रकास जी बिनू तनू जी बताए रमा जी बिनाचत का मकान बिनाचत के मकान से अंसू की बाली गिर गई बिनाचत के मकान से क्या गिर गई अंसू की बाली पोले अंसू की बाली या इंदू की बाली तो 83 नंबर का question है 83 नंबर में इंदू, इंदू की बाली गिर गई, इंदू की बाली गिर गई कहां से बिनाचत के मकान से इंदू की बाली, अब मैं अगर आप से पूछू इंदू की बाली कहां से गिर गई आप बताओगे बिना चत के मकान से इंदू की बाली ठीक है तो आपका उत्तर कहां चला जाएगा ये नंबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा ठीक है अंगले क्वेस्चन की और हम बढ़ेंगे जब तक सभी साती लाइक तो कर दो फटाक से है ना जिन्दा आदमी कहानी संग्रै है तो किसका है जिन्दा आदमी कहानी संग्रै के रचनाकार कौन है 84 नमबर का question है, जिंदा आदमी कहानी संग्रय बताइएगा जंदी से, जिंदा आदमी चंद्रकांता, कष्ना अगनी होत्री, जिंदा आदमी चीक है जल्दी से बताईए जल्दी पटापट से चैन करो है ना जिन्दा आदमी कहानी संग्रय है तो किसका है चंद्रेकांता, कश्ना अग्णी होत्री, माल्ती जोसी, मिर्दुला, गर्ग चोरासी नंबर का राइट आंसर आपको चैन करना है बहुत ही बढ़िया कॉस्चन है जिन्दा आदमी और जिन्दा आदमी इसमें आपको चैन करना है और राइट आंसर क्या हो जाएगा चोरासी का उत्तर और चोरासी में आपका उत्तर है कश्ना अग्णी होत्री जिन्दा आदमी, जिन्दा आदमी को कहा डाल दिया, वो लिसर अगनी में डाल दिया, अगनी, अगनी में डाल दिया, कहा पर, जिन्दा आदमी को, है ना, दीपक पबार जी, अगनी में डाल दिया, है ना, सहीद हो जाओगे, क्रशना अगनी हो तरी, आपका B नंबर सही है जिंदा आदमी कशना अगनी हो तरी ठीक है अलमा कबूतर कहानी संगरे किसने लिखा 85 नंबर का क्वेश्चन है अलमा कबूतर अलमा कबूतर बताना है अलमा कबूतर कहानी संगरे किसने लिखा है मिर्दुला गर्ग ने मेत्रई पुष्पा नासिरा सर्मा या फिर कमल कुमारने चैन करो अलमा कबूतर अलमा कबूतर बताना है पच्चासी नंबर का question है और पच्चासी का उत्तर क्या जा रहा है अलमा कबूतर कई बार अपनने पढ़ा है कबूतर और कबूतरी है ना कबूतर कबूतरी वो लिक्जिन की क्या हो गई पुरिसर मैत्रई हो गए, मैत्रई, तो मैत्रई से आपका उत्तर होगा, किस्तर, अलमा कबूतर, पुर कबूतर कबूतरी, क्या होगे, मैत्रई, तो मैत्रई से आपको मैत्रई पुष्पा लगा देना है, वी नंबर आपका बिलकुस सही हो जाएगा, राइट आंसर, वी नं कूँए दूसरा ताजमहल की लेखी का बताना है चैन कर ये जर्दी से गुलाब यादव जी पताये जर्दी से शुनीता वरमा जी चैन करो कहानी संगर्य दूसरा ताजमहल की लेखी का कौन है आर्तिकोर जी 86 का बहुती सांदार question है और सबी साती बताएंगे सबी साती 86 का right answer सबी लोग बता रहें कि सर दूसरा ताजमहल ऐसा बनवाएंगे जिसका कोई सिरा नहीं होगा ना सिरा सिरा नहीं होगा बोले ना हो ना सिरा है ना दूसरा ताजमहल ना सिरा तो ना सिरा सरमा ठीक है सिरा नहीं है कोई नील गाए की आँके किस कहानी संगरा है ये कहानी संगरा है किसका है कमल कुमार नमिता सें कुसुम चत्रवेदी या फिर मेत्री पुश्पा 87 नंबर का question है सभी सातियों को बताना है दोस्तों जिन भी सातियों ने एप डाउनलोड नहीं किया एप सभी साति डाउनलोड कर ले self or study classes नील गाए की आँके 87 नंबर का question है ये वो कहानिया है जो बहुत है ना पड़ी मुस्किल से आद होती है वो नील गाए की आँके कैसी है बोले नम है नम नम है तो नम से बनेगा नमिता नील गाए की आँके कैसी है नम है तो नमिता से है नमिता से है यानि कि उत्तर भी आपका बिल्कु सही है नमिता से है ठीक है माया जी बहुत बढ़ीया नमिता सेuing आपका बिल्कु सही है नेच्ट कोस्टन है बेलेंटाइन डे देखो 88 नंबर में बेलेंटाइन डी आ गया ये कहानी संग्रै बता दो बेलेंटाइन डे कहानी संग्रै किसकी है ये चैन करना है 88 का उत्तर 88 नंबर में बोले सर अपकी बार बैलेंटाइन डे में गुलाब ना दे कर क्या दोगे गुलाब नहीं देना सर बैलेंटाइन डे में क्या देना है फिर कमल लेके जाना है कमल क्या लेके जाना है कमल लेके जाना है गुलाब नहीं बोले सर कमल ही लेके जाएंगे पूरा कमल है ना तो कमल स कहानी एक कोई सी बैलेंटाइन दे क्या लेकि जाना है कमल कमल से कमल कुमार ठीक है बी नंबर बहुत पढ़िया अंगला क्वेस्चन एक रॉंच बद्द तथा अन कहानिया रेता सुपला सारा राय गीतांजरी सिरी या फिर मुकता राजेस्वरी जी सुदाजी सभी लोग ब रहोगे तुम दीपक वबार जी है ना तो क्रॉंच बद्द तथा अन कहानिया संग रहे किसकी लेकि का कौन है इसकी लेकि का बताना है सारा राय शबी लोग बताइए जल्दी से हैना राइट आंसर क्या है सारा राय गीतांजरी सिरी मुकता या फिर नवासी नंबर का का नंबर आपका विल्कु सही है रिता ठीक है पूर इसके बाद यहाँ पर आएगा अवावील अवावील की उडान कहानी संग रहे किसका अवावील की उडान कहानी संग रहे है तो किसका कहानी संग रहे है अवावील की उडान उडान भरना है अपनको अवावील की उडा नपे नंबर की question में right answer है अई कोई उडान भरेगा तो कैसा हो जाता सारा राए सारा राए सारा रा है थो सारा राए है याद रखे न है थो सारा राय ने अवावीली की उडान भरी किसने भरी पुरिसर सारा रायने का नमबर अवावीली की उड़ान किसने भरी सारा रायने भरी ये नमबर आपका बिलकु सही हो जाएगा ठीक है अंगले क्वेश्चन की और बढ़ेंगे के आर आ ओफ स्वात गाटी केयर आफ स्वात गाटी कहानी संग्राई की लेखी का कौन है केयर आफ स्वात गाटी 91 नमबर का question है दोस्तो सबी साती बताएंगे और 495 पर टिर्की गुरू यूटूब चैनल पर किलास आप सबी को देखना है है ना केयर आफ स्वात गाटी केयर आप स्वात घाटी बताना है जया जादवानी है मनीशा कुल स्रेष्ट है पुर्मिला स्रीस है मदू कांकरिया है कांकरिया पाथरिया एकानवे नमबर के question में right answer है शभी का उत्तर जा रहा है मनीशा कुल स्रेष्ट केर आप स्वात घाटी केर करते हैं केर करते हैं B नमबर आपका सही है केर में आपका विल्कु सही है अंगला question है सहर में अकेडी लड़की सहर में अकेडी लड़की कहानी संगरे की लेखी का कौन है सहर में अकेडी लड़की सहर में अकेडी लड़की बताना है चेन करो पुर्मिला स्रीज मदू कांकरिया लवलीन या पिर मुक्ता सहर में अकेडी लड़की 92 नमबर का question है और आपका उत्तर है सहर में अकेडी लड़की है बोले कौन और मिला और मिला सहर में अकेडी लड़की है और मिला गाना नहीं सुना और मिला और मिला और मिला अकेडी लड़की बोले और मिला स्थ्रीज सहर में अकेडी लड़की यह ना यह नमबर आपका बिलकुत सही हो जाएगा 92 नमबर का question है ठीक है अंगला question है तालाबंद है कहानी संग्राए तालाबंद है यह कहानी संग्राए बताना है साधना जी, आर्ती जी सबी साथी बताएं जन्दी से प्रेंसी जी निसा जी प्रेंका जी है ना ताला बंद है 93 नंबर का question है ताला बंद है और सभी लोगों ने आंसर बताया है छिती छिती कर दो बोले ताला बंद है तो उसको छिती छिती कर दो क्या कर दो छिती छिती कर दो तोड़ दो है ना अब ताला बंद होता है चाबी खोजा ये अगर है ना को गाना नहीं सुना ठीक है हैना दीपक जी चाय की चुसकी नीले रहे बेटा हम पानी पी रहे है देख रहा है इसको न कमल बोलो तो गुलाब देखता है और पानी पियो तो इसको चाय देखता है है ना और पता नहीं क्या क्या देखता है ठीक है तो ताला बंद है वो ले छिती छिती कर दो छिती से छिती जिसर्मा ये नमबर आपका सही है दीपक पबार रसिया बहुत है किस कहानिकार की कहानियों को brain tumor कहा जाता है brain tumor बताईए जग्दी से यहाँ पर आपको बताना है किस कहानिकार अब एक दिन एकाथ दिन सहीद हो जाएगा न एक बार इसको सहीद करना पड़ेगा दीपक पभार जी को सहीद कर देंगे उसके बाद सही हो जाएगा यह ब्रेंट ट्यूमर बताइए किस कहानीकार की कहानियों को ब्रेंट ट्यूमर कहा जाता है 94 नंबर का क्वेस्चन है 94 नंबर की क्वेस्चन में सभी लोग बताएंगे राइट आंसर यहां पर क्या हो रहा है 94 में सोत्तर है तो ए, किस कहानिकार की कहानियों को ब्रेंट ट्यूमर कहा जाता है राइट आंसर है स्रीकांत बर्मा बी नंबर स्रीकांत बर्मा आपका बिल्कु सही है ठीक है अंगला कोस्चन है छै कहानी किसने लिखी है दोस्तों छै कहानी मिर्दुला गर्ग मेत्रई पुष्पा मन्नु बंडारी चित्रा मुद्गल जल्दी से बताईए च्छै कहानी किस ने लिखा लिखी है 95 नंबर की कोस्चन में च्छै कहानी बतानी है बताईए चैन करिये जल्दी से 95 अपने गुरुप में जो सहीद हो जाते ना एक बार वो फिर कमेंटर नहीं कर पाते पता है ना सबको सहीद हो जाते तो कमेंटर नहीं कर पाते 95 नंबर का कोस्चन है राइट आंसर है च्छै तो च्छै अपन को याद रख लेना है च्छाय में मन्नु भंडारी च्छाय में आपका मन्नु भंडारी श्री नंबर आपका सही है च्छाय कहानी है ना कि किसकी है च्छाय तो पंचानवे नंबर का क्वेश्चन है मन्नु भंडारी च्छाय याद रख लेना है ठीके मन्नु भंडारी उसके बाद यहाँ पर आते ह अंगला question आता है यहाँ पर बोलने वाली औरत बोलने वाली औरत कहानी संग्रै की लेखी का कौन है बोलने वाली औरत राहुल राज्जी म्रडाल पांडे ममता कालिया मन्नु भंडारी कश्णा सोप्ती चेहन करिए फटा पट से हैलो हां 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 हम लगा रहे है अभी किडा से बोलने वाली औरत कहानी संग्रै की लेखी का बताना है जल्दी से बताईए फटाक से बोलने वाली औरत ठीक है यहाँ पर 96 का उत्तर है बी ममता कालिया ममता कालिया सही है है प्रेट योणी कहानी का है प्रेट योणी शंतानवे में मिरदुलागर के हैं दीपती खंडेल बाल है चित्रा मुदगल है नासीरा सर्मा प्रेट योणी इस कहानी की लेखी का कौन है 97 का बहुत सांदार question है और प्रेत योनी में आपका उत्तर है चित्रा मुद्गल हैना प्रेत योनी चित्रा मुद्गल ठीक है चित्रा मुद्गल सी नमबर 97 नमबर की question में आपका बिल्कुँ सही है किलीन चिट कहानी संग्राई की लेखी का कौन है अंठानवे नंबर का question है सभी साती share कर देना दोश्टों ठीक है किलीन चिट कहानी संग्रे की लेखी का चैन करिए अंसू जी प्रिया जी सभी लोग बताइए किलीन चिट किलीन चिट किसको मिल जाएगी किलीन चिट साथ कि अंठानवे नंबर में और अंठानवे का उत्तर है योगिता योगिता या दो किलीन चिट है ना यागिता फुलिसार योगिता को किलीन चिट मिल जाएगी योगिता को किसको मिल जाएगी योग गिता को ठीक है तो योग गिता सी नमबर आपका बिल्कु सही है गली दुलहनवाली कहानी की लेखी का कौन है 99 नमबर में परमजीत जी गली दुलहनवाली जिस कहानी की लेखी का कौन है गली दुलहनवाली 99 नमबर का question है और सही आंसर है दुलहनव तुलहनबाली गली कौन है बोले मीरा कान्ट तुलहनबाली गली का है मीरा कान्ट मीरा कान्ट सी नमबर आपका सही है ठीक है जोड बाकी जोड बाकी कहानी बताना है जल्दी से बताइए जोड बाकी कहानी संग्रा है सो नमबर का क्वेश्चन है जोड बाकी है जोड बाकी है ससी प्रभा, सिवानी, चंदरकांता या प्रमता कालिया, जोड बांकी जोड बांकी कहानी संग्राय की लेखी का कोण है, ससी प्रभा है, सिवानी है, चंदरकांता या प्रमता कालिया है जोड बांकी 100 नंबर का question है पुर आपका उत्तर है कि सर्फ ससी और प्रभा का जोड बांकी है ससी और प्रभा का क्या बांकी है जोड बांकी है ससी और प्रभा का ठीक है यहाँ पर आकर कि दोस्तों अपनी जो कहानिया है कहानी वाला chapter यहाँ पर कतम होता है रामचंद्र शुकल ने आधुने के गद्य साहित्य की परंपरा का प्रवर्तन किस बिधा से माना है फटाक से बताईए जल्दी से किस बिधा से माना है जाहे दली जी चैन करिए लाइक करिए सेयर भी करिए रामचंद्र शुकल ने आधुने के गद्य साहित्य की परंपरा का प्रवर्तन किस बिधा से माना है बताईए जल्दी से किस बिधा से माना निबंद से नाटा को पन्यास कहानी किस बिधा से माना है एक नंबर का question है, शबी साती बताएंगे और सभी का उत्तरी की सर नाटक बिधा, नाटक बिधा से माना है किसने राम चद्र शुकले जी ने, नाटक से, ठीक है, बहुत बढ़िया, अंगला question है, आचार राम चद्र शुकले ने, हिंदी का प्रिथम नाटक किसे माना है? परि पताईए जदी से राजेस कुमार जी, राइट अंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, दो नंबर का क्वेस्चन है, रामचंद्र शुकली की बात है, आनंद्र अंद्र अंद्र को माना है, बी नंबर आपका सयह, किसको माना है, आचार शुकली की बाता है, जदी से बताईए राइट अंसर सुकत। कतिपाई समिक्षकों ने हिंदी का प्रिथम नाटक किसे माना है तीन नंबर का क्वेश्चन है और कतिपाई समिक्षकों ने माना है किसे नहोस को माना है दोस्तों ये नंबर आपका बिल्कु सही है नहोस के रचनाकार कौन है ये आपको बताना है वीरेंद्र जी नहोस के रचनाकार कौन माने जाते हैं बताइए नेक्स्ट कॉस्चन है आपका किंद्र सभा नाटक के लेखक कौन है चार नंबर में पुमेस यादव जी इंद्र सभा नाटक के लेखक कौन है महराज विश्वनाथ से हैं गरेश कभी है अमानत है राजा लक्षमन से हैं इंद्र सभा नाटक के लेखक कौन है इंद्र सभा नाटक के लेखक बताना है मंत जी अर्जुन सरोच जी चार नंबर का क्वेस्चन है च वो लेकक हैं एमानत अमानत यानि कि आपका ये नंबर अमानत इंद्रसभा नहुस की रचनकार गर गोपालचन्द और फो गिरधरदास हरतें दूजी के पिता थे इंद्रसभा अमानत बुरिसर इंद्रसभा किसकी अमानत है इंद्रसभा किसकी अमानत तो अमानत का ये दोस्तो नाटक है हिंदी का प्रतम अभीनीत नाटक कौन सा है पांच नंबर में बताना है हिंदी का प्रतम अभीनीत नाटक ये नाटक बताईए कि नाटक किसका है सकु मदला है इंडी का प्रतम अभिनीत नाटक बताना अभिनीत नाटक पताए है मंत जी विंदू जी पाँच नंबर का कुश्चन है राइट अंसर तो पांच नमबर का उत्तर है हिंदी का प्रतम अभिनीत नाटक उसका नाम है जानकी मंगल पुर जानकी मंगल की रचना कारकोन है यह आपको बताना है जानकी मंगल कि हिंदी का प्रतम अभिनीत नाटक है भारतेंदु जी ने अभिनार किया था दोस्तों है ना भारतेंदु जी ने कुल कितने नाटकों की रचना की है जिसमें लाइव क्लासे भी है ओर रिक्वाड़िट क्लासे भी है टेस्ट भी है तिर्की वीडियो भी है, सबी कोछ है, भारतेंदु ने कुल कितने नाटकों की रचना की, ओतर है, सत्रा, कितने नाटकों की, सत्रा नाटकों की रचना की है, दोस्तों भारतेंदु जी ने, है ना, बहुत बढ़ी है, नेक्स्ट है, भारतेंदु का प्रिथम अनुदित अनुदित नाटक बताना इतना अच्छा कोस्चन सांदार कोस्चन है साथ नंबर का कोस्चन है वीडियो को एक बार लाइक जरू कर देना दोस्तों शबी साथी भारतेंदु का प्रिथम अनुदित नाटक बताना है भारत जनिनी विद्या सुंदर सत्त हरिस्चंद या फिर स सती प्रताम भारतेंदू का प्रतम अनुद्र नातक बताना है। राइट आंसर है कि सर भारतेंदू जी का प्रतम जो अनुद्र नातक वाना जाता है वो कुझा। भारतेंदु जी का राइट अंसर विध्या सुन्दर विध्या सुन्दर ये प्रतम अनुदित नाटक है किसका भारतेंदु जी का कुल मिला के कितने नाटक लेखे 17 नाटक लेखे ठीक है तो ये प्रतम अनुदित नाटक है इनका कौन सा विध्या सुन्दर विध्या सेक्सपियर के मर्चेंट आफ वेनिस का हिंदी अनुबाद कौन सा अंदेर नंगरी है फाकंड बिडंबन है रतनावली या फिर दुरलाब बंदू है जल्दी से वताना है मनीशा मनीशा जी सेल्प स्टेडी किलासेस का एप डाउनलोड कर लो उसमें कोर्स परचेस कर लो पं स्टेडी किलासेस का एप डाउनलोड कर लो आठ नंबर का क्वेस्चन है राइट आंसर है दुरलाब बंदू दुरलाब बंदू ये मर्चेंट आफ वेनिस का हिंदी अनुबाद माना जाता है ली नंबर आपका बिलकु सही है अंगले क्वेस्चन की ओर हम जाएंगे सबी साती लाइक जरूर कर देना दोस्तों है ना बैद की हिंसा ना भबती नौ नंबर का क्वेस्चन है बैद की हिंसा ना भबती बता दो जद्धी से मरकर चेट करना दुरलब है तो बैद की हिंसा ना भबती इसके ये क्या है प्रहसन है भाड है भाड नाटा के अपर गीती रूपक है नौ नंबर का क्वेस्चन है सभी का उत्तर है की सरे सन प्रहसन बैद की हिंसा ना भबती ये प्रहसन है दोस्तों एक नंबर मैंने नाटक को बहुत अच्छे से पढ़ाये आप लोगों को है ना तो प्रहसन एक नंबर आपका बिल्कु सही है हिंदी का प्रतम दुखांत नाटक माना जाता है दस नंबर की क्वेस्चन में पायल रानी जी नीता जी शिलपा जी रोहिनी जी हिंदी का प्रतम दुखांत नाटक कौनसा माना जाता है बताईए नहो से भारत दुरदसा है रणधीर प्रेम मोहिनी है दुखनी वाला हिंदी का प्रतम दुखांत नाटक कौन सा है 10 नंबर का कोश्चन है 10 नंबर के कोश्चन में सबी साती बताएंगे और हिंदी का प्रतम दुखांत नाटक माना जाता है कौन सा रणधीर प्रेम मोहिनी रचनाकार कौन है रचनाकार भी बता दू जरा रणधीर प्रेम मोहिनी ये हिंदी का प्रसम दुखान्त नाटक माना जाता है इसके रचनाकार कौन है ज़्दी से बताना है और सेयर कर देना रुकमणी परिनाय नाटक के लेखक कौन है रुकमणी परिनाय नाटक के लेखक देवकिनन्दन खत्री है अरियोध है गिरधर लाल है अम्भीका दत्य तरपाठी है जंदी से चेहन करना ग्यारा नंबर का राइट अंसर है ग्यारा का उत्तर बताईए करना है वो होती सांदार कोस्चन है ग्यारा नंबर में सबी का राइट है कि सर हरी की किरपा से रुकमणी का परिनय हो गया क्या है उत्तर पताओ रुकमणी परिनय राइट आंसर वो रुकमणी का परिनय हो गया किसकी किरपा से हरी की किरपा से हर्योद, हर्योद, रुकमनी परिनय, हर्योद यानि भी नमबर आपका बिल्कु सही है, राइट आंसर है दोस्तों, ठीक है, नेक्ट है, क्रशन अरजुन युद्ध, नाटक के लेकक कौन है, है ना, तरिकी भी आपको बताना है, बताए, बारा नमबर का क्वेस्चन है, वीडियो को लाइक जरूर कर देना, क्रशन अरजुन युद्ध, ठीक है, किस नाटक के लेकक बताना है, वीडियो को सभी साती सेयर कर देना, जाहे दली जी, प्रदीप जी, हैना, बैस नभी साक जी, बारा नमबर का क्वेस्चन है, स माखन भी युद्ध करवा देता है युद्ध है ना युद्ध कर ले ना माखन आपका C नमबर विल्कु सही है CSO अमबर CSO अमबर नाटक के लेखक वने 13 नमबर का कोस्चन है चैन करिए रेखा जी, अर्जुन जी, सबी साती और सेल्फ स्टडी क्लासेज का किन सातीयों ने एप डाउनलोड नहीं किया है वो सबी साती क्या करना है फिले स्टोर में जाना है सर्च करना है सेल्फ विस्टडी क्लासेज ठीक है CSOmber नाटक के लेखक वताना है 13 नंबर का question है 13 नंबर के question में सही answer क्या जा रहा है हिंदी सायत जी सौनू कुमार जी CSOmber और 13 का उत्तर है सभी का अंभीका दत्त्त्रपाटी CSOmber CSOmber के जो नाटक है इस नाटक के रिचनाकार 10 नंबर आपका बिल्को सही है बहुत बड़ी आ question है सुबित्र और जैंत इस wsौनू के लेखक कोन है रामिरेश्तरपाटी है प्रिसाद है निराला है दरंबीर भारती है 4 साथी बताईएगा 4 का उत्तर सुबथ्रा और जैंत नाटक के लेखक कौन है कोर्मिला जी अनीता यादो जी चौदा का राइट अंसर वताना है सुभत्रा और जैन्त सुभत्रा और जैन्त में आप सभी का उत्तर जा रहा है राम नरेश तरपाथी राम नरेश तरपाथी सुभत्रा और जैन्त सुभत्रा और जैन्त नाटक के लेखक माने जाते हैं यह नंबर आपका बिलकुर सभी है यह नंबर आपका राइट अंसर है सुवित राम्र इस्तरपाटी ठीक है भारत स्वभाग नाटक के लेका कोई ने 15 नंबर का कोश्चन है रोहिनी मिस्राजी जन्दी से बताईए मोहित जी सुवेदार जी भारत स्वभाग 15 क्या है श्वभाग अंभी का दत्व्यास है ना तो अंभी का दत्व्यास कि इनका नाटक है कौनसा भारत श्वभाग भारत श्वभाग नाटक किसका है उत्तर जाता है अंभी का दत्व्यास वी नंबर आपका बिल्कु सही उत्तर हो जाता है दोस्तों ठीक है वेरी गुड अ जा रहा है अंगला कॉस्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है सोला नंबर के कॉस्चन में कौन प्रेम चंद का नाटक नहीं है सोला में प्रेम चंद का नाटक कौन सा नहीं है चंद्रहास संगराम करवला या पर प्रेम की बेदी प्रेम चंद जी का नाटक कौन सा नहीं है सजारा की सर संग्राम प्रेम में संग्राम तो करना ही पड़ता है प्रेम की बेदी पर बलिदान तो देना ही पड़ता है करबला प्रेम भी एक बला है करबला तो है लेकिन चंद्रहास नहीं है प्रेम चंद का नाटक नहीं है चंद्रहास बाकि करबला शंग्राम प्रेम की ब परिणाम नाटक के लेखा कौन है है ना अपन पढ़ती ना जैसी करनी वैसी भरनी तो जैसा काम वैसा परिणाम नाटक के लेखा कौन है संगीता जी रोहिनी जी अनीता जी सत्रा नंबर का उत्तर है जैसा काम वैसा परिणाम यानि की उत्तर क्या हो जाएगा सत्रा का answer बाल क्रश्न भट्टे बाल अपन को याद रखने ना है बाल क्रश्न भट्टे बालों में जैसा काम करोगे ना वैसा परिणाम मिलता है जैसा काम वैसा परिणाम भया महंदी करोगे काली वाली तो बाल काली देखेंगे बाल में अगर लाल महंदी करोगे बाल तो बाल लाल बाल बोले जैसा काम, बैसा परिणाम, कहां पर बाल, बाल से क्या होने गे बाल रिक्रशन भट है, बी नमबर आपका बिल्कु सही है, प्रिसाद के नाटकों का प्रिकासन वर्ष के अनुसार, सही अनुकरम बताना रूसार का ये दोस्तों आपके सामने नाटक हैं, 18 नमबर क के question में अठारा का right answer क्या हो रहा है भाईया बताईए क्या है सही उत्तर बताओं तो यहां पर सबसे पहले आप सो राष्तरी देख रहा है राष्तरी तो पंदरा में बिख रहा है राष्तरी अजात सत्रू अजात सत्रू चंद्रगुप्त और धुरफ सौमनी द्रुप सौमन रचनाकाल बताएगा कोई, रचनाकाल भी आपको बताना है इसका, सभी लोग बताएगे, रास्री का रचनाकाल क्या है, अजासत्रु का क्या है, चंद्रगुप्तर ध्रुफ स्वामनी का रचनाकाल क्या है, सभी को पता होना चाहिए, कौन सा नाटक, प्रबोद चंद्रोद चंद्रोदय की सेली का अन्योप देसिक नाटक है अन्योप देसिक मतला उता प्रतिकातमक तो यहां पर 19 नंबर का क्वेश्चन है 19 नंबर के क्वेश्चन में सबी लोग पताए जंदी से कौन सा नाटक प्रवोध चंद्रोदय की सेली का अन्योप देसिक नाटक है पताओ श दोस्तों जिसमें 15 सुरू पेपर का कोर्स लांच किया गया है जिस कोर्स में आप सभी साती बहुत ही अच्छे से पढ़ सकती हो ठीक है तो कौनसा नाटक प्रबोध चंद्रोदय की सैली का अन्योप देसिक नाटक है प्रबोध चंद्रोदय की सैली का 19 नंबर का क्वेस्चन है अन्योप देसिक नाटक पूचा है अन्योप देसिक तो तर क्या हो जाएगा तब ही लोग बताएंगे दोस्तों और लाइक कर दो जंदी से बताना है बहुत ही अच्चा क्वेस्चन है दोस्तों और सभी लोगों को जंदी से बताएंगे तो आपका बहुत ही अच्चा क्वेस्चन है वीडियो को सभी साती लाइक भी करेंगे पुरापका यहाँ पर दोस्तों अन्योप देशिक माना जाता है कौनसा ध्रोफ सौमनी ध्रोफ सौमनी को अपन को याद रख देना है यह दोस्तों इनका अन्योप देशिक माना जाता है ध्रोफ सौमनी ठीक है कि याद रखेंगे, कौनसा है, अन्योपदेशिक में, द्रोफ सौमनी लगाना है आपको D number, ठीक है, अंगले question की और बढ़ेंगे अपन, अनन्त देवी किस नाटक की पात्र है, बीस नंबर का question, अनन्त देवी, अनन्त देवी किस नाटक की पात्र है, इसको दोस्तो सही करलो, सही बता रहे हैं आप लोग, कोई बात नहीं है, इसको सही करो, कामना इसका सही होगा, अन्योपदेशिक नाटक है, कामना और द्रोफ सौमनी समस्या नाटक है, इसको सही करो दोस्तों, एक कामना ही सही होगा, बी नमबर लगाओ इसको कामना, और कामना के आधार पर कामाईनी की रेचना हुई थी, कामाईनी की रेचना भी हुई थी, कामना की आधार पर, बी नमबर ही इसको सही लगाओ, बी नमबर ही सही है इसका, कामना ही सही होगा, उन्नीस में आपको बी नमबर ही सही लगाना है ठीक है कि कामना ही प्रतिकातमक है ना और अन्योप देशेक है बी नमबर लगाओ ठीक है बैरी गोड़े अनन्त देवी अनन्त देवी बताना अनन्त देवी किस नाटक की पात्र है अनन्त देवी किस नाटक की पात्र है अनन्त देवी बीस नंबर का question है अजात सत्रू है विसाक है चंद्रगुप्त या फिर इसकंद्गुप्त है बताइए चैन करिये जंदी से राइट आंसर बीस का उत्तर बताना है कामना राइट है कामना राइट है पृतिक आत्मा के अन्योब देशिक नाटक है ध्रोप स्वामनी आपका समस्या नाटक माना जाता है ठीक है तो यहाँ पर अनन्त देवी किस नाटक की पात्र है ये question पूछा गया है बीस नंबर का उत समस्या है तलाक और पुनर विवाय की समस्या है तो जन्दी से बताइए, chain करिए बहुत यह अच्छा question है इसमें आपको chain करना है पृतिक किस नाटक में तलाक और पुनर विवाय की समस्या है तो успi के नंबर का question है सबी लोग right answer लगा रहे कि सर तलाग और जो पुनर विवाय की समस्या है है ना तो वो है काई में ध्रोब स्वामनी में यानि कि ध्रोब स्वामनी समस्या नाटक है ठीक है तो डी नंबर आपका बिलकुँ सही है अरोन या मदुमय देश हमारा के पंक्ती किसकी है के पंक्ती कई बार पूछी भी गई है तो ये पंक्ती किसकी मानी जाती है अरोन या मदुमय देश हमारा संजु जी बताइए मुकेश जी अरोन या मदुमय देश हमारा के पंक्ती किसकी है 22 नंबर का question है 22 नंबर के question में आपका उत्तर क्या है शीमा जी, दीपक जी प्रतिबा जी, नीता जी अरुनया मदुमाई देश हमारा यह पंक्ती बताना है सबी लोगों ने उत्तर लगाया है B यानि की कौरनेलिया कौरनेलिया है ना इसकी पंक्ती अरुनया मदुमाई देश हमारा यह पंक्ती पूछी भी गई है दोस्तों है ना और यहाँ पर आते हैं अंगले question की ओर हम बढ़ेंगे इसके पहले आपको यहाँ पर आना है कितना अनुभूती पूर्ण था वह एक छण का आलेंगन पंक्ती प्रसाद की किस नाटक में है तेईस नंबर का question है तेईस में कितना अनुभूती पूर्ण था वह एक छण का आलेंगन इस पंक्ती पंक्ती प्रसाद की किस नाटक में है तेईस नंबर का question है किस नाटक में है तो राइट अंसर है बो नाटक है धुरुप सौमनी बी नमबर आपका सही है बी नमबर कितना अनुबूती पूर्ट वा है एक चण का अलेंगन पंगती प्रसाद के किस नाटक में है राइट अंसर है धुरुप सौमनी बी नमबर आपका विल्कु सही है अधिकार सुक कितना मादक और सार हीन है पंक्ती किस नाटक से है 24 में अधिकार सुख कितना मादक और सारहीन है इस पंक्ती के यह जो बताना है पंक्ती किस नाटक से है चैन करो सबी लोग बताएंगे दोस्तों सेर भी कर दिया करो अपने मित्रों को एक बार है ना एक लास रोज रात्री नौ बजे आप लोगों के लिए लाई जाती है दोस्तों रोज रात्री नौ बजे अधिकार सुख कितना मादक और सारहीन है यह पंक्ती किस नाटक की है 24 में सबी ने बताए किस अरे पंक्ती है इसकंद गुप्त नाटक की है ठीक है चार बेचारे ना गरने सब्सक्रान का 21 एक चार क्तर पेचार में आपके और 6 बेचर यग संर्मा हो घ्र B number, आपका बहुत ही बड़िया question, किस नाटक कार ने अपने नाटकों के लिए रंगमंच को अनिवार नहीं माना? 26 नमबर में चैन करो बताइए लाली गोयल जी बिरेंद्र जी चैन करना अरजुन जी रतिपाल जी किस नाटक कार ने अपने नाटकों के लिए रंग मंच को अनिवार नहीं माना तब आपका सांदार कोस्टन है कि सर जैसंकर प्रसाद ने सी नमबर प्रसाद किनोंने रंग मंच को अनिवार निवान नहीं कहा था कि नाटक के लिए रंग मंच होना चाहिए ना कि रंग मंच के लिए नाटक ठीक है नेक्स्ट है सती चंद्रावली नाटक के लेखक को अने 27 नमबर का क्वोस्टन है जाहे दली जी, मुकेश जी, सती चंद्रावली नाटक के लेखा को अने राधाचन गोशवमी, भारतेंदू, प्रताब नारण मिस्त्र उदै संकर भट्टेप, सती चंद्रावली, 27 नंबर का क्वोस्चन है, सती चंद्रावली में उत्तर बताना है, सबी लोग बता रहे कि सर सती चंद्रावली, है ना, सती चंद्रावली बोली सर, राधा के चरणों में सेबा करती है, सती चंद्रावली, राधा चरण, राधा चरण, गोशवमी, सती चंद्रावली, ठीक है, तो तर है, एक नंबर आपका, बिल्कु सही है, नेक्स्ट है, मुक्ती पत नाटक के मुक्ती पत पूर्मुक्ति पत का क्या हो गया पूदय से पूदय संकर भट भट बक्त का उदय वी नममर आपका बिल्कु सही है राइट आंसर है अंजो दीदी नाटक की लेखक्वन हैं अंजो दीदी नाटक के लेकक को अने भुबनेसुर प्रसाद हैं उपनात असक हैं जगदीश चंद्रमातुर रामकुमार बर्मा है अंजो दीदी नाटक के लेकक बताना है खुरेसी जी आरती जी चैन करिये स्वानू जी फुन्तीस नंबर में हैना पुरिसर अंजो दीदी आजके बहाती अंजो दिदी उनगी गेजा़ कुष्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है है और घंटी यह गोंजती गंटियां गूंजती हैं या घाटियां गूंजती हैं कहां सिव के मंदर में गंटियां गूंजती हैं तो घंटियां से यहाँ गाटियां और घाटियां को अपन गंटियां बना देंगे गंटियां है ना तो घाटियां गूंजती हैं सिव प्रसाद से हैं किनका नाटक है का नमबर आपका बिल्कु सही है नेक्स्ट कॉस्चन है उत्तर प्रिये दर्सी नाटक के लेखा कौन है उत्तर प्रिये दर्सी नाटक 31 नमबर में कई बार पूछा गया है शुनील कुमार जी, प्रिती जी, मुकेश जी उत्तर प्रिये दर्सी के नाटक और इस नाटक के लेखा कौन है जयन करना है सभी का उत्तर है कि उत्तर प्रिये दर्सी उत्तर प्रिये दर्सी 31 नमबर में है ना राइट आंसर आपका बिलकुँ सही उत्तर है खा यानि कि अग्गे भी नमबर आपका सही अग्गे राइट आंसर है उत्तर पिडिये दर्शी मोहन राकेश के नाटकों का प्रिकासर करम के अनुसार सही लगाना है दोस्तों आपका 32 नंबर में कि मोहन राकेश के नाटकों का करम दिया है मोहन राकेश के नाटक कौन से करम में रखे जाएंगे कौन सी क्रम में आप सही वानों के विश्वास मलिक जी राजियु जी तो मोहर राकेश के नाटकों में अगर बात करेंगे हम तो सबसे पहले नाटक आएगा साड का एक दिन लहरों के राज़ंस आदे अदूरे पैरों तले की जमीन C नंबर आपका सही है C नंबर आपका राइट अंसर है उसर उसर नाटक के लिए ककवन है उसर 33 में उसर किसका नाटक है 33 नंबर का क्वेश्चन है उसर उसर बताओ है ना उसर उसर क्या है हमारा भवन उसर है हमारा भवन कैसा है उसर है हमारा भवन उसर है क्या भवन भवन से भवने सौर है ना का नंबर उसर है भवन है ना तो भवने सौर ये का नंबर है जो आपका बिल्को सही है उसर है भवन भवन कैसा है पुलिसर उसर है उसर बेरी गुड कोनार्क नाटक के लेखक बताने 34 में कोनार्क है कोनार्क नाटक बताए कोनार्क नाटक 34 नंबर बोवने सुर्प, विश्णू प्रभाकर, जगदीश चंद्रमात्र या फिर उपेंदना अतास्क, कौनार के नाटक के लेखक कौन है, 34 का राइट अंसर है पुष्पा देवी जी, कमला कांद जी, गजराज पटेल जी, हैना रीना तिबारी जी, जल्दी से बताईए, जिन भ का प्रशन है, 34 में आपका उत्तर है, C, जगदीश चंद्रमात्र, C आपका सही है, पहला राजा किसके याद में समर्पेत है, बहुत बढ़िया, ये दोस्तों नोट से है, ये हिंदी साहित का पत्य साहित बाला नोट से है, हैना, ये हिंदी साहित में आप देख सकते हैं, ये गत्य साहित वाले, गत्य पत्य हिंदी साहित का पूरा इतियास वाले नोट से है, हैना, ये दोनों आप 700 रोपे में मंगवा सकते हो, पोस्ट चार्ज भी देना होगा लग से 200 रोपे, तो 1600 में आप अपने घर पर मंगवा सकते हो, ये दोस्तों 3000 MCQ की वोक है, ये भी आ बाहर लाल नहरू, भी नंबर, नहरू जी की आद में समर्पित हैं, 35 का उत्तर आपका सही हो गया, नेक्स्ट कोस्टन की और हम बढ़ेंगे, अंगला कोस्टन यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, कौनसा नाटक, विश्नु प्रभाकर का नहीं है, विश्नु प्र राइट आंसर है, विश्नु प्रभाकर का नहीं है, डाक्टर तो है, तूटते परिवे सत्ता के आरपार भी है, फिर कौनसा नहीं है, दिवार की बापसी, बी नंबर, यह दिवार की बापसी नहीं है, बी नंबर आपका सही है, 20 मिसाहिनी के नाटकों का सही करम में लगान बिश में साहिनी के नाटक बताना है 37 नंबर में कि चार विकल्प हैं 37 का राइट आंसर बताना है आपको बिश में साहिनी के नाटक तो आपने पड़े है हनूस कबीरा खड़ा बजार में है ना माधभी और मुआबजे कबीरा खड़ा बजार में मांगे सब की खैर ना काहूसें दोस्ती ना काहूसें बैर हनूस यानि कि C नमबर आपका बिल्कु सही है नेक्स्ट है अपना अपना जूता नाटक के लेखक कोन है 38 नंबर का question है रेखा जी अपना अपना जूता इस नाटक के लेखक बताना है संबू नात है लच्मी कांद बर्मा है ब्रंदा वंलाल बर्मा है बिनोध रश्तोगी है सूबेदार जंदी से चेन करिए राज रानी जी कंचन जी अपना अपना जूता इस नाटक के लेखा कौन है 38 का उत्तर बताना है और राइट अंसर है अपना अपना जूता अपना अपना जूता बहुत बढ़िया कमला कांद जी राइट अंसर बता है लच्छमी कांद बर्मा लच्छमी अपन को याद रखें अपना अपना जूता बोले लच्छमी में खरीदो है ना तो आपका जो B-Number है आपका बिल्कु सही है है ना अगर आप जूता खरीदने भी जाते हो अपन को पैसे देने पड़ती पैसे बोले लच्छमी लाओ है ना याद कर ले ना तो अपना अपना जूता कि लच्छमी कांद बर्मा वी नमबर आपका बिल्कु सही है ठीक है महा भारत की कथा पर आधारत नाटक है 49 नमबर का क्वोस्चन 49 अंधी गली कौनार्ग अंधायोग आधे अधूरे आधे अधूरे जंदी से बताना है चैन करना 49 में डक्तर रिंकी बर्मा जी महा भारत की कथा पर आधारत नाटक है तो कौनसा है चेन करो तनूजी अर्जुन सरूजी 49 नमबर का बहुती सांदार क्वेस्चन है 49 में शबी का उत्तर जारा किसर महा भारत की कथा पराधार इतना टक कौनसा है अंधाय योग और अंधाय योग कई के बिना भुले धर्म के बिना धरम वीर भारती अंधा है योग है ना धरम के बिना तो अंधा है योग ठीक है अंधा है योग धरम के बिना इसको याद कर देना और ये महा भारत की कथा पर आधारत नाटक है दोस्तों अंधा योग ठीक है उसके बाद आते जहासी की रानी जहासी की रानी के बताना इसके रचना कार कौन है 40 नंबर का question है जहासी की रानी है ना ये दोस्ते एक प्रकार से उपन्यास माना जाता है 40 नंबर में बीरेंद्र जी विजय कांत जी बताइए बिनीता प्रिया मौरया जी जहासी की रानी है ना चालीस नंबर के question में राइट answer क्या हो जाएगा पोलिसर कि यह पन्यास है ब्रंदावनलाल बर्मा का ठीक है तो ब्रंदावनलाल बर्मा लगाना है आपको B नंबर आपका बिल्कु सही है सिंदूर की होली सिंदूर की होली आपको पता है लच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च तो क्या हो जाएगा भाई पाणी डालेंगे होली खेलेंगे सब कुछ मिस्ती हो जाएगा मिस्त्र है तो मिस्ती लगाना मिस्त्र है लच्छमी नाराण मिस्त्र है c नम्बर आपका correct answer है next question क्यों रहे हम बढ़ेंगे उसके पहले सभी साती कौनसा नाटक गोविंद बल्लब पंत का नहीं है 42 नमबर में बताईए कुमद जी, राजियू जी गोविंद बल्लब पंत का कौनसा नाटक नहीं है अनामिका जी, साधना जी, आस्ता, सिंग जी कौनसा नाटक गोविंद बल्लब पंत का नहीं है 42 नमबर का question है 42 नमबर की question में सभी साती बताएंगे right answer आपका क्या जा रहा है बताओ जदी से कौन सा नाटक गोविंद बल्लब पंत का नहीं है सभी का उत्तर है आमब पाली बाकि कंजूस की कोपड़ी है अंगूर की बेटी है सिंदूर की बिंदी भी है कि आमब पाली नहीं है आमब पाली है ना आमब पाली नहीं है कि C नमबर कि आपका D नमबर बिलकु सही है next अमरतलाल लांगर करत चड़तना दूजो रंग चड़तना दूजो रंग कि अमरतलाल लांगर करत है लेकिने किसके जीवन पर आधारत है सूर्दास के सुर्दास कबीर या फिर जाईसी के जीवन पर आधारत है 43 नंबर का कोस्चन है 43 नंबर के कोस्चन में है ना चलत ना दूजो रंग किसके जीवन पर आधारत है 43 का उत्तर और राइट आंसर है किसरे सूरदास के जीवन पर आधारत है का नंबर आपका बिल्कु सही है का नंबर सूरदास के जीवन पर आधारत है ठीक है चड़तना दूजो रंग 43 नंबर का question है और 43 में आपका उत्तर है सूरदास सूरदास का नंबर ठीक है रक्चा बंदन के नाटक कार कौन है चबालीस नंबर का कॉस्चन है रक्चा बंदन ऐसे कितने साती हैं जिन्होंने Self Study Classes का App Download नहीं किया और जिनको PED Class में पढ़ना है ऐसे कितने साती हैं जिनको PED Class में पढ़ना है तो आप 15 रोपे में अड़ीस ले सकते हैं दोस्तों एक नॉर्मल फीस है common बहुती सस्ती फीस है आप सभी सातीयों को रक्चा बंदन के नाटक कार कौन है चबालीस नंबर का कॉस्चन है और चबालीस नंबर के कॉस्चन में सभी का उत्तर क्या जा रहा है बताओ रक्चा बंदन और रक्चा बंदन है ना हरी क्रश्न प्रेमी प्रेमी याद कल ले ना बोले सर प्रेमी लोग भी क्या मनाते रक्चा बंदन मनाते प्रेमी लोग है ना प्रेमी अपन को याद रख्टे ना बोले हम रक्चा बंदन के प्रेमी है हम तो रक्चाबंदन के प्रेमी हैं एसी भी ट्रेक नकल सकती है संबूग की हत्या देख लो संबूग की हत्या इसके नाटक कार कोन है 45 में संबूग की हत्या रोहिणी जी अनामिका जी 45 नमबर का कॉस्चन है राइट आंसर क्या हो जाएगा संबूग की हत्या इसके नाटक कार कौन है प्रदीप जी प्रतिबा जी विजय कांत जी 45 नमबर में शबी लोग बताईएगा और राइट अंसर संबूग की हत्या इस नाटक के नाटक कार कौन है 45 नमबर में राइट अंसर है नरेंद्र कोहिली संबूग की हत्या के डी नमबर नरेंद्र कोहिली याद रखोगी यह पूचा गया है क्वेस्टन कई बार संबूग की हत्या की रचनाकार कौन है नरेंद्र कोहिली ठीक है एक लास्ट प्रशने आपके लिए काला पहाड काला पहाड किसके नाटक कार कौन है काला पहाड किसका नाटक है पुलिसर काला पहाड का तो हमें क्या करना है सुदर्शन करना है कि आखिर काला पहाड है कैसा तो काला पहाड का क्या करना है दर्शन तो दर्शन से सुदर्शन चौपड़ा है ना वी नमबर आपका सही है दोस्तो हैना किसी प्रकार से जिनको नोट समंगबाना है बकरी नाटक के लेखक कौन है बकरी नाटक के लेखक कौन है शबी लोग जदी से बताईए भटाक से बताना है सेयर कर देना है बकरी नाटक के लेखक बताना है बताईए 48 नंबर का कौश्य हम रतराय है बहरत में कितनी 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 ब हैं सबी साती जल्दी जल्दी से लाइक जरूर कर देना अंगला क्वेश्चन है चिंदियों की एक जालर के नाटक कार कौन है उननचास में चिंदियों की एक जालर इसके नाटक कार कौन है रमेश उपात्याय हैं अमरत्राय हैं ज्यांद्यों अगनी होत्री हैं रामकुमार चिंदियों की एक जालर 49 नंबर का question है शबी साती बताएंगे 49 नंबर की question में बताईए ज़दी से 49 चास में क्या हो रहा है आपका right answer और सभी की चिंदियों की एक जालर क्या है उत्तर अमरत राए है ना चिंदियों की एक जालर से बोली सर हमें अमरत मिल गया जिंदियों की एक जालर से अमरत मिल गया अमरत राए ठीक है अंगला question है paper bait paper bait की नाटक कार कौन है बीस नंबर में paper bait इसके नाटक कार कौन है सेट गोविंदास रमेश उपाद्याय मुक्ति बोद्या फिर कमले सुर paper bait paper bait के नाटक कार कौन है पचास नंबर का question है शबी साती जंदी से बता दो paper bait paper bait नाटक है पुर इस नाटक के नाटक कार कौन है है मन्त जी बताइए साधना मौर जी शबी लोगों ने उत्तर बताए paper bait रमेश उपाद्याय बी नंबर आपका सांदार question है next question है काला मौह काला मौह नाटक के लिए का कौन है इंक्यावन में काला मौह रेखा जी शुईता जी रतीपाल जी सिखा जी इंक्यावन नंबर का प्रस्चन है शबी लोगों को answer बताने काला मौह काला मौह बताओ किसका हो गया काला मौह पुलिसर काला मौह है किसका मौह है चातक का चातक का मौह कैसा है बोले काला मौह चातक चातक अपन को याद रखती ना है चातक से आपका उत्तर हो जाएगा दोस्तों क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा चातक से गोविंद चातक गोविंद चातक ठीक है तो 50 नम्बर की question में आपने चैन किया है बिकल्प नम्बर गोविंद चातक नेफा की एक साम नेफा की एक साम इसके नाटक कार कॉन है राजेंद्र कुमार बरमा है ज्यान देव अगनी होत्री है, अमरत्राय है, सुरेंद्र बर्मा है नेफा की एकसाम, बहुती सांदार क्वेस्चन है पाउन नमबर का क्वेस्चन नेफा की एकसाम, नेफा की एकसाम का ज्यान देव नेफा की एकसाम का ज्यान देव नेफा की एकसाम का ज्यान देओ तो ज्यान देओ से ज्यान देओ अगनी होतरी B नमबर आपका बिलकुँ सही है नेफा की एकसाम का ज्यान देओ ठीक है नेफा की एकसाम का ज्यान देओ B आपका बिलकुँ राइट आंसर है बहुत बढ़िया ग्यांदेव अगनी होत्री के किस नाटक में नहरू कालीन राजनीती पर चोट किया गया है बहुत अच्छा त्रेपन नंबर का क्वेस्चन है पहलाज जी ग्यांदेव अगनी होत्री के किस नाटक में नहरू कालीन राजनीती पर चोट किया गया है त्रेपन का उत्तर वतान है और 35 नमबर की कोस्चन में वो नाटक कौनसा है पताइए रूबी बानो जी सुनीत सिंग जी दीख्चा जी चैन करिये मास्टर अधियम जी त्रेपन नमबर का सांधर कोस्चन और सभी सात्यों का उत्तर है किसर वो है सुत्तुर मुर्ग कुछ सा सुत्र मुर्ग सी नमबर आपका सही है ज्यान देव अगनी होत्री के किस नाटक में नहरुकाली राजनीती पर चोट किया गया तो वो है सुत्र मुर्ग ठीक है सुत्र मुर्ग ज्यान देव अगनी होत्री ज्यान देव ठीक है ना धर्म ना इमान ना धर्म ना इमान इस नाटक के लेखक कौन है इस नाटक के लेखक बताना है चंगण नंबर का क्वेस्चन है ना धर्म ना इमान राइट अंसर क्या हो जाएगा प्रियंका उपात्याई जी नितु गुपता जी शबी लोग बतारे की सर रेवती सरण सरमा ना धर्म ना इमान ना धर्म ना इमान ये जो नाटक है ना धर्म ना रेवती सरण सरन आपन को याद रख दे ना धर्म ना ईमान पुर सरन में आ जाओ ना हम धर्म देखते, ना इमान देखते, सरन में आ जाओ, सरन, है ना सरन से रियोती सरन सरमा, ये नमबर आपका सही है, नीलाम घर के नाटक कार कौन है, नीलाम घर, पच्पन नमबर का क्वेस्चन है, नीलाम घर, नीलाम घर के जो नाटक है, वो किसका है, सांदार नीलाम घर पूछा है नीलाम घर पच्पन नमबर में राइट राजेंद्र कुमार सर्मा राजेंद्र कुमार सर्मा का नीलाम हो गया घर राजेंद्र कुमार का घर क्या हो गया नीलाम हो गया बहुत बढ़िया नेक्स्ट कोस्टिन क्यों यहां पर आती हैं दोस्तों सुरेंद बर्मा का कौनसा नाटक दुसियंत और सकुंतला की आचरण पर आधारित है शपन नमबर का बहुत दी बढ़िया कोस्टिन पूछा गया चहपन में चहपन का राइट आंसर बताना है चहपन का उत्तर शपीली लोग बतारे कि सरवो है कोसा नाएक, खलनाएक, विदूसक यह नाटक है किसका सुरेंदर बर्मा का उरी किसके आधार पर दुसियंत और शकुंतला की आचरण पर आधारित नाएक, खलनाएक, विदूस यानि आपका उत्तर सी नंबर चला जाएगा प्रतिमा यादव जी सुरेका और मन मोहन सुरेंद बर्मा की किस नाटक के पात रहें द्रोपदी आठवा सरगे या फिर किस नाटक के हैं चैन करिये जदी से सुरेका और मन मोहन किस नाटक के पात रहें 57 नंबर का कॉस्चन है और शबी लोग बिल्कु सही आंसर लगा रहें किस रवो हैं द्रोपदी है ना किस नाटक द्रोपदी नाटक 54 नंबर के कॉस्चन में शबी लोगों ने आंसर लगाया ये द्रोपदी नाटक के पात रहें कौन सुरेका और मन मोहन ये नंबर आपका बिल्कु सही है शुरेका और मन मोहन ठीक है उसके बाद यहाँ पर कॉस्चन आता है कि दिवयानी का कहना क्या है दिवयानी का कहना इस नाटक के नाटक कार कौन है बताए कुमकुम जी सांदार कॉस्चन है वीडियो को लाइक कर दे न दिवयानी का कहना 58 नंबर का कॉस्चन है 58 में दिवय देवियानी का कहना है कि रमेश बक्षी को छोड़ दो रमेश पक्षी को छोड़ दो देवियानी का कहना है ठीक है तो यहाँ पर उत्तर है रमेश बक्षी C नंबर 58 नंबर का उत्तर हो जाएगा C दिव्यानी का कहना है कि अब इस पक्षी को छोड़ दो पक्षी को छोड़ दो ठीक है तीन अपाहेज नाटक की रचनाकार को ने तीन अपाहेज सुसील कुमार हमीद उल्ला, दयाप्रकास सिनहा, विपिन कुमार अगरबाल, सुबेदार, आर्तिगोर, उपासनाजी, राजेस्वरी जी 69 नंबर का क्वेस्चन है राइट अंसर है तीन अपाहेज और तीन अपाहेज नाटक के जो रचनाकार है 69 नंबर में वो कुन है तीन अपाहेज है ना विपिन कुमार विपिन कुमार ने वो लिए सर्थ तीन को अपाहेज बना दिया किसने विपिन कुमार ने, किसको तीन को अपाहेज तीन को अपाहेज ठीक है, तीन को अपाहेज बना दिया विपिन कुमार, डी नंबर आपका सही है नागफास के नाटक कार को ने इस एप डाउनलोड कर लें सभी साती नांग फास के नाटक कार को ने साथ नंबर का कॉस्चन है शबी लोग बताईएगा और सेयर कर दिये नांग फास बताओ 60 नंबर के कॉस्चन में और जिन भी सातियों ने दोस्तों सेल्फ स्टडी क्लासे इसका एप डाउनलोड नहीं कि या उस सभी साती एप को जरूर डाउनलोड कर लेंगे नाग फास तो तरह सुसील कुमार सुसील कुमार नाग फास है ना नाग फास सही है यह नंबर राइट आंसर है नेक्स्ट कॉस्चन है मणी मदुकर का कौनसा नाटक कभीरदास के ब्यक्तित्तों पर आधारत है 61 मणी मदुकर का कौनसा नाटक है जो कभीरदास के ब्यक्तित्तों पर आधारत है यह 61 नंबर के क्वेस्चन में राइट आंसर है कि सर वो है एक तारे की आख एक तारे की आख मणी मदुकर का नाटक है को यह नाटक है कभीरदास के ब्यक्तित्तों पर आधारत कौनसा एक त कथा एक कंस्की इस नाटक के लेखक कौन है बासट नंबर का क्वेश्चन है कथा एक कंस्की सांदार क्वेश्चन है सांदार क्वेश्चन में आपका पुलिसर कथा एक कंस्की कंस्की कथा सुनके दया आ जाती दया आ जाती किसी को दया पुलिसर दया तो नहीं आती लेकिन दया प्रकास से नहां, दया कथा एक कंस की सुनके दया, तो दया से दया प्रकास से नहां, ये नमबर आपका सांदार और बहुती बढ़िया क्वेस्चन है, अंगले क्वेस्चन के और हम बढ़ेंगे, वीडियो को सबी साती लाइक और शेयर जरूर कर देना, ठीक है, अंगल नंबर में शबी लोग जदी से लाइक करो 63 नंबर का question है 63 नंबर में शबी लोगों को बताना है और आपका उत्तर है कि सर संकर सेस का नहीं है ये को और दुरनाचार सेस रहे गया ये तो है फिर कौन सा नहीं है घरोंदा सेस रहे गया ये भी है अरे माया भी सरूबर सेस रहे गया ये भी है लेकिन इतिहास चक्र ये नहीं है भी आपका right answer है अपने बंधन अपने अपने इस नाटक कार के नाटक कार बताना है बताईए बंधन अपने अपने 64 नंबर का question है दोस्तो बंधन अपने अपने नाटक के नाटक कार कौन है सभी साती नौ बजे रात्री नौ बजे दोस्तो इसी किलास से आपको जुड़ना है जिन भी सात्यों कोई अड़िसन लेना है सेल्फ स्टडी किलासेस में कोई अड़िसन भी ले सकते हैं और जिनको दोस्तो बो मंगवाना है तो नोट्स भी मंगवा सकते हैं ठीक है NBS के लिए भी ये बहुत ही बढ़िया है बंधन अपने अपने नाटक के नाटक कारमणी मदुगर संकर सेश दया प्रकास या फिर दूदनात है 64 नंबर का कॉस्चन है और 64 नंबर में आपका उत्तर है संकर सेश बंधन अपने अपने हैना सेश रह गए बंधन अपने अपने सेश रह जाते हैं कौनसा नाटक गिरीराज के सोर का नहीं है गिरीराज के सोर का कौनसा नहीं यम गाता नर्मेद बासाय गुलाम बेगम या गांदी को फासी दो तो कौन सा नाटक, गिरीराज के सोर का नहीं है, 65 नंबर का बहुती सांदार question पूछा गया, तो गिरीराज के सोर का नाटक नहीं है, तो नहीं में आपका उत्तर है, किसर नरमेद तो है, पासा गुलान बेगम भी है, और गांधी को फासी दो ये भी है, लेकिन यम गाथा नह आपका उत्तर हो जाएगा का नंबर आपका सही है अनिल ठाकुर जी पांचबा सबार इस नाटक के नाटक कार कौन है यह बताना है आरती गौर जी भावना जी और लाइक कर दो पांचबा सबार कैसा है 66 का पुतर है पुरिसाब पांचबा सबार कौन है बोले अजगर है अजगर अजगर से क्या असगर असगर याद रख लेना असगर अजगर पांचबा सबार कौन है बोले अजगर अजगर से हो जाएगा असगर असगर अपन को याद रखेंगे डी नंबर इसी प्रकार से एड़दारूड गांधी.com नाटक के लेका कौन है बहुत अच्छा कोश्चन है गोड से एड़दारूड गांधी.com नाटक के लेका कौन है 66 नंबर में बताइए विजय कांध जी नया कोश्चन है साइधी आप लोगों ने पढ़ा हो और उत्तर जला जाएगा क्या बताइए जड़दी से अलोग जी सीमा जी पिंकी जी प्रतिवा जी गोड से अड़दारूड गांधी.com राइट अंसर क्या हो रहा है राइट अंसर बताना है जड़दी से पटापट से बताओ जदी से बताईए गोड से एडदारूद गौंधी डॉट कॉम और सड़सट नंबर का कॉस्चन है कि सर ए किसका है ए भी असगर्वजाहत का है असगर्वजाहत गोड से एडदारूद है ना C नंबर आपका सही है बहुत बढ़िया अंगला कॉस्चन है तिली चट्टा नाटक के लेका कौन है तिली चट्टा बताना है तिली चट्टा नाटक बताईए तिली चट्टा नाटक बताना है तिली चट्टा किसका नाटक है तिली चट्टा नाटक बताईए जदी से इसको एकवार सो दाल लो दोस्तो है ना ये पांचवा सबार जो है असगर नहीं ये बलराज पंडित करो यहाँ पर पांचवा सबार 66 नंबर की क्वेस्चन में आपका यहाँ पर जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा बलराज पंडित कर लो इसको पांचवा सबार बलराज पांचवा सबार कौन है पुली बलराज पंडित है बलराज पंडित कर लो ठीक है पांचवा सबार में बहुत बढ़िया nextgoldstreet.com आपको बताई चल गया असगर बजाहास सही है तिल चट्टा तिल चट्टा 68 नमबर की question में तिल चट्टा बताईए ज़्दी से तिल चट्टा इस नाटक के लेकर कोण पांडित करूँ बताना है और तिल चट्टा को कौन खा गया पुली सर राक्षास का गया तो यहाँ पर हो जाएगा मुद्रा राक्चस बी नमबर तिल चट्टा को राक्चस का गया बी नमबर आपका बिलकुँ सही है आला अपसर आला अपसर 69 में आला अपसर के नाटक कार कौन है मुद्रा राक्चस है रामिस्तुर प्रेम है संकर सेस है सरज जोसी है कौन माने जाते हैं आला आप सर 79 नंबर के question में सबी लोग बिलकु सांदर आंसर लगा रहे कि सर आला आप सर को भी कौन खा गया राक्छस खा गया आला आप सर को राक्छस खा गया तो राक्छस से मुत्रा राक्छस ही इसका बिलकु सही answer है next question है ब्रज मोहन साय का कौन सा नाटक हिंदी का गिनी फेकेंट नाटक के नाम से जाना जाता है हिंदी का गिनी फेकेंट यानि की सत्तर नंबर का question है सत्तर में ब्रज मोहन साय का पूचा है त्रेशंकू युद्धमन या फिर यहाँ पर दो है और सह है सहय मात या फिर इनमें से कोई नहीं ब्रज मोहन का बताना है ब्रज मोहन का कौनसा नाटक है कौनसा नाटक है बताओ वो और वो नाटक है दोस्तों कौनसा सहय मात है सहय मात है कि सी नमबर आपका सही है सहय मात सी नमबर लगाना है सहय मात है हिंदी का गिनी फेकेंट के नाम से जाना जाता है नरेंद्र मोहन के किस नाटक में हिंदोस्तान के बटवारी की तरास्थी का चित्रण किया गया है बहुत अच्छा 71 नमबर का क्वेश्चन दोस्तों वीडियो को रिपीट कर लेना एक बार और देखना बहुत ही अच्छी अच्छी क्वेश्चन यहाँ पर आपको देखने को मिल ला है है ना तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि नरेंद्र मोहन के किस नाटक में हिंदोस्तान के बटवारी की तरास्थी का चित्रण किया गया है यह 71 नमबर का क्वेश्चन है और 71 में सभी साती बता रहे कि सर आप उत्तर लगा दो नो मैंस लेंड नो मैंस लेंड दी नमबर नो मैंस लेंड आपका बिलकुश है नो मैंस लेंड रामिस्तुर प्रेम का कौनसा नाटक दंगों पर आधारित है अंजली जी सूबेदार जी दंगों पर आधारित कौन सा नाटक है 72 और 72 में सबी लोग बता रहेगी सर दंगों पर और दंगे कहां पर हुए बोले अग्यात घर में अग्यात घर में दंगे हुए अग्यात घर में तो दंगों पर आधारत रामिस्तुर प्रेम का कौन सा नाटक है जो दंगों पर आधारत है तो वो नाटक है अग्यात घर वी नमबर आपका बिल्कु सही है चोराहा नाटक के लेका क्वन है तेहित्तर नमबर में चोराहा किस नाटक के लेका क्वन है सुनेना जी, नीलम जी, साधना जी सभी लोग बताओ सुदर्सन मजीठिया है रामिस्तुर प्रेम है, राजेस जेन है, नंद किसुर आचार है तेहित्तर नमबर का बहुती बड़ी है कोस्चन है और चौराहा नाटक के लेखक बताना है लेखक में आपका सभी उत्तर हो जाएगा क्या चौराहा और चौराहा की क्या करना है चौराहा की सुदर्सन करना है, सुदर्सन मजीठिया चौराहा, चौराहा की सुदर्सन करना है ठीक है, ये आपका बिल्कु सही है, सुदर्सन मजीठिया बहुत बढ़िया पुरू एयाती सर्मिस्ठा देवयानी किस नाटक के पात रहें पुरू एयाती सर्मिस्ठा देवयानी किस नाटक के पात रहें चोहतर नंबर के question में चोहतर में जल्दी से बताईएगा लाइक भी कर दीजे और आपका उत्तर है कि सर ये जो एयाती है सरमिस्टा या देवयानी है ये देहांतर नाटक के पात्र है देहांतर ये नमबर आपका ये देहांतर बिल्कु सही है देहांतर नाटक के पात्र है मौनालेसा की मुस्कान की नाटक कार को अने 75 में 75 में बताइएगा 75 का right answer पूछा गया है मौना लेसा की मुस्कान इस नाटक के नाटक का इस नाटक लिखा किसने है मौना लेसा की मुस्कान तो बताईए जल्दी से पटापट से चेहन करना है चेहन करिए जल्दी से मौना लेसा की मुस्कान 75 नंबर का question है जल्दी से बताओ और मौना अलेसा की मुस्कान कि नाटक कार कौन है 75 नंबर की question में और 75 का उतर है C क्रश्न बल्दियो बैद क्रश्न बल्दियो बैद आपका बिल्कु सही है ठीक है बहुत बढ़िया ठीक है उसके बाद आते हैं कोर्ट मारसल कोर्ट मारसल बताना है कोर्ट मारसल किसका नाटक है कोर्ट सुमाल कोर्ट मारसल 76 नंबर में 76 का राइट आंसर आपको चैन करना है 76 नंबर में सही आंसर क्या है कोर्ट मारसल और कोर्ट काई में जाना है कोर्ट पुलिसर कोर्ट जाना है स्वदेश के कोट में स्वदेश कोर्ट मारसल और कोट में जाना है स्वदेश के तो तर हो जाएगा स्वदेश दीपक यानि कि आपका जो बी नंबर है वो बिलको सही है स्वदेश दीपक आपका राइट आंसर है स्वदेश के कोट में जाना है खूपसूरत बहू इस नाटक की लेका कौन है? 77 नंबर का question है नीता जी, chain करो और सभी साती, जिन भी सातियों को एप में अड़ीशन लेना है, कोर्स में अड़ीशन लेना है, PGT, PGT बाले साती हो, MPT बाले साती हो सभी साती ले सकते हैं, खूपसूरत बहु का नहीं 78 में, कौनसा नहीं है? आलोक जी, बताइए motivational जी, 78 नंबर का question है, विकल्फ है, एक अनबेसक है, एक इला है, है ना, और उसके बाद दो और है, तो यहाँ पर यहीं पर बता दो, प्रभाकर सोत्रिये का नहीं पूछा है, तो आपका उत्तर है, अनबेसक ही नहीं है, दोस्तो, अनबेसक, यह प्रभाकर सोत्रिये का नहीं है, बाकि इला, इला है, छीक है, उसके बाद, आपको पता है, साच कहे दू, ए भी है, फिर से जहाँ पना ए भी है, है ना, 89 नंबर का question बता दो, तालों में बंद प्रजातंत्र, इस नाटक के लेखक कौन है, तालों में बंद प्रजातंत्र, प्रताप सहगल, विभू कुमार है, इंद्रजीत भाटग्या है, या पिर बिलास गुप्त है, 89 नंबर के question में, सभी सातियों ने बताया कि सर, तालों में बंद प्रजातंत्र है, तालों में बंद प्रजातंत्र, तालों में बंद हैं कौन, कौन बंद हैं, विभू कुमार, विभू कुमार, दिख नहीं रहा होगा option, विभू कुमार आपका सही है, तालों में बंद प्रजातंत्र, विभू कुमार, नमबर का क्वेश्चन है, सभी का उत्तर क्या जा रहा है, चाप पार्टियां, चाप पार्टियां के नाटक कार कौन है, सभी का उत्तर है, चाप, चाप की पार्टियां, बड़े संतोस से, है ना, संतोस से करना है अपन को, चाप की पार्टियां कैसी करनी, संतोस से, संतोस, स संतोस कुमार नोटियाल हैना एक लास रोज रात तरी नो बजे होती है संतोस कुमार नोटियाल सि नंबर सही है दो पैसों की जननत Har podcast कौन है दो पैसों की जन्नत प्रभाकर सोत्री हैं अब्दुल बिश्मिल्ला हैं असतानंद हैं इंद्रजीत भाटिया हैं बताओ दो पैसों की जन्नत एक क्या सी नंबर का कॉस्चन है दो पैसों की जन्नत है ना किसकी बोले अब्दुल बिश्मिल्ला है अब्दुल बिश्म बी नमबर आपका बिलकुँ सही है, दो पैसों की जन्नत, ठीक है, नेक्स्ट कॉस्चन आपकी इसकी, चरणदास चोर, चरणदास चोर, 82 नमबर की कॉस्चन में, सेल्फो स्टडी क्लासेज, इबाला एप डाउनलूट कर ले सबी साती, चरणदास चोर, नाटक की, नाटक का कौन है, मुद्रा राक्चस है, हभीब तनबीर है, बलराज सायनी है, कुन्था जैन है, चरणदास चोर, 82 नमबर का बहुती बढ़िया क्वेस्चन है, राइट आंसर जा रहा है कि सर, चरणदास चोर, है ना, हभीब तनबीर को, हभीब तनबीर को, चरणदास, हभीब तन ताज महल का टेंडर बताओ किसे मिलेगा ताज महल का टेंडर कई बार बताया है विनु जी स्वानी सिंग जी अरजुन जी 83 नंबर का question है ताज महल का टेंडर बताना है ताज महल का टेंडर मिलेगा अजय सुकल को अजय सुकल का नंबर आपका बिलकु सही है ठीक है नेक्स्ट कुस्यन एक क्रॉंच बद क्रॉंच बद काब नाटक की रचना कार कॉन झाविness भाइए बीनु जी क्रोंच बद का बनाटक की रचना का हर कौन है 84 का उत्तर बताना है 84 में सही बताना है राइट अंसर है क्रोंच बद क्रोंच बद किस नाटक के नाटक का हर कौन है 84 नंबर में सभी का अंसर है C यानि की बिजेंद्र क्रोंच बद विजेंदर का का बिनाटक है बिना दीवारों का घर इस नाटक कि नाटक कार कोन है? रीता कुमारी जी, बंधना जी, सभी साती बताएंगे Self Study Glasses का एप डाउनलोड कर लेना दोस्तों है ना और जिन भी सात्यों को नोट्स मंगवाना हिंदी साहित के वो नोट्स भी मंगवा सकते हैं दोस्तों MPTAT, बर्गेग, बर्गेदों के लिए PGT, PGT के लिए Master के अडर आदी, एकजामों के लिए HPTAT, HTAT आदो एकजामों के लिए दोस्तों तो बिना दीवारों का घर 85 नंबर का question है सभी का उत्तर है, खा भंडारा बिना दीवारों के घर में तो भंडारा होगा भंडारा, भंडारा होगा तो मन्नू भंडारी हंत हाजिर हो, हंत हाजिर हो बताओ, 86 में हंत हाजिर हो, हंत हाजिर हो 86 का उत्तर और राइट है, हंत हाजिर हो कहां, मीरा कांत के हां हंत हाजिर, मीरा कांत है ना, मीरा कांत हंत हाजिर हो, हंत अन्त यानी B नंबर आपका सई है नेक्स्ट कॉस्चन की ओर जाएंगे दोस्तों यहाँ पर आपका कॉस्चन आ रहा है यहाँ रहना मना है यहाँ रहना मना है चलिए 87 में यहाँ रहना मना है नाटक की लेखी का 9.45 पर तिर्की गुरु यूटूब चैनल पर वीडियो आएगा 9.45 पर तिर्की गुरु यूटूब चैनल पर दोस्तों रोज वीडियो आ रहे हैं आजकल सुबह 10 बजे भी एक वीडियो आता है है ना 9.45 पर भी आता है साम को साम को 7.15 पर भी एक वीडियो आता है तो देखे ना ना भूलें यहां रहना मना है 87 नंबर के क्वेस्चन में राइट अंसर है ममता कालिया यहां रहना मना है ममता यहां रहना मना है बोले ममता कालिया बन जाती यहां रहना मना है क्यों मना है बोले ममता कालिया बन जाती है इसलिए मना है पबन चत्रवेदी की डायरी के नाटक कार कौन है पबन चत्रवेदी की डायरी यहां रहना मना है बोले क्यों सर मैंने का ममता कालिया बन जाती है रश्मी पाठक जी पबन चत्रवेदी की डायरी किसके नाटक कार कौन है? 88 नमबर का कोस्चन है सभी का उत्तर है कुसुम कुमार यानी बी नमबर पबन चत्रवेदी की डायरी कुसुम कुमार मिर्दुला गर्ग के किस नाटक में कालीन बुनने के लिए बंधुआ बनाए ग सा नाटक है जिसमें कालीन बुनने के लिए बंदुआ बनाए गए बाल मजदूरों की विवस्ता यातना और उनके त्रासद जीवन की कथा कही गई है बहुत ही इंपोर्टेंट नबासी नंबर का क्वेस्चन पुराप का उत्तर है जादू की कालीन जादू की कालीन कालीन अ है ना चोर निकल कर भागा बताओ बोग परते पहले अपन करते ना क्या करते थे अटकन सटकन दही सटाकन है ना बाग फूले क्या बोलते थे है ना बोग करते अटकन चटकन दही चटाकन बाग फूले बगिया फूले फूल फूल बंजारी के है ना बाबा लाया एक कटोर दौक टूरी एक क्टूरी फूट गई क्या बोलते थे हैंना चोल निकर के भागा के लिखा सफेकर नब्वे नंब्र का ऊस्चन पूर ability के पायं रॉज आइट है मरलाल पांडे मरलाल पांडे कैं गार ऑल साम्झक बागा ठीक है इसके नाटक कार बताना है बहुत यह अच्छा म्रलाल पांडे सांती जोसी मेत्री पुस्पा सोबना भूटानी तो साइद हाँ इसके नाटक कार बताना है बहुत अच्छा है ना चोर को पकड़ दो पकड़ लेंगे अपन 91 नंबर का कॉस्चन है सबी लोग संयम से आंसर बता रहे हैं कि सर सोबना सोबना भूटानी साइद हाँ साइद हाँ सोबना भूटानी ठीक है सोबना भूटानी ती नंबर आपका बिलकुस है हाँ सो में लग गया धागा और चोर निकर के भागा यह यह हाँ जाज पड़ताल के रचनाकार कौन है जाज पड़ताल के रचनाकार जाज पड़ताल बनवे नमबर का कोस्चन है जाज पड़ताल करनी है अपन को किसकी करनी है वह या जाज पड़ताल हैना पुर जो सहाय होते हैं संजय सहाई संजय सहाई आपको बता है आजकल की दुनिया में बिना स्वारत के कोई सहाई नहीं करता है ना अगर कोई आपके घर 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 रोज आ रहा है रोज आपसे बात कर रहा है घर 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 आ रहा है समझो कोई ना कोई घर बड़ है स्वारत है, है ना, यहाँ पर संजय सहाय, जाच पड़ताल, बोले संजय सहाय की क्या करना है, जाच पड़ताल करना है, कौनसा नाटक, मिरलाल पांडे का नहीं है, तेरानवे में, मिरलाल पांडे का कौनसा नहीं है, तेरानवे नंबर का कोस्चन है, राइट आंसर है, राइ और काजर की कोठरी ये भी है लेकिन रंग बहत है ये म्रिलाल पंडे का नहीं है रंग बहत ये नंबर रंग बहत आपका बिल्कुस है ठीक है जस्मा ओडम 94 नंबर का क्वेशन है जस्मा ओडम इस नाटक की लेखी का क्वान है जस्मा ओडम बताना है दोस्तों जस्मा ओडम नाटक की लेखी का क्वान है उशा प्रियमबदा चित्रा मुदगल सांती जोसी या पर सेवानी चैन करना है जस्मा ओडम नाटक की लेखी का क्वान है जस् और 94 में सभी का उत्तर है जस्मा ओडम बोले सांती जोसी सांती से ओड़ लो ठंडी में क्या बोलते लोग बोले हल्ला नहीं करो सांती से ओडम जस्मा ओडम सांती से ओडम सांती जोसी है ना अंगले question क्यों हम जाएंगे और next question है आपके दिये दोस्तो सभी लोग बताएंगी नैपत्राग नाटक की लेकिका कौन है नैपत्राग तो सभी को पता है कि सर इस नाटक की लेकिका है मीरा कांत नैपत्राग नाटक ठीक है बहुत बढ़िया next है आगरा बाजार नाटक की लेकिक 96 नंबर की question में और ऐसे कितने साती हैं जिन्होंने self study classes का एप डाउनलूड नहीं किया तिर्की गुरू YouTube चैनल से आप लोग नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाएं हैना तिर्की गुरू YouTube पर आपको क्या करना है सर्च करना है तिर्क आगरा के बजार में हबीब तन्वीर के चरन दास को चोर ले गया तो चरन दास चोर यह भी इनका नाटक है ठीक है कली कौतुक रूपक के लेका कौने कली कली की की बात मत करो कली का तो प्रताप होता है कली तो कली को तो रूपा कली आती है तभी तो फूल खिलता है तो कली का क्या होता है पुरिसर प्रताप होता है तो उत्तर क्या हो जाएगा उत्तर क्या होगा जन्दी से बताईए राइट अंसर सभी का उत्तर है कि सर कली का होता है प् नाटक किसके हैं, अंधों का हाती और एक था गधा, ये नाटक किसके हैं, अरजुन जी, अनीता जी, ठीक है, और जिनको हिंदी साहित के नोट्स मंगवाना है, गध्य पद्य साहित वाले ये 3000 MCQ वाले, आप नंबर पे दोस्तों संपर कर सकते हैं, आज ही मंगवा सकते हैं, केम सालनी जी आगरा से हो बहुत बढ़िया, तो आगरा के बजार में हबीब तन्वीर के चरणदास को चोर ले गया, अंधों का हाती, अंधों का हाती, 98 नंबर के कोस्चन में, राइट आंसर हो रहा है कि सर, सरद जोसी, अंधों का हाती भी जोस में आ रहा है, एक था गध बताईए, निसा जी, जाहे दली, सीमा, मुन्नी जी, एक और बिक्रमों बर्शिये नाटक किसके हैं, अनीता जी, 99 नंबर के कोस्चन में, सभी का अंसर जा रहा है कि सर, एक और बिक्रमों बर्शिये, है ना, ये नाटक है, 99 में हरी जीट, हरी जीट अपन को याद रखने नहरीजीत का नाटक है एक और विक्रमों वर्षी है ठीक है कि आपका सी नंबर राइट अंसर सबसे उदास कभिता सबसे उदास कभिता सो नंबर के क्वेस्चन में राजेस्वरी के अमसालनी 945 पर टिर्की गुरु यूटूब चैनल पर आप लोगों को डिये एक बहुत ही स सबसे उदास कभिता मुली सर सबसे उदास कभिता का पर मिली उदास कभिता नेक्स्ट भूल्ड आद निकता बादी तथा बिडंबना इवं विसंगती के नाटक कार कौन माने जाते हैं चबी लोग चैन करना दोस्तों साधना जी, अनामिका जी, मिथलेश जी और नीता जी, रेखा जी छीक है, अरजुन सरुज जी मोटिवेशनल कमला कांथ जी, आलोक जी चबी साती, जदी-जदी से बताना है बैसनभी जी, अन्सु जी, कुमा जी, नारायन जी, दयाराम जी, हैना जगन जी बोल्ड आदुनिकता बादी तथा बिडंबना एवं विसंगती के नाटक कार कौन माने जाते हैं 101 नंबर का क्वेस्चन है सबी लोग, कुछ लोग बता रहा है, मनी कुमार, कुछ लोग संकरसेस, कुछ लोग हमीदुला लेकिन आपका उत्तर है, रमेश बक्षी ये बोल्ड आदुनिकता बादी तथा बिडंबना एवं विसंगती के नाटक कार माने जाते हैं जल्दी से बताई, आदुनिक हिंदिये कांकी की जनक कौन माने जाते हैं राजियू जी, मोटिवेस्टनल जी, जबी लोगों को चैन करना है, वीडियो को लाइक सी अर्वी कर देना, अपने मित्रों को और आपका सांदार क्वेस्टन जा रहा है, कि सर आदुनिक हिंदिये कांकी के जनक माने जाते हैं, वो कौन माने जाते हैं राइट आंसर, राइट आंसर है, आदुनिक हिंदिये कांकी, आदुनिक हिंदिये कांकी का पूचा है तो right answer क्या लगाओगे की सर वो है कौन राम कुमार बर्मा आदने किंदी एकांकी के जनक राम कुमार बर्मा की नमबर आपका बिल्कु सही है next है हिंदी में पस्चमी ढंके एकांकी नाटकों का प्रणयन किस एकांकी से माना जाता है वीडियो को लाइक करो निशा कुमारी जी उर्विला जी राजेस जी इंदी में पस्चमी ढंके एकांकी नाटकों का प्रणयन किस एकांकी से माना जाता है दो नमबर का क्वेश्चन है दो नमबर के क्वेश्चन में सभी साती बताएंगे दो का राइट आंसर इंदी में पस्चमी ढंके एकांकी नाटकों का प्रणयन किस एकांकी से माना जाता है तो पस्चमी ढंके में आपका राइट आंसर जा रहा है कि सर पस्चमी ढंके एकांकी नाटकों का प्रणयन किस एकांकी से माना जाता है दो नंबर का question है और वो है कारवा किस से माना जाता है कारवा से माना जाता है दोस्तों पश्चिमी ढंके एकांकी नाटकों का प्रेणन कारवा से कारवा लगाना आपका डी नंबर बिल्कु सही है ठीक है डाक्टर स्वामनात गुप्त है डाक्टर नगेंदर और अगे ने हिंदी का प्रथम एकांकी कार किस से माना है पताईए चैन करिये वीडियो को सेयर भी कर दो दोस्तों यहाँ पर तीन नंबर का question है और गोविंद कुमार जी तीन नंबर में सबी लोग बता रहे कि सर डाक्टर सौमनाद गुप्त ने डाक्टर नगेंदर ने अगे ने हिंदी का प्रतम एकांकी कारमाना एक इसको जैसंकर प्रसाद को इनका एकांकी कौन सा है पताईए इनका एकांकी कोई सा है प्रसाद जी का एक घूंट एकांकी के लेखक कौन है एक घूंट एकांकी के लेखक कौन है लेखक बताना है भोवनेस्तों है रामकुमार बर्मा है जैसंकर प्रसाद है या पर भारतेंदु जी बाने आती है एक घूंट तो सभी को बताएगी सरे एक घूंट जैसंकर परसाद है ना जैसंकर परसाद श्री नंबर आपका बिल्कु सही है बहुत बढ़िया रामकुमार बर्मा की प्रत्थम एकांकी बताना है दोस्तों रामकुमार बर्मा की प्रत्थम एकांकी चबहीं लोग बता हैं बादल की व्रत्यू रेस मीट आई प्रत्वी राज की आके आपर कुमोधी महुस्थोम रामकुमार बर्मा की प्रत्हम एकांग की कौन सी है? पाँच नंबर का गोस्चन है सभी लोगों का राइट अंसर जारा है रामकुमार बर्मा की प्रत्थाम एकांग की और प्रत्थाम एकांग की में शबी लोगों का अंसर है कि सर बादल की व्रत्यू ये नंबर आपका बिल्कुर शही है बादल की व्रत्यू एकांग की इसके रचनाकार कौन है तो रचनाकार है रामकुमार बर्मा ठीक है ये आप का बिल्कु सही है राइट आंसर हिंदी का प्रतम एकांग की बता दो किसे मानेंगे छे नंबर का कोस्चन है हिंदी का प्रतम एकांग की कमला कंत जी चैन करिये लाली गोयन जी अरुन राजपूत जी हिंदी का प्रतम एकांग की आपको बतना है चैन करना है मनुज गुपता जी छे नंबर का question है छटवे नंबर की question में आपका उत्तर क्या जा रहा है यहां पर right answer है एक गोंट यानि वी नंबर आपका बिल्कु सही हिंदी का प्रतम एकांकी एक गोंट माना जाता है ठीक है बीरांगना एकांकी बीरांगना इस एकांकी के लेखक वन है साथ नंबर का question है बीरांगना एकांकी के बताना है इसके लेखक क्वन है बीरांगना एकांकी के लेखक क्वन है ब्रिजलाल सास्त्री है रूप नाराण है साथ नंबर का question और साथ नंबर के question में सभी का उत्तर जारा कि सर बीरांगना वीरांगना एकांगी ब्रिजलाल सास्त्री इनका एकांगी है दोस्तों किसका है ब्रिजलाल सास्त्री का साथ नमबर का आपका राइट आंसर चला जाएगा का नमबर आपका सही है ये नमबर आपका राइट आंसर है ठीक है अंगले क्वेश्चन के और हम बढ़ते हैं अंगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ रहा है सभी साथी लाइक चलू करें जंदी से ठीक है यह रहा आपका क्वेश्चन हैना भारते सुरका संदेश भारते सुरका संदेश इस एक आंकी के रचना कार बताना है भारत सुर्का संदेश आठ नंबर का कोस्चन है भारते सुर्का संदेश के कांकी के रचनाकार कौन है आठ नंबर में शभी का उत्तर जाराई की सर महेश चंद्र प्रशाद के भारते सुर्का संदेश के कांकी के रचनाकार है महेश प्रशाद महेश प्रशाद याद अपने न भा three- रति पाल प्रियंका सुनिल कुमार जी इथार्वादी कांगी के जनक कौन माने जाते हैं चुस nom नौ नमबर के question में शभी लोग बताएंगी अथार्वादी इयकांगी के जनक ऐना delic कौन माने जाते हैं बहुत ही अच्छा क्वेस्चन है राइट अंसर जारा है नो नमबर में कि सर या थार्थ बादी एक आंकी के जनक माने जाते हैं कौन कि अथार्थ बादी में नो का उत्तर लगाना है पुर आपका उत्तर है कि सर या थार्थ वादी एकांकी के जू जनक है वो है रामकुमर बर्मा यानि कि आपका जो T-N नंबर है आपका बिल्कु सही है या थार्थ वादी एकांकी के जनक ठीक है अंगला क्वस्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है रामकुमार वर्मा का कौनसा नहीं है जल्दी से चैन करना बहुती सांदार क्वेस्चन है बहुती बढ़िया राइट आंसर बताओ कौनसा एक आंकी रामकुमार वर्मा का नहीं है तो चैन करना है दस नंबर का क्वेस्चन है शबी लोग बतारे कि सर्फ कौमादी वहुत सो तो है वरंग जेब की आखरी रात भी है जय बर्धमान भी है लेकिन ये नहीं है कौनसा आजादी की नीद ये नहीं है फुत्तर आपका बी बिल्कु सही है बी नंबर आपका राइट आंसर है नेक्ट क्वेस्चन है कारवा ये कांकी के लेकक कौन है ज्यारा नंबर का क्वेस्चन है कारवा कारवा के कांकी के लेकक बताना है लाइक कर दो जदी से एक बार अपने मित्रों को दोस्टो सेयर भी कर दो कारवा के लेकक कौन है और कारवा मैं सबही लोगों को बताना है कि 사र कारवा हम क्या बनाएंगे कारवा का भावन बनाएंगे वोबनेश्तुर इक का नमबर आपका विल्गु सही है इस्त्री का हरदाय के रचनाकार बतते हैं ओड़ेशंकर बत्त हैं भूबनिस्वर हैं या परोडर्सन हैं बारा नमबर का बहुत इसांदार बोच्रिधे पूछा गया और सभी का है कि सर स्त्री के हरदाय का क्या हुआ ओड़े तो इस्त्री के हिर्दाई का क्या हुआ है उदाई इस्त्री के हिर्दाई का उदाई हुआ है तो इस्त्री के हिर्दाई का उदाई अपन को याद रख देना है इस्त्री के हिर्दाई का उदाई बारा नंबर का क्वेस्चन है सभी का आंसर है 12 का उदः संकरहट ठीक है 18 जुलाइ की साम के कांकिकार पौन है 18 जुलाइ की साम 18 जुलाइ की साम 18 जुलाइ की साम सभी का बहुती नया क्वेश्चन है तेरा नंबर का क्वेश्चन है सभी का राइट आंसर है राम कुमार बर्मा ये नंबर 18 जुलाई की साम के कांकी के रचनाकार है राम कुमार बर्मा ये नंबर आपका बिल्कु सही है कौनसी ये कांग की भुवने सुर की नहीं है ये बताइए भुवने सुर की कौनसी ये कांग की नहीं है बड़े आदमी की म्रत्यू इस ट्राइक चौदा नंबर का क्वेस्चन है और चौदा नंबर में सभी को पताए कि सर आप लगा दो कौन सा राइट आंसर बड़े आदमी की ब्रत्यू के नमबर कौनसी एकांग की भुबने सुर की नहीं है बड़े आदमी की ब्रत्यू आई नहीं है बाकि स्ट्राइक है कि स्ट्राइक के बाद नीचे आते हैं ठीक है नीचे आते हैं नीचे अपन देख लेते यहां पर किसर तामे के कीड़े भी है भुवनेस और उसर भी है उसर उसर जमीन पर भुवन बनाना है जौक किस प्रकार की एकांकि है जौक पंद्रा नमबर का क्वेस्चन है आर्थी गोर जी जौक किस प्रकार का एकांकी है सामाजिक है राजनितिक है प्रतिक आत्मा के या फिर पारिवारेक है पंद्रा नमबर की क्वेस्चन में शबी लोग चैन करेंगे जौक किस प्रकार की एकांकी है एकांकी बताना है पंद्रा का राइट आंसर और शबी लोगों का उत्तर है इसर जो जौक है ये एकांकी है प्रतिक आत्मा के कांकी कौन सी एकांकी है सी नमबर प्रतिकात्म के कांकी है जौंक ठीक है प्रतिमा का विबाई प्रतिमा का विबाई एक कांकी के रचनाकार कौन है लेखक कौन है शोला नंबर में प्रतिमा का विबाई प्रयंका जी प्रतिमा का विबाई शोला नंबर के कोस्चन में सबी लोग बताओ प्रतिमा का विवाय कहां से होगा बताओ सुरेंद्र जी मननत जी प्रतिमा का विवाय के कांकी के रचनाकार बताना है पर बुरिसर प्रतिमा का विवाय की बात कर रहे हो तो प्रतिमा का विवाय तो भवन में होगा, भवन, भवन से ही होगा, भवन, भवन से भोबने सुर, भी नमबर आपका बिल्कु सही है, भवन से होगा, चरवाहे, परदा उठाओ, परदा गिराओ, के कांकी के रचना कार कौन है, चरवाहे, परदा उठाओ, और परदा गिर कोस्जन है कि चरवा है परदा उठाओ, परदा घ्राओ, एकांकी के लेखक लए है, का मिलकू सही है बहुत ही बड़ी आंसर है एकश्म के किसकी है likaPar si 18 नंबर में 10 कि कि débाऑ की एक इस की एक आग की है स्ची जर्ट्ट पालेट से बताईता यहां पर एकांग की किसकी है एकांग की एक डसी एकाडसी बताइती जर्टी से एकाडसी एका दसी एकांग की किसके है एका दसी एका दसी बताना अठारा नंबर के कोस्चन में और अठारा नंबर के कोस्चन में शबी लोगों का अंसर जा रहा है कि सर्व अठारा में का लगा दो सेट गोविंदास एका दसी सेट गोविंदास चाहिए ठीक है आँ बिलकुल इसको सुधार लो दोस्तों ये बास्तों में जौक जो है प्रतिक आत्मग नहीं इसे सामाजिक की ही माना गया है ये नंबर इसका सही कर लो ठीक है ये ही बिलकुल सही है ठीक है इसे सामाजिक ही माना गया है जौक किस प्रकार का एकांकी है तो इससे सामाजिक माना गया सामाजिक कर लेना सबी लोग । ठीक है ये नंबर ही सही है ये नंबर जौक मिलको सही है ठीक है नेक्ट कोस्टेड के ओर जाते हैं अंगला कोस्टन है मेरी बांसुरी एक कांकी के लेकक वाने 19 नमर में मेरी बांसुरी सभी लोग चैन करो मेरी बांसुरी बताइए मेरी बांसुरी एक कांकी के लेकक रामकुमार बर्मा है धरम भीर भारती जगदीस चंद्रमातर या बिनो B number आपका बिलकुस सही है, B number आपका right answer है, जगदीश चंद्रमात और आपका सही answer है, ठीक है, अंगले question के वोड़ जाते हैं, लच्चमी का स्वागत, लच्चमी का स्वागत बता दो जदी से, लच्चमी का स्वागत, लच्चमी का स्वागत, लच्चमी का स्वागत सभी लोग बताएंगे, और बुड़ी सर, लच्चमी का जो स्वागत करेंगे हम 20 number में, वो असक बहा करेंगे, असक, right answer है, C, असक, लच्चमी का स्वागत, असक बहा करेंगे, बहुत दिन बाद आईएं, है ना, जगदीष चद्रमात रच्चत एकांकी नहीं है, बताओ 21 में, बंदना जी, चैन करो लो जदीष से बहुती सांदार कॉस्चन है, ठीक है, जगदीष चद्रमात रच्चत एकांकी नहीं है, यह पूछा गया, 21 नंबर की कॉस्चन में, सांदार कॉस्चन है, 21 नंबर का कॉस्चन है, 21 में राइट अंसर है, B, स्वर्ग की जहलक, यह नहीं है, भोर का तारा, कभूतर का ना, मकड़ी जाले, यह भी स्वर्ग की जलक नहीं है तो आपका उत्तर बी नमबर राइट असर है ठीक है नेक्ट कोश्चन क्यों पढ़ेंगे जब तक सबी साती सेर जरूर कर देना दोस्तों ठीक है अंगला कोश्चन है आपका प्रिकास और परच्छाई प्रिकास और परच्छाई एकांकी के लेखकवन है धरमवीर भारती हैं बिनोद रस्तोगी बिश्णू प्रभाकर लच्चमी रानलाल हैं बाइस नमबर की क्वेश्चर में सेर नी जी रिंकी वर्माजी सबी लोग बताएंगे तो सबी सात्यों का अंसर जा रहा है प्रकास और परच्छाई बाइस नमबर में कांकी के लेखक कौन है ताज महल के आसू और नाटक बहुरंगी बहुत ही अच्छा यह भी बनेगा आपसे मोटिवेस्न जी अनीता जी ताज महल के आसू और नाटक बहुरंगी के कांकी के लेखक बताना है त्यईस नमबर का क्वेश्चन है त्यईस नमबर के क्वेश्च C नमबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा ठीक है कौन सा मोहन राकेश करत एकांकी नहीं है मोहन राकेश करत एकांकी नहीं अंडे के छिलके ब्यात्य तहरदय सिपाही की मा या फिर करफ्यू कौन सा मोहन राकेश करत एकांकी नहीं है कौन सा नहीं है 24 नमबर की question में और अन्डे के छिलिके तो है मौहन राकिस का करफ्यू भी है करफ्यू है ना मौहन राकिस सिपाही की मा बैथे तर्दय तो कौनसा नहीं है 24 नमबर का question है 24 नमबर की question में सभी का answer, right answer क्या जा रहा है कौनसा एकांकी मौहन राकिस का नहीं है और अधिकांस लोगों का अंसर क्या जा रहा है सबी लोग वताईए चैन करो कौज सा मौहन राकिस का नहीं है और शबी लोग आंसर बता रहा है कि सर कर्फ्यू खेड़ा और आपका उत्तर दोस्तो कर्फ्यू डी नमबर ठीक है नेक्स्ट है अंगूर की बेटी है काम की किसका है अंगूर की बेटी बता दो जल्दी से अंगूर की बेटी बताओ अंगूर की बेटी अंगूर की बेटी जल्दी से बता दो सबी लोगों का राइट अंसर है गोविंद वर्ला पंत ए नमबर आपका बिल्कुँ सही है नदी 85 थी एक आंग की के लिएक अकवन है नदी 85 थी नदी 85 थी ये भी बताओ ये जल्दी से नदी 85 थी सांदर क्वेस्चन है और सबी लोगों ने अंसर लगया है इसर नदी 85 थी 26 नमबर के क्वेस्चन में राइट अंसर है धरम वीर भारती नदी 85 थी बहुत पड़ी अंसर तीसरा आदमी दरे हुए लोग तीसरा आदमी और दरे हुए लोग तीसरा आदमी 27 नमबर का क्वेस्चन है और शबी लोगों का अंसर जारा की सर्थ तीसरा आदमी और दरे हुए लोग 27 नमबर के क्वेस्चन में और शबी लोग पत्नी का परित्याग कर रहे क्या 28 नमबर के क्वेस्चन में राइट आंसर है कि सर्थ पत्नी का परित्याग कर दिया भलोग आख पत्नी नमबर आपका सही आंसर है अंगले क्वेस्चन के और बड़ेंगे तौरिये एक आंकी के रचना का रचेहन करना तौरिये उले काई से तौरिये अब तौरिये 29 नमबर में और असक से तौरिये तौरिये एक आंकी एक आंकी किसकी है बहुती अच्छा अंसर राइट अंसर असक उपेंद नाता से अब आपका सही है ईद और होली एक आंकी के ले लेककवन एद और होली एद और होली रामकुमार बर्मा सिट गोविंदास बिनोद रस्तोगी विश्नु प्रभागर चैन करूँ तो यहाँ पर एद और होली एकांकी के लेकक बताना है तीस नंबर के क्वेस्चन में एद और होली पुलिसर सिट गोविंदास ने एद और होली मनाई है तो आपका तौलिये से असके पहुंचते हैं बहुत बढ़िया असके पहुंच लो तौलिये से बी नंबर ठीक है next question है स्वाना और मिट्टी रतके पहिए रतके पहिए और स्वाना और मिट्टी 31 नंबर में इसे कांगी के रिजनावकार बताना 31 नंबर में सांदार question है स्वाना और मिट्टी रतके पहिए रतके पहिए कहां दोड़ते हैं तो अर्ये से अस्वान के पहुंचोगे बहुत बड़ी है निकलने तो पहले अस्वाना तो यहां पर पूछा गया स्वाना और मिट्टी रतके पहिए रतके पहिए बताओ रतके पहिए 31 नंबर का question है राइट answer chain करना है और बोले sir स्वाना और मिट्टी हमें रस्तों में मिल जाती है स्वाना भी मिलता रस्तों में है ना किसी का गिर जाता तो रस्तों ही में तो मिलता है रतके पहिए कहां दोरते घर में दोरते क्या कुलिंगे रस्तों में दोरते । रतके पहिए 29 मुट्टी विनोध रश्तोगी C नमबर आपका सही है Next question है सबसे बड़ा आदमी ये कांकी किस की है 32 नमबर में सबसे बड़ा आदमी बहुत इच्छा question है 32 नमबर में चैन करना है सबसे बड़ा आदमी पुले चाये छोटा आदमी हो सब्से बड़ा आद्मी हो सभी भगबती के जरणों में जाते हैं सब्से बढ़ा आद्मी भगबती के एक लेखा क्षान नहीं पत्थर लॉर पछाण यह एक आग्की की रचणाकार्शू पत्थर और परचानिया, मारकंडे, प्रकास चंदगुप्त, थे अंद्र सरत, हरी कशन, प्रेमी, पत्थर और परचानिया, 33 में सभी बताओ, शेयर कर दो दोस्तों, जिन भी साथचियों को नोडस परचेस करना हिंदी साहित के, वो नोडस भी परचेस कर सकते हैं, पत्थर परचान्या 33 का उत्तर बताईए 33 में शबी लोग बता रहें पत्थर परचान्या पत्थर की परचान्या को मारकंडे पत्तरो परचान्या मारकंडे मारकंडे लगाना है मारकंडे सुहाग बिंदी और परिच्छा एक आंकी किसके है सुहाग बिंदी और परिच्छा सुहाग बिंदी और परिच्छा एक आंकी के रचनाकार बताना है चैन करना है सुहाग बिंदी और परिक्षा ब्रंदाबल्लाल वर्मा गड़ेश प्रसाद दुवेदी सेट गोवेंदास सुहाग बिंदी और परिक्षा के रचनाकार बताईए सुहाग बिंदी 34 नंबर का क्वेस्चन है सबी लोगों का अंसर जा रहा है कि सर गड़ेश प्रसाद गड़ेश के प्रसाद में सुहाग बिंदी मिली है सुहाग बिंदी और परिक्षा परिक्षा याद रख लेना जब परिक्षा में जाओ तो गड़ेश का प्रसाद लेके जाना राजपुत की हार 35 नंबर में राजपुत की हार ये कांकी के लेखा कुण जैदन है 35 में सभी साथी बताएंगे share कर दो दोस्तों है ना राजपुथ की हार के क्या करना करना दर्सन करना राजपुथ की हार के दर्सन करना दर्सन दर्शन से हो जाएगा स्व दर्सन भी नंबर आपका बिल्कुल शही है अंगले question की उर पड़े उसके पहले सभी साती लाइक जरू करें और यहाँ पर दोस्तो प्रेक्टिस चलना ही अपनी परदे के पीछे नए महमान गिरती दीवार है एकांकी किसकी है बहुत सारी एकांकी को अपन ने यहाँ पर कवर कर लिया दोस्तो परदे के पीछे नए महम महमान का क्या हुआ है ओदय हुआ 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 है उदय संकार प्रदे के पीछे से उदय hours है गिरती दीवार है तो B नंबर को संकार भट ट टकराहक एक कांकी के लेट कोन है 37 नंबर में टकर आ हट मिश्की कि एक आंकी है पबहुत है एक्चा पकूस्चन है कि I'm नौबेटालिस पर दोस्तो टिर्की गुरु पर आपको वीडियो देखना है टकराहट एक आंकी के लेखा कौन है 37 नंबर में राइट टकराहट जेनेंध्रेकुमार टकराहट जेनेंध्रेकुमार ठीक है अमावस का अंधिकार एक आंकी इसकी 38 में वताना है यह पायर राणी कांकी किसकी है 38 का सब्सक् Schniall रहा है अवावस का अंध़कार बहुत ही अच्य पॉस्चन राईंसर में 27 का उत्तर खा यानि कि र्योती रमण, सर्मा वी नमर आपका सघ्य अमवावस का अंध़कार र्योती र्योती अपन को याद करो र्योती अमवावस कांदिकार उस पार में बताना है अलोग जी पताईए जन JO Sils कांद कहां है वोलिये उस पार है खमला कांध बरमा धीक है तो उसपार एक कांकी उस पार उस पार कमल है कमला कांत है उस पार सब है इस पार तो कुछ भी नहीं है उस पार कमल है कमला कांत है ना वियात कर ले ना बरगत का पेड़ रजनी गंदा आतीके दाथ किसकी कांकी है बरगत के पेड़ रजनी गंदा सियुकुमार जी प्रभाकर माचवे चरंज जीत, राजपूत मलेक, इंद्र वसावडा, 40, नमबर में बहुती बढ़िया, तो सभी का उत्तरे किसर बरगत का पेड, रजनी गंदा, हाती के दात, यह जो एक आंकी है, एक आंकी है किसकी राजपूत मलेक की, राजपूत मलेक, C नमबर, राजपूत मलेक, ठीक है, यह बर ज़नी गंदा, हाती के दात, राजपूत मलेक, ठीक है, C नमबर आपका सही है, नेक्स्ट कोच्चन है, लहर लोट गई, काई की लहर लोट गई, एक तालीस में, बताओ, काई की लहर लोट गई, बोले सर आई कब थी, है ना, तो बोले कमल की लहर, लोट गई, कमल से क्या अदें तो आपने को याद रह्ठें हैं लहर लोट गई की यह कांकी किसकी सब्सक्राइब बीनमबर आपको मिल्कुल सभेट आदर से दिकी अगर कले सभी तो विनमबर Ide Jetzt साथ योब मंच नाटा के कांकी के लेकर कौन है साथ योब मंच रियोतिसरण सरमा है राजपूत मलेक हैं 42 नमबर का सांदार question है बहुत ही बढ़ीय question को आपको बताना है तो यहां पर 7 योब मंच नाटा के कांगी chain करना तो यहां पर आते हैं 42 नमबर में यह question है आपके केदार नाथ मिस्र इंदु 42 नमबर में योब मंच 42 नमबर में शबीका उत्तर जा रहा है कि सरु ब्याली स्में आपका उत्तर है यूबमज में चिरंजीत ठीक है? यह अपन को याद रख ले ना चिरंजीत ठीक है? यह D-Number आपका सही है ठीक है? यूबमज याद कर ले ना चिरंजीत Next Question है मिट्टी की परचाईया एकांग की किस्की है, मिट्टी की परचाइना 43 नमबर में मिट्टी की परचाइना मिट्टी की परचाइना और 43 नमबर का सांदार कोस्चन है बहुती वड़िया राइट आंसर मिट्टी की परचाइना राजपूत मलेक, ये नमबर आपका सही, राजपूत मलेक, ठीक है, ये नमबर, राइट, पिट्टी की परचान्या, अंगला कोस्चन है, कुणाल, कुणाल किसका एकांकी है, चवालीस में कुणाल, कुणाल एकांकी की रचनाकार कौन है, बहुत ही नई-नई एकांकी यहाँ पर आपको दिख रही है उपासना जी चवालीस नमबर का क्वेस्चन है कुडाल किसका एकांकी है चवालीस नमबर में राइट असरे की सरी जो कुडाल है इस सत्यंद्र किसका एकांकी सत्यंद्र का सत्यंद्र यानि B नमबर पुणाल एकांकी के रचनाकार है सत्यंद्र ठीक है आवाज आ रही है आवाज आ रही है एकांकी के रचनाकार को ने 45 नंबर के क्वेस्चन में रागनी जी आवाज आ रही है काई की आवाज आ रही 45 का सही उत्तर बीर बीर की आवाज आ रही बीर बीर से बनेंगे बीरेंद्र मिस्तर है बीर की आवाज आ रही है बीरेंद्र मिस्तर है ठीक है तो किसकी आवाज आ रही है बीर की राइट आसर हो जाएगा बीरेंद्र मिस्तर है ये नंबर इंडिया गेट का मुकदमा इंडिया गेट का मुकदमा 46 नंबर में इंडिया गेट का मुकदमा आनंदम तेजपाल चोदरी यहां पर आपका क्वेशन इंडिया गेट का मुकदमा के कांकी के रिचनाकार बताना है बसंत कुमार परिहार या पर सितनात कुमार इंडिया गेट का मुकदमा 46 नंबर के question में बसंत कुमार परिहार इंडिया गेट का मुकदमा इसकी रिचना कारपो ने बसंत कुमार परिहार बसंत कुमार परिहार याद रखे न भूँक हड़ताल एक आंकी किस्की है 47 में भूँक हड़ताल 47 का right answer बताना है भूंक हरताल एकांकी किसकी है निसाजी राइट अंसर है ना सभी का उत्तर जारा किसर भूंक हरताल एकांकी है संकर पुणताम बेकर है ना सी नमबर संकर पुणताम बेकर भूंक हरताल संकर पुणताम बेकर ठीक है उसके बाद बेटिंग रूम बेटिंग रूम एकांकी बत और जब रेटिंग में आ जाएंगी तो सब बनने लगेंगी, थोड़ी सी कठें लग रही होंगी, बेटिंग रूम एक आंकी के लेका कड़तालीस नंबर का क्वेस्चन है, 48 में सभी का उत्तर क्या जा रहा है, बेटिंग रूम, बेटिंग रूम, बड़ा तेज है, बेटिं बेटिंग रूम, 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 बेटिंग र जो एकांकी है वो आनंदम की है आनंद आ गया आनंदम आखरी पन्ने में आनंद आ गया रोसनी सेस है रोसनी दोस्तों क्या है रोसनी सेस है इस एकांकी के लेकक 50 नंबर का क्वेस्चन है रोसनी सेस है बताइए तनू जी निस्टा जी मौटीवेसनल जी कांता आर्ती जी प्रमिला जी हैना रोशनी सेस है पचास नंबर का क्वेश्चन है सभी का अंसर है कि सर रोशनी सेस है रोशनी सेस है सभी का उत्तर है कि किसका है पचास नंबर में सिद्वनात कुमार, सिद्वनात कुमार यात का लेना रोशनी सेस है सिद्वनात कुमार, ठीक है सबसे अधिक सपलता किस बिधा को मिली है बताओ भारतेंदु युग में सबसे अधिक सपलता किस बिधा को मिली है चैन करिए किस बिधा को मिली है मनोज गुपता जी नाटक को निबंद उपन्यास या फिर कहानी को ज़न्दी से बताएं एक नमबर का question है भारतेंदू युग की बात हो रही है एक नमबर में आपका सही उत्तर है कि सर सबसे अधिक सा पलता जो मिली है वो मिली है निबंद लेखन को यानि B नमबर आपका right answer हो जाएगा ठीक है very good डाक्तर लच्चमी सागर वार्षणे ने हिन्दी नवन्दों का जनक किसे मना है नबर का question है बहुती बड़ीया question है और शबी लोकसांदार उत्तर बता रहेगी सर्ड डाक्टर लच्छमी सागरवार्षने ने हिंदी निबंदों का जनक माना है किसे माना हिंदी निबंदों का जनक दो नंबर में सबी का उत्तर है बाल कश्नबट को ये क्वेस्टन बहुत ही इंपोर्टेंट है लचमी सागरवार्षने ने हिंदी निबंदों का जनक जो माना है वो बालकन भट्ट को माना है और आपको बताईए जो जन्म होगा था वो ऐटहरा सुच वालीज को होगा था नोने किया था हिंदी प्रदीप बालकन भट है और हिंदी प्रदीप कब निकला था 1877 में ठीक है बाल मुकुंद गुप्त ने बाल कश्ण भट ने भारतेंदु या पर प्रताप नारण मिस्र ने तीन नंबर का क्वेस्चन है भारत बरस नती कैसे हो सकती है ये निबंद किसने लेखा है तीन नंबर का क्वेस्चन है शवी लोग उत्तर बताओ राइट अंसर बताने भारत बरस नती कैसे हो सकती है सभी का उत्तर है तीन में उत्तर है भारतेंदु यानि कि जो आपका जो सी नंबर है स्री नंबर आपका विल्कु सही है भारतेंदू आपका राइट अंसर है ठीक है very good next question है भारतेंदू युगीन निबंदकार नहीं है तो कौन नहीं है भारतेंदू युगीन निबंदकार कौन नहीं है जन्दी से बताइए सेयर भी कर दीजे दोस्तो रोज रात त्री नो आपका सई है ठीक है किने दोस्तो दुबेदि योग और भारतेंदू युग की बीच की कड़ी है ना बीच की कड़ी का कभी माना जाता है ठीक है घूरे का लत्ताविने कनातन का डॉल बांधे निबंद किसका है पाँच नंबर में चेंड करो बहुत ये अच्छा क्वेस्चन है कनातन के डोल बांदे और घूरे के लत्ता वीने इस निबंद के प्रचनाकार को आण है पांच नंबर का क्वेस्चन है पांच का उत्तर आपको बतान है पांच का पांच का राइट अंसर शबी का उत्तर की सर घूरे के लत्ता वीने वालों का क्या होता है बड़ा प्रताप होता है बड़ा प्रताप है तो प्रताप से प्रताप नारण मिस्ट्र ये नंबर आपका बिल्कु सही है ठीक है साहित जैन समू के हिर्दय का विकास है ये निबंद वताना है ये निबंद किसका है साहित जन्समू के हिर्दय का विकास है कि निवंद किसका है छे नंबर में प्रताब नारण मिस्तर का बाल मुकंद गुप्तिका है बालकन भट्ट का महावीर प्रसाथ दुवेदी साहित जन्समू के हिर्दय का विकास है शे नंबर का question है और शे नंबर में शबी का उत्तरे की सर बाल कर्ष्ण भट्ट है साहित जन्समू के हिरदय का विकास है जी के राइट आंसर कहां जाएगा बाल कर्ष्ण भट्ट है ठीक है वेरी गुड बहुत बढ़िया कुल दीप जी नेच्ट कोश्चन है भौन बंद की लेका कोन है भौ ऐसे ही बता दू भौन बंद की रचनाकार कोन है अच्चा कोश्चन है भौ और भौका भी क्या होता है भौका बहुत बहुत परताब होता है भंका तो भौने बंद बता दू जैटी से भौ और सबीका आंसर क्या जा रहा है भौने बंद की रचनाकार भताना है जल्दी से बताईए मारेसी मोहिक उठाओ इसके रचनाकार कौन है मारेसी मोहिक उठाओ चैन करो बाबू गुलाब राए हैं बालकश्ण बट्टे हैं सरदार उन्से हैं चंद्रधर सर्मा गुलेरी हैं आठ नंबर के क्वेश्चन में मारेसी मोहिक उठाओ ये निबंद कई बार धर सर्मा गुलेरी ठीक है डी नमबर आपने बिलको सही बताए बहुत बढ़िया जिन भी सात्यों ने अड़िशन नहीं लिया है अभी आप 15 रोपे में अड़िशन ले सकते साहित्य का सब्वितासे घनिष्ट संबंद है कि निबंद किसका है साहित्य का सब्वितासे घनिष्ट संबंद है कि निबंद किसका है बद्री नार्म चौदरी प्रेमगन बाल कश्नबट महावीर परसादुवेदी स्री निवास दास साहित्य का सब्वितासे घनिष्ट संब 9 नमबर का क्वेजिये हैं और Weak embrace In Your Se question में आपका उतिरो chasteel बाल करन भटे व्ह workshop रहा एक सादसी तोर पर महाभी पुल्दे का कोंसा नम्बंद ना सस्तर्पर आधारेत हैं राहुलरा्जी कौनसा निवन्दे महावीर पिरसाद दुवेदी का जो अर्थ सास्त्र पर आधारे थे रसक गरंजन कभी करतब संपत्ती सास्त्र या फिर दोस्तो साहित सीकर महावीर पिरसाद दुवेदी का कौनसा निवन्दे अर्थ सास्त्र पर आधारे थे 10 नमबर का बहुती सांदार question है 10 का उत्तर और अर्थ सास्तर पर आधारत कौन सा समपत्ती समपत्ती नाम से ही आप समझाओगे समपत्ती अपन बोलते अर्थ है यानि धन समपत्ती ठीके तो आपका यहाँ पर C नमबर समपत्ती मिल्कुष ही हो जाएगा ग्यारा नंबर की question क्यों बढ़ेंगे बाल मुकुंद गुप्ति के निबंद किस पत्रिका में प्रकासित हुए किस पत्रिका में प्रकासित हुए भारत मित्र में हिंदी प्रदीप ब्रामण हरिस्चंद्र मैंग जीन बाल मुकुंद गुप्ति के निबंद बताना है किस पत्रीका में प्रिकासित हुए है जारा नंबर का question है राइट असरे की सर वो हुए है बाल मुकंद गुप्ति के निबंद भारत मित्र में कौशे में भारत मित्र में यानि कि आपका जो उत्तर है ये नंबर सही जाएगा बाल मुकंद गुप्ति के निबंद है किस पत्री का में प्रिकासेत हुए सभी आपका उत्तर है भारत मित्र में ये नमबर आपका सांदार वो बहुत बढ़िया कोस्चन है नेक्स्ट कोस्चन है आचरण की सब्विता एवं मजदूरी है ना मजदूरी और प्रेम ये निबंद बताए आचरण की मजदूरी और प्रेम आचरण की सब्विता मजदूरी और प्रेम बारा नंबर के क्वेस्चन में शबी सातियों का उत्तर है कि सर आचरण की सब्विता और मजदूरी है ना मजदूरी और प्रेम ना तो बोले सर मजदूरी पूर्ण मिला ना ही पूर्ण मिला पूर्ण है ना तो पूर्ण से आपका उत्तर हो जाएगा, शरदार पूर्ण से हैं, बी नमबर आपका बिल्कु सही है, राइट अंसर है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्यों बढ़ेंगे, सेव संभू के चिठ्थे, इसके लेखक कौन है, बाल मकुंद गुपते हैं, बाल कर्ष्ण बटने हैं, बीकर कुलेट बाल का चिठ्था वनाएं, चिठ्थे बाल ममकुंद गुपते, ये नमबर राइट असर हो जाएगा, ठीक है, निठल्ले की डायरी, निठले की डायरी नामा खास ब्यंग निवंद संग्राई के लेका को ने निठले की डायरी बताना है शिला गुप्ता जी संजाई जी सबी लोग बता ये निठले की डायरी कि हास ब्यंग निवंद संग्राई के रचनाकार को ने चौदा नंबर का क्वेस्चन है बताइए राहुल जी, प्रमोद रेका जी, मंजू जी, तनू जी, निठल्ले की डायरी, चौधा नंबर में और सभी लोगा अंसर बता रहा है कि सर निठल्ले की डायरी पूछ रहे हो बताइब दो बिकल्ट और हैं आपके पास, एक तो है रबिंद्र त्यागी, हैना रबिंद्ना त्यागी, दूसरा हरी शंकर परसाई, तो आपका अत्तर कहां जाएगा आपका उत्तर कहा जा रहा है चौदा नमबर के question में चौदा का right answer है सबी का उत्तर है किसर हरी शंकर परसाई आपका बिल्कु सही answer है प्री नमबर आपका बिल्कु सही है राम ब्रक्च बेनिपुरि द्वारा लेकित गैहूं और गुलाब में गुलाब किसका प्रतीक है पंद्रा में रामप्रक्च बेनीपुरी दुआरा लिके गैहूं और गुलाब में गुलाब किसका प्रतीक है पंद्रा का राइट आश्र बताना है प्रमोद जी, प्रतिबा जी, दनू जी, उमेश जी पंद्रा का राइट अंसर बताना है सांदार कोस्चन है सभी का उत्तर है कि सर ग्याहूं रामप्रक्ष बेनिपुरी का ग्याहूं और गुलाब इसमें गुलाब किसका प्रतीक है गुलाब बताना किसका प्रतीक है सभी को पताई कि सर जो गुलाब है वो कला और संस्क्रिटी का प्रतिक है क्या नियापका उत्तर B नमबर बिल्कु सही है कला और संस्क्रिटी शिकापांडे जी प्रभाद जी असोग जी B राइट अंसर है सरदार पूर्ण से विख्यात हैं कभी के रूप में निबंदकार के रूप में नाटक कार के रूप में ब्यांगे कार के रूप में बताओ सरदार पूर्ण से विख्यात हैं किस रूप में विख्यात हैं धीरेंद्र जी चेन करो अनंद जी तो यहाँ पर आपसे पूचा गया है सरदार पूर्ण से है शोला नमबर का क्वेस्चन है कौन हैं संपत्ति सास्थ पठाना और आप ने पढ़ाई है कि सर यह जो निबंद है यह निबंद मर्थ सास्थरा से संबंदत है है ना और इसके जो रचनाकार है वो रचनाकार है महावीर प्रशाद दुवेदी बी नमबर आपका सही है संपत्ती सास्त्री के लेका महावीर प्रशाद दुवेदी बी नमबर अर्थ सास्त्री से संबंदेत निबंद है आचार सुकली के निबंद संग्रह का नाम क्या है आचार सुकली के निबंद संग्रह का नाम बताना है 18 में चिन्तामणी है धरना आसू का माईनी अठारा का उत्तर सबी लोगों का अंसर जारा की सल वह चिन्तामणी की का आपका बिल्कु नाम है चिन्तामणी का नंबर आपका बिल्कु राइट आसर है नेक्स्ट ए अग्गे के निबंद संग्रवों का प्रिकासन वर्स के अनुसार सही क्रम लिखे अग्गे जी के उन्यास उन्नीस नमबर में अग्गे जी के निबंद को सही क्रम में बताना है नबर का कोस्चन है तो अगे जी के जो निबंद है उनको अपन को क्या करना है क्रम से बताना है करम से बताए सभी लोग, तनू जी, संजय जी, है ना, और सभी का राइट आंसर है कि सर, अग्य जी के निबंदों में आत्मने पद, लिखी कागद, कोरे, है ना, अध्यतन और कहा है द्वार का, जैनि कि आपका राइट आंसर है, D number, ठीक है, D number आपका राइट आंसर है, Very good, बहुत बढ़िया नेक्ट है प्रिकासन बर्स के निर्मल बर्मा के निबंद संग्रह बताना है तो प्रिकासन बर्स के निर्मल बर्मा के निबंद संग्रह बताना है तो प्रिकासन बर्स के निर्मल बर्मा के निर्मल बर्मा के निबंद संग्रह बताना है तो प्रिकासन बर् है आपके लिए दोस्तों बोर आप लोग देख लो थोड़ा सा है ना दो अप्षन इस प्रिकार से हैं आपके लिए सब्दोर श्मिर्टी कला का जोकें धलान से उतरते हुए सतापदी के ढलते बरसों में तो आपका यहां पर उत्तर होगा सी किसके धिर्मल बर्मा है ना सब्दोर श्मिर्टी कला और जोकें धलान से उतरते हुए सतापदी के ढलते बरसों में सी नंबर आपका सही है चिंतामणी भाग एक का प्रकासन कब हुआ एक कीश में बताना है चिंतामणी भाग एक का प्रकासन कब हुआ चिंतामणी भाग एक का प्रकासन कब हुआ? 21 नंबर का सांदार कॉस्चन है. राइट आंसर में आपका क्या जा रहा? राहुल जी, नीतु गुपता जी. शबी लोग बताएंगे चिंतामणी भाग एक का प्रकासन कब हुआ? और सभी का उत्तर है. कब हुआ? 1949 में. क्वण है? बहुत अच्छा क्वश्चन है. 22 नंबर हैना चिंतामणी भाग एक भाग दो भाग तीन और भाग चार. इन में दोस्तों ये प्रकासे थे. चिंतामणी भाग चार की संपादक क्वण है? एक क्वश्चन पूचा गया है. पूर्णी मा जी, बताओ. 22 नंबर का क क्वश्चन है. और सभी का उत्तर है कि सर चिंतामणी भाग चार है ना इसके जो संपादक हैं, संपादक क्वण है? 22 का उत्तर बताना है सभी लोग चैन करेंगी. राइट है कुसुम चतुरवेदी एवं ओम प्रकास से हैं. क्यानि बी नंबर आपका सही है. कुसुम चतु ठलूआ के लब निबंद के लेका क्वण है? 23 नंबर में. ठलूआ के लब निबंद के बताईए. ठलूआ के लब निबंद के लेका क्वण है? और सभी को बताईए कि सर ठलूआ के लब में हमें क्या करना है? गुलाब. गुलाब लेकर जाना है गुलाब. ठलूआ के लब म बाबू भुलावराय ठीक है बेरी गुड भुलावराय आपका सही है अंगले कोस्टेन को जाते हैं कौनसा निवंद निराला का नहीं है 24 में निराला का निवंद कौनसा नहीं है दोस्तो निराला का कौनसा निवंद नहीं है प्रवंद प्रतिमा चाबो संकल या फिर प्रव प्रवंद प्रतिमा है चाबोग की है प्रवंद पदम है लेकिन इस संकल्प नहीं है निराला जी का निवंद आपका उत्तर है संचारनी निवंद के लेकिन है 25 का उत्तर है स्याम सुंदर दास है सांति प्रिय दुवेदी है स्यों पूजन सहाय है या फिर गुलाब राय है संचारनी निवंद के लेकिन है माया राम जी है मलता जी संचारनी निवंद के लेकिन बताना है 25 का राइट अंसर सबी लोग बता संचारनी है ना और अपनको क्या करना सांति का संचार करना है संचारनी काई का-1 जाय के सम alcanz विले it ये किसका है पदम सें सर्मा सांति प्रिय दुवेदी गुलाब राए सरदार पूर्ण सें या फिर किसका है मेरी असपलताएं मेरी असपलताएं पताएं चब्वीस नंबर का क्वोस्चन है मेरी असपलताएं और मेरी असपलताएं यानिकी 26 में और सभी लोगों का बिलकुँ सही उत्तर जा रहा है कि सर बेरी असपलता है है ना गुलाब से पूछो गुलाब गुलाब से पूछो गुले बेरी असपलता है मैंने कितनी बार गुलाब दिया है गुलाब से गुलाब रहा है कभिता क्या है निबंद के लेखक कुण है कभिता क्या है जारी परसातो बेदी रामचन चुकले कभिता क्या है 27 नंबर के question में लगबग ये तो सबी लोगों को बता होगा 27 में ठीक है राइट आंसर कभिता क्या है कभिता क्या है निबंद के रचनाकार कौन है निबंद के लेखक कौन है शबी का अंसर है किसर कभिता क्या है कि जो निबंद है ये निबंद रामचन चुकले जी का है बी नंबर आपका बिल्कु सही है अंगले question क्यों बढ़ेंगे ये ना अंग आत्मा राम की टेंटें निवन्द में आत्मा राम के प्रितीक बने आत्मा राम 28 का उत्तर बताना है 28 में सभी लोग बताइए और सभी का उत्तर एक इसर वो है आत्मा राम की टेंटे नाम से बाल मुकुंद गुप्त है ये D आपका right answer है D number ठीक है D number आत्मराम की टेटे में आत्मराम की पृतीक बताना था तो पृतीक में हैना क्या हिंदी नाम की कोई भासा ही नहीं निबंद किसका है क्या हिंदी नाम की कोई भासा ही नहीं कि निबंद किसका है कुमुद जी नंबर का question है बहुत भी बढ़ीया question 29 में right answer चैन करिए 29 और सभी का उत्तर है कि सर्व वो है महावीर परसाथ दुबेदी बी नंबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा महावीर परसाथ दुबेदी है ना बी ठीक है 29 में right answer आपका भी क्या हिंदी नाम की कोई भासा ही नहीं कि मूलकाता नामक निवंदी के लेका क्वण है बिक्रमोंवर्सी की मूलकाता प्रमोद जी आकांचा-गुपता जी संतोज झी सबसे नामक निवंदी के लेखा क्वण है कि चैन करना है tees number का question है थीस नंबर में सबही लोग बताइए राइट आंसर है आपका कौँ सा बी क्यानि की चंद्रधर सर्मा गुलेरी यह ना बिक्रमो वर्षी की मूल कथा नामग निबंद के रचनाकार है нравится चंद्रधर सर्मा गुलेरी बिक्रमो वर्षी की मूल कथा इसको याद रख़्े ना कई बार question ऐसे भी आते कि निम्नवे से बताईए कौन सा निबंद है गुलेरी जी का नहीं है ना तो असोग के पूल निबंद के ले का कुन है असोग के पूल बताना है जंदी जंदी से बताईए self-study glasses का असोग के पूल निबंद के ले कर असोग के पूल यानि की 30 नंबर का question है 31 नंबर के question में सभी का उत्तर है कि सरा असोग में पूल और असोग में एक पूल नहीं पूलेगा कितने पूल पूलेंगे حजार, तो हजारी पूलेगे असोग में पूलेषर, हजार पूल नंबर आपका बिल्कु सही है ठीक है राइट आंसर है बी नमबर गांधी बाद की सव परीक्षा निबंद संग्रह किसका है गांधी बाद की सव परीक्षा गांधी बाद की सव परीक्षा की निबंद संग्रह किसका है जैनेंद्र का है इलाचन जोसी एसपाल मादव प्रशाद मिस्र का है 32 नमबर की क्वेस्चन में और सबी लोगों का आइसार है किसर गांदिवाद की सव परिच्छा निबंद की रचना कार बताना है सबी लोग बताएंगे सेयर कर दो दोस्तों सबी का उत्तर है किसर यस्पार लगा दो सी नंबर आपका बिल्कु सहीए महादेवी वर्मा ने किस निबंद में भारतिय नारी की समस्याओं को लेकर लेखा है बताओ किस निबंद में लेखा है स्रंकला की कणिया चारदा साइथकार की आस्ता या सनलिप्तिता 33 का right answer बताना है भारतिय नारी की समस्याओं को लेकर लिखा है महादिवी बर्माने अपने किसने बंद में बताओ 33 नमबर में गगन जी प्रीती जी 33 का right answer और सबी लोगों ने सांदर question बताए कि सर्वो इस रंकला की कड़िया ये number आपका right answer है 33 में ये very good next question क्यों बढ़ेंगे दोस्तों share कर दो शवी साती है ना और बहुत सारे साती क्या है ठंड जादा पड़ गई क्या नाकून क्यों बढ़ते हैं 34 में नाकून क्यों बढ़ते हैं गुलाव राय स्याम सुन्दर दा सजारी परसा दुबेदी बेवे की राय नाकून क्यों बढ़ते हैं ये बताना है पारवती देवी जी बाल किसन जी टारगेट जी शवीलोग बताएंगे नेहा सर्मा जी नाकून क्यों बढ़ते हैं 34 नंबर के question में सभी का उत्तरे की सर हजार बार काटते हैं नाकून फिर भी क्यों बढ़ते हैं हजार बार काटते हैं नाकून फिर भी क्यों बढ़ते हैं सी नंबर नाकून क्यों बढ़ते हैं हजारी परसाथ दुबेदी सी आपका राइट आंसर है चक्कर के लब निबंद किसका है चक्कर किलब, 35 नंबर के question में जेनिहँंद्र, यस पाल, घुलावराय, सान्ति प्रियतुवेदी, चक्कर किलब, इस नेबंदी के रचनाकार कौन है? 35 नंबर की question में सबी लोग बताएंगे चक्कर किलब है ना चक्कर पुलिसर चक्कर किलब yes पाल yes का चक्कर किलब किलब के साथ है ठीक है तो यहाँ पर अपन को yes पाल लगा दिना b नंबर बिल्कु सही है yes पाल ठीक है कौन साने बंद संग रह давно है जैनेंहेंदर का नई है 36 नंबर की question में 26 साती सेहर कर दो दोस्तो ठीक है और जिन्वी सात्यों को notes मंगवाना हिंदी साइथ के वो notes भी मंगवा सकते है हिंदी साइथ के सानदार notes है कौन साने बंद संग रह afraid जैनेंद्र का नहीं है ये question आपसे पूचा गया है कौन-कौन सही उत्तर बता रहे देखते हैं जैनेंद्र का नहीं है 36 नंबर की question में सभी लोग बिल्कु सही उत्तर बता रहे की बसंत आ गया B नंबर बसंत आ गया जड़की बात है साहित का स्त्रे और प्रे जनेंद्र कुमार का निबंद है काम और काम प्रेम और परिवार तो काम प्रेम और परिवार जनेंद्र कुमार जी का निबंद है उसके बाद यहाँ पर आते है ठूटा आम ठूटा आम बताईए 36 में ठूटा आम ठूटा आम निबंद संगरे किसका है भगबसनव पाद्याई संपूर्णा नंद सद्गुरूर सणवस्ति परसूराब चुत्रवेदी ठूटा आम ठूटा आम बताई 37 नंबर में है ना और देखते हैं ठूटा आम ठूटा आम के निचे क्या करेंगे हम भागबत करेंगे कहां पर ठूटा आम के नीचे ठूटा आम के नीचे ठीक है तो यहां पर उत्तर है इस ठूटा आम के नीचे हम भागबत करेंगे ठूटा आम तो भगबत सरणव पाद्याई ये नंबर आपका पिलकु सही है ठूटा आम की नीचे क्या करेंगे भागबाक, सिक्षा का उत्देश समाजबाद के निबंद के लेक अकवन, सिक्षा का उत्देश और समाजबाद निबंद के लेकÁ हो गया है ना और समाजबाद समाजबाद संपूर्ण समाजबाद निबंद भी किसका है संपूर्णा नंद का सिक्षा का उत्तेश क्या हो गया संपूर्ण हो गया तो संपूर्णा नंद लगाना है 49 नंबर के क्वेस्चन में नए पुराने जरू के निबंद किसका है 49 का उत्पर 49 में सबी लोग बताएंगे नए पुराने ज़रो के 49 नंबर में और चेन करिए बहुत ही अच्चा क्वेस्चन है दोस्तो 49 में सबी लोग बताएंगे चांदार क्वेस्चन है और सबी लोगों ने बताया कि सर नए पुराने ज़रो के है ना उत्तर है हरीवन सराय बच्चन ठीक है सी नमबर बच्चों के साथ नए और पुरानी जरू के आती रहते हैं ठीक है मद्यकालीन प्रेम साधना की लेका क्वण है मद्यकालीन प्रेम साधना मद्यकालीन प्रेम साधना की लेका क्वण है चालीस में सभी लोगों ने उत्तर बताए कि सर मद्यकालीन प्रेम शाधना है ना बड़े ही चतुर तरीके से करनी पड़ती है मद्यकालीन प्रेम शाधना कैसे करनी पड़ती है चतुर तरीके से मद्यकालीन प्रेम शाधना 40 नमबर का question है सभी साती बताओ सभी को answer बताना है और like share भी कर देना है दोस्तो ज़र्दी से बताइए राइट answer जा रहागी sir परसूराम चत्रवेदी यानि कि आपका जो बी नमबर है बी नमबर आपका राइट answer है ठीक है परसूराम चत्रवेदी भी आपका सही है अंगले question क्यों रहाँ जाएंगे next question आपका यहाँ पर आ रहा है साहित देउता निबंद संग्राई किसका है 41 में साहित देउता साहित देउता निबंद संग्राई की रचनाकार बताना है शाहित देउता साहित देउता निबंद संग्राई की रचनाकार कौन है और साहित देउता को अपन को क्या खवाना है साहित देउता कुछ उत्ता को माखन खवाना माखलाल चुत्रवेदी यानि स्ती नमबर आपका सही है कुछ उत्तले कुछ गहरे की निबंद चंग्रह की लेकक से उपरसाद मिस्त्र बाबू गुलाव राय ईला चन जोसी बिनै मोहन सर्मा 42 नमबर के question में शबी साती right answer चैन करेंगे 42 का उत्तर शबी को बताना है और सभी का उत्तर है B यानि की बाबू गुलावराए कुछ उतले कुछ गहरे है ना बाबू गुलावराए B right answer कनया लाल मिस्टर प्रभाकर की के निबंद प्रकासन वर्स के अनुसार आपको बताना है कनया लाल मिस्टर प्रभाकर है 43 नमबर का question है 43 में सभी साती बताना है तो यहाँ पर कनया लाल मिस्टर प्रभाकर की बात करें तो नई पीड़ी नई वेचार जिंदगी मुस्काई जिंदगी लहला हाई बाजे पाये लिया के गुंगरू यह आपका जो का नमबर है यह का नमबर ही आपका सही होगा ठीक है next question यहाँ पर आते हैं अर्ध नारीशोर निबंद संग्रय के लेका कोन है अर्ध नारीशोर यह निबंद संग्रय बताना है अर्ध नारीशोर अर्ध नारीशोर निबंद संग्रय के रचनाकार कोन है जैन करो बहुत ही अच्चा question है अर्ध नारीशोर अर्ध नारीशोर निबंद के रचनाकार बताना है सांदार question है वीडियो को लाइक भी कर देना दोस्तों अर्ध नारिश और पूछा के आपसे ब्राब का उत्तर है सबी लोग बता रहे कि सर चवालिस में आप उत्तर लगा दो अर्ध नारिश और रामधारिश जह दिनकर है ना अर्ध नारिश और निबंद संगरे पूछा है तो आप उत्तर क्या लगाएंगे शबी लोग बताओ रामदारिशें दिनिकर यानि की B नमबर आपका बिल्कुस है नेक्ट रामबलास सर्मा की निबंद संग्रों का प्रिकासन बर्स के रुसर किरम लगाना है 45 का उत्तर 45 में रामबलास सर्मा की निबंद संग्रें यहाँ पर देखना है अपन को यहाँ पर आजाओ सोभी लोग कि रामबलास सर्मा की निबंद इस प्रिकार से आते सबसे पहली प्रिगति और परंपरा ठीक है उसके बाद आता है भासा, साहित और संस्कृति प्रगति सील साहित की समस्याय आस्ता और स्वंदर यह आता है अपकड़ी डाक्टर नगेंदर के समस्त निबंदों का संग्रें किस नाम से प्रिकासित हुआ जैन करिए सबी लोग बताएंगे डाक्टर नगेंदर के समस्त निबंदों का संग्रें डाक्टर नगेंदर का बताना डाक्टर नगेंदर की समस्त निबंदो का संगरे किस नाम सी प्रिकासित हुआ है बातों का संगरे आस्ता और चरण बातों की चरण या फिर इन में सी कोई नहीं 46 नमबर का सांदार कोश्चन है 46 का राइट आंसर बताईएगा और सभी का उत्तर है कि सर नगेंदर के समस्त निवंदों का संगर है आस्ता के चरण यानि B नमबर आपका साहिए B नमबर राइट आंसर है नेट्स कोश्चन रेखाएं बोल उठी नमबर रेखाएं क्या बोल उठी रेखाएं क्या बोल उठी 47 में और 47 का उत्तर सभी का उत्तर है C, C यानि की सत्त है तो देविंदर सत्यारती C नमबर सत्त है वो लोटी ठीक है सत्त आपका राइट आसर है खरगोश के सिंग कहां गए 48 में तनय यालाल जी खरगोश के सिंग नेबंद के लेखा कोई है खरगोस की सिंग 48 नमबर का कोस्चन है शबी लोगों का चैन करना है और सबी लोगों का उत्तर है किसर खरगोस की सिंग गए है नाचबे खरगोस की सिंग कहां पर गए है नाचबे गए है तो प्रभाकर माचबे बी नमबर अपला तूनो का सहर ब्रहन लाका बक्तब है ये निवन्द संग्राय किसका है अपला तूनो का सहर और ब्रहन लाका बक्तब है पताईए विजय कांत जी जिन भी सात्यों ने अड़िसर नहीं दिया दोस्तो सेल्फ स्टडी क्लासेज का एप डाउलूट कर लेंगे और जिन भ लास नंबर के question में सभी का उत्तर है केशाव चंद्र बर्मा सी आपका साहिए केशाव चंद्र बर्मा गोला पंडित की बैठक निबंद संग्राय की लेकग गोला पंडित की बैठक गोला पंडित की बैठक 50 का उत्तर गोला पंडित की बैठक बोला पंडित की बैठक कहा हो रही मनुज गुपता जी बोले सर बरसाने कहा हो रही बरसाने में बोला पंडित की बैठक हो रही बरसाने में बरसाने लाल चत्रवेदी दी आपका सही है बोला पंडित की बैठक बरसाने लाल चत्रवेदी ठीक है बहुत पढ़ी आंसर अंगले question क्यों हम यहाँ पर जाएंगे थेले पर हेमालाई थेले पर हेमालाई निबंद संगराई के लेखक कौन है थेले पर हेमालाई देविदर सत्यार्टी है धरंबीर भारती है गुलाबराय या फिर दिनकर है थेले पर हेमालाई जड़ी से चैन कर ठेले पर हिमालय निबंद संग्राई के लेकक बताना है तिंग क्यावन नंबर का क्वेस्चन है और आपका उत्तर है बी यानि की धरमवीर भारती ठेले पर हिमालय धरमवीर भारती बी नंबर आपका बिलकुँ सही है बित्या निवास मिस्र के निवंद संग्राओं का आपको करम बताना है दोस्तो यहाँ पर करम आपका सही हो रहा है बित्या निवास मिस्र के कदम की पूरी डाल तुम चंदन हम पानी मैंने सिल पहुँचाई मिरे राम का मुकुट भीग रहा है इस प्रकार से आपका सी कदम क पूली डाल पहले फिर तुम चंदन हम पानी मैंने सेल पहुंचाई हूँ मेरे राम का मिकट भीग रहे एक क्रमसा है आपका जो सी नंबर है वो बिल्कु सही हो जाएगा रामद्रस मित्रेकरत बबूल और कैक्टस में कैक्टस किसका प्रतीक है एक क्वेस्चन आपको बताना है ग्रामिड चितना का सामाजिक चितना का पूजी बाद का आधुनिक या अंत्रेक सब्बता का रामद्रस मित्रेकरत बबूल और कैक्टस में कैक्टस किसका प्रतीक है त्रेपन नंबर का सांदार क्वेस्चन है त्रेपन में शबी लोग बता रहे कि सर ये राइट अंसर क्या प्रतीक वंसी सब्टा का बतागा कुछ इव इस नबर का क्वेस्चन नमबर का क्वेस्चन है 9.45 पर दोस्तों टिर्की गुरू पर आपके लिए वीडियो आएगी 9.45 पर ठीक है तो 9.45 पर जरूर देखना है ना टिर्की गुरू यूटूब चैनल पर ओर बोरपंग के यान की 54 नंबर का कॉस्चन है सभी लोगोंने आंसर बता दिया की पर ठीक है ठेले पर हेलाए इसकी रचना कारकौन है जल्दी से बता दो इंक्यावन नंबर का question है दोस्तो ठेले पर हमालाई रोज रात्री नौबजे इस किलास में आपन बहुत सांदार अध्यन करते हैं ठेले पर हमालाई आपसे पूचा गया देविंदर सत्यार्ती धरमबीर भारती गुलावराय ये जो निबंदे संग्राय है ये निबंदे बी नंबर आपका बिल्कु सही है वित्या निबास मिस्र के निबंदे संग्रों का प्रकासन वर्स के नुसार सही किरम बताना है बाउन नंबर के question में वित्या निबास मिस्र के ये दोस्तों हैं इन्हीं तीनों में से आप बता दो कौन सा सही होगा यहां पर नमिता जी वि से दोस्तों इनके जो निवन्द है उनको अपनको क्रमबद लगाना है क्रमबद बताना है चैन करिए जल्दी से राइट आंसर क्या हो जाएगा सभी आपको दिख रहा है क्या यहां पर उत्तरे की सरकदम की पूली डाल तुम चंदन हम पानी मैंने सिल पहुंचाई मिरे राम समकोड भी रहा है उसी नमबर आपका राइट असर है ठीक है नेक्स्ट रामदरस मिस्त्र क्रत बबूल और केक्टस इसमें कैक्टस किसका प्रतीक है बताईये आरती जी सुनीता जी माही जी त्रेपन नमबर का क्वेस्टन है आनंध जी प्रदीप जी जिन भी सातियों ने Self Study Classes का एप डाउनलोड नहीं किया है वो सभी साती एप को जरूर डाउनलोड कर लेंगे ठीक है यहाँ पर जो question आप से पूचा गया है उस question का उत्तरफटाक से बताओ जन्दी से बताना है किसका प्रतीक है तो आदुने की आंत्रिक सब्बता का प्रतीक है डी नमबर आपका राइट आंसर हो जाएगा बहुत बढ़िया सांदार question है मोर पंक निबंद संग्राई किसका है मोर पंक मोर पंक निबंद संग्राई की रचनाकार कौन है मोर पंक बताइए चैन करिए मोर पंक निबंद संग्राई कि निवंद संग्राय किसका है मोर पंक सांदार कोस्चन चेतन वाबु जी बताइए वैसनाभी जी चंवन नमबर की कोस्चन में और सभी का उत्तारे की सर्थ ठाकवर प्रसाद ठाकवर मोर पंक ठाकवर प्रसाद बी नमबर आपका बिल्कु सही है कुवेर नात राय के निवंद संग्रे का प्रकासन वर्ष के नुसार सही अनुकरम बताना है तो कुवेर नात राय आपको बता है है ना लनित निवंद कारों में भी इनका नाम आता है तो इनके जो निवंद संग्रे हैं उनको प्रिकासन वर्ज के अनुसार सही अनुकरम बताना है पचपन में नीलम जी रुत्र शागर जी जल्दी से बताइए कुबेरनात राय की बात हो रही यहाँ पर और सही अनुसर क्या हो रहा पचपन नंबर में पचपन सभी का उत्तर है कि सबसे पहले इनका आएगा रसाखे टक विशाद योग निसाद बांसुरी और द्रश्टी अविसार द्रश्टी अभी सार भी इनका निबंद संग्राय को विरनात कर रहा साके टक भी है विसाद योग निसाद बासुरी द्रश्टी सार तो यह जो किरमबद है यह नंबर में वो आपको यहाँ पर किरमबद देखने को मिला ठीक है फिर अंगले कोस्चन क्यों जाएंगे शबी स संग्राय की रचनाकार कोन है राहुल राज जी चैन करिए तनु जी 56 नंबर का कोस्चन है 56 नंबर का बहुती शांदार कोस्चन बैरी गुड विकलांग इस रध्धा का दौर विकलांग इस रध्धा का दौर इस निबंद संग्राय के रचनाकार कोन है तब आपका आंसर रोलाट हरी शंकर परसाई बी नमबर ठीक है बिकलांग स्रत्या का दोर हरी शंकर परसाई बी नमबर राइट आंसर है कौन सा निबंद संग्रे स्री लाल सुकल का नहीं है संतावन में कौनसा निबंद संग्रे स्री लाल सुकल का नहीं है स्री लाल सुकल का कौनसा नहीं है अंगत के पाउं कुछ जमीन पर कुछ हवा में खबरों की जुगारी या फिर मकान पोठ रहे हैं संतावन नंबर का कौस्चन है सांदार बहुती बढ़िया कौस्चन है राइट आंसर स्री लाल सुकल का कौनसा नहीं अंगत के पाउं तो हैं कुछ जमीन पर कुछ हवा में ए भी है खबरों की जुगारी ए भी है कबरों की जुगारी फिर कौनसा नहीं है राहुल राज जी क सब्सक्राइब कर लेंगे जिन भी सात्यों को नोट्स मंगवाना हिंदी साइथ के वो नोट्स भी मंगवा सकते हैं दोस्तों संपर करना है आपको ठीक है नंबर नीचे चलना है तो यहां पर आपका उत्तर है कि बाद विबाद संबाद लोग काई के लिए करते नाम के लिए नाम के लिए डिसी नंबर नाम के लिए क्या करते हैं बाद बेबाद संबाद करते हैं बेहया का जंगल निबंद संग्राई की लेककवन उन्सट में अनिल महराजी नीता जी संतोस जी सबी लोग चैन करेंगे बेहया का जंगल निबंद संग्राय के लेखक वने विश्णुकान सास्त्री सांति प्रिय दुवेदी कर्ष्ण विहारी मिस्र रामद्रस मिस्र पारबती जी उमेज जी 69 नंबर के क्वेस्चन में 69 का राइट आंसर चैन करना है बेहया का जंगल इस निबंद संग्राय के लेखक कौन है 69 का राइट आंसर बताना है वो सभी को उतरे की सर बेहया की जंगल में कशन क्या कर रहे है जंगल में विहार कर रहे है जंगल तो बेहया का जंगल कशन विहारी मिस्र C नमबर आपका बिल्कु सही है C नमबर राइट आंसर है ठीक है जो घर फूंके जो घर फूंके निबंद संगराई किसका है 60 में जो घर फूंके नरेंद्र कोईली ज्यान चद्रवेदी गोपल चद्रवेदी सरय जोषी जो घर फूंके प्रदीप जी असमिठ थाकोर जी सभी लोग बताएं अरुण राजपूत जी चैन करो जो घर फुंके जो घर फुंके 60 नामबर का question है तो बोले सरु जो घर फुंकता है वो ग्यान ज्यान बोले ज्यान चत्रवेदी ज्यान ज़ादा देता है ज्यान है ना घर फूंके जो घर फूंके यान चत्रुवेदी यान चत्रुवेदी बी नमबर आपका सही है कौन सा निवंद संग्रे रविंद्र नात्यागी का नहीं है रबेंद्र नात्यागी का कौनसा निबंद संग्रह नहीं है वित्ती चित्र आडू का पेड़, देोदारू का पेड़, फूलो माले, कैक्टस अरजुन जी, राजिव जी, संजीव जी सभी लोग बताएंगे 61 नंबर का क्वेश्चन है 61 नंबर के क्वेश्चन में बताना है कौनसा निबंद संग्रह रबेंद्र नात्यागी का नहीं है आडू का पेड़, वी नंबर आपका बिलकु सही है बाकी भित्ती चित्र है देओदारू का पेड़ है फूलों बाले केक्टास एभी है आडू का पेड़ नहीं है भी आपका बिलकुस सांदार क्वेश्चन है बहुत बढ़िया अंगले क्वेश्चन के उड़ जाएंगे अंगला क्वेश्चन है यहापर भूलने के बुर्द निबन्द संग्रह है कि किसका है भूलने के बुर्द भूलने के बृत बासट में पता ये आरातिया जी उपासना जी राकेश जी भूलने के बृत बहुत भी बंपर टरीके से तो भूलने के बूलने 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 इसका अभी तक डाउनलोड नहीं किया कि सभी साथ यह डाउनलोड करने दोस्तों जीप पर सवार इंडियां यह आप से पूछा गया जीप पर सवार इंडियां 63 नमबर के question में सभी का उत्तर है सरद जोसी के c आपका विलकु सही है जीप पर सवार इंडियां सरद जोसी c नमबर बहुत बढ़िया question है अपसर की मौत अपसर की मौत निबंद संगरह किसका है अपसर की मौत 64 में बताएए प्रेम पोरी जी बैसनबी आनंद जी निसा जी लबली जी 64 में अपसर की मौत अपसर की मौत के रचनाकार बताना है अपसर की मौत सांदार बहुत बढ़िया और सभी लोग बता रहे कि सर बहुत ही चत्र तरीके से हुई अपसर की मौत कैसे हुई है चत्र तरीके से चत्र तो चत्र से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा चत्र तरीके से बताना है आपको ठीक है तो अपसर की मौत चत्र तो गोपाल चत्रवेदी बी नमबर अपसर की मौत कैसे हुई है उसर बड़े चत्र तरीके से हुई है अन्स जी बी नमबर आपका बिल्कुस है ये बूजत स्याम कौनतूं गोरी निबंद संग्राय किसका है 65 नमबर में 65 में तनू जी संद्या जी सरोच जी स्पी चत्रवेदी जी बूजत स्याम कौनतूं गोरी निबंद संग्राय राम अबद सास्त्री का है किसका माना जाता है प्रेम कोरी जी प्रदीप जी आनंद जी सभी लोग बताइए 65 नंबर का बहुत ही सांदार क्वेस्चन है अच्छा क्वेस्चन है सभी का उत्तर जा रहा है कि सर बूझत स्याम कौन तुंगोरी के 65 में राइट आंसर है राम अबद सास्त्री बूझत स्याम कौन तुंगोरी के निबंद संगरा है बूझत स्याम कौन तुंगोरी के निबंद आ चुपा है दोस्तों बूजद स्याम कौनतु गोरी निबंद किसका है ये निबंद है राम अबद सास्त्री का ये नमबर आपका बिलको सही हो जाएगा बूजद स्याम कौनतु गोरी बोले राम अबद गोरी राम अबद ठीक है याद करोगे नेक्ट है कौन सा ने बंद संग्रेर नर्वधा प्रसाद उपाध्याई का नहीं है, ये बताना है विजय कांत जी, चैन करो हरिस्चंद जी, नर्वधा प्रसाद उपाध्याई का एक भोर जुगनों की सब्द और धर्ती, शुनो दे उता या प्रभास की सिपियां नर्वदा प्रसाद उपाध्याय का कौन सा नहीं है 66 नंबर के question में शबी लोग बताएंगे right answer क्या जा रहा है right answer right answer बताना है कि सर नर्वदा प्रसाद उपाध्याय का एक भोर जुगनू की एतो है ठीक है सुनो देउता A B है सुनो देउता नर्वदा नर्वदा चलना है प्रभास की सीपियां कहा मिली नर्वदा में लेकिन सब्द और धरती ये नर्वदा प्रसाद का नहीं है B नंबर आपका बिलकुँ सांदार question बताएं आपने बजेतो बंसी गूझेतो संक निबंद संगरा है आप लोगों को इनके practice करना है बार बार एक दो बार वीडियो को जरूर देख लिया करो दोस्तो बजेतो बंसी गूझेतो संक है ये निबंद संगरा है इसके लेका कौन है कंचन जी 67 नंबर का question है राइट आंसर बजेतो बंसी और गूझेतो संक है 67 नंबर का question बताना है और सभी का अंसर है कि सर बजेतो बंसी गूझेतो संक है 67 में स्री राम परिहार C नंबर आपका सही है स्री राम परहार आपका बिल्कु सही है बजेतो बंसी और गूझेतो संक हाँ हाँ नेट जय आरएप के लिए भी उपी होगी है आप लोग ऐसे ही बता सकते हो बतादो किसको पता है चीड़ों पर चांदनी चीड़ों पर चांदनी निबंद संग्राई के रचनाकार कौन है बताइए मोटी वेशनल जी विजय कांत जी शबी लोग बताएंगे चीड़ों पर चांदनी और सभी का उत्तर है कि सर चीड़ों पर चांदनी कैसी लगती है चीडों पर चांदनी बड़ी निर्मल निर्मल लगती है निर्मल से निर्मल वर्मा वी नमबर आपका सही है चीडों पर चांदनी कैसी लगती है निर्मल निर्मल वी नमबर नहमी चंदर जैन की निबंद संग्रह का प्रिकासन बर्स के अनुसार सही अनुकरम क्या है नयमी चंद्र जैन 59 नंबर का कोस्चन है नयमी चंद्र जैन के सही अनुकरम बताना है कौन सा सही अनुकरम है 59 नंबर का कोस्चन है कौन सा सही आंसर है 59 में और नयमी चंद्र जैन की बात आई है तो सभी लोग बता रहे कि सरन्यमी चंद्र जैन, अधूरे साक्षातकार, रंग दर्शन, बदलते परिप्रेक्च और जनांतिक ये आपका सी राइट आसर हो जाएगा रिंकी बर्मा जी, आरूसी मीना जी, C नमबर अदूरे साक्षात कार, रंगदर्सन बदलते परिपेक्च और जनानते ठीक है, very good, अंगला कोस्चन है लगू मानव के बहाने हिंदी कविता पर एक बहस लगू मानव के बहाने हिंदी कविता पर एक बहस, इसकी रचनाकार बताना है, इसके रचनाकार कौन है, रचनाकार बताईए, लगू मानव के बहाने हिंदी कविता पर एक बहस, सत्तर नमबर का ये कोस्चन भी कई बार आ चुपा है, इसने बंद संग्राय के रचनाकार कौ हैं बहुती सांधार क्वोस्टन हैं बहुती बड़ीन क्वोस्टन है दोस्तों लगू मानव के बहाने के बना सा अथा तो सुंदर जिग्यासा निवंद संग्राई के लेकक वन एकत्तर में अथा तो सुंदर जिग्यासा मुक्तिवोध हैं रगवीर साय हैं रवेश कुंतलवेग हैं रवेश चंद्र साय हैं अथा तो सुंदर जिग्यासा ये बताना है प्रदीप पाठक जी बताईए अड सबीक वंद्र संग्रई की लेकग है अंसर है किस निबंद संग्रई के लएख़ कौन है एक साहित्यक की डायरी कई बार एक कॉस्चन आया एक साहित्यक की डायरी इस निवंद संग्राई के रचना कार कौन है मुक्तिवोध हैं रगवीर सहाय हैं हरी शंकर पड़साय हैं कौन मान जाते हैं दोस्तों चैन करिए जड़ी से एक साहित्यक की डायरी एक साहित्यक की डायरी निवंद संग्राई के लेकक कौन है लेकक बताना है और सबी लोग बता रहें कि सर एक साहित्यक की डायरी की क्या हो गई मुक्ति हो गई मुक्ति तो मुक्ति से आपका उत्तर हो जाएगा मुक्ति वोध ये नमबर आपका सही है ठीक है निबंदकार को आने कुवर नाराण है असोग बाचपई अलका पाठक केलास बाचपई पावभर जीरे में पावभर जीरे में ब्रह्म भोज इसके निबंदकार बताना है अंजली जी पिंकी जी संजू जी छुनीता जी तेहितर यानि की 73 नंबर का कोस्टन है सभी लोग बता रहे कि सर पावभर जीरे में ब्रह्म भोज इसके जो रचनाकार है असोग बाचपई वी नंबर आपका बिलकुँ सही है राई आनसर है ठीक है पावभर जीरे में ब्रह्म भोज असोग बाचपई की दोस्तों, क्या माना जाता है, निबंद माना जाता है, फ्य नंबर आपका सहिए, ठीक है, पुरिसरसोग बाछपैने, पावहर जीरे में क्या करवा दी है, ब्रह्म् में बोज करवा दी है, ठीक है, नेक्ष्ट, अंगले Question की और हम बढ़ेंगे, अंगला Question यहां पर है, अंग और से हम जोसी हैं हरी मोहन जा है अपूर्वानन्द है अक्षय जैन है अंग्रेजु भारत मत छोड़ो कि गजबसा निबंद है अजबसा और गजबसा तो यहां पर राइट आंसर है किसे अंग्रेजु भारत मत छोड़ो यह है अक्षय जैन अक्षय जैन डी नंबर इनका द अपना अपना राग निबंद संग्राय किसका है 75 नमबर का बताईए सविता जी राइट आंसर असमित जी अपनी अपनी डपली अपना अपना राग इस निबंद संग्राय के रचना कारगोन है मनुझ गुपता जी 75 नमबर का क्वेश्चन है और 75 नमबर के क्वेश्चन में आपका अपनी अपनी धपली अपना अपना राग चेंड करो Self Study Classes का एप जिन भी सात्यों ने डाउनलोड नहीं किया है वो सभी साती Self Study Classes ये वाला जो एप है सभी साती डाउनलोड कर लेंगे ठीक है और जिन भी सात्यों को दोस्तों पोर्स में अडवीसर लेना है अभी आप मात्र 15 रोपे में अडवीसर ले सकते हैं ठीक है और आपको अगर नोडस मंगवाना हिंदी साहित के इतिहास के तो नोडस भी मंगवा सकते हैं नीचे नंबर है संपर कर सकते हैं अपनी अपनी धपली अपना अपना राग यानि की 75 नंबर का question है उत्तर है क्या right answer है अपनी अपनी ढपडी अपना अपना राग वो है विजय देवनाराण साही ठीक है right answer है आपका जो ये नंबर है विजय देवनाराण साही हो सही है अपनी अपनी ढपली अपना अपना राग हम लोगों की बुद्धी ब्रद्धी किस रीती से होगी छेतर में हम लोगों की ब्रद्धी किस रीती से होगी किस रीती से होगी मोहलाल विश्णूलाल पंडिया ये निबंद बताना ये निबंद किस ने लिखा हम लोगों की ब्रधी किस रीति से होगी कमला ठाकुर जी बताओ 76 नंबर के क्वेस्चन में बताना है चैन करना है साथ यह बहुत ही सांदार क्वेस्चन है जल्दी-जल्दी से बताओ फटापट से चेंड करो हम लोगों की ब्रद्दी किस रीती से होगी निबंद किस ने लेखा है 76 में बहुत ये अच्छा क्वेश्चन है सभी लोग बता रहें का यानि की मोहलाल विश्णुलाल पंडिया ये का नमबर जो है वो सही है हम लोगों की ब्रती किस रीती से होगी जो का नंबर है पूराइट आंसर है ठीक है वेरी गुड खामोस नंगे हमाम खामोस नंगे हमाम में नंगे हमाम में निबंद संगरा है किसका है 77 77 नमपर का क्वेस्चन है खामोस नंगे हमाम में निबंद संगरा है किसका है तो चेन करो जदी से बताओ विसाल जी बहुती सांदार question है रोज रात त्री नो बजे एकलास होती है सभी सातियों के लिए ठीक है चेंड करना है आलोक जी यहाँ पर उत्तर बताईए पहले खामोस नंगे हमाम में निबंद संग्रें ये किसका है 77 नंबर का question है सभी का उत्तर है ज्यान चत्रवेदी ज्यान खामोस नंगे हमाम में ज्यान ज्यान से ज्यान चत्रवेदी बी नंबर आपका बिलकु सही है राइट आंसर है ज्यान चत्रवेदी सांदार question बहुत बढ़िया अंगले question की ओर हम जाएंगे तब तक सभी साती like कर दो दो है एना रश्मी पाठक जी चौरे का दिया बताओ अच्चा question है चौरे का दिया कि निबंद संग्राइक इसका अठत्तर में अठत्तर का राइट आंसर चौरे का दिया चौरे का दिया बताइए जदी से चौरे का दिया बताना है चौरे का दिया बताइए तो 78 में सभी का उत्तर है कि सर्थ चौरे चौरे का जो दिया है न विश्व में प्रशिद्य कैसा है विश्व में चौरे का दिया चौरे का दिया तो विश्व में क्या है प्रशिद्य विश्व प्रशाद विश्वनात प्रशाद ये नंबर ठीक है चौरे का दिया विश्व में प्रशिद्य है ठीक है जुलूस रुका है जुलूस रुका है कई बार पूछा गया है दीपक गरी जी जुलूस रुका है सभी लोग बताएंगे रोज रात्री नो बज़े इस किलास से सभी को जुड़ना है दोस्तों है ना और अभी 9.45 पर किलास आएगी अपने टिर्की गुरू यूटूब चैनल पर 9.45 पर आएगी है ना सभी लोगों को वो किलास भी देखना है 9.45 वाली जुलूस रुका है किस ने बंद संग रहे कैसे रुका है जुलूस पुरिसर जुलूस रुका है लेकिन जुलूस कैसे रुका है बड़े ही बिबेक से रुका है बिबेक बिवेक से रुखाय जुलूस रुखाय लेकिन बिवेक से तु बिवेक की राए आपका B-number बिलकु सही है B-number आपका राइट आसर है Next है कौन सेव पूज़न सहाय को हिन्दी भूषन के नाम से संबोधित करते थे निम्न मेंसे बताना है कि कौन स्योपूजन सहाय को हिंदी भूषन के नाम से संबोधित करते थे प्रेम कोरी जी नीलम जी जिन भी सात्यों को नोट्स मंगवाना हिंदी साहित के वह संपर कर सकते नोट्स अपने घर पर मंगवा सकते हैं और MPT वाले जितने भी साती हैं, अब इसे तैयारी चालू कर दो, है ना, तो आप निश्चत रूप से दोस्तों बहुत आंगे पहुंचोगे, अरबिंद जी, कौन स्यो पूजन सहाय को हिंदी भूशन के नाम से संबोधित करते थे, असी का उत्तर वतना है, और असी में सभी का उत्तर है कि सर, को करते थे, कौन, बयोगी अरी, निराला जैसंकर प्रसाथ कौन करते थे, सभी का आंसर आया कि सर, स्यो पूजन सहाय को हिंदी भूशन के नाम से संबोधित करते थे, कौन, निराला, यानि सी नंबर आपका बिल्कु सही है, सी नंबर राइट आंसर है, दोस्तोती यहाँ पर आपके असी question जो है ने बंत के कंप्लीट हो जाते हैं आप लोगों के लिए बहुत ही महत्पूर हें ना हिंदी आलोचना की शुरुवात किसके द्वारा होती है आप से क्वेश्चन पूछा गया है बताओ प्रेम घन के द्वारा बाल कश्ण बट्टे दौनों या फिरिन मैंसे कोई नहीं ठीक है हिंदी आलोचना की शुरुवात किसके द्वारा होती है एक नंबर का क्वेश्चन है सभी को पताए कि सर प्रेम घन और बाल कड़ बट्टे यानि कि आपका जो C नंबर है C नंबर आपका बिलकुँ सही है C नंबर आपका दौनों राइट आंसर हो जाएगा हिंदी आलोचना की शुरुवातिनी के द्वारा होती है ठीक है और आपको पताए भारतेंदू मंडल के ए दोस्तों लेखक मार जाती है दौनों है ना उसके बाद नेक्स्ट कोच्चर न सबसक्रות का जन जनक Kिससे कहा जाता है Bienожारेक समिक्चा का जनक हरतेंदू जी प्रेमगन प्र नारणमी स्त्र या फिर बाल्यक्रश्णन Analytics as dip olur बोहारेक समिक्चा का जनक किससे कहा जाता है सांदार कोस्टन है लगवग सभी को पताओगा दो नंबर को उर राही टांसर है कि सरवाल करश्ण भठ को बहुँहालेंग समिक्छा का जनक यह आना जाता है किसे वालकन भठ्टजी को डी नंबर आपका बिलको सही है टी नंबर ठीक है बहुत बढ़ी या नेक्स्ट कोस्चन सचते समा आ लोचना शीरसक आ लोचना यह पिंग दोस्तों निगी आद आ Sergio जासा किसने लिखी है प्रतिवा जी कंचंची मन्ना तनीता जी तीन नंबर का क्वेश्चन है और सच्ची समालोचना में आप लोगों को वताना है सच्ची समालोचना जिन भी सातियों ने एप डाउनलोड नहीं किया दोस्तों सेल्फ स्टडी किलासेस तो सेल्फ स्टडी किलासेस का एप सभी साति डाउनलोड कर लेंगे सच्ची समालोचना सीर्षक आलोचना एक लिखी किसने हैं यह सांदार कॉस्चन पूछा है तब आपका उत्तर है सरवाल करन वटने यह नंबर आपका विल्कु सही है मार्क्स आलोचक नहीं है यह आपको बताना है चार नंबर की क्वेश्चन में मार्क्स बादी आलोचक नहीं है मुनेंदरपाल जी स्पी चत्रवेती जी बताइए मार्क्स बादी आलोचक यह क्वेश्चन आ चुका है बहुत ही इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों पिछली बढ़े कोस्चन आया था निम्न में से बताइए कौं सा मार्क्स वादी आलोचक नहीं है ना तो यहां पर राम्विला सर्मा है से उदान से जोहानवी है चार नंबर का क्वेस्चन है चार नंबर की क्वेस्चन में सभी का उत्तर है कि सर सांती प्रियदोवेदी नहीं है घी अमबन आपका बिल्को सही है, राइट आंसर है, तुलिनात्मा का अलोचना को किसे ने प्रारम किया, यानि कि तुलिनात्मा का अलोचना के जनक कौन माने जाते हैं, तुलिनात्मा का अलोचना के जनक कौन माने जाते हैं, शबी लोग बताएंगे दोस्तों, कितना अच्छा क क्युक्षचिन प्विच्च्चिन पूचा गया है तुलि नातमक आलोचना का जनक किसे माना जाता है राम्चन शुकल है पदम से सरमा या फिर किसे माना जाता है अच्छा question है और तुल्णा अपन ने कि वह ने काई की तुल्णा पदम पदम की तुल्णा पदम तो पदम से हैँ शर्मा ठीक है के इनेद माना जाता है दोस्तों तुल्णा अत्मक आलूचना का जिनाक 5 नंबर की question में इसके बाद यहाँ पर आते हैं मिस्ठ बंदू में त्वारा लेके hindi नवरत्न पुस्तक कब प्रिकास्यत हुई यह कुछूस्टन पिछली बार पंजाब मास्टर केडर में आया था अ कर द आती है तो तर क्या होता है छह नंबर कड़िश्चन है छह नंबर की क्वेश्चन में 1910 नवरतन है और नव में प्लस एक करदोस हो जाएंगे 10 तो 1910 इस भी सी नमबर आपका सही है ठीक है देव और बिहारी पुष्टक के लेखक कौन है देव और बिहारी देव और बिहारी लाला भगवान दिन दीव और विहारी मिस्त्रion विक्षन विहारी सी विक्षन विहारी मिस्त्र भी आपका संदार राइंट कोश्चन है थैक है अंगले कोश्चन को वर हम बढ़ेंगे सबी साती आजाएं जंदी से यहां पर कॉस्चन है कभी करतब नामग कुष्टक के लेखक कभी करतब राट नमबर के क्वोस्चन है कभी कर्टब नामकुष्टक के लेखक कौन है कभी कर्टब बताना हरियोद है दिनकर है महाविर परसाद दुवेदी है या फिर कौन है कभी कर्टब बताना है कभी कर्टब कभी कर्टब आठ नंबर का क्वेश्चन है आठ नंबर के क्वेश्चन में शबी का अंसर क्या जा रहा है कभी करतब कभी का करतब क्या है कभी करतब नावा कुछ तक बताइए पुलिशर कभी का करतब है महावीर की पूजन करें महावीर है ना तो महावीर का प्रशाद लें कभी का करतब है महावीर का प्रशाद सी नंबर सी नंबर आपका राइट है प्रदीप जी पंकजी सुनील जी साहित्या लोचन क्रती के रचनाकार रामकुमार बर्मा स्याम सुन्दरदास लच्वी कांद बर्मा या फिर महावीर पिरसाद तोवेदी साहित्या लोचन बताना है साहित्या लोचन कैसे होंगे कभी आप लोग ने कलपना की साहित्य के लोचन सुन्दर होंगे सुन्दर मनुच गुपता जी सुन्दर होंगे तो स्याम सुन्दरदास बी नमबर आपका सही है विश्वास मलिक जी राजेस जी साहित्य के लोचन कैसे बुले बड़े सुन्दर है ठीक है रस्मी मानसा पुस्तक के लेककों ने दस नमबर में रस्मी मानसा बताना है दोस्तों बताईए जन्दी से चैन करो राइट आंसर में बहुती बड़िया क्वेस्चन है चैन करना रस्मी मानसा पुस्तक के लेकक रस्मी मानसा और रस्मी की मनसा क्या है रस्मी की मनसा दस नमबर की क्वेस्चन में पुलिसर राम चंद्रे शुकले के आड अंबर है जो बिल्कुल शही है राम चंद्रे शुकले करत त्रिब्याणी में किसका वरनन नहीं है किसका वरनन नहीं है कबीर तुलिशी जायसी या फिर सूर किसका वरनन नहीं है पारवत्ती देवी जी किसका वरनन नहीं है बहुत त important question है रामचन सुकलिक्रत त्रवेणी में किसका वरणन नहीं है ये question पूछा गया 11 नंबर का right answer है और आपको बताए कि सर जाय सी तुरसी सूर इनका वरणन है बकि कबीर का वरणन नहीं है त्रवेणी में आपका उत्तर ये नंबर बिलकुल सही है ये नंबर right answer है next बिहारी की बाग विभूती नामक उस्तक के लेखक वन है बिहारी की बाग विभूती बारा नंबर में वीडियो को सभी साती सेयर कर देंगे दोस्तों बहुती सांदार question है तो यहां पर बिहारी की ब बाग विभूती नामक उस्तक के लेखक वन है ये बताना है आपको बारा नंबर की question में रशने संकर सुकल है रशने बिहारी मिस्रे विश्वनात प्रिसाद मिस्रे पदम से है शर्मा है तो यहां पर right answer बारा नंबर की question में सभी का उत्तर है कि सर बिहारी की बाग विभूत क्यानि कि 12 नंबर का उत्तर है इसक विश्वुनात प्रिसाद विष्वनात बिहारी की वाग वी भूती का इसे विष्व के प्रिसाद से विश्वनात प्रिसाद शी नंबर आपका बिल् GOT सांधर question पुस्तक बताना है घोश्वामी तुलिशी दास की सिदास के वाल करन बटकी राम चंशुकल विश्वनात या फिर गंगा प्रशाद गोश्वमी तुर्शी दास नामक पुष्टक के लेखक कौन है कितना वड़िया सा क्वेस्चन आप लोगों से पूचा गया है सांदार क्वेस्चन अब लाइक तो बनता ही है तो सबी लोगों ने 13 नंबर के क्वेस्चन में लगाया कि सर्राम चदर सुकल गोश्वमी तुर्शी दास ठीक है नेक्स्ट है कला में अभी वेंजनाबाद पुस्तक के लेखक कौन है कला में अभी वेंजनाबाद कला में अभी वेंजनाबाद किसके करचना कार आपको बताना है लच्मी नाराण सुधानसू बिने मौहान सर्मा, डक्टर सतेंद्र, केशरी, नाराण सुकल है, कौन है चौधा का राईट आनसर बताना है उस अभी का उतर है लच्मी नाराण सुधानसू यानी कि जो आपका ए नंवर है, ये नंबर बिलकुल सही है ये नमबर लच्चमिनार सुदान सुराइट अंसर है ठीक है उसके बाद यहां पर आते हैं अंगला कोश्चन है काप में रहसवाद आलोचनातमक पुस्तक है तो किसकी है काप में रहसवाद निराला पंत या फिर किसकी है दोस्तों किसकी मान जाती है काप में रहसवाद निराला पंत या फिर महादेवी वर्मा काप में रहसवाद आलोचनातमक पुस्तक बताना है बहुती संदर कोश्चर पूछा गया और सबी लोगों ने बताए कि सरकाप में रहसवाद काप में रहसवाद जैसे कर प्रसाद यानि कि आप का उत्तर है प्रिसाद काव में रहस्चबाद का प्रिसाद ले लो काव में रहस्चबाद का प्रिसाद प्रिसाद लेना है अपन को ठीक है पंत और पल्लाव उस तक किसकी है दोस्तों पंत और पल्लाव पंत और पल्लाव नाम से किसने लिखी है यह कोस्चन आपको बताना है पंत और पंलाव नाम से पंत और पंलाव नाम से प्रिसाद पंत सांती प्रिय दवेदी निराला इन में से आपको चैन कर ना है पंत और पंलाव में से तो पन्त और पल्लौ में 16 नंबर का क्वेस्चन है 16 नंबर की क्वेस्चन में सभी का उत्तर जा रहा है का त्हज़ें कि निराला का नंबर आपका बिल्कुँ सही है पन्त और पल्लौ निराला ठीक है पुत्री भारत की संत्य परंपरा अलोचनात्मक पुस्तक की लेकक बताना है, चैन करना है पुत्री भारत की संत्य परंपरा संत्य परंपरा अलोचनात्मक पुस्तक की नहीं है अठारा नंपर में, कौनसी नहीं है पुस्पराज जी, लबली जी, साधना जी और जिन भी सात्यों को दोस्तो नोट समंगबाना हिंदी साइट के आप नोट समंगबा सकते हैं, बहुती सांदार है कौनसी पुस्तक नंद दुलारे बाजपई की नहीं है, ये बताना है जिन भी सात्यों को एडवीसर लेना है, बिस्तरित पढ़ना है तो आप 15 सुरूपे में दोस्तो बिस्तरित पढ़ सकते हैं, एडवीसर ले सकते हैं कौनसी पुस्तक नंद दुलारे बाजपई की नहीं है, अठारा का राइट आंसर बताना है पर उत्तर है कि सर्वो सूर साहित नहीं है, सूर साहित नहीं है, बाकि आदुनिक साहित, नया साहित नहीं प्रश्न, हिंदी साहित बीस्वी सतापदी कि नंदुलारी बाचपे की बाकी सूर साहित नहीं है भी नमबर आपका सही है फिर सूर साहित किसकी है बता ये कौनसी पुष्टाक हजारी परसाद दुवेदी की नहीं है बताओ हजारी परसाद दुवेदी की कौनसी नहीं है ऐसी question बहुत आ रहा हैं दोस्ते ऐसी इस type के जो question है बहुत पूचे जाते हैं ठीक है 19 नंबर का question है 19 नंबर में बताना है तो बताओ कबीर तो है कबीर तो आपको बताए कि सर कबीर तो है है ना इंदी साहित की भूमिका भी है नात संप्रदाय भी हजारी परसाद दुवेद कबीर तो आपको बता है उसके बाद यहां पर आता रीती काभी की भूमिका पूस्थक के लेकक क望 न है पताईंक काभी की भूमिका बता पूस्तखकले प्धी अमारे साती हैं धोस्तों치 ग्वीजिटी पीजिटी वाले, एंपीटेट वाले, मास्टर केडर, हपीटेट, हटेट आदी वाले जो भी साती हैं, जिनको एड़ीसर लेना हिंदी साहित को विश्त्रित पढ़ना है, थेओरीट केल पढ़ना है दोस्तों, तो आप 1500 में एड़ीसर ले सकते हैं, 12 महिने की वैले डिटी है, रीती काब की भूमिका पुस्तक के लिए का क्वण है, 20 नंबर का क्वश्चन है, सभी का उत्तर है कि सर रीती काब की भूमिका पूची है, तो रीती काब की भूमिका किसने निभाई, नागेंद्र, नागेंद्र, नागेंद्र याद कर लेना डाक्तर, न रृती कभ़ि की भूमी का गुछन गारा है बोले गाभी नगैंद्र जी निभाएंगे नगैंद्र ठीक है क्वंसी पुस्तक स्योदानसे चोहां की नहीं है कि की सब्सक्त कुछ नहीं है-एक कव्चेन आपसे पूछा गया 21 number का question है और कोजी पुष्टक नहीं है सियोधानसे चोहान की इतंतर क्या हो जाएगा कि कीस में इतंतर हो जाएगा भी यानि की नंदन पंथ ये नहीं है प्रगति बाद ये तो है साहिती की परक सियोधानसे चोहान आलोचना के मान ये दोस्तों बहुत अच्छे से कर ले ना एक दो बार वीडियो को देख भी लेना प्रगतिवाद किस की है स्योधान से जोहान ठीक है साहित्य की परक और आलोचना के मान ये भी स्योधान से जोहान की है बाकि आपका उत्तरसाई हो जाएगा क्या हो जाएगा इक 21 नम्बर की question में right answer हो जाएगा सुमित्रा नदन पन्तय यानि B नमबर ठीक है B नमबर next है रस से ताउन मास्था के चरन ये पताइए किसकी रचना है रस से तााउन मास्था के चरन 22 नमबर का question है तो आपको बताई आस्ता के चरण हो या फिर रस सिधान्थ हो ये पूछी जाती है कई बार मुकेश जी बताईए ससी जी, पिंकी जी, बिंदू लता जी 22 नमबर के question में तो रस सिधान्थ रस सिधान्थ तथा आस्ता के चरण के पुस्तके किसकी है 22 नमबर का question है पुत्तर है डाक्टर नगेंदर बी नमबर आपका बिल्कु सही है बी नमबर राइट बहुत बढ़िया अंगले question क्यों रम बढ़ेंगे अंगला question है आप सभी शातियों के लिए दोस्तों यहां पर आजाते हैं सभी सातिय आजाओ जदी से साहित्य समालोचना आलोचना अत्मक पुस्तक के लेखक कौन है साहित्य समालोचना साहित्य समालोचना आलोचना अत्मक पुस्तक के लेखक बताना रामकुमार बर्मा डक्टर नगेंद्र नेवी चंद्रजेन या पिर राम्मिलास सर्मा साहित्य समालोचना आलोचना अत्मक पुष्टक के लेखा कौन है कि इस नंबर का क्वेस्चन है कि इस में बताना है बताईए जाहित्य समालोचना पूचा गया है अब साहित्य समालोचना तो लगबग सभी से बनेगा 23 नमबर के question में और 23 में आपका उत्तर है कि सर्राम कुमार बर्मा साहिए साहित्य समालोचना ठीक है नेक्स्ट है प्रगति सील साहित्य के मान दंड ये भी कई बार है प्रगति सील साहित्य के मान दंड समीक छात्मा क्रती के किसकी है 24 नमबर का question पूचा गया है आपसे 24 नमबर में सबी लोग बताएंगे 24 का right answer तो प्रगति सील साहित के मान दंड मान दंड किसकी मान दंड बताओ 24 नमबर में 24 में शही उत्तर है कि सर प्रगति सील साहित के मान दंड यानि कि उत्तर है रांगे रागों रागों के भी कुछ मान दंड है मान दंड है किसके मान दंड को बगड़ना है मान दंड है किसके रागों के रागों के मान दंड पे चलना है रागों के मान दंड तो रांगे रागों याद रखो ठीक है सबी साती सेयर कर देना दोस्तों हैना कविता की तीसरी आँख बताना है मिर्दुला अगर कि प्रभाकर स्रोत्रिये माता प्रसाद गुपते हैं कविता की तीसरी आँख 25 नंबर का क्वेस्चन है और सबी लोगों का बहुती सांदार क्वेस्चन आ रहा है कविता की प्रभाकर सोत्रीए याद रख लेना है कविता की तीसरी आंग है ना, प्रभाकर सोत्रीए, उले desconti है, scontriy, कविता की तीसरी आंग激सोती है, sotriy सामाइनी एक पुनर बिचार, 26 नमबर में कामाइनी एक बार पुनर विचार तो करो मैंने कई बार आपको बताया है याद भी करवाया अक्टरिक भी बताई है है ना कामाई नी एक बार उनर विचार तो करो पुणर विचारतो करो कामाईनी है ना मैंने कई बार आपको बताए एक बार क्या हुआ मुक्ती बोद जी को देखने आये होंगे पाउने आते ना देखने पाउने आ रहा है आज देखने तो आये देखने अब लड़की भी आये देखने मना कर दी बोले नहीं मुझे साधी पता है मुक्तिवोद जी क्या बोले कामाईनी एक बार पुनर विचार तो करो कौन मुक्तिवोद मुक्तिवोद पुल नहीं चांद का मुह टेडा है पुल चांद का मुह टेडा है तिनकी एक रचना चांद का मुह टेडा भी है ठीक है तो यह सी नंबर कामाईनी एक बार वो बनेना समस्या, एक बार बोल देना, एक बार पुनर विचार तो कर लो, हैना, दूसरी परंपरा की खोज, दूसरी परंपरा की खोज बताना है, जदी से बताइए, हैना, आपन ऐसी ट्रिक बना लेते हैं, ये बास्तविक्ता नहीं है, आपन तो याद करने के लिए थोड तो दूसरी परंपरा की खोज पुस्ता किस से क्या वयाद हो जाता है अपन को ठीक है तो बता ही रांबिला सर्मा नाम बार्सें सियोधान से चौहान देवी संकर अवस्ती पता ये रोहिनी जी माया त्रपाटी पुस्पा वीरेद्र जी राजी सुरी कुमुद जी दूसरी प देरा दूसरी परंपरा की कोज करते हैं नाम के लिए तो नाम से उत्तर हो जाएगा नाम वार्ष है नाम वार्ष है वी नमबर दूसरी परंपरा की कोज नाम वार्ष है ठीक है तुलसी आधनिक बातायन से किसकी आलोच चकरतियत तुलसी आधनिक बातायन से आधनिक बातायन से आपको बताना है, सभी लोग बताएंगे गुलाब जी, लाइक जरू कर देना और सेयर कर देना दोस्तों, सेल्प स्टडी क्लासे इसका एप डाउनलोड कर लेना इनको नोट्स मंगवाना है, नोट्स भी मंगवा सकते हो, 28 नंबर का क्वेस्चन है, 28 नंबर के क्वेस्चन है, सभी लोग बताएंगे, बताओ है ना, बोले सर, तुनसी आधनिक बातायन से, आधनिक मेग से बात करते हैं, बात आधनिक मेग से बातन करते हैं, मेग तुनसी, आधनिक मेग से क्या करते हैं, बातन करते बोले सरा आधनिक मेग से बातन करते हैं आधनिक मेग से मेग मतला मेग से हो जाएगा क्रमेश कुंतन मेग तुलसी आधनिक मेग से बातन करते बातन है ना बातन करते तो बातन से बाताइन अपन को याद कर लिना कौन सी पुस्तक नामबार से कि नहीं है नहीं है बताना ह दोस्तो 39 नंबर का question है 39 नंबर में आपको पता है किसम छाय बाद छाय बाद तो एक नाम है तो नामबार्स जिन्थ्ट-सरบा यह दोस्तो नामबार्स है कि नहीं है इक हम यहाँ पर अपन आते हैं ठीक है यहाँ पर आते हैं यहाँ पर देखो कि कविता के नए प्रतिमान ये भी नाम बारसें की कविता नाम है किसी का तो नाम बारसें बाद वे बाद संबाद करते हैं लोग काई के लिए नाम के लिए भी नाम बारसें की है है ना बाकी सिद्ध सरायपा नहीं है प्रगति बाद एवं प्रेम चंद ब्रासत के सवाल बताओ इस पुस्तक के ले का क्वन है प्रगति बाद एवं प्रेम चंद ब्रासत के सवाल ब्रासत के सवाल तो यहां पर 30 नंबर का क्वेस्चन है मुकेश जी गगन जी सभी लोग ब 30 नंबर कहां गया यहां पर आपन को याद रख लेना सियो कुमार मिस्त्र सियो कुमार मिस्त्र प्रगतिबाद एवं प्रेमचंद ब्रासत के सवाल प्रासत के सवाल पूचा है तीस में तो उत्तर लगाना है सियो कुमार मिस्र की है ये कि सियो कुमार मिस्र की रचना है दोस्तों कुल्दी प्रजापती जी है ना सुमित्रा नंदन पंत नामक उस्तक के लेका को ने सुमित्रा नंदन पंत बताओ पंत 31 में बताना है सुमित्रा नंदन पंत नामक पुस्तक आर्टी जी रोली जी जन्दी से बताईए और सुमित्रा नंदन पंत यानि की 31 नंबर का ग्वेस्चन है और सभी का उत्तर क्या जा रहा है सुमित्रा नंदन पंत कि पुस्तक बताना है, शुमित्रा नंदन पंत, जन्दी से बताईए, शुमित्रा नंदन पंत बताना है सबी को, बताईए, जन्दी से, यहां पर आपका सही उत्तर क्या जा रहा है, पुलिसर के जो नंबर है, शुमित्रा नंदन पंत, पंत पूचा है, तब यहां पर आपका राइट अंसर हो जाएगा कि सर, यह जो रचना है, यह नामबार से की है, शुमित्रा नंदन पंत, बी नंबर, ठीक है, यह भी अपन को याद रख लेना, ठीक है, नामबार से लगाओ, अब देखो इसके बारी में अपन और भी पढ़ेंगे, यहां पर कविता, यह बताईए जग्दी से, चैन करो, अच्छा क्वस्चन है दोस्तो, चैन करिये जग्दी से, और यहां पर राइट आंसर हो गया, सर, 32 नंबर में बिलकुँ सही आज से लगाए, नंद किसूर, नबल, भी आपका राइट आंसर है, ठीक है, बहुत बढ़िया, अंगला कोश्चन है, महावी परसाथ दुवेदी और हिंदी नवजारण कुस्तक के लेकक क्वन है, कुस् महावीर परसाथ दुवेदी, महावीर परसाथ दुवेदी, यहां पर आपको बताना है, जल्दी से बताईए महावीर परसाथ दुवेदी और हिंदी नवजारण कुस्तक के लेकक क्वन है, 33 नंबर की क्वेश्चन में, तो राम बिला सर्मा सी नंबर आपका सही हो जाएगा, ठीक है, कौनसी पुस्तक अग्गे ने नहीं लिखी, अग्गे ने कौनसी ने लिखी, अग्गे ने कौनस की नहीं लिखी है, कि चैन करना है, जल्दी जल्दी से बताइए, और सभी का सांधार क्वेश्चन आया, 34 नंबर की क्वेश्चन में, बहुत बढ़ी है, राइट अंसर, राइट अंसर की सर, सब्वेता से संबाद, ये अग्गे की नहीं है, डी नंबर आपका सहिए, अगला क्वेश्चन है, प्रेम चंद सामंत के मुनसी, बहुत अच्छा क्वेश्चन, 35 नंबर में, 35 में बताइए, प्रेम चंद सामंत के मुनसी, प्रेम चंद सामंत के मुनस प्रेयम चंद सामंत के मुल्सी प्रेयम चंद सामंत के मुल्सी सांधार पॉस्चन और शबी लोगों का अंसर आ रहा है कि 35 नंबर के कॉस्चन में आप लगा दो डाक्टर धरंबीर प्रेयम चंद सामंत के मुल्सी 35 का बिलकुस सही आंसर है अंगले कोस्चन के और बढ़ेंगे दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर देना सभी साती है ना यहाँ पर आ जाओ अंगला कोस्चन है आपका हिंदी कोविद रतनमाला के लेखक कौन है हिंदी कोविद रतनमाला के लेखक कौन है हिंदी कोविद रत्नमाला हिंदी कोविद रत्नमाला सांदार कोस्चन है हिंदी कोविद रत्नमाला कैसी होगी शुंदर ही होगी हिंदी साहित विमर्ष के लेका कोन है 37 नमबर में हिंदी साहित विमर्ष 37 का राइट अंसर बताना है 37 में, तो हिन्दी साहित, विमर्ज, हिन्दी साहित में विमर्ज करना है, अपण को भुल सर, हिन्दी साहित, विमर्ज को रचनाकार है वो कौन है? पदुमलाल, पुंणलाल, बक्सी, C नंबर आपका बिलकु डिये, ठीक है? जन्दी से बताओ, बाजबी, कपोतबी और पपीहाबी, इसके रचनाकार कोने धरमबीर है, मुत्रा राक्चास धरमबीर भारती या फिर प्रेमचंद है, कबीर बाजबी, कपोतबी, पपीहाबी, 38 नमबर का कॉस्चन है, 38 नमबर में राइट आंसर है, इसारे डाक्टर धर धरमबीर की रचना है, डाक्टर धरमबीर, ठीक है, कबीर बाजबी, कपोतबी और पपीहाबी, सांदार कोस्चन, ये नमबर बिलकुस है, निराला की साहित साधना के कितने भाग है, चैन करदो जन्दी से, सांदार बहुत बढ़िया कोस्चन है, और शबी लोग बता रहें कि सर, निराला की साहित साधना, ठीक है, निराला की साहित साधना बताना 49 नमबर के क्वेस्चन में, और 49 में सभी का उत्तर है, क्या, तीन, तीन यानि बी नमबर बिलकुस है, ठीक है, चायाबाद का पतन पुस्तक के लेका कोन है, चायाबाद का पतन जन्दी से बताईए दोस्तों यहां पर चायाबाद का पतन बताना है चायाबाद का पतन और सबी लोगों ने सांदार कोस्चन बताये कि सर चालिस नमबर में डाक्टर देवराज शायवाद का पतन देव नई कविता के प्रतिमान यह तो लगबग सबी से बनेगा सबी से बनेगा बताईए नई कविता के प्रतिमान नई कविता के प्रतिमान पूचा गया है और सबी लोग राइट आंसर बता रहे हैं ठीक है नई कविता और नई से क्या लच्छमी कांद बर्मा यह नमबर बिल्कु सही है ठीक है जायसी नामक पुस्तक के लेका कौन है यह बहुत ही अच्छा क्वेस्चन है जायसी जायसी पूची गई ब्यालीस नमबर में और ब्यालीस का आपका राइट आंसर है जायसी विजय देव नारण साही जायसी नामक है ना तो ब्यालीस का उत्तर किसकी है जन्दी से चैन करिए जायसी नामक और सभी सात्यों ने अंसर बताया कि सर्थ सी नमबर विजय देव नारण साही ठीक है अंगले क्वेस्चन की और हम बढ़ेंगे अंगला क्वेस्चन रामसरूप चुत्रवेदी क्रत आलोचनात्मक रचना नहीं है यह बताना है बताईए आलोचनात्मक रचना कौनसी नहीं है रामस्वरूप चुत्रवेदी क्रत बताना है रामस्वरूप चुत्रवेदी क्रत तो शबी लोग अंसर क्या बता रहे हैं आलोचनात्मक रचना नहीं है तेतालीस में तेतालीस का राइट आंसर है कि सर्चायवाद का रचना लोग यह नहीं है क्रांतिकारी कभी निराला पुस्तक के लेका कौन है जदी से चैन करिए क्रांतिकारी कभी निराला क्रांतिकारी कभी निराला पुस्तक के लेका के दोस्तों बच्चन से ठीक है बी निराला पुस्तक का रथात समीक छात्मक्रती इसकी रचना कारपन कभी निराला पुस्तक का रथात कभी निराला पुस्तक का रथात बताना है कभी निराला पुस्तक का रथात कभी निराला पुस्तक का रथात और सभी लोगों ने बताया 45 नंबर के question में Right answer है परमानंद स्री वास्तो कभिता का अर्थात जाने के परम अर्थ जाने के परमानंद आ गया आलोचना का पक्ष पुस्तक के लेका को ने आलोचना का पक्ष आलोचना का पक्ष बताना है जन्दी से बताओ आलोचना का पक्ष बताईए आलोचना का पक्ष है 46 नमबर की क्वेडियो को सभी साथी लाइक जरू कर देंगे दोस्तों 46 का राइट अंसर है कि सर आलोचना का पक्ष है कौनसी रमेश कुंतल है ना रमेश चदरसा है आलोचना की बताना है निर्मला जैन यानि कि आपका जो यहां पर बी नंबर है वो बिल्कु सही आंसर है निर्मिला जैन हिंदी साहित बीस भी सताबदी है ना यह अपन को याद रख लेना ठीक है उसके बाद अंगला क्वेस्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है दोस्तों आपको बताना है कौन सा गरंत विश्वन प्रसाते बारी क्रत नहीं है अड्तारीस नंबर के क्वेस्चन में 48 कौन सा गरंत विश्वराक प्रसाते बारी क्रत नहीं है और 48 में रचना की सरुकार है कत्य की प्रतिमान भी है अलोचना की हास ये पर भी है लेकिन एक कविता का गल्प नहीं है बी नमबर ये नहीं है ठीक है नेक्स्ट है अगला कोश्चन है निराला आत्म हन्ता आस्था के निराला आत्म हन्ता आस्था पुनेचस में निरालाा आत्म हन्था आस्था पुनेचस पुनेचस का राइट आणसर तो निराला आत्म हन्था आत्म हन्था की दूदनासें सी नंबर पुरे साथी पिलकुट विल Phillips ठीक है, राइट अंसर, सभी का उत्तरे की सर सितान तुरत्यन तो विश्व में काम करते हैं, विश्व में है ना, तो विश्व आपने D नमबर बताया है, अगला कोस्चन है साकित को जीवनवादी का पकिस आलू चकने का, बहुत आंदर कोस्चन इंक्यावन में, साकित को जी नमबर का अपना है, यहाँ पर अपन को याद रख लेना है, यह डाक्टर नगेंदर, अपन को याद रख लेना, यह डाक्टर नगेंदर की भी है, पर नंद दुलारे बाचपे की भी नाम से है, लेकिन यहाँ पर आपको सी नमबर लगाना है, डाक्टर नगेंदर, शुमित्रा नंदर पंत है, यहाँ पर आपका उत्तर सी सही होगा, नंद दुलारे बाचपे की भी है, है ना, लेकिन दोस्तों आपका यहाँ पर जो उत् मिस्र की ही है c number पर सही हो जाएगा c number लोई साधियो गिंग विडियो में तो ै या फिर कौन सी है हिंदी की प्रिथम जीवनी एक नम्मर का सही उत्तर बताया कि सर हिंदी की प्रिथम जीवनी है दयानंद देखे विजए अब इसकी रचनाकार आपको बताने इसकी रचनाकार कौन है चैन करिए इसकी रचनाकार कौन मान जाते हैं दोस्तों और जिन्वी सा प्रत्वाति एप जरूर डाउनलोड कर लेंगे ठीक है यहाँ पर कॉस्चन आप से पूचा गया है हिंदी की प्रत्थम जीवनी प्रत्थम जीवनी दयानंदत के बज़ाए के रचनाकार कौन है जल्दी से बताओ उसके बाद इसका कॉस्चन हिंदी में जीवनी विदा की दुवेदी यूग में खाया बाद में या पिर कब हुई बताए में बहुत ही अच्छा कॉस्चन है किस यूग में हुई है दो नंबर का कॉस्चन है सेल्फ स्टडी किलासेस में जिन भी सात्यों कर लेना है 27 अड-kanntri ले सकते हैं वारतेंदु योग आपका ये नंबर भ सही हो जाएगा ठीक है next कौन्सी जीवनी similar क्लिपरसाथ दुवेदी की नहीं है जले माने प्रसाथ दुवेदी की क्यों सिदह, नहीं है ये question आया है सांदार question आया है जंदी से बताओ भटाक से कौन सी नहीं है तीन नमबर का question है जबी लोगों ने लगाया कि सर्फ प्राचीन पंडेत और कभी ये तो है है ना और आपका उत्तर है सु कभी संकीरतन भी है चरिचर चर लेकिन ये नहीं है आपका दयानंद पर चरिच भी नमबर आपका बिलकुष है ठीक है ली नमबर राइट आसर अकाल पुरुष गांदी के लेकिक रेक। जैन करो अकाल पुरुष गांदी किसके रचनाकार कौन है अकाल पुरुष गांदी के लेखक कौन है अकाल पुरुष गांदी के लेखक बताना है बहुती वड़िया चार नंबर के क्वेस्चन में सभी का उत्तर है जैनेंद्र अकाल पुरुष गांदी ये कईवार पूचा गया question कई बार दोस्तों question आया है अकाल प्रुष गांधी की रिचनाकार कौन है राइट आंसर होता है जैनेंद्र कुमार आपका बिल्कु सही है दोस्तों ठीक है आज NBS का पेपर किस किस का था जैनेंद्र सीनमर आपका सही है उत्तर योगी नामक जीवनी के लेखक है तो कौ प्रिच के योगी नामक जीवनी के लेखक बताना है पांच नमबर का उत्तर बताना है व्रापका उत्तर योगी है प्रिचाद लिया उत्तर प्रदास के योगी जीत है ना तो उत्तर के योगी ने उत्तर योगी स्क्यालिया स्योप्रसाद तो ये जीवनी है किसकी स्योप्रसाद से की कौन सी उत्तर योगी उत्तर योगी ठीक है उत्तरियोगी लिखना है ठीक है बहुत बढ़िया अंगला है मिला तेज से तेज इसकी लेखी का कौन है छे नमबर का क्वेस्चन है मिला तेज से तेज सोभाकात शुवित्रा कुमारी चोहान शुधार उड़ा या फिर सुधा चोहान रश्वी पाटक जी यहाँ पर छे नमबर का क्वेस्चन है बहुत बढ़िया तो पेपर अच्छा गया होगा फिर तो है ना तो मिला तेज से तेज छटबा नमबर का क्वेस्चन है इसकी लेखी का बताना है निसा जी रेखा जी कार्तिक जी शबी लोग बताएंगे छटबा का राइट आंसर है और राइट आंसर है सुधा चोहान मिला तेज से तेज डी नमबर आपका सुधा चोहान बिलकु सही आ जाएं और लाइक जरूर कर दें आवारा मसीहा में किसकी जीवनी है आवारा मसीहा में किसकी जीवनी है साथ नमबर अमरत्लाल लांगर की बंकेम चंद्र विश्णु प्रभाकर या पर सरत चंद्र की आवारा मसीहा किसमें किसकी जीवनी है दयाराम जी बताइए सीला गुप जो पढ़ाया था उसी में से सारे question आये थे very good NBS में बहुत बढ़िया फिर तो अच्छा गया होगा paper आप लोगों का आवारा मसीया साथ नंबर की question में है ना तो आवारा के मसीहा है बोली सर्वान विश्णु प्रभाकर आवारा की क्या है मसीहा है विश्णु प्रभाकर है क यह किसकी जीवनिया साथ numbers का question है कि तरदे चंड्र सरस्द्र के जीवन पर आदा रहेते हैं दोस्तों सरस्द नंबर आपको लगगान गांधी के लेखक कौन है आठ नमबर में लेखक बताना जाहे दरी जी परवती जी सबी लोग बताओ गांधी जी की जीवनी महतमा गांधी के लेखक कौन है लेखक आठ नमबर का क्वेस्चन है आठ नमबर के क्वेस्चन में गांधी जी की जीवनी महतमा गांधी महतमा गां कोन औरते हैं चैन करो सेल्फ स्ट इडी की राउनलूड कर लेंगे कि आपर क्वेश्चन है कलम का सिपाही किस किर्टी के रचना कार को ने कलम का सिपाही कलम का सिपाही नो नमबर का क्वेश्चन है नो नमबर के क्वेश्चन में सभी लोग बताईए बहुत अच्छा क्वेश्चन है नो नमबर में राइट आंसर बताना है पताईए नौ नमबर के question में शबी लोग क्या आज से लगा रहे कलम का सिपाही और नौ का उत्तर है कि सर का यानि की अमरत राय कलम का सिपाही अमरत राय का नमबर आपका बिल्कु सही है बहुत बढ़िया सबी लोग बिल्कुल सही उत्तर लगा रहे की सर मुक्ती बोदी की आत्म का था इसके लेकक है विश्नु चंद्र शर्मा यानि बी नमबर बिल्कु सही है हिंदी की प्रत्म जीवनी धयानन्द देके विजए अपनने पड़ाता कि सर हिंदी की प्रत्म झीवनी कोसी है और डेके विजए इसकी रचनकार क्वण है यह बताना है संजु जी रस्मी पाठक पिस्पा नीता जी कंचं जी सभी लोग बताईए 11 नंबर का question है इंदी की प्रिथम जीवनी दयानंद देगविजय ग्यारा नंबर का question है और सभी का उत्तर है कि सर दयानंद देगविजय की रिचनकान गोपाल सर्मा सास्त्री सी आपका बिल्कु सही है राइट आंसर है कलम का सिपाही में किसका जीवन चरित्र बरने थे बारा नमबर में प्रियंका जी बताईए शुनील एकुमार जी और राइट आंसर बताना है कमला कांदे जी सबी लोग बताईए कलम का सिपाही इसमें किसका जीवन चरित्र बरने थे बिंदू लता जी और 12 नमबर के कोस्चन में सबी लोगों ने बताए कि सर कलम का सिपाही अमरत राय द्वारा लेके थे और इसमें जीवन चरित्र बरने थे किसका प्रेम चंद है यानि C आपका बिल्कु सही है उत्तर योगी में किसका जीवन चरित्र बर्नन है उत्तर योगी उत्तर योगी ये पढ़ने पढ़ाता सिव प्रसाद द्वारा लेखित है उत्तर योगी किसका जीवन चरित्र बर्नन है पूनमराज जी बताओ तेरा नंबर का क्वोस्चन है त तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, उत्तर योगी में किसका जीवन चरित्र का बर्नन है, तो आपका उत्तर है अरविंद, अरविंद यानि किसी नमबर आपका सहिए, हैना उत्तर योगी में, बहुत बढ़िया, next question आपकी स्क्रीन पर यहां पर आ रहा है, question है, कलम का किसके लेखकवन है, चौदा नमबर में नीतू जी, अंजली जी, हैना बंदना जी, फ्रेंस जी, लवली कलम का मजदूर, किसके लेखकवन है, चौदा का उत्तर सांती बर्मा जी, सिवरानी हैं, अमरत राए हैं, मदन गुपाल हैं, प्रेम चंद हैं, चौदा का राइट और सभी का उत्तर है, कलम का मजदूर, मासे मजदूर और कलम का सिपाही, इनमेंसे आपको बताना है, कलम का सिपाही अमरत राए, और मजदूर की बात हो, यह मासे मजदूर, तो मासे मजदूर, यहाँ पर उत्तर हो जाएगा, मदन गुपाल, मासे मजदूर और मासे मदन ठीक है इस प्रकार से C नमबर आपका बिल्कु सही है बेरी गुड महा पराण निराला इसके लेखक कौन है महा पराण निराला इसके लेखक कौन माने जाती हैं दोस्तों गंगा प्रिसाद पांडे रामबला सर्मा बनारसी दास चतुरवेदी या फिश्णु प्रभाकर महा प्राण निराला पंद्रा नमबर का क्वेस्टन है 15 नमबर की क्वेस्टन में शबीलु उत्तर बताραएगी जब से निराला से महाप्राण निराला हो गए गंगा का परसाद लिया तो निराला से महा निराला महाप्राण निराला हो गए ठीक है मिला तेज से तेज किसमें किसका जीवन चरित्र वर्ने थे मिला तेज से तेज 16 नंबर का क्वेश्चन गगन जी, सेल्फ स्टडी क्लासेज का एप सभी साती डाउनलोड कर लेंगे, पिंकी गोर जी, सुवास चंद जी, सोला नंबर का क्वेश्चन है, सोला नंबर की क्वेश्चन में सभी का उत्तर है, मिला तेज से तेज, सुधा चोहान द्वारा ये लेके थे, और इसमें पर आपका बी नंबर बिल्कुल शहिए, प्रेम चंद घर में इस क्रिती की रचनाकार कोन है, प्रेम चंद घर में एक क्वेश्चन भी कई बार आया है, और आपका उत्तर है, प्रेम चंद घर में और प्रेम चंद घर में क्रती, सत्रा में शिवरानी देवी, यानि बी नंबर शिवरानी देवी आपका बिल्कुल सहिए, सुमित्रा नंदन पंत जीवन और साहित, जीवन और साहित किस की क्रती है, विजय कांत जी, संतोज जी, सुमित्रा नंदन पंत जीवन और शाहित इस कृति की रचनाकार बताना है 18 नमबर का उत्तर बताना और उत्तर है सांती जोसी सुमित्र नंदन पंत जीवन और साहित सांती जोसी सांती जोसी बैरी गुट आवारा मसीहा की लेखक बताईए 19 नमबर में आवारा मसीहा इसके लेखक कोने विश्णु चनसर्मा विश्णु प्रभाकर, अमरत राय, अमरत लाल, नागर, आपारा, मसीहा, उन्नीस नमबर का क्वेसचन है उन्नीस नमबर के क्वेसचन में शबी साति बताएंगे आपारा मसीहा के रचनाकार कोन है और सभी का उत्तर जारा किसर आबारा मसीह में उत्तर है विश्णु प्रभाकर यानि की बी नमबर किसकी रचनाकार है सरत चंद्र के जीवन पर आधारती रचना है मनीसी की लोक यात्रा किसकी जीवनी है दोस्तों बहुत अच्छा चंद्र भंकिमचंद्र या फिर निराला किसकी है एक बहुत ही संदर पूचा गया है बहुत की लोक यात्रा बीस नमबर में और सभी साती सेल्फ स्टडी क्लाश्यका यथ डाउलूड कर ले एना MP TET बाले साती सुले, MP TET बाले सातीयों के लिए एक नया बेच चाड़ू होगा एक जनवरी से, जिनको एड़ीसर लेना है, 21 रोपे में एड़ीसर ले सकते हैं, एक साल की वैलेडिटी रहेगी, एना PGT PGT वाले 15 वाले कोर्स में एड़ीसर ले लेंगे, ठीक है, वहाँ पर मनीशी की लोक यात्रा किसकी जीवनी है, 20 नमबर का क्वोस्चन है, राइट अंसर है कविराज गोपीनात, का नमबर आपका बिल्कु सही है, ठीक है, बहुत बढ़िया, अंगले क्वोस्चन की और हम जाएंगे यहाँ पर, अंगला क्वोस्चन यहाँ पर आ रहा है, अगनी सेतु नामक जीवनी के लेखक कौन है, अगनी सेतु नामक जीवनी के लेखक कौन है, 21 नमबर का क्वोस्चन है, 21 में, 21 में राइट अंसर क्या जा रहा है, अगनी सेतु अगनी सेतु नामक जीवनी के लेखक कौन है, 21 का राइट आंसर बताना है, 21 में, सभी का उतर अगनी सेतु, अगनी सेतु चैन करना है, इसलिए हाजी राह और राजी उतकर्स जी, और अगनी सेतु, यानि क्यों उत्तर हो जाएगा विश्णू चंद्र सर्मा सी नमबर आपका सही है, अगनी सेतु में, ठीक है, चंपारण में महतमा गांदी, इसके लेखक कौन है, 22 नमबर में, 22 नमबर में, 22 नमबर का क्वेस्चन है, 22 नमबर की क्वेस्चन में, शभी लोग बता रहे हैं कि सर्चंपारण में महतमा गांदी, ये क्वेस्चन कई ब चंपारण में महतमा गांदी, राइट आंसर है, बताइए, राइट आंसर है कि सर, यह आपका जो डी नमबर है, राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद आपका बिल्कुश है, ठीक है, हैना चंपारण में महतमा गांदी, तो आपका उत्तर है, कि सी नमबर, विश्ट की विभूतियां बंटी जी बताइए ना दया राम जी रतीपाल जी विश्चु की विभूतियां इसके लेका खरीभाव उपाद्याए नामबार से रामबिला सर्मा गोविंद त्रगुणाए 23 नंबर के क्वेस्चन में शबी लोगों का अंसर बताना है और 23 का उत्तर है का यानि की हरीभाव उपाद्याए ठीक है विश्चु की विभूतियां इसके लेका के हरीभाव उपाद्याए ये नंबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा हमारे नेता और निर्माता हमारे नेता और निर्माता नेता और निर्माता इसके रचनाकार बतान है नेता और निर्म किसके रचनाकाट से उप्पर साध हैं रामनाथ सुमन है हरी मुह Yep belongs कि इसाथंगा है या पिर विव करी है हमारे ने पर ने 24 नंबर में 24 में राइट आंसर और उत्तर है Prison रामनाथ सुमन हमारे ने पर ने पर फ्रॉन ब्रॉन वी नमबर हमारे नेता और निर्माता ठीक है रामनात सुमन ठीक है और नए भारत के नए निर्माता ये नए भारत के नए निर्माता है पच्चीस में पच्चीस का राइट आंसर नए भारत के नए निर्माता इसके लेका कौन है नए भारत के नए निर्माता सांती जी नए भारत के निर्माता की रचनाकार बताना है 25 नंबर का क्वोस्चन है अराधना जी नए भारत के नए निर्माता नए भारत की नए निर्माता 25 का राइट असर पुर उत्तर है इसर राहुल सांकृत्याइन नए भारत के नए निर्माता राहुल सांकृत्याइन भी नंबर आपका बिल् पालुग जी, टार्गिट जी, कार्तिक जी, चैन करना है आर्ती जी, जाहे दली जी, बताओ अग्ये, अरबिंद काजी नजुरूल इस्लाम या पर सरत्य चंद्र का, तो चैन करिए जंदी से, बहुत बढ़िया, टीजी टी में सेलेक्शन हो जाएगा, नीतु गुपता जी, बेटिंग की स्टों के अंदर आ रहे हैं, बहुत बढ़िया, बदाई हो, सुपकामना है, आपका हो जाए, सिकर्सी सागर तक में किसका जीवन चैन्त बरने थे, 26 का राइट आंसर उत्तर है, अग्ये, यानि बी नंबर आपका बिल्कु सही है, बी नंबर, ठीक है, तो सिकर्सी सागर तक अग्ये की जीवन चैन्त बरने थे, और किसकी द्वारा लिखे थे, यह आपको बताना है, संत दर्सन, संत दर्सन, तो संत दर्सन नामक जीवनी के लेकक, 27 में बताईए, 27, 27 का राइट अंसर, संत दर्सन, संत दर्सन बताईए, संत दर्सन नामक जीवनी के लेकक चैन्ड करना है, लेकक बताना है, कंगा परसाथ, स्याम जी परमार है, हरिवाव उपात्या है, धरमवीर है, संत दर्सन, 27 में, 27 का बहुत बढ़िया कोस्चन है यहाँ पर, राइट अंस स्याम जी परबार ये नमबर आपका सही है ठीक है ये नमबर आपका राइट आंसर है संत दर्सन स्याम जी स्याम जी परमार ने क्या किये संत के दर्सन किये स्याम जी परमार ठीक है तो आपका उत्तर 27 में शबी लोगों ने आंसर बताया है कि सर का नमबर बिल्कु सही है ये तक आपने पड़ाता कि सर सिकर से सागर तक जो जीवनी है ना तो यहाँ पर चैन करना है दिन दयार उपाद्याई अगे राम कमल राय आफे लच्वी नारण दाल सिकर से सागर तक जीवनी के लेखक कौन है लेखक बताना है 28 नंबर का उत्तर है शबी लोग बताएंगे और यह अगे के जीवन पर आधारत है और यह राम कमल राय राम कमल राय सी नंबर है ना राम कमल राय आपका सही है यह दोस्तों इसके क्या है लेखक है राम कमल राय सिकर से सागर तक ठीक है अगनी से तू किसके जीवन पर लेखा गया है यह वताना है और यह लेखा किसने बताई ये सीमा जी आनंद जी अगनी से तु किसके जीबन पर लिखा गया है और लिखा किसने है ये भी आपको बताना है सांती जी अरोन जी सभी लोग बताईयो 19 नंबर का question है 29 नंबर की question में तो यहाँ पर उत्तर है कि सर ये इजीवन पर आदा रहे थे नजरूल इसलाम के जीवन पर आदा रहे थे थिक है तो आपका उत्तर 2 नंबर सही अगनी सेतू लेकिन अगनी सेतु के रचनाकार कौन है ये भी आपको बताना है ठीक है ये बी नमबर आपका काजी न जुरूल बिलकु सही हो जाएगा लेकिन अगनी सेतु के रचनाकार बताना है मानव पुत्र ईसा, जीवन और दर्सन इसके लेका 30 नमबर ठाज़े गेन कर ये 30 का राई टांसर बतना है. अगनी सेतू के रस्जणाकार कौन है? ये भी आपको बतना है. पुर मानव पुतर ईसा, जीवन और दरसन के लेखा कौन है? और तीस नमबर का सांदर कोस्चन है मानव पुत्र ईशा ईशा, जीवन और दर्सन किसके रचनाकार है डाक्टर रगुबंस क्यानि की बी नमबर डाक्टर रगुबंस आपका सही है सेस कथा नामक जीवनी के लेखक बताना है 31 में सेज कथा नामक जीवनी के लेखक कौन है 31 का उत्तर बताना है 31 में सेज कथा नामक जीवनी के लेखक कौन है राइट अंसर बताना नीता जी न्यू अकेडमी जी जन्दी से बताना है हरिस चंद्र जी राजियू जी 31 नमबर में बहुत ही अच्छा question है इसर सेज कता नामक जीवनी के लेखक है ग्यान चंद्र जैन ग्यान की अभी सेज कता बांकी है ग्यान की कता बांकी है ग्यान तो सेज कता ग्यान चंद्र जैन है ना तो आपका जो C है वो बिल्कुछ सही है ग्यानचंद जैन, जीवनी के लेखक हैं, ग्यानचंद जैन, 31 नमबर का सांदार क्वेश्चन है, C नमबर, ठीक है, नेक्स्ट है, महा मानव, महा पंडित की लेखी का क्वान है, महा मानव, महा पंडित, जल्दी से बताना है, जिन भी सात्यों को एड् हिट्स साहित के गत्युन आप लोग देख सकते हैं हिंडी साहित का पूरा इतियास है इसमें अड़ी आफ आप अपने घरपर अन्जिन इन्जार महिसी कैमाद सकते हैं उर। कमला संकरित्य विलकु संयोगा किसका जीवन वरनेत है можем 31 नंबर का क्वेस्चन है 33 में आपका उत्तर जारा की सर इस बिर्टी के जरोगे से किसमे बरने थे बारत भूसन अगरवाल है ना तो आप का 33 सी नंबर बिल्कु सही है समा य साम मेबादी करती किस्की है? समा य साम मेबादी 34 में 34 का right answer बताना है 34 में समाय साम़बादी करती किसकी है 34 में उत्तर होता है बश्रूचंदर सर्मा समाय साम़बादी 2 नमबर आपका बिलकुल शाइए समाय साम़बादी बश्रूचंदर सर्मा right answer है ठीक है अंगले question की और हम जाएंगे अंगला question यहाँ पर आ रहा है दोस्तो वीडियो को लाइक चुरू कर देना राम क्रश्न परमहंस कल्प तरू की उत्सव लीला इसके लेखा क्वन है इसके लेखा राम क्रश्न परमहंस कल्प तरू की उत्सव लीला इसके रचनाकार बताना है 35 नमबर में चैन करिए राम क्रश्न परमहंस यहाँ पर उत्तर है क्रश्न बिहारी मिस्र बी नमबर राइट बी नमबर सही है बहुत बढ़िया उत्सव पुरुष नरीश मेहता की लेखी का कौन है 36 में उत्सव पुरुष नरेश महता, इसकी लेखी का बताना है, महिमा महता है, शिवरानी है, सकुन्त मातुर है, मंता कालिया है, तो उत्सव पुरुष नरेश महता की लेखी का बताना है, 36 नमबर का बहुती सांधर कोस्चन है, 36 का राई टांसर बताना है, भी उत्तर है, ये दोस्तों B नंबर सही है आलो चक का स्वदेश नामक जीवनी के लेखक वताना है विश्चुनात्र पाटी है अकलेस में विजय बहादुर है नरेंद्र मोहन है आलो चक का स्वदेश नामक जीवनी के लेखक 37 नंबर के क्वेशचन है 37 नंबर के क्वेशचन में सभी का उत्तर है इसे है आलो चक का स्वदेश नामक जीवनी और इसके लेखक है 37 में पताईए 37 का राइट अंसर है C विजय बहादुर, आलो चक्का स्वादेश जो है वो विजय बहादुर है आलू चक्का स्वधेश है ना विजय बहादुर सी नंबर वेरिगोड नागरदुन का जीवंचरेट सुवा कांत ने जिस रचना में वरनित किया है उसका नाम क्या है पताईए नोट्स के लिए अगर तीनो नोट्स मगवाना है हिंदी गद्यपद्य साहेत और तीन हजार मेंचरेट सुवा कांत ने जिस रचना में वरनित किया है उसका नाम क्या है 38 नमबर के question में सभी का उत्तर है मेरे बाबू जी बाबू जी है ना बाबू जी बाबू जी सोबाकांथ ठीक है व्याद रखनो सोबाकांथ ने बरनित किया नागरजुन का जीबंचरित ठीक है मेरे बड़े भाई समसीर जी इसके लेखकवन है 49 में मेरे बड़े भाई समसीर जी चैन करिये शुरील कुमार जी आरती जी और सभी साती चैन करेंगे सांदार question है मेरे बड़े भाई समसीर जी इसके लेखक कौन है लेखक बताना है राम निवास जाजु है तेज बहादुर चोदरी है डाक्टर रगवंस है मुगड विहारी लाल है 49 नमबर का सांदार question है 39 नमबर के question में सभी लोगों ने उत्तर लगाया है तेज बहादुर चोदरी तेज मेरे बड़े भाई कैसे हैं कैसे हैं राम निवास जाजु या तेज बहादुर तो आपका उत्तर बहुत तेज हैं सर समसेर सेर हैं तो तेज तो होंगे और वहादुर भी होंगे तो भी नमबर आपका तेज वहादुर बल्कों तहिए ठीक है प्यारे हरेस्चन्द जू इसकी लेकि का बताना है दोस्तो चैन करो सुभित्रा कुमारी चोहान प्रतिवा अगरबाल मरलाल पांडे मनु भंडारी प्यारे हरस्चंद जू नीलम जी बताइए सारदा जी चैन करना है बिनीता जी और यहाँ पर क्वेस्चन पूछा गया है गवर्मेंट जॉब जी चालीस नंबर के क्वेस्चन में और चालीस में उत्तर है खा यानि की प्रतिवा अगरबाल यानि की आपका जो बी नंबर है भी आपका बिल्कु सही है प्यारे हरस्चंद जू इसकी लेख का है प्रतिवा अगरबाल बी नंबर आपका बिल्कु सही है राम चंदर सुकल है इ एक्तालीस नंबर का question है। यह बताना है आपको एक्तालीस नंबर में। पुर एक्तालीस का उत्तर है गंगा फ्रसाद है, रामचंतिवारी है या फिर कौन है इसमें आपको बताना है। तो यहाँ पर है राम चंद्र सुकल नाम से जो जीवनी लिखी है वो किसने लिखी है 41 नमबर में तो सभी का उत्तर है चंद्र सेकर सुकल ने लिखी है राम चंद्र सुकल है ठीक है मांखरला LI चुत्रवेदी जीवनी के लेकक है तो कौन है 42 नमबर में मांखरला LI चत्रवेदी के लेकलए बताना है मांखरला चुत्रवेदी रोहिनी जी अलोग सुनिल जी सबी लोग बताइए और लाइक कर दीज़े इस यह रोज रात तरी 9 वजी किलास होती है और 9.45 पर एक किलास होगी दोस्तों काई पर आपके ठिर्की गुरू यूटूब चैनल पर तो वो जरूर देखना है आपको माखनलाल चुत्रवेदी जीवनी के लेखक बताना है 42 नंबर का उत्तर है उत्तर है माखनलाल चुत्रवेदी बी नंबर आपका सही है जैमनी परवगा यानि की बी नंबर आपका सही है नेक्स्ट है किस जीवनी को दिसाहारा दिसाकी खोज और दिसांत के रूप में बांटा गया बहुत अच्छा कोश्चन है फिर प्रेम चंद किस जीवनी को बाटा गया 43 नंबर का कॉस्चन है 43 नंबर के कॉस्चन में राइट आंसर देखते हैं क्या जा रहा है अब आपका शही उत्तर बताईए तो 43 का राइट राइट आंसर वतना है सभी का उत्तर है आवारा मसीया को दिसा आरा दिसा की खोज दिसांत के रूप में माटा गया और आवारा मसीया की रचनाकार है विश्णू प्रभाकर ठीक है तो आपका जो ये नंबर है वो बिल्कु सही है बट प्रक्च की चाया में इस करती के रचनाकार कौन है दोस्तो चबालीस में बट प्रक्च की चाया में करती के रचनाकार बताने अम्रतलाल नागर है कुमद नागर है ग्यांचंदर जैने विजय बहादुर से है चबालीस नंबर के कॉस्चन में बट प्रक्च की चाया में बट प्रक्च की चाया म किस करती के रचनाकार कौन है पुरुत्तर है कि सरवटब्रक्ष की छाया में कुमद नागर कुमद नागर यानि की बी नंबर कुमद नागर आपका शाहिए बी नंबर राइट अंसर है मन्टो जिंदा है कि पताना है किस की करती है मंटो जिन्दा है सरोच जी बिंदू जी स्टेटस जी मंटो जिन्दा है विस्वनात्र पाटी नरेंद्र मोहन उपेननाताश कि आपर इन मैंसे कोई नहीं 45 नंबर का क्वोस्चन है मंटो जिन्दा है मंटो जिन्दा है ये क्रती बताना है Self Study Classes का सभी साती के अप जरूर डाउनलोड कर लेंगे जिन भी सात्यों को नोट्स मंगवाना है तो आप सभी साती नोट्स भी मंगवा सकते है मंटो जिन्दा है 45 नमबर का question है मंटो जिन्दा है और उत्तर है B यानि की नरेंद्र मोहन मंटो जिन्दा है B नमबर सही है प्रेम चंद विस्तुकोस के लेकक है तो कौन है 46 में 46 प्रेम चंद विस्तुकोस प्रेम चंद विस्तुकोस किसके लेकक कौन है प्रेम चंद विस्तुकोस किसके लेकक बताना है शबी लोग बताईएगा ज़दी से यहां पर उत्तर है कमल किसूर गोयन का या फिर स्रीपत 46 नंबर के question में तो प्रेम चंद बिस्चुकोस कि कमल किसूर गोयन का द्वारा लेखे थे दोस्तों प्रेम चंद बिस्चुकोस के लेका कें तो आपका उत्तर C नंबर बिलको सही होगा C नंबर राई टांसर होगा Self-Study Classes का एप जिन भी सातियों ने डाउनलोड नहीं किया है वो सभी साति डाउनलोड करेंगे प्रेकासन बर्स के नुसार जीवनियों का सही अनुकरम बताना है यह जीवनियों लगी है अब आप प्रेकासन बर्स के नुसार बता सकते हो दोस्तों 47 में चेंड करिए अनंत जी जोत पुस्पा जी मनोज जी अंजली जी 47 का राई टांसर बताना है 47 का सही उत्तर क्या होगा यहां पर पताईए स्टेटस जी प्रतिबा जी कमला कांध जी कुमकुम जी नीता जी नीलम जी भावना जी चेंड करिए किरम से लगाना है किरम से और 47 का उत्तर है डी डी है यानि कि प्रेम चंद घर में आवारा मसीहा बट ब्रक्च की चाया में और ब्योंकेस दर्बेस यानि कि 47 का उत्तर आपका हो जाएगा डी नंबर आपको देख नहीं रहा होगा लेकिन आपका डी है प्रेम चंद घर में आवारा मसीहा बट ब्रक्च की चाया में ब्योंकेस दर्बेस ठीक है नेक्स देखो मकबूल नामकरती 48 में रागनी जी मकबूल नामकरती किसकी है चैन करिए मकबूल बताना है पुरसोत्तम अगरबाल है अकलेस है नरेंद्र मोहान विशुनात्र पाटी है कौन है मकबूल नामकरती के रचना कार कौन है बिन्दू लता जी चैन करिए रती पाल जी बहुत बढ़िया रूवी वानो जी भुजबल भंजन से भी आ गया है बहुत बढ़िया है ना तो यहाँ पर 48 नमबर का क्वोस्चन है उत्तर है अकलेस अकलेस बी नमबर मकबूल नामकरती है अकलेस की बी आपका राइट अंसर है चिंता मनी चिंतक चिंता मनी चिंतक रामचन सुकल के लेकक है तो बताए चिंता मनी चिंतक रामचन सुकल के लेकक है चैन करिए चिंता मनी चिंतक रामचन चुखल के लेका कुनंचास नंबर का क्वेश्चन है किया पर उत्तर वतन राजमल वोग रहे हैं बरवगा है क्रश्ण विहारी में इसन्हें रामनात हैं कौन है कुनंचास का बहुती सांदर क्वेश्चन है और सभी लोगों ने लगाया कि सर चिंता मनी चिंतक रामचन सुकल है इसके लेका के राजमल बोरा ये नमबर राजमल बोरा चिंतावणी चिंतक हैं बोरा जानते हो ग्याउं का बोरा चावल का बोरा याद करो ठीक है समय सामबादी में किसकी जीवनी है दोस्तों पचास में समय सामबादी में किसकी जीवनी है किसकी जीवनी है किसकी जीवनी है कुमकुम जी बताइए वैसनवी जी राइट आंसर पचास में सेल्प स्टडी गलासेस का एप सभी साती डाउनलोड करेंगे है ना और जिन भी सात नियां पचास सोर्भ है राईट nenमढ़ा कर달 photo synchronण इभ उमली तक बिल्कुछ आए एक सबßen Party क biting को बिया सबina घिन मक्ता में सब सलुकना हिनिक रिप्रत्म एक अर्ध कतानक सबस्क्राइब कैने धी सबस्तों जादा आप ब्यास करोगे उतनी जादा दोस्तों आपकी साहित में पकड़ बनती जाएगी ठीक है तो यहाँ पर कॉस्चन आया है कि हिंदी की प्रथम आत्म कथा कौन सी है और कौन सी है तो वो पता है लेकिन इसके लेखा कौन है ये भी बताईए चैन करिए बहुत ही सांद में कथा है मुझमें देव जीवन का विकास आत्म कथा कि लेका कौन है मुझमें देव जीवन का विकास स्वामी धयानंद है भाई परमानंद है सदानंद अगनी होतरी है कौन है मुझमें देव जीवन का विकास मुझमें देव जीवन का विकास दो नंबर का कॉस्चन है और देखते हैं कौन-कौन सही उत्तर बता रहा है। बताईए मुझमें देव जीवन का विकास। दो नंबर का क्वेश्चन है वीडियो को लाइक भी कर देना दोस्तों। और सेल्प स्टडी किलासिस का एप भी सभी सात्यों को डाउन्रोड कर लेना है। दो नंबर की क्वेश्चन में शबी लोगों ने आंसर लगाया सदानंद अगनी हुत्तरी। मुझमें देव जीवन का विकास। जीवन का विकास देव सदानंद हैना हिंदी की पहली प्रशित्यात्म कथा कौन सी मानी जाती है। चलिए बता दो जल्दी से सभी साती और एक बार लाइक भी कर दो प्रथम प्रशित्यात्म कथा कौन सी मानी जाती है। ये क्वेश्चन आप सभी से पूचा गया है। सांदार क्वेश्चन है शबी लोगों ने तीन नंबर में उत्तर लगाया मेरी आत्म कहानी। ये पहली प्रशित्यात्म कथा है इसके रचनाकार कौन है आप सभी साती बताएंगे। बताइए इसके रचनाकार कौन है, हिंदी की प्रतम प्रशित आत्म कता, इसके रचनाकार कौन है, इसके रचनाकार आपको बताना है, चैन करना है, अर्द कताना के, मेरा जीवन प्रवाय है, या फिर चैन कर दो जद्दी से, बता दो पटाक से, और यहां पर राइट आंसर क्या जा रहा है राइट आंसर बताईए मेरी आत्म कहानी जिसके रचनाकार कौन है मेरी आत्म कहानी B नमबर तो आपका बिल्कु सही है साधना के पत्पर आत्म कथा के लेका कौन है चार नमबर मेरी आत्म कहानी स्याम सुंदर्दास बहुत बढ़ या कमला कांद जी साधना के पत्पर आत्म कता के लेखक कौन है सदानंद अगनी होतरी स्याम सुंदर्दास हरीभाव उपाध्याय राजन्द पिरसाद चार नमबर के क्वोस्चन में शभी लोग बताएंगे साधना के पत्पर साधना के प हरि भाव वह पाध्य है शादना के पत्र पर हरी भाव कहां बढ़ रहे हैं सि आपका बिल्कु सही है मेरी आतमे कहानी आत्मे कथा के लेकक कोई है मेरी आत्मे कहानी पांच मेरी आत्म कहानी आत्म कथा के लेकक बताना यसपाल हैं पाँच का उत्तर और मेरी आत्म कहानी कैसी है बड़ी शुंदर है शुंदर है तो स्याम शुंदर दास ठीक है नेक्स्ट है सिहाब लोकन किसकी आत्म कता है छे नमबर का क्वेश्चन है सिहाब लोकन आत्म कता किसकी है या स्पाल की है राहुल सांकरित्यान बेचे सरमा उगरिया फिर इनमें से कोई रही छे नमबर का क्वेश्चन है सिहाब लोकन और यहाँ पर सेह का अब लोकन यह सेह यहाँ पर दिया है सेह तो सेह से आपका बनेगा कि सर सेहाब का अब लोकन है ना सेह का क्या होता है यस होता है यस होता है यस होता है तो यस पाल यह नमबर आपका बिल्कु सही है सिहाब लोकन की रचनाकार यस पाल है मेरी जीवन यात्रा बताना है, रोएनी जी, मदू जी, प्रतिमा जी, सबी लोग बताएंगे, और सेल्फ स्टडी किलासे इसका एप डाउनलोड कर लो, जिन भी सातियों को नोट्स मंगवाना हिंदी साहित के गत्य पत्य साहित, 3000 MCQ, सो आप तीनों जो दोस्तों नोट्स हैं भी इसी नाम से है, दोस्तों, भी नमबर आपका सहिए, मेरा जीवन प्रवाय आत्म कथा के लेका कोन है, आठ नमबर में, मेरा जीवन प्रवाय, प्रतिमा जी, अन्सु मोटिवेसनल जी, सबी लोग बताएं, मेरा जीवन प्रवाय, आत्म कथा के लेका कोन है, मेरा जीवन प्रवाय बहुती सांदार question पूछा गया है आठ नमबर के question में दोस्तों आप जितना अभ्यास करोगे उतनी ज़्यादा अच्छी पकड़ आपकी हिंदी साहित में बनती जाएगी ठीक है तो मेरा जीवन प्रवाय आठ नमबर के question में सभी का उतर है C क्यानी ब्योगी हरी C नमबर आपका साहिए ब्योग है मेरा जीवन का जो प्रवाय है ना उसमें क्या आ गया ब्योग ब्योग है ना ब्योग आ गया है ब्योगी हरी ठीक है मेरे जीवन के प्रवाय में अपनी खबर अपनी खबर किसे नहीं रहती उग्र हो जाते हैं आप भी जब उग्र होते हो ना आपको जब गुस्सा आती है तो आपको अपनी खबर नहीं रहती है प्रजा आत्म कथा की रचनाकार कौन है दस का राइट आंसर बताना है सुनील कुमार जी कुमकुम जी सभी लोग बताईए परिवराजक की प्रजा आत्म कथा की रचनाकार कौन है दस का राइट आंसर दस में चैन करना है सभी का उत्तर किसर परिब्राजक की जो प्रजा है ना ये प्रजा बड़ी सांती प्रिये है परिब्राजक की प्रजा कैसी है सांती प्रिये सांती प्रिये है तो सांती प्रिये दोवेदी भाई प्रजा तो जो भी होती वो सांति प्रिय होती है है ना इसांति बनी रहे आत्म निरीक्छन निरीक्छन बताओ 11 नमबर में आत्म निरीक्छन बताना है जन्दी से चैन करो फड़ पड़ से जन्दी से चैन करना बहुत इसांदार question वीडियो को लाइक भी करना है ठीक है चैन करिए जदी से अच्छा कोस्चन है और यहां परात्म दिरीक्षन आत्मे कथा के रचनाकार कौन है ग्यारा का सांदर उत्तर सेट गोविंद दास बी नमबर आपका बिलकु सही है सेट गोविंद दास राइट अंसर हो जाएगा हरि हरीबंसराय बच्चन की आत्मे गगता कितने भागों में प्रकासे थे 2-3-4 या फिर 5 भागों में कितने भागों में प्रकासित है हरीबंस राए बच्चन जिनका जन्म 1907 में हुआ था हरीबंस राए बच्चन का ठीक है और यहां पर बारा नंबर का क्वेस्चन है दोस्तों बारा नंबर के उत्तर में किसर इनकी जो आत्मे कता है चार भागों में प्रिकासित है कोई बताएगे इनके चार भाग कौन कौन से हैं रमा जी तनू जी बताईए चार भाग कौन कौन से हैं उसके बाद पूचा है सहचर है समाई सहचर है समाई तेरा में कि आत्मे कता किसकी है तेरा का बहुती सांदर सेहचर समय है तो यात करना को रैसी जी बहुत मेरे साथ जनम बताओ साथ जनम, वो गाना सुना न, साथ जनम, सातों जनम में तेरे साथ रहूं गया, साथ जनम, बुले साथ जनम साथ रहेंगे, है न, यहाँ पर साथ जनम, बुले सर, ऐसा सिरबाद, ऐसा सिरबाद मिल जाए भगवान का, कि हमारे जो साथ जनम है, वो हस हस के कट जाएं, हंस र आज पर साथ जनम हस हस के हसरासराज रहबर ठीक है नेक्सट है साट बरस एक रेखान कर बताना समित जीशैनकर जेयर अर्बिनद जी शाट बरस एक रेखान कर आध में आत्म कथा 15 नंबर का को सोटन है और 15 का कोस्चन में सभी साथी पिल्कु संदर कोस्चन लगा रहा है कि सर 60 वर्स एक रेखानकन हैना यह आत्म कथा और यह आत्म कथा है श्मित्रा नंदन पंत की कई बार यह आत्म कथा पूछी गई भूला नहीं है याद रखना है हरिवन स्राय बच्चन की आत्म कथा नहीं है बताओ यहाँ पर उनके भाग दिये है बताओ कौन सी नहीं है चार भागों में इनकी आत्म कथा दोस्तों प्रकासित है अब इनकी आत्म कथा की बारे में बताना है कि इनकी आत्म कथा कौन सी नहीं है कौन सी नहीं है जंदी से बता दीजे हरीबंस राय बच्चन की आत्म कथा कौनसी नहीं है पताईए फटक से राइट आंसर चैन करना है हरीबंस राय बच्चन की आत्म कथा नहीं है ये बताना है आपको तो कौनसी नहीं है क्या बोलूं क्या याद करूं नीड का निर्माण फिर प्रवासी की डायरी दस दो आरस से स्वापान तक शबी लोग बताएंगे भी यहाँ पर हरीबंस राय बच्चन की आत्म कथा चोला नंबर का क्वेस्चन है सभी का उत्तर है C यानि की प्रवासी की डायरी नहीं है यह ना सभी लोग बताएंगे संजय जी हिंदी की पहली महिला आत्म कथा लेखी का कौन है साधना राहुलाज माया जी हिंदी की पहली महिला आत्म कथा लेखी का कौन है सत्तरा नंबर का क्वेस्चन है सत्तरा का राइट आंसर है जान की देवी बजाज और इनकी जो आत्म कता है वो किस नाम से है ये आपको ही बताना है बता दो फटाक से राम बिला सर्मा की आत्म कता अपनी धर्ती अपने लोग कितने खंडों में अपनी धर्ती अपने लोग अपनी धर्ती अपने लोग कितने खंडों में है सिलपा जी संजै जी अठारा का राइट आंसर राम बिलास सर्मा की आत्म कथा अपनी धर्ती अपने लोग कितने खंडों में हैं कितने खंडों में दो, तीन, चार या फिर पाच खंडों में अठारा का राइट आंसर बताना है और अठारा का आपका सही उत्तर हो जाएगा इसर, तीन, तीन खंड़ों में है, डी नंबर आपका सैए, रामलास सर्मा की आत्मकथा कितने खंड़ों में है, तीन, तीन आपन कुझ याद करूगे, तीन, तीन याद करना, जूठन, जूठन किस रचनाकार की आत्मकथा है, जूठन, मौ bandwidth, प्रकास बाल्मी की, कह उसकि बाद आता है क्रांति पत्का पत्हेक क्रांति पत्हेक आत्म कथा कि लेक क्वाने 20 कंप सांदार कोस्चरन है अच्छा अच्छा प्रस्ण आपसे पूचा है 20 में राइट आंसर है क्रांती पत का जो पते के वो प्रत्वी से हैं प्रत्वी से हैं आजाद B नमबर आपका सांदार और बहुत बढ़िया क्वेस्चन हो जाएगा अंगले क्वेस्चन क्यों हम यहां पर आते है अंगला क्वेस्चन है आप बीती जग बीती 21 में आप बीती जग बीती किस रचनाकार की आत्मगत आप बीती जग बीती आप बीती जग बीती अजित परसाद जेन गड़ेश परसाद बरनी नर्देव सास्त्री चत्रवुष सर्मा आप बीती जग बीती 21 नंबर का question है आप बीती जग बीती राइट अंसर है नर्देव सास्त्री तो आपका जो C नंबर है आप बीती जग बीती नर्देव सास्त्री योबन के द्वार पर योबन के द्वार पर बताना है चैन करगें जद्धी से चैन करना है 22 नमबर का क्वेश्चन 22 नमबर के क्वेश्चन में सभी लोग चैन करेंगे ठीक है नरदेव सास्त्री नर नरदेव पर बोले आप बीती और जग बीती है ना योबन के द्वार पर योबन के द्वार पर 22 नंबर का question है योबन के द्वार पर बहुत ही बढ़िया question है 22 का उतर है C योबन के द्वार पर देवराज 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 बोले योबन के द्वार पर देवराज दिवराज C नнымبر ठीक है मेरी फिल्मी आत्म कथा किसके लेकक व कों है 53 नंबर में सुनिल कुमार जी महेश जी अनन्त जी मेरी फिल्मी आत्म कथा इसके लेकक बताना है विस्तुनाध लाहरी बलाज साइनी बलाज मदोग मुरार जी देशाई मेरी फिल्मी आत्म कता इसकी रचनाकार बताना है बंदना जी गगन जी वैसन अभी कल्पणा जी मेरी फिल्मी आत्म कता है ना तो चार विकल्प हैं मेरी फिल्मी आत्म कता 23 नंबर का क्वेस्चन है और 23 नंबर के क्वेस्चन में सभी का उत्तर है बी यानि बल राज उलिसर मेरी फिल्मी आत्म कता को बल बल राज बल रासाइनी बी नमबर मेरा जीवन बरतांत 24 में मेरा जीवन बरतांत आत्म कता कि लेका क्वन है मेरा जीवन बरतांत बंदना जी, रोहिनी जी, सभी लोग बताओ, मेरा जीवन बरतांत, आत्म कता किसकी है, रामदरस मिस्री की, मूल चंदा, गरबाल, मुरार जी, देसाइ, बिजिया, नरवर्न, मेरा जीवन बरतांत, 24, नमबर का question है, मेरा जीवन बरतांत, 24 में, राइट आंसर आपका हो देशी, तो देशी से बनेगा देशाई, देशी अपन को याद रखे ना, मेरा जीवन वरता देशी है, ठीक है, अर्द कथा नामा का आत्म कथा है, तो किसकी है, पच्चीस में, अर्द कथा, अर्द कथा नामा का आत्म कथा बताना है, चैन करना है, सेयर कर दो दोस्तों एक जद्धी से सेयर कर दो वीडियो को लाइक भी कर दो अर्द कथा नामा आत्म कथा के किसकी है यह आपको बताना है बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है वीडियो को लाइक कर दो जद्धी से अर्द कथा बताना है तो अर्द कथा तो आपको बताईए किसरेश्च में 25 नंबर के question में आप उत्तर लगा देना अर्द कथा डाक्टर न गैंद्र बी नमबर अर्द कथा डाक्टर नगैंद्र भगबती चन बर्मा की आत्म कथा कहिना जाए का कहिए कितने भागों में प्रकासे थे कहिना जाए का कहिए अर्विंद जी पताईए आस्ता जी कहिना जाए का कहिए, तो चैन करू जदी से, कहिना जाए का कहिए, ये कितने भागों में प्रेकासित है, 26 का उत्तर है, तो आपका उत्तर बताना है सभी को, भगबती चण बर्मा की आत्म कथा, आत्म कथा, कहिना जाए का कहिए, कितने भागों में है, 26 का राइट réalité मुढ ने के разв ellie । मताइए प्रयंका जी मुढ लोग कर देखता हूं निधी जी धनुझी पृदीपati कि 27 numbers का question है पूशचन कर देखता हूं आत्मा करता बताना है राई टासर होसाए गर करता है राजंद्र किसी नंबर आपका सइय 힘 डिकता हूं टो कर देखता हूं राजंतर या दो कर दे कि पिए किसे देखता हूं गुंद कर देखता हूं लगभग सबी को पता हूँगा अत्में परिचय को अपनी फड़ी बाले को आत्म परिचय नहीं देना पड़ किस रचनाकार की आत्म कता है 29 नंबर में 29 में बताईए भुजबन जी सुनीता जी सुनील कुमार तप्ती पगडंडियों पर पदयात्रा किस रचनाकार की आत्म कता है 29 नंबर का question है 29 में 27 बताएंगे राइट आंसर है कि सर तप्ती पगडंडियों पर पदयात्रा है ना कौन कनया कनया है ना जो वो कनया तप्ती पगडंडियों पर पदयात्रा कर रहे है कनया कनया से कनया लाल में सुनी प्रभा कर ये नंबर सांदार कौन सी आत्म कता कमले सुरकी नहीं है 30 में कमले सुरकी आत है कौनसी आत्म कथा कमले सुरकी नहीं है कमले सुरकी कौनसी नहीं है कितना बढ़िया question और share करो और तीस नंबर में सबी लोगोंने answer लगा दिया कि सर आत्म कथा कमले सुरकी जो मैंने जिया ये तो है यादों का चिराग भी है ना लेकिन तीस का पड़िया अंगला question है आज के अतीत ये आत्म कथा किसकी है आज के अतीत अधित अखलेश इसमिसायनी अजित कुमार शीट गोविंदास आज के अतीत आत्म कथा कि रचनाकार कौन है राज दियो जी राजन जी पताइए स्वानू जी आज के अतीत है आज की अतीत बताना है और दोस्तों सभी साती सेयर कर दो एक बार रुद्रे सागर जी तनू जी वेशनवी सभी लोग सेयर कर दो आज की अतीत आत्म कथा किस की है ककलेस की है भीस में साहिनी की है शेट गोविंदास की अजित कुमार की है 30 बन न पुराज का तीत कैसा है भीस में तो भीस में साहिनी भी नंबर आपका बिल्कु सही है नेक्स्ट है मैंने मांडू नहीं देखा मैंने मांडू नहीं देखा हैना ऐसे कितने साती हैं जिन्होंने सेल्फ स्टडी किलासेस का एप डाउनलोड नहीं किया वी तक सबी साती सेल्फ study classes का एप download कर ले हैं और जिन भी साथियों को दोस्तों ये बुको मंगवाना है हिंदी साइथ की 3000 mcq वाली है ये बहुत ही सांदार है दोस्तों page quality भी एक नंबर है आप लोगों के लिए हिंदी साइथ plus 29 की 3000 mcq वे इसमें है ठीक है उसके बाद दोस्तों आपको मैंने कई बार बताया कि ये इन्दी साइथ की गद्वर पद्य साइथ के नोड्स है ये गद्वर पद्य साइथ के नोड्स आप अपने घर पर मगवा सकते हैं ठीक है सबी साती जिनको मंगवाना है नीचे नंबर चला है संपर करेंगे मैंने मांडू नहीं देखा बोले मांडू तो कहां पर है स्वादेश में है स्वादेश दीपक सी नंबर सांदार है गालेव छूटी सराब आत्म कता है तो किसकी है बताओ चिल्पा जी गालेव छूटी सराब रबिंद्र कालिया ममता कालिया यह सपाल फणी सुनात रेनू गालेव छूटी सराब 33 नंबर का क्वोस्चन है 33 नंबर का क्वोस्चन है सबी लोग बताएंगे गालेव छूटी सराब 33 का राइट टांसर सांदर कोस्चन है गालेव चूटी सराव उत्तर हो जाएगा रविंद्र कालिया रविंद्र कालिया के नमबर आपका सही है गालेव चूटी सराव उत्तर है रविंद्र कालिया के जो का नमबर है के का नमबर बिल्कु सही आंसर है राइट आंसर है पावर जीरे में ब्रह्म भोज ब्रह्म भोज आत्म कता किसकी है पावर जीरे में ब्रह्म भोज चैन करो जदी से पावर जीरे में ब्रह्म भोज जदी से बतना यहाँ पर यहाँ पर यह चप चुके हैं इसकी कोश्ट कम पड़ रही इसलिए अब एकम में है पावर जीरे में ब्रह्म भोज किसकी आत्म कता है 34 नमबर का कोश्चन है राइट आंसर है असुक बाजपेई C नमबर आपका सहिए पावर जीरे में बोले बाजपेई जी ने पावर जीरे में क्या कर दिये ब्रह्म में भोज कर दिये है ना पाजपेई जीरे पावर जीरे में ब्रह्म में भोज कर दिये C आपका बिल्कु सहिए नेक्स्ट है बसंत से पत जड़ तक किसकी आत्म कता है बसंत से पत जड़ तक 35 नमबर का कोश्चन है तक बसंत से पतजड तक ये किसकी आत्म कता है, 35 नमबर का question है, रागनी बरमा जी, वैस नभी जी, सभी लोग बताएंगे, गगन जी, प्रदीप जी, आरोसी जी, बसंत से पतजड तक आत्म कता के लेखक कौन है, 35 में सभी लोगों ने सांदार चैन किया कि सर, ये है रना त्यागी, बसंत से पतजड तक त्यागी, त्यागी लगा दे न, त्यागी आपका बिल्कु सही हो जाएगा, ठीक है, अंगले question क्यों रहां पढ़ेंगे, अंगला question आपके यहाँ पर आ रहा है दोस्तों, शभी साती जैदी से एक बार like तो कर दो, पटाक से, यहाँ यहाँ पर question है, एक अंतहीन तलास, एक अंतहीन तलास के किसकी आत्म कता है, 36 में, एक अंतहीन तलास आत्म कता के, सुनीता जी बताईए, बिनीता जी साधना जी, एक अंतहीन तलास आत्म कता किसकी है, 20 में साइनी, दरिश मेंता, राम कमल राय, रबिंदर कालिया, एक अंत किसकी तलास इसी कुमारी जी। 36 नंबर का क्वेस्चिजिन है। 36 में बताई एक अन्तहिन तलास इसकी तलास एक अन्तहिन तलास आत्म कता कि रचनाकार कौन है? 1-3 तलास और 36 का राइट राइट अनसर चलागया। राम कमल राय C नमबर एक अंतहीन तलास किसकी तलास? और राम कमल की कमल की एक अंतहीन तलास है C नमबर आपका बिल्कु सही है सांदार कोश्चन है कंबक्त निंदर बताइए आत्मकता है तो दोस्तों इन वीडियो को आप एक दो बार जरूर देखिए, आत्मकता से संबंदे थे, कई को एक्जाम में आते ही हैं, आत्मकता तो पुछी जाती है, तो कमबक्त निंदर, आत्मकता है तो किसकी है, 37 नंबर का question है, 37 में कौन-कौन सांदार answer लगा रहा है, नरेंद्र कम नंबर कमबक्त निंदर, ठीक है, दरेंद्र मोहन 37 में, 38 का उत्तराया पानी विच मेन प्यासी, आत्मकता किसकी है, पानी विच मेन प्यासी, और देख देख के आये हासी, बताओ, 38 का सांदार question है, 38 में, पानी विच मेन प्यासी, पानी विच मेन प्यासी, ये आत्मकता, 38 में आपका उत्तराय वोलिसर मेन प्यासी है, अगर पानी के वीच में तो उसको क्या खबा दो, मैथी खबा दो, थोड़ी सी मैथी, मैथी से मितली स्रूर हो जाएंगे, C नंबर आ ठीक है, तो यहाँ पर आपका C बिल्कु सही है, next question है, हिंदी की पहली दलित आत्मकता कौनसी है, 49 में, हिंदी की पहली दलित आत्मकता कौनसी है, संध्या पांडे जी, Self-Study Classes का एप सभी साती डाउनलोड कर लेंगे, जिनको भी अभी एडवीसर लेना है, आप मात्र 15 रोपे में एडवीसर ले सकते हैं, Validity कितनी रहेगी, एक साल की रहेगी, क्या-क्या मिलेगा, तो यहाँ पर आपके लिए recorded वीडियो भी मिलेंगे, Live वाले वीडियो भी मिलेंगे, दोस्तों Live में, Test भी यहाँ पर भी मिलेंगे, आपको तिर्की वीडियो भी आपको मिलेंगे, तिर्की वीडियो, है ना, विस सारी चीजें आपको पंदराशों में मिले वाली है, हिंदी की पहली दलेत आत्म कता कौन सी है, 45 में, तो आपका उत्तर हो जाएगा, क्या, अपने-अपने पिंजरे, ठीक है, बी नंबर, अपने-अपने पिंजरे, ठीक है, नेक्स्ट है, मनी करनी का किसकी आत्म कता है, मनी करनी का बताना है, मनी करनी का आत्म कता किसकी है, मनी करनी का बताईए, डाक्टर तुल्शी राम है, डाक्टर धरमबीर है, ओंप्रिकास हैं, सिवरास हैं, बेचेन हैं, 40 नंबर के क्वोस्चन में, राइट आंसर, मनी करनी का ये रचना साइद पूछी गईती दोस्तों ये आत्मकता पूछी गईती मणी करनी का तो मणी बताओ मणी किसको मिल रही है मणी करनी का आत्मकता किसकी है चालीज का राइट आंसर और आपको बताएं कि सर्थ तुलसी राम तुलसी राम को क्या मिली मणी मिली तो मणी ही थ तो मनी अपन को याद कर लेना है ठीक है यहाँ पर तुलशी राम आपका ये नमबर जो है वो बिल्कु सही है ठीक है नेक्स्ट है सिकंजे का दर्द के आत्म कता किसकी है सिकंजे का दर्द रूप नारण सुचीला टाक भोरे कुछो मनसल या पर कश्णा अगनी होत्री सिकंजे का दर्द बताना है राजदेव जी अरण जी सिकंजे का दर्द सिकंजे का दर्द बता दो एक बार चैन कर दो है ना हाँ मनी करने का मोर्द हिया ए तुन्शी राम की वैरियोड परेसी जी तो सिकंजे का धर्द सिकंजे का दर्द की रचनाकार कोन है बिंदु लता लाक्तरु रिंकी जी असोक जी रमा सर्मा जी तो अन्या से अन्या जन्दी से वताई ये पटा-पटसे चैन करो चेन करना है, अन्या से अन्या एक इसकी आत्म कथा है, ये आत्म कथा आप से पूचा गया, अन्य और अन्य की बात आई है, तो अन्य खेतों में वो बचता है, खेतन, तो खेतन से प्रभा केतान आपका C नमबर सहिए, प्रभा केतान, ठीक है, खेतन में अन्य, अन्य कहा हो ब पच्छता है वो लिए सर खेतन में तो ग्रभा केतन आपका बिल्कु सही है ना बहुत बढ़िया अंगला क्वेश्चन है एक कहानी एह भी किसकी आत्म कता है 43 नंबर का क्वेश्चन है एक कहानी एह भी 43 का राइट आंसर बहुत बढ़िया क्वेश्चन है एक कहानी एह भी एक कहानी एह भी एक कहानी एह भी आत्म कता किसकी है साधना जी तनू जी रुद्र जी रिकी जी नितू जी सभी लोग बताईए एक कहानी एह भी और सभी लोगों ने सांदर आंसर लगाया है क्या है 43 43 का राइट आंसर, Self-Study Classes का एप जरूर डाउनलूट कर लो सबी साती, और एक कहानी एभी किसकी आत्म कता है, उत्तर हो जाएगा मन्नु भंडारी, बी नंबर, मन्नु भंडारी आपका बिल्कु सही है, मन्नु भंडारी राइट आंसर है, नेक्स्ट कोस्चन यहाँ पर आ रहा है दोस्तों, अंगला है कस्तूरी कुंडल वसे, कस्तूरी कुंडल वसे के आत्म कता है ना, और गुडिया भीतर गुडिया के आत्म कता किसकी है, पताईए रीता सेकर जी कष्टूरी कुंडल वसे इवं गुडिया भीतर गुडिया आत्म कथा के रचनाकार कौन है कष्टूरी कुंडल वसे गुडिया भीतर गुडिया आत्म कथा किसकी है पदमा सचदेवा बिर्दुला गर्ग मेत्री पुष्पा प्रतिवागरवाल सभी का उत्तर है कि सर गुडिया जो है गुडिया से मेत्रई करती है आपकी छोटी सी गुडिया होगी उसको भी एक छोटी सी गुडिया चाहिए मेत्रई के लिए सी नंबर मुर्द हिया किसकी आत्मकता है? सभी साथी मनि करनिका और मुर्द हिया ये दो रचनाय पिछली बार आत्म कथा कि पूछी गई तीटीटीटी एक्जाम में मुर्द हिया और मर्णी करनी का है ना तो यहाँ पर सभी लोग आज से लगा रहे हैं और मर्णी करनी का आपने अगर पूछा है तो इसमें आपका सही उत्तर हो जाएगा डाक्टर तुलशी राम यह दोनों आत्म कथा ह है आपको पता होनी चाहिए एक तो मुर्द हिया और मणी करनी का मुर्द है मुर्द से क्या हो जगा आप समझ रहे ना मुर्दा पर मुर्दा पर बैठके निकले ते बोले तुल्शी दास है ना ये तुल्शी तुल्शी राम है ये वैसे है ना हाद से आत्म कता किसकी है च्छालीस में हाद से पुरसर हाद से तो रमणी काउं के साथ अक्सर हो तुल्शी रास की मैंने आपको वो बताई थी ना कहानी एक बार मुड़ता पर हाद से आत्म कता है तो किसकी है बताईए तारगेट जी अनंद जी रागनी जी जैन करिए गगन जी कुमकुम जी अरिस्चंदर जी और सौनी जी हाद से और हाद से में च्छालीस का उत्तर बतना है राइट अंसर है हाद से गुलिसर रमणी काउं के साथ अक्स यहां पर उत्तर है रमणी का तो हाद से जो है रमणी काउं के साथ हो जाते हाद से सी नंबर सही हो जाएगा राइट अंसर हो जाएगा हाद से ठीक है बेरी गुड़ अंगला क्वेश्चन है क्रश्णा अगनी हुत्री की आत्म कता है तो कौनसी है 47 नंबर का क्वेश्चन है क्श्णा अगनी हुत्री की आत्मकता एक आप्सन है आप उत्री दूसरी है और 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 तीसरी आत्मकता और आपके सामने आ रही है वो आत्मकता है बूंद बाबड़ी या फिर लगता नहीं है दिल मेरा तो जैन करो पताईए कौनसी है क्श्णा अगनी हुत्री वपन ने तो कई बार पड़ा है कि सर लगता नहीं है दिल मेरा किसके बिना क्श्ण के बिना तो क्श्ण से आपका हो जाएगा क्श्णा अगनी हुत्री लगता नहीं है दिल मेरा तो लगता नहीं है दिल मेरा कि जो आत्मकता ह पिंज्रे की मैना पिंज्रे की मैना किसकी आत्म का तरहसमें पिंजरे की मेना बताना है प्रियंका जी जिन भी सात्यों को नोट समंगवाना हो दोस्तों सेल्फ स्टडी क्लासे इसके नोट समंगवा सकते हैं 9.45 पर 9.45 पर टिर्की गुरु यूटूब चैनल पर क्लास आएगी 9.45 पर वो क्लास भी आपको देखना है कितने पर 9.45 पर टिर्की गुरु यूटूब चैनल पर ठीक है सभी लोग देखा करें और टिर्की गुरु यूटूब चैनल पर एक दिसंबर से सुबह आठ बजे डाउटस वाली किवास आईगी, आट वजे, पिजरे की मैना किसकी आत्म कता है, 48 का राइट आंसर बताना है, sẽ 99 में सभी का उत्तर है चंद्रकरण सोन रिक्षा, इसमें पिजरे की जो मैना है न, रिक्षा पर बैट के जाती है, रिक्षा पर, रिक्सा पर बैटके जाती है चंद क्रन सोन रिक्सा प्रतिवा अगरवाल की आत्मकता है कौन सी आत्मकता है दस्तक जिंदगी की मोड जिंदगी का दोनो या फ्रेंड मैं से कोई नहीं अनोज गुपता जी प्रतिवा अगरबाल की आत्मेकता बताना है, Self-Study Classes का एप डाउनलूड कर लो, जिन भी सातियों को नोट समंगवाना हिंदी साहित के, MPTET वाले साति हों, TGT, PGT वाले हों, या KBS वाली KBS का भी नोटिपेकेसन आ चुका है, तो आप साहित के नोट समंगवा सकते हैं दोस्तों, ठीक है, तो अभी आउसर बहुत हैं आपके पढ़ने के, तो पढ़ने में बिलकुल मन आपको बहुत अच्छे से लगाना है, कई वेकैंसी आ रही है नरंतर, अभी NBS का पेपर दिया है आप लोगोंने, अब KBS आ गया, तो इस प्रकार से तैयारी को नरंतर जारी रखो, नंचास नंबर का क्वेस्चन है, तो आपका उत्तर है प्रतिबा अगरबाल की आत्मकता, दस्तक जिन्दिगी की मोड जिन्दिगी का आपको पता है, जब प्रतिबा जिन्दिगी में दस्तक देती है, तो जिन्दिगी में क्या आ जाता है, मोड जिन्दिगी का, तो आपका उत्तर यहां पर सी नंबर बिल्कु सही हो जाएगा, नेक्स्ट कोच्चन है, कुछ कही, कुछ अनकही, यह आत्मकता किसकी है, सबी लोग बताईए, कुछ कही, कुछ अनकही, आत्मकता किसकी है, शबी को बताना है, 50 नंबर रोहिनी जी, केबीएस का एकजाम भी सबी लोग देंगे, TGT में CTET चाहिए, PGT में CTET नहीं चाहिए, और PRT आदी बहुत सारे दोस्तों, अलग अलग पद हैं, तो जिनको भी जोंसा भी देना है, सबी लोग देंगे, और अध्यन करना है, यहां तो नरंतर अपन चल लए, अलग से कोई कोर्स आपको लेने की ज़ुरत नहीं है, साहित का जिनकी बैलेंडिटी है एक साल की, वो सी कोर्स में पढ़ेंगे, KBS की तयारी भी आपकी EC में होगी, है ना, तो आप लोगों को अलग से कोई कोर्स लेने की ज़ुरत नहीं पढ़ती दोस्तों, यहां पर एक साल की बैलेंडिटी है, और इस एक साल के अंदर जितने भी आपके एक्जाम होते हैं, उन्हें एक्जाम के लिए हिंदी साहित के लिए आपको अलग से कोई कोर्स लेने की ज़ुरत भी नहीं पढ़ती, इसलिए आपको नरंतर अध्यन या इस प्रिकार से करते रहना है, ठीक है, और इतनी सस्ती फीस में आपको पंदरा सो रोपे में दोस्तों आपके लिए एक साल की वैलेंडिटी मिलती है, उतना सांदार अभ्यास, सांदार प्रेक्टेस, हर एक चीज आपको यहाँ पर मिल जाती है, तो कुछ कही, कुछ अनकही, सीला जुन-जुन वाला, है ना, तो जुन-जुन से बोले सर समझ में नहीं आता, कुछ अनकही, कुछ कही, है ना, सेरनी जी, मनीशा जी, जिन भी सात्यों को ये बुक मगवाना है दोस्तों, ये 3000 MCQ वाली, ये 3000 MCQ वाली, वो किस नमबर पर संपर करना, ये नमबर पढ़ना है, तो यहाँ पर कुछ पूछा गया है, बोलती प्रतिमा, रेखा चित्र के किसने लेखा है, जैन्दी से बताईए, बोलती प्रतिमा, रेखा चित्र किसने लेखा, स्री राम बर्मा ने स्री राम सर्मा ने या फिर दोस्तों महादेवी बर्मा या बिनाय मोहन सर्मा बोलती प्रतिमा एक नंबर का क्वेस्चन है बोलती प्रतिमा और देखते हैं सभी का राइट आंसर क्या हो रहा है सभी का बहुत ही अच्छा क्वेस्चन बताना है बोलती प प्रतीमा बोलती है प्रतीमा बोले किसकी स्रीराम की भगवान स्रीराम ऐसे लगते जैसे कुछ बोल रहे हूं है ना तो याद कर लेना वी नल्क आपकी बिलकु साही है उसके बाद कौन सी रजशना महादेविबर्मा दवारा लेखेत नहीं है । शालफि साथी दोस्तों ला के चलचित्रे अमिट रेखाएं या फिर स्मिर्थी की रेखाएं मेरा परिवार तो दो नंबर का कोश्चन है दो नंबर की कोश्चन में शबी का आंसर बताना है कौनसी रचना महा देवी वर्मा द्वारा लेकित नहीं है राइट आंसर है अमिट रेखाएं वी नंबर आपक कौन सा है बोलती प्रतिमा पत के साती पदम परा गया इस मिलतियों के दीप जलाए तो तीन नंबर का क्वेश्चन है तीन में शबी साती बताएंगे हिंदी का प्रतम संसमरन प्रतम संसमरन कौन सा है तीन का राइट अंसर चेहन करना हिंदी का प्रतम संसमरन कौन सा है पताए ये विश्वास मलेक जी, टार्गेट जी, रेखाया कुमकुम जी, आर्ती जी और हिंदी का प्रतम जो संस्मरण माना जाता है, है ना वो कौन सा माना जाता है, तीन का उत्तर वताना है, तो यहाँ पर तोड़ा सा गड़पड है दोस्तों, हिंदी का प्रतम संस्मरण पूछा है तो संसमरण में आपका राइट अंसर क्या हो जाएगा पदम पराग को ही माना जाता है दोस्तों हिंदी का प्रतम संसमरण है ना और हिंदी का प्रतम रेखा चित्र भी से ही माना जाता ठीक है तो तोसी नमबर आपका बिल्कू सही है यहाँ पर रेखाएं बोल उठी तो जिसमें अंतर करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है तो यहाँ पर रेखाएं बोल उठी ़ो ती जी बताइये रुद्र जी, सांती जी, रोहिनी जी, रेखाएं बोल उठी, कौनसी विधा है, रेखा चित्र है, सेंसमरण है, निबंद है, कहानी है, चार नमबर का क्वेस्चन है, और रेखाएं बोल उठी, रेखाएं बोल उठी, कि कौनसी विधा है, इसकी विधा बताना है, राइट अ रेखा चित्र आपका उत्तर यह नमबर जो है वो बिलकु सही है रेखाएं बोल उठी है ना क्या है यह राइट आंसर है रेखाएं बोल उठी तो चार नमबर के question है लाल तारा है लाल तारा क्या है लाल तारा क्या है पांच नंबर का question लाल तारा क्या है लाल तारा प्रतिमा जी जोती जी साधना जी सबी लोग बताएंगे चैन करो और सेर कर दो अपने सातियों को इस help study classes पर सांदार क्लास लाई जाती आप लोगों को लाल तारा है तो लाल तारा क्या है पांच का उत्तर पूर पांच का उत्तर है किसर जो लाल तारा है ये लाल तारा है क्या है वह ये लाल तारा और लाल तारा के रेखा चित्र है ना तो आपका भी नंबर लाल तारा और ये किसका है राम रख्चे बैनी पुर ठीक है, माटी की मूर्तें ये किसने लिखा, छे नंबर का question माटी की मूर्तें किसने लिखा है, विश्वास मलेक जी, तेज प्रिकास जी, स्पी चत्रवेदी जी, कंचन जी, नीता जी, राजे स्वरी, जिन भी सातियों को एड़ी सल लेना, एड़ी सल ले सकते हैं दोस्तों, के बियस बाले साती, एमपी टेट बाले साती, पीजी टी, पीजी टी, एल्टी गरेड, मास्टर केडर बाले सबी साती आजाएं दोस्तों, और जिनको नोट समगवाना है, तो आफ संपर कर लेना, बिलको नीचे नंबर चला है, ठीक है, तो माटी की मूर्तें हैं, आपको बेनीपूरी, भी आपका बिलको सही है, पत्के साती किस विधा की रचना है, सात में बताना है, पत्के साती किस विधा की रचना है, रेखा चित्र है, संसमरण है, कहानी है, नाटक है, क्या है, पत्के साती किस विधा की रचना है, सात नंबर का कोस्चन है, शबी लोग बत बताओ पत्के साती में उत्तर बताना है और सही उत्तर हो जाएगा कि सर राइट आसर बिल्कुल बिल्कु सही है एस्टेट के लिए भी बढ़िया है पत्के साती पत्के साती क्या है बटाओ रेखा चित्र है या संस्मर्ण है इस बिधा की रचना है सात नंबर का कोच्चन है और सात नंबर में बहुत सारे लोग बता रहे कि सर इसकी बिधा है रेखा चित्र पत्के साती रिखा चित्रहे की संसमर्ण है शही आंसर सात में उत्तरहे की सरी संसमर्ण है संसमर्ण पत के साती कि क्या है संसमर्ण है B नमबर आपका बिल्कु सही है माटी हो गई सोना माटी हो गई सोना के किसने लेखा है किसने लेखा है आठ नमबर में बताव माटी हो गई सोना की लिखा किसने है बनारसिदास चुत्रवेदी कनया लाल जगदीश चद्रमातर या प्रमाखनलाल चुत्रवेदी माटी हो गई सोना कैसे हो गई माटी सोना कैसे हो गई कैसे हो गई राइट आंसर बोले सर कनया के एक बार चलन पड़ गए तो माटी सोना हो गई माटी सोना हो गई कनया कनया लाल मिस्तर प्रिभाकर के जो बी नंबर है आपका बिल्कुछ सही आंसर है अंगले कोस्चन क्यों बढ़ेंगे सबी साती लाइक जरूर कर देना ठीक है सेर भी कर देना कुछ सब्द कुछ रेखाएं कि किसने लिखा है नौ नंबर का क्वेस्चन है कुछ सब्द कुछ रेखाएं कि लिखा किसने है नौ का उत्तर बताना है सरोच जी अभिसेख जोती जी सबी लोग बताओ पुलिसर विश्णु ने हमें कुछ सब्द दिये हैं बोलने के लिए और कुछ रेखाएं दे दी हैं समझ सको तो समझ लो कुछ रेखाएं है ना किसने विश्णु जी ने विश्णु से क्या वनेगा अपना उत्तर है ना भगवान मदद कर रहे यहां पर भी आपकी प्रवाकर भी नंबर सही है पुरानी समिर्टियां नए स्कैच नामक रेखा चित्र किसने लिखा दस नंबर का कॉस्चन है सभी लोग बताएंगे और लाइक जरूर कर देना सभी साती ग्यारा का उत्तर बताना है पुरानी समिर्टियां नए स्कैच पुरानी समिर्टियां और नए स्केच नामक रेखा चित्रे के लिखा किसने है किसने लिखा है वाईया दस्ट नंबर के कॉस्चन में किसने लिखा है रामरक्ष बेनी पूरी ने शेट गोविंदास ने प्रिकास चन्दगुप्त ने सत्य दिघो परीबराजक ने तो दस का उत्तर क्या हो रहा है उत्तर है क्या Hagam नंबर में कि यह विलै घूद गुत्र रहें पुरानी स्मिर्थियां और नए क्यूंअ गूंध टो नकेकर्ड काई जितिकी मुस्काई एकिसे बिधा की रचना है दोस्तों पर चंद कहानी है या फिर निबंद है रेखा चित्र है क्या है ये जिंद्धी मुस्काई जिंद्धी मुस्काई यह ना इसकी विधाबताना है विधाबता यह राजेस्वरी जी बैसन अभी प्रयांक का यादाव जी बिधा क्या है जिन्दिगी मुस्काई जिन्दिगी मुस्काई की बिधा बताना है चैन करना है दोस्तों इसकी बिधा क्या है जिन्दिगी मुस्काई बिधा बताईए निवंद है संसमर्ण है या फिर रेखा चित्र है बताओ जिन्दिगी मुस्काई चैन करना है दोस्तों बहुत ही सांदार क्वेस्चन है जिन्दिगी मुस्काई और दोस्तों आपसे हमेशा पूछा जाता है कि ये किस विद्धा की रचना है विद्धा पूछी जाती है और जिन्दि से वीडियो को लाइक जरूर कर देना जिन्दिगी मुस्काई ठीक है अंगले कुछन क्यों जाएंगे अंगला कुछन यहाँ पर आता है नए पुराने जरों के बारा नमबर का क्वेस्चन है नए पुराने जरों के नए पुराने ज़रो के तो आप लोग उत्तर बता रहें कि सर नए पुराने ज़रो के राई टांसर चेन करना है बारा नंबर का सांदार क्वेश्चन है बारा नंबर में शबी लोग बताएंगे बारा का राई टांसर है कि सर नए पुराने ज़रो के बच्चों के साथ अरिवन्स राई बच्चन है ना सुधियां उस चंदन के बनकी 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 ये बताना है सबी लोग बता रहे हैं सुधिया उस चंदन के बन की 13 नंबर का कॉस्चन है विश्णु कांथ सास्त्री आपका बिल्कु सही है राइट आंसर है ठीक है नेक्स्ट कॉस्चन बताना है बे दिन बे लोग ये किसने लिखा है है अधिक है तो यहां पर बे दिन बे लोग सिव पूजन सहाई आपका राइट आंसर हो जाएगा इसको दोस्तों संसमर्ण में करो यह संसमर्ण की अंतरगत आएगा वंसा आपका जिंदिगी मुस्काई इसको रेखा चित्र नहीं इसको संसमर्ण करो जिंदिगी मुस्काई संसमर्ण कर दो इसको है ना यह उत्तर आपका जो डी नंबर है बहुत स सहाय करते हैं कौन सी क्रती स्री राम सर्मा द्वारा लिखेत नहीं है पंद्रा का उप्तर बताना है पंद्रा का सभी लोग बताओ कौन सी क्रती नहीं है स्री राम सर्मा सिकार तूटा तारा तूटा तारा या फिर यहां पर आते हैं यहां पर आते हैं दोस्तों प्राणों का सौधा या फिर जंगल के जीव बताइए कौनसी क्रति स्री राम सर्मा की नहीं है स्री राम सर्मा की कौनसी नहीं है यह बताना है स्री राम सर्मा की कौनसी नहीं है तो चार विकल्प है 15 नमबर का question है शबी लोगों ने answer लगाया कि सर यहाँ पर जो उत्तर लगाओ वो right answer हो जाएगा क्या टूटा तारा नहीं है किसका स्री राम सर्मा बाकी सिकार तो है है ना उसके बाद यहाँ पर आती है प्राणों का शोदा भी है जंगल के जीवी है कौनसी करती राम ब्रक्ष बैनीपुरी की नहीं है 16 नमबर का question है 16 का right answer बताना है 16 में शबी लोग बताईए राम ब्रक्ष बैनीपुरी की कौनसी करती नहीं है कौनसी करती राम ब्रक्ष बैनीपुरी की नहीं है यह बताना है आपको सांदर क्वेस्चन है तो रेखाएं और चित्र तो है माटी की मूरते लालतारा मेल के पत्तर यहाँ पर सोला नमबर के क्वेस्चन में बहुती सांदर क्वेस्चन है सोला का राइट अंसर बताना और उत्तर है कि सर रेखाईं और चित्र ये करती नहीं है भागी माटी मूर्त ने लाल तारा मिल के बत्तर ये तुश भी है ये नमबर आपका सही है ये नहीं है ठीक है very good कौनसी करती का नई या लाल मिस्र प्रभाकर की है ये बताइए कौनसी है बताना है और self study classes के जिनवी सातियों को notes मंगवाना है वो सबी साती notes मंगवा सकते हैं दोस्तों अपने घर पर बिंदू जी मंदू जी तनू जी कौनसी करती कनया लाल मिस्र प्रभाकर की है यहाँ पर पूछा है कनया लाल जी की 17 नंबर का question है फुर आपको बता है कि सर कनया के दरवार में दीप जले संख बजे कहाँ पे कनयया की दरवार में दीप जले संख बजे B नमबर दीप जले संख बजे राइट है बचपन की स्मिर्टियां किसने लेखा है जैनेंद्र ने राहुल सांकृत्या ने सांति प्रिय दुवेदी ने रामनर इस्तरपाठी ने बचपन की स्मिर्टियां अठारा नमबर का क्वेस्चन है सभी लोग बताएंगे जल्दी से बचपन की स्मिर्टियां बताइए चैन करिए बचपन की स्मिर्टियां अठारे में राजकुमार राओ जी कान्ता बताइए और सभी का उत्तरएं किसर ये बचपन की स्मिर्टियां बी नमबर आपका बिलकुँ शही है, बी नमबर राइट आंसर है, पुरानी इस मिर्तिया नामक संस्मरण किसने लिखा है, उन्नीस नमबर का क्वेस्चन है, उन्नीस नमबर की क्वेस्चन में सभी साती आंसर बताएंगे, पुरानी इस मिर्तिया नामक संस्मरण के लिखा कि जी शबी लोग जदी से बताईए चैन करना है उन्नीस में पुरानी समिर्टियां उन्नीस नंबर का कोश्चन है उन्नीस नंबर में सभी का उत्तर है कि पुरानी समिर्टियों को क्या करना है पुरानी समिर्टियां हमें प्रिकास में लाना है प्रिकास में लाना है पुरानी स क्या है? 19 नमबर का question है पुरानी स्मिर्थियों को प्रिकास मिलाना है तो प्रिकास चंदगुप्त है ठीक है next है जाधा अपनी कम पराई जो जाधा अपनी बताते हैं और पराई कम बताते हैं वो क्या करते हैं? आपने देखा हुआ कई लोगों की आदत है कि अपनी बस बताते हैं अप मेरी बस सुनी जाए और किसी की ना मुझे सुनना है ना कुछ करना मेरी बस सुनी जाए है ना अपनी अपनी जाना बताते हैं है ना तो जादा अपनी बताते हैं जो और कम पराई बताते हैं वो एक द विश्नु प्रभाकर ने नहीं लिखी है 21 नंबर का क्वेस्चन है 21 में सबी साती आंसर बताएंगे कौन सी कृति विश्नु प्रभाकर ने नहीं लिखी है 21 में चैन करना है शबी लोगा आंसर बताएंगे राइट आंसर है बहुती बड़ीया क्वेस्चन है और 21 का उत्तर है 21 में सभी का उत्तर है विश्णू प्रभाकर ने नहीं लिखी तो कॉझसी नहीं लिखी मिरे अग्रज, मिरे मीद यह तो लिखी है यादों की तीर्थियात्रा जाने यान जाने लेकिन बे दिन बे लोग जो पूझन सहाई की है ये तो बाकि आपका उत्तर ये नमबर बहुत बढ़ी असांदार कॉस्चन बता रहे हो दोस्तों आप लोग मन लगा की बता रहे हो बुलिसर लगता नहीं है दिल मेरा किलास के बिना ऐसा कभी लोग आप लोग बोलते ही नहीं है कादबार बोल दो थोड़ा सा मुझे भी अच्छा लगेगा है ना यहाँ पर सिर्जन के सेतू संस्मन किस ने लगा सिर्जन के सेतू बताईए सांती जाहे दली प्रीती जी सिर्जन के सेतू कौन है बाइस नमबर में सिर्जन के सेतू बाइस का उत्तर पुलिस सर सिर्जन के वो ही सेतू है सिर्जन के और वो ही सब कुछ है तो यहाँ पर सिर्जन के सेतू है कौन कौन है भईया सिर्जन के सेतू 22 नंबर के कॉस्चन है ना तो बताईए ज़न्दी से चैन करो 22 नंबर के कॉस्चन में बहुत ही बड़िया question है राइट अंसर है विश्णु प्रभाकर B नमबर सिर्जन के से तू विश्णु प्रभाकर ठीक है B आपका बिल्कु सही है समाई के पाउ क्रती किसकी है समाई के पाउ वीनु जी प्रग्या कमलाकान ससी जी मंजु यादो जी समाई के पाउ एक क्रती किसकी है 23 नमबर का question है 23 नमबर के question में सबी लोगों को बताना है समाई के पाउ के क्रती बताना है 23 नमबर में सभी का उत्तर है C यानि कि माखनलाल चत्रुवेदी समाई के पाउ में C आपका बिल्कु सही है समय के पाओ, ठीक है समय के पाओ, कृती किस की है, तो माखलाल चुत्रवेती की है, बहुत बढ़िया कोस्चन है, मैंने इस मिर्थी के दीप जलाए, नामक संसमर्ण किसने लेखा, मैंने इस मिर्थी के दीप जलाए, 24 नमबर के कोस्चन में, 27 जद्धी से बताओ, 24 का उत्तर क्या है मैंने इस मिर्थी के दीप जलाए नामक संसमरन के लिखा किसने है किसने लिखा है 24 का सांदर कोश्चन है उत्तर आपको बताना है मैंने इस मिर्थी के दीप जलाए बहुत ही अच्छा कोश्चन है है ना और 24 इस नंबर का बहुत अच्छा question है जाहिद जी पुलिसर रामनात की स्मिर्थी में मैंने दीप जलाई किसकी स्मिर्थी में बी नंबर रामनात की ठीक है यादों के जरों के जरों के नामक संस्मन किस ने लिखा यादों के जरों के 25 नंबर सुबेदार जी रमा जी कांता राज कुमार जी सौनी सिंग जी सभी लोग बता दो जल्दी से यादों के जरोके 25 नंबर का question है और यादों के जरोके में कौन आ रहा है यादों के जरोके में कौन आ रहा है या कंगर तरा रहे हैं क्ला वर याधों को संस्मर्ण कि को मैं ृप सर रहा है नमबर का евãy नेक्स्ट है अतीत के गर्त से आतीत के गर्त से आपको कौन बाहर निकालेगा माने कि चलो आप अतीत के गर्त में गिर गए इति बाहर कौन निकालेगा जल्दी से बताईए डाक्टर पढ़ने से मना किया है लगता नहीं है दिर्वराच्छा कोई बात नहीं है ना तो यहां से अतीत के गर्थ से तो अतीत के गर्थ से बोले भगवती के चरण निकालेंगे बी नमबर आपका बिल्कु सही है ठीक है लोट आओ धार एक किसने लिखा है 27 नमबर के कोउस्चन में लोट आओ धार काई की धार पानी की धार या दूद की धार तो लोट आओ धार लोट आओ धार के लिखा किसने है 27 नंबर के question में 27 का right answer बताना है lot आउधार तो 27 में बहुती सांधार question है और 27 का उत्तर है कि सर 27 में बहुती सांधार question दूद की धार lot आउधार दूद की धार ठीक है next है नेहे के नाते अनेग होते हैं करती राम कमल राए करश्न विहारी मिस्टर विश्वनात रपाठी अमरकार नेहे के नाते अनेग है किस करती के रचनाकार कौन है 28 नंबर का question है बहुती बढ़िया question पूछा जा रहा है यहाँ पर 28 में पर 28 का उत्तर है करती किसकी है और सिर्जन के सहयात्री में आपको confusion नहीं होना है है ना 29 नंबर का question है और 29 में सिर्जन के सहयात्री कौन है बोले सर सिर्जन के सहयात्री कालिया बन जाते हैं कभी-कभी सिर्जन के सहयात्री है ना तो यहाँ पर उत्तर क्या हो जाएगा सिर्जन के सहयात्री 39 नंबर के क्वेश्चन में वीडियो को लाइक तो कर दो सबी साथी सिर्जन के साथ सहयात्री कैसे बन जाते हैं कालिया, कालिया, रविंद्र कालिया ठीक है, सिर्जन के से तू पिश्णू प्रभाकर, ठीक है बे देवता नहीं है कुल्दीप जी मोहिद जी प्रियंका जी एक बार सेर कर दो दोस्तों बे देवता नहीं है भगबती चनबरमा राविस्तुर सुकलेंच राज़द र्यादव विश्नुचद शर्मा तीस नंबर की क्वेस्चन में और सभी को बताए कि सर बे देवता नही है फुत्तर है राज़ेंद्र याधाव फेदे़ता नहीं है राज़ेंद्र याधाव ति नम्बर आपका बिल्कु सहिए फेदेवता नहीं है ठीक है वेरे गूड चडिया रेन बसेरा संसमरन किसने लिखा है चडिया रेन बसेरा किसने लिखा है मेधाजी, आयूजी, अस्वनी जी, सभी लोग बताओ मनुहर स्याम जोजी, विद्या निवास मिस्तर, रश्न विहारी मिस्तर, दूदनास सें एक तीस नमबर का क्वेश्चन है, और सभी का उतर है कि चडिया रेन बसेरा, चडिया रेन बसेरा करती है कहां करती है चडिया रेन बसेरा बताओ, जन्दी से बताओ चडिया कहां पर रेन बसेरा करती है चैन करना है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और रेन वसीरा करती है विद्या के निवास में तो विद्या निवास में तो बी नमबर आपका सही है एक नाओ के सहयात्री संस्मर्ण किसने लिखा है एक नाओ के सहयात्री एक नाओ के यात्री एक नाओ के यात्री बतना है ये संस्मन किसने लिखा है 32 नमबर का question है 32 में शबी लोग ज़दी ज़दी से बताओ राइट आंसर बताना है 32 में आपका उत्तर है खा यानि कि एक नाओ के यात्री विस्तु की यात्रा के लिए निकले है तो आपका उत्तर हो जाएगा विस्तुनात प्रसात तेवारी वी न भारती ज्यांचंद्र जैन अग्ये या पर देवेंद्र सत्यार्थी किस्मिर्थी लेखा इस्मिर्थी लेखा बताना है किस्मिर्थी लेखा के क्रती किसकी है क्रती बताइए कांता जी प्रमोद जी इस्मिर्थी लेखा धरम वीरभारती की है ज्यांचंद्र जैन की है सभी का उत्तर क्या जारा है 33 इसमिठ्टा लेखा जेका है क्या आपके पास रोले का कोई पता नहीं कब कौन सी स्मिठ्टी निकल के बाहर आ जाये कोई पता नहीं किसका लेखा जुका है क्या वब कब कुछे करDING कर दो दोस्तों और सबस्काइब कर लो को बैल आइकन भी दबादो वियों केस तरूए इसकी रचना का olun क्यاج रहा है संसे मरण पूचा गया चोई नंबर का कॲेश्चन देड़ा बताना है चाइर गज्वेश गर्ता उसको जीवनी मेंगा जाता है जीवनी हैं व्योंके इस दर्वेशती से क्या है जीवनी मुझे अपन कुछ और कुछ याद हैं उसके रचनाकार बताना है हजारी परसा दुवधी जीवनी लिखी है और किसके जीवन पर आधा रहे थैं किसके जीबर पर हजारी परसाद दुवेदी के लिखी किसने है ये भी बता दो 35 नमबर में अमरकांत हैं यांचद्रे कासिनात हैं या पिर मैत्रिशन गुपत हैं संस्मरण परक जीबनी है कमला कंज जीब विश्चुनात्र पाठी ने लिखी है बहुत बढ़िया ठीक है तो कुछ यादें और कुछ बातें 35 का उत्तर जा रहा है कि सर ये जो कुछ यादें और कुछ बातें क्या हो जाती हैं अमर हो जाती हैं अमर से हो जाएगा अमर कांथ कुछ यादें और कुछ बातें अमर हो जाती हैं राइट आंसर है अमर कांथ ये नमबर आपका बिल्कु सही है बहुत बढ़ी आंसर अंगले क्वेस्चन की और हम बढ़ेंगे अंगला क्वेस्चन आपके यहाँ पर आ रहा है अंगला क्वे कांती कुमार जैन की कौनसी कृति नहीं है स्मिर्टियों का सुक्ल पक्ष लोट आना नहीं होगा तुमारा परसाई जो कहूंगा सच कहूंगा यह चैन करना है कमला ठाकोर जी अरुन जी सुनीता बर्मा जी 36 का राइट आंसर बताना है 36 में सभी लोग बताइए 36 का बताइए कौनसी कृति कांती कुमार जैन की कौनसी नहीं है यह बताना है पुस्पा देवी जी चैन करिए सेर कर दो दोस्तो सेल्फ स्टेडी गलासीस का एप डाउनलोड कर लो और जिन्वी सात्यों को नोट्स मंगवाना है आप नोट्स घर पे मंगवा सकते हो संपर कर स 36 का राइट आंसर 36 में चैन करो शबी का उत्तर इसमिर्टियों का सुकल पक्ष यह नमबर आपका सही है इसमिर्टियों का सुकल पक्ष ठीक है कौनसी कृति विश्वनात्र पाठी की नहीं है नंगा तलाई का गाउं सुमरण की वहाने ब्योम केस दर्वेश गंगा इसनान करने चलोगे यह पताना है 37 नमबर का कॉस्चन है जल्दी से बताईए 37 का राइट आंसर 37 का चैन करना है 32 सांदार कॉस्चन है और सभी लोगों ने उत्तर बताया है कि सर विश्वनात्र पाठी की नहीं है तो बताईए कौन सी नहीं है 37 में राइट आंसर 37 का सभी का उत्तर है खा यानि सुमरन के वहाने यह नहीं है बाकि आपका उत्तर है क्या उत्तर क्या है ठीक है राइट आंसर उत्तर है शुमरन के वहाने ठीक है बहुत बढ़िया तो सुमरन के वहाने यह नहीं है बाकर नंगी तलाई का गाओ है नंगा तला ठीकी है ना गंगा इस्ञान करने चलोगी ए भी है ठीक है ग्यान रंजन के महाने अड़ी स क्योथ ऑस्ति नंबर प्तापड बताईए मोहिज ईसी जी और टवल वाईज अपना रियंत मेरत है चलला यहां पर 38 का उत्तर राइट अंसर है ज्यान रनजन के वहाने निलाव अस्क वहाती है और 38 में यहां पर अस्क से निलाव अस्क होगा नहीं तो अपन लोगों पंद्रनाद अश्क लगा दो है ना क्योंकि कुनसी क्रति मनोहर स्यामजोशी की नहीं है पताइए हर्ष हैं करना है सबढ़ तो है जो सबीक उत्तर है कि सर इस जो सब्सके को हुए ribное मेरा लखनौह यह तो है रगबीड सहाय रचनावं की वहान एक संस्मरण ये भी है वहां और अंतरंग संस्मरणौं के रपिसाद ए नहीं है बातों बातों में ये करती मनुहर जयाम जोसी के जोस में आ जाते हैं लोग रगवीर सहाय रचनाओ की महानी एक संसमरण के स्याम जोसी है ना मनुहर स्याम जोसी लखनव मेरा लखनव वो बड़े जोस में है मेरा लखनव ठीक है यादें और बातें के क्रती किसकी है यादें और बातें बताना है चालीस नंबर का कोस्चन है यादें और बातें चालीस में यादें और बातें के क्रती चालीस का राई टांसर बताना है सभी का उतर है बिंदू अगरवाल भी नंबर यादें और बातें बिंदू करो और सेर भी करदो दोस्तों कों सी क्रती कासिना सेंगी नहीं है लाहोर से लखनव तक यादो कि ना यादो आचे दिन पाचे भाए घर का जोगी जोगड़ा 41 नमबर का कोश्चन है 41 में 27 को बताना है राइट आंसर है कौन सी क्रती कासिना सेंकी नहीं है 41 में सभी का उत्तर है 41 में का नंबर लाहोर से लखनव तक कि जो का है वो बिल्कुश नहीं है का नंबर सही है तेज प्रकास जी है ना तो एक कासिना सेंकी नहीं है बाकि याद हो कि ना याद हो आच्छे दिन पाचे वाई घर का जोगी जोगडा ये कासिनात की है एक समसेर भी है एक समसेर भी है संसमर्ण किसका है 42 नंबर का question है एक समसेर भी है उत्तर है एक समसेर भी है जो बोले दूद पीता है दूद समसेर तो 42 का उत्तर है दूद नास हैं एक समसेर भी है ये रचना दूदनास है जी की है ठीक है अंगले कोश्चन की और हम आते हैं जिनके साथ जिया यह यह संस्मर्ण बताए जिनके साथ जिया के संस्मर्ण तो लोचना रांगे-रा गव अमरत्रा प्रतिवा अगरवाल भगवती चणवर्मार जिनके साथ जिया 43 नंबर का कॉस्चन है 43 में शवी का उत्तर होगा कि जिनके साथ जिया है ना राइट अंसर है जो संस्मन है वो कौन का है पुलिसर अमरतलाल लांगर जिनके साथ जिया ठीक है तो जी लोग करें सेर कर दें दोस्तों वीडियो को अपने मित्रों को इसी प्रकार से लगी रहें अध्यान करना है चंद संत्रे और चंद संत्रे और संस्मरण है बता दो जल्दी से 44 में राइट अंसर है अनीटा राकेस कि नमबर आपका बिल्कु सहएे next question है हमारे आराद किसका है 25 में हमारे आराद हमारे आराद बताना है राम रेश्टर पाटी बनारसिदाश चुत्रवेदी स्री राम सर्मा मनमतनात गुप्त हमारे आराद 45 नंबर का question है हमारे आराद में B45 का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा और आपका उत्तर है हमारे आराद तो बनारस में है बनारस में है हमारे आराद तो हमारे आराद कहा है बनारस तो बनारस से बनेगा बनारसी दास चोतरवेदी B नमबर आपका सही है हमारे आराद है बनारश में भी आपका सही है ए और बे के क्रती किसकी है ए और बे बिनु जी आसीज पारबती जी राजेस्वरी सिल्पा रेखा जी सभी लोग बताओ ए और बे चैन करो 46 नंबर के क्वेश्चन में ए और बे ए और बे के क्रती बतानी है और सभी का उत्तर है कि सर जैनेंद्र कुमार ए और बे ए और बे जैनेंद्र कुमार ठीक है बेरी गुट अंगला क्वेश्चन है मेरे हमदम मेरे दोष्ट मेरे हमदम मेरे दोष्ट के सेंसमन किसका ह सिर्पाजी चैन करना है दोस्तों आप लोग सेलप स्टेडी क्लासेस से अगर नहीं जुड़े हैं यह एप से तो सभी साथ यह आपको डाउनलोड कर लेना है ना मेरे हमदम मेरे दोस्त संस्मर्ण 47 नंबर का क्वोस्चन है राइट अंसर है कमले सुर्ण मेरे हमदम मेरे दोस सुन्प टिक है दी नंबर आपका सही है कुछ ख्वाबों में कुछ खयालों में के संस्मर्ण 48 नंबर में 48 का राइट अंसर सबीत लोग बता दो शबीका उत्तर है की सबीका उत्तर जारा की सबीका संकर दयाल कोलिसर हम संकर के कुछ ख्वाबों में और कुछ ख्यालों में रहते हैं संकर दयाल संकर दयाल याद कर लेना चेतना के बिम्ब के करती किसकी है नौप एतालीस अपन को याद रख देना है नौप एतालीस पर आपको किलास आएगी तिरिकी गुरू यूटूब चेनल पर जिनको बुक मगवाना है संकर करें नीचे नंबर चला है ठीक है केतना के बिम्ब 49 नंबर का कोस्चन है 49 में सबी लोगों को पताए किसा डाक्टर नगेंदर केतना के बिम्ब बहुत बढ़ या next कोस्चन की ओर हम जाते हैं सबी साती तयार हैं तो पढ़ती रहे अध्यन करती रहे ठीक है यहाँ पर यह कोस्चन है दोस्तों आपका यहाँ पर जोड़ी मिलाना है आपको बताओ रचना और उनकी रचना कारों को सुमेलित करें सुमेलित करो 50 का उत्तर है सुमेलित करना है 50 नंबर में तो यहाँ पर आपका माटी की मूर्ते तो आपको बताए है रामब्रक्ष बेनीपूरी तूटा तारा किसका ए वह यह भी आपको बताना है लंका महराजन मैं इनका रिडी हूं है ना इस सभी question आपको बताना है 50 नंबर का question है और 50 नंबर के question में आपका उत्तर है कि सर यहाँ पर उत्तर हो जाएगा ठीक है यह टूटा तारा रादिका रमन है ना और लंका महराजिम को अमकार सरद है ना ठीक है और दो कई खो गया ठीक है यह अमकार सरद हो गए मैं करणी हुईंद्रा बाचस पती ठीक है यह बिल्कु सही हो जाएगा आपका तीन नमबर बी नमबर बिल्कु सही हो जाएगा पचास में ठीक है तीन एक दो चार माटी की मूर्तें तूटा तारा रादिका का तूटा तारा लंका महराजिन ओम का जाब करती है मैं इनका रिणी हूँ इंद्रा बाचस्पती इंद्रा बाचस्पती ठीक है very good next question आपके screen पर आ गया है आगन की बंदनवार आगन की बंदनवार इंक्यावन नमबर की question में नौपैतालिस पर आपको देखना है दोस्तों नौपैतालिस पर तिरकी गुरू यूटूब चैनल पर देखना न भूले नौपैतालिस पर सभी साती है ना तो यहाँ पर जल्दी से question है आगन के बंदनवारे आगन की बंदनवार ये क्रती इंक्यावन में सभी का उत्तर है कि सर आगन के बंदनवार हमें विवेक से बादना है विवेकी राय विवेकी राय आपका बिल्कुश है ठीक है कौनसी क् क्रती कौनसी है और सबी लोगों का उत्तर है कि सर के जो बी नंबर है मेरे सुहरद स्रध्धे है ना तो आपका उत्तर हो जाएगा बी नंबर के बेबे की राय की मान जाती है मेरे सुहरद स्रध्धे ठीक है राइट आंसर नेक्स्ट है आलोचक का आकास आलोचक का आकास त्र त्रेपन नंबर का question है सभी लोग share करें दोस्तों और जुड़ जाएं self-study class के एप से ठीक है त्रेपन का right answer है शबी का उत्रा आलो चक का आकास कैसा है मधृर है मधृर मधृरेश आलो चक का का कैसा है मधृर तो मधृरेश लगाना बी नंबर बत ब्रक्ष की छाया में पता तो आपको पताईए बोले सर कुमोद नागर पटब्रक्ष की चाया में कुमोद नागर ठीक है और धाई याकर प्रेम के पड़ेसु पंडित होए कुत करसे जी नौप एतालीस पर आपको सेल है तिर्की गुरु यूटूब चैनल पर किलास देखना है सभी लोग सर्यू पार की यात्रा सर्यू पार की यात्रा नामगरंद के लेखक कौन है जल्दी से बताईएगा लाइक भी कर दिजिए सर्यू पार की यात्रा चैन करो पटक से सर्यू पार की यात्रा इसके रचनाकार कौन है इसके रचनाकार आपको चैन करना है बहुती बढ़िया क्वेस्चन है एक नंबर में और सरियू, सरियू पार की आत्रा, सरियू कहां पर है, सरियू, सरियू नदी, अमेरिक्या मैं क्या, बोले नहीं सर, भारत में, तो भारत में सरियू पार, सरियू पार की, हमने कहां कि सरियू, बोले भारत की, तो भारत से बनेगा क्या, भारतें दू, भी नंब अपका बिल्कुछ स़ह हो जाएगा है अंगला question है प्रतिवी प्रदक्षिन इसके लेए का कुछन है दोस्तु बिंदु जी पायल जी बंदना जी ओर्णी ति सोरिलाल जी प्रतिवी प्रदक्षिन के रचना कार कों है दो का नंबर का आंसर बताना है और दो में आपका सही आंसर है सी यानि सियो प्रशाद गुप्त रहेगा याद याद रहेगा जो मैं पढा रहा पुलिशर अग्ये पतानी याद रहेगा की नहीं रहेगा तो अरे यायावर रहेगा याद ये किसका यात्रा वरतांते हैस पाल का है रामराच्च बैनीपुरी अग्ये याफ्र निर्मल miar overflow का तीन नंबर का क्वेस्चन है अरे यायावर रहेगा याद रहेगा याद तीन का राइट आंसर बताना है शबी का उत्तर है सी यानि की अग्ये शी आपका सही है अग्ये आपका राइट आंसर है ठीक है गुमक्कर सास्त्र नामाग गरंति के लेखकवन है चार में गुमक्कर सास्त्र है बिंदुलता जी बताईए सेर कर दो दोस्तों गुमक्कर सास्त्र के वारे में बताना है कि गरंति किसका है गुमक्कर सास्त्र है गरंति के रचनाकार कौन है नागर जुन है अग्ये हैं राहुल सांक्रित्याइन है गुमक्कर सास्त्र है इसके रिचनकार और चार नमबर के आंसर में आपका उतर हैं hacer गमक्र सास्त्र की रिचनकार राहूल सांकरित्याईन C नमबर आपका सही है गमक्र सास्त्र में C आपका right answer बहुत गड़िया question है प्रिकासन के अधार पर क्रतियों का सही अनुकरम पाच नंबर में प्रिकासन की आधार पर बताना है सही अनिकरानुकुरम क्या हो जाएगा यहां पर पाच का राइट अंसर है प्रिकासन किरम में आप लोग क्या सही लगाओगे कि शुनील कुमार जी साधना जी शुनीता वर्मा जी आपको बताएगी सर किरम में आएगा मेरी तिपत यात्रा कलकत्ता से पैकिंग चीडों पर चांदनी और यात्रा चक्र ठीक है यह आपको जो डी नंबर है यह डी नंबर आपका विल्कु सही हो जाएगा इसमें तिपत सियत्रा ठीक है धर्थी लाल गुलाबी चहरे चे नंबर की कॉस्चन वैं सियर कर दो एक। œ बार दर्थी लाल घुल खश्रे किसके लेखक क्वन है ये कर बताना है पहबद जी पताए मौटिवेशनल जी साधना जी चैन करो दर्थी लाल गुलाबी चेहरे जिन भी साथियों को एड़ी सन लेना है देर नहीं करना दोस्तों एड़ी सन आज ही आप ले सकते हूँ धरती लाल गुलाबी चेहरे गुलाबी चेहरे इसके लेकक कुंएन है? ठीक है वियाद रख लेना है बोले सर कनया के आ जाने से धर्ती लाल और सब के गुलावी गुलावी चेहरे हो गए तो कनया लाल नंदन लगाना है धर्ती लाल गुलावी चेहरे धर्ती के लाल है कौन बोले कनया धर्ती के लाल है जिनके गुलावी गुलावी चेहरे है धर्त कि याद रखोगे धर्ति के लाल ऐसे याद करोंगे तो जद्धी याद होजाएगा अंगला क्वेस्चन है रामक्रत बेनिपुरी की वह है सरिकांट जी बिंदू जी बताइए सागर की लहरों पर पर आपो ऊपर रहा के लूबा का सब्सक्राइन कि सिरामरक्ष पेनिपूरी ठीक है नेक्स्ट है कौन सा यात्रा वरतांत राहुल सांकृत्याइन का नहीं है कौन सा यात्रा वरतांत राहुल सांकृत्याइन का नहीं है वेरी तिबबत यात्रा आठ का राइट आंसर बताना है कौनसर नहीं है राउल शांकरित कैन का वरीति पत यात्रा ये तो है यात्रा के पन्ने भी है चीन में कम्यून भी है लेकिन आपका जो आठ नंबर का क्वेस्चन है वो है बिलायत यात्रा ये नहीं है बिलायत यात्रा भी नमबर आपका बिल्कु सही है ठीक है यात्रा साहित्य का लेखन आरंब हुआ है भारतेंदु युग में दुवेदी युग में चायाबाद में प्रगतिबाद में यात्रा साहित्य का लेखन आरंब हुआ है कब आरंब हुआ बताओ नौ नमबर का question है यात्रा साहित का लेखन आरंब कब हुआ है इस question का आपको बताना है यात्रा साहित का लेखन आरंब हुआ है तो कब आरंब हुआ है नौ नमबर के question में सभी लोग न उत्तर बताया कि सर भारतेंदु युग में है ना सर्यू पार की यात्रा ये भारतेंदु जी का माना जाता है भारतेंदु युग से हुई है राह बीती राह बीती दस नमबर में राह बीती पताये अविलासा जी संजू जी विश्वास मलिक जी शुनेना वर्मा जी दस नमबर का question है दस नमबर के question में सभी का उत्तर है कि सर राह बीती किस के साथ राह बीती या स्पाल के साथ या स्पाल के साथ राह बीती का नमबर आपका बिल्कु सही है या स्पाल के साथ राह बीती राय बीती आ नमबर राइट असर है बत्री का असरम यात्रा की लेखक कुण है बत्री का असरम प्रताप नाराण मिस्ट रहें दामो दर्शास्त्री देवी प्रसाद है सत्त नाराण है बत्री का अस्रम यात्रा के लेखक कुण है लेखक चैन करना बत्री का अस्रम यात्रा के 11 नमबर का सांदार क्वेश्चन है शबी साती बताएंगे 11 में और सबी का उत्तर है बत्री का अस्रम यात्रा बत्री का स्रम यात्रा जारा नमबर में सभी का उत्तर है देवी प्रसाद खत्री देवी प्रसाद बोले देवी के प्रसाद से हम बत्री का है ना बत्री का स्रम की यात्रा करके आगए देवी के प्रसाद से देवी का प्रसाद लेकर आ हैं बंद्री का अश्रम यात्रा से श्री नमबर आपका बिलकुस अंदार क्वेस्टन है अंगला क्वेस्टन है एक बूंद सहसा उचली मताई एक बूंद सहसा उचली चैन करो जदी से चैन करजे प्रदीप जी उस्पा जी अनन्त जी सुनीता जी एक बुन्त सहसा उचली अग्य राहुल सांकरित्या नियस्पाल रामरक्ष बैनिपुरी बारा नमबर का उत्तर है बारा का उत्तर बताना है शबी का उत्तर है का यानि की अग्य एक बुंत सा ऐसा उचली बोले कहां उचली अगे पता नहीं कहां उचली अगे अगे ये नमबर राइट अंसर है सागर की लहरों पर क्यात्रा बढ़तानते हैं इसके लेखा क्वण है सागर की लहरों पर राहुल राज जी मोहिच जी सागर की लहरों पर तेरा नमबर का question है सागर की लहरों पर सागर की लहरों पर हम क्या करेंगे सागर की लहरों पर हम करेंगे भागबत क्या करेंगे भूले से अब हम सागर की लहरों पर भागबत करेंगे भागबत है ना भागबत से भागबत सरणों पात जाए सागर की लहरों पर C नमबर आपका बिल्कुस सही हो जाएगा C नमबर राइट अंसर है चीडों पर चीडों पर चांदनी इसके लेखा क्वन है जल्दी से बताओ चीडों पर चांदनी चीडों पर चांदनी बताइए जल्दी से तो आपको बताइए कि सर्चीनों पर चांदनी निर्मल निर्मल लगती है निर्मल बर्मा आपका बिल्कु सही आंसर हो जाएगा नेक्स्ट कॉस्चन यहाँ पर आते हैं आखरी चटान आखरी चटान इसके लेकक वने 15 नंबर में सेयर कर दो दोस्तो शंद्या जी आर्जू जी तनू जी सभी लोग सेयर कर दो आखरी चटान की लेकक बताना है नेक्स्ट है देश बिदेश नामा क्यात्रा बर्तान की लेकक वने देश बिदेश बिदेश देश बिदेश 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 सोला नंबर का क्वेस्टन है सबी आंसर आ जारा है देश विदेश की रचनावार बताना है दिप जी गगन जी चैन करो और अनन्द जी देश विदेश शोला नंबर का क्वेश्चन है सभी का उत्तर है दिनकर राम धारिश है दिनकर बोले देश विदेश में दिनकर दिनकर जो है न देश विदेश में घूमते हैं दिनकर हरी गाटी के लेकक कोण है हरी घाटी डिक बताना है मदा जी नीता जी जिन भी साथियों ने दोस्तों अनौस परचेस करना है आप नोस परचेस कर सकते हैं यह तीनों नोस नंदोस्तों मात्र 20 रूपे में आप अपने घर पर मंगवा सकते हो अगर केवल यह मंगवाना है पर 3000 MCQ तो 5000 इंडिया नवे में और अगर केवल दो यह सेट मंगवाना है तो यह आपको पढ़ेंगे पोस्ट चार सा है 16 शों में ठीक है इस पीट पोस्ट से आपके घर पर आएंगे जिनको भी मंगवाना है संपर कर लेना ठीक है हरी घाटी की लेखक कौन है यह आपको बताना है हरी घाटी 17 नमबर का कोस्टन है 17 नमबर की कोस्टन में 27 ने बताया है कि सर हरी घाटी रगुबंस की किरपा से हरी भरी है घाटी हरी भरी है गाटी रगुबंस की किरपा से हिंदी की प्रतम यात्रा साहित की पुस्तक है तो क आसता जी संजुगर बताएंगी अठाइरा का राइट अंसर बताना है सर्यू पार की अत्रा याइब चाहर अल्हेम पार की इसके है भारतेंदु जी हो नमबर सहिए कौनसी क्रती श्रीकांद वर्मा की है 19 में श्रीकांद वर्मा की कौनसी है बताइए श्रीकांद वर्मा की क्रती कौनसी है अप्रबासी की आत्रा है अपोलो का रात्याद है योरोप की या पर इनवे से कोई नहीं श्रीकांद वर्मा की बताना है कौनसी क्रती है बताईए बांकेलाल जी राकी जी पायल रानी जी स्रीकांद बर्मा की कौस्ची है 19 नमबर के कौस्चन में रापका उत्तर है B अपोलो का रत कई बार एक्जाम में आया कौस्चन अपोलो का रत स्रीकांद बर्मा अपोलो का रत स्रीकांद बर्मा भी नमबर तंतरा लोग से यंद्ट्रा लोग तक इसकी रचना कार बताना है बीज नमबर में संतरा लोग से यंद्ट्रा लोग तक प्रियंका जी जिन भी सात्यों को एड़ बीज़ से लेना है अब आप 15 चों में एड़ बीज़ ले सकते हैं दोस्तों PGT PGT वाले Master Cutler वाले MPTAT वाले साती है ना और KBS वाले जिनको भी दोस्तों इंदी साहित पढ़ना है बहुत अच्छे से ट्रिक से पढ़ना है संत्रा लोग से अंत्रा लोग तक के इसकी रचनाकार कौन है 20 नमबर का क्वस्चन है वो तरे डाक्टर नगेंदर के जो का नमबर है वो बिल्कु सही है उड़ते चलो यात्रा व्रतान्थ के लेख कोन है उड़ते चलो उड़ते चलो परभाकर माचवे निरमर बरमा रामग्ष बैनी पुरी या विर रामकुमार बरमा 21 state का उत्रवतना ह बहुती सांदर क्वेस्चन है कि इस नंबर में उड़ते चलो उड़ते चलो यात्रा व्रतांत और अपने पड़ा है कि सर उड़ते चलो उड़ते चलो और ब्रक्ष पर बैठ जाओ ब्रक्ष पर बैठ जाओ ब्रक्ष तो राम ब्रक्ष बैनीपुरी सी नमबर सही है उड़ते चलो उड़ते चलो और ब्रक्ष पर बैठ जाओ राम ब्रक्ष बैनिपुरी ठीक है लोहे की दिवार के दोनो और लोहे की दिवार के दोनो और इसके रचनाकार आपको बताना है लोहे की दिवार के दोनो और चैन करदो दोस्तो एक बार सेर्भी करदो ज़्गी से श्या चैस्पाल है असक है या फिर जैनेर कुमार है लोहे की दिवार के दोनों और 22 नंबर का कॉस्चन है 22 में सबी साती बताएंगे राइट आंसर और आपका यहाँ पर उत्तर जारा की सर एसपाल लोहे की दिवार की दौन ओर एक रती है एसपाल की एसपाल बी नमबर आपका बिल्कुश है ठीक है अगले कौस्चिन की उरा हम बढ़ते जा रहा है सभी साती लाइक सेयर जरूर करते रहें ठीक है यहां पर आता है पार उतारी कहां जई हो इसके लेखक धरमवीर भ प्रभाकर दुवेदी पार फंटरी कहें जाई हो। कि या स rav.: 23 नमबर का go Schmidt है श raid Хотा पार फंटर कहीं जाई हो। बताओ जठी से ततंतितां आ आप पार फंटर कहीं जाई हो। यह जो रचना है कि मादी ए रचना है। प्रभाकर दोवेदी प्रभाकर कहा जई हूँ बढ़ इसके लेखक कोशिन है चौबइस में पता ही आपको देखा बटता जी रुची जी अरुडी जी बंद्रा जी आपको देखा पाकस्तान पूछा गया आपसे बंटी जी 24 नमबर का question है 24 में शबी लोग बहुत ही अच्छा question है सभी का उत्तर आखों देखा पाकिस्तान आखों देखा पाकिस्तान इसके रचनाकार बताना है शही उत्तर है कमलेशुर आखों देखा पाकिस्तान कमलेशुर डी नमबर आपका बिल्कु सही है गोरी नजरों में हम यात्रावड़तांत इसके लेकक 25 में गोरी नजरों में हम बीरेंद्र जी सुवेदार जी चैन करो बिंदू लता जी तनू जी अनीता जी गोरी नजरों में हम 25 का 27 सर बताना है 25 में गोरी नजरों में हम, गोरी के नजरों में कहा गए, बोले गोरी के नजरों में नाचवे गए, तो नाचवे से हो जएगा प्रभाकर माचवे, सी नमबर आपका सही है हस्ता निर्जर दहकती भट्टी हस्ता निर्जर दहकती भट्टी इसके लेककवन है 26 नमबर में हस्ता निर्जर दहकती भट्टी धरंबीर भार्टी राजद रवस्ती विश्णु प्रभाकर कनया लाल नंदन हस्ता निर्जर दहकती वट्टी चेंड करो हस्ता निर्जर दहकती वट्टी 26 का उत्तर है सभी का उत्तर है किसर विश्णू विश्णू की किरपा से हस्ता है निर्जर दहकती है वट्टी जी नमबर आपका बिल्कु सही है नेक्स्ट है सफरी जोले में शपरी जोले में किसकी क्रती है 27 में सपरी जोले में सपरी जोले में 27 नंबर का कॉस्चन है सपरी जोले में टारगेट जी बताइए राजियू जी हैमंत जी सपरी जोले में बोले सपरी जोले में है किसके जोले में है सपरी बोले अजित कुमार के जोले में सफरी अजित कुमार के जोले में क्या है सफरी है सफरी सफरी याद कर ले ना सेलानी की डायरी इसके रचनाकार को ने 28 में सेलानी की डायरी के एम जी बिजय कांग जी सेलानी की डायरी बताना है 28 नमबर का उत्तर बताना है शबीका उत्तरे की सर सेलानी की डायरी और सेलानी की डायरी के जो रचनाकार है 28 में वो है राज़ेंद्र अवस्ती सेलानी की डायरी दी नमबर आपका बिलकु सही है राज़ेंद्र अवस्ती बिलकु सही है पडोस की खुस्बू पडोस की खुस्बू बताना इसके लेका क् सेट करें 29 में Self Study Classes का एप जरू डाउनलोड कर लो दोस्तों है ना पड़ोस की खुस्बू है ना कहां गई है 29 नंबर में और सभी लोगों ने सांदार आंसर बताए कि सर पड़ोस की खुस्बू गई है राम के दरस करने पड़ोस की खुस्बू राम के दरस करने गई है तो राम दरस मिस्त्र यह जो यह नंबर है यह नंबर आपका बिल्कु सही है राम दरस मिस्त्र है ना यातना सिवर में यातना सिवर में बताना इससे उप्रिसाद हैं रमेश चंद्र हैं रमेश चंद्र साय हैं एमान सु जोसी हैं करनस हैं चोहान है यातना सिवर में बताना है यातना सिविर में इसकी रचनाकार कौन है तीस का उत्तर बताना है तीस नंबर का तीस नंबर का उत्तर है यातना सिविर में यातना सिविर में हैना यातना की सिविर में हमानसू जोस में आ गया हमानसू जोसी हमानसू जोस में आ गया लिबरटी के देश में आत्रव रितांत के लए अगतीस नहीं, लिबरटी के देश में 31 नमबर का क्वीं है, लिबरटी के देश में राइट आंसर है, क्या है सही सीतेस आलोग लिबर्टी के देश में सीतेस आलोग बी नमबर सही है बी नमबर लिबर्टी के देश में सीतेस आलोग सीतेस आलोग बी नमबर ठीक है अन्तिहीन आकास अन्तिहीन आकास के लेका कुन है अन्तिहीन आकास 32 नमबर में 32 का राइट आसर बताना है 32 का अन्तिहीन आकास पुलिसर ये अन्तिहीन जो आकास है ये तो विश्व में फ्यला है विश्व में फ्यला अन्तिहीन आकास अंतिहीन आकास कहा कहा पर फेला है तो यह फेला है विश्वे तो विश्वनात्यवारी C NUMBER आपका बिल्को सही विशुनातेवारी सही है जहां फबारे लहूर होते है एक रती किसकी है जहां फबारे लहूर होते है पताइए प्रदीप जी चैन करिये जहां फबारे लहूर होते 33 NUMBER रोज रात टिरी 9 वजे किलास होती है दोस्तो जिनको एड़ीशन लेना है एड़ीशन वाले पैड़ वाले सातियों की रोज किलास होती है पाँच बजे है ना तो पास से होती है पाँच चालीस तक है ना पाँच चालीस तक और साड़े छे से होती है दोस्तो साथ दस तक के पैड़ वालों की किलास होती है है ना जा फबा अकेला आकास, इसके रचना कार बताना है हमें, बताईए साधरा जी, अनीता, परवती जी, बिंदुलता जी, हैना, राजियु जी, पायलानी जी, सभी लोग बताईए दोस्तों, सेर भी कर दीजिए, रोज रात त्री नौबज इसी प्रकार से आपको बढ़ना है, कितना अक अकेला आकास, नरेश महता, उसके बाद यहां पर आता है आधी रात का सपर, इसके लेकक कोन है, आधी रात का सपर, इसके लेकक बताना है, बल्लब डोबाल है, सीतेस आलोक हैं, गिरधर राठी हैं, मंगलेस जबराल हैं, आधी रात का सपर, 35 नंबर का क्वेस्चन है, 35 मे शबी लोग बताएंगे आधी रात का सपर बताओ अब भाई कोई भी व्यक्ति आधी रात का अगर सपर करेगा तो कैसे करेगा उन्हें सर बल से करेगा बल बल से करेगा बल पूर्वक करेगा आधी रात का सपर है ना दिन में तो लोग निकल नहीं पाते आधी रात का सपर बल से करेंगे तो बल्लब डोवाल का नंबर मैं कहती हूँ आखिन देखी बताओ एक किर्टी किश्की है तू कहती है कागज की लेकी और मैं कहती हूँ आखिन की देखी 36 नंबर का कोश्चन है वो शबी का उत्तर है की सरपदमा सच देवा सच में कहती हूँ आखिन देखी बोले आखिन देखी तो कैसी होती है सच होती है सच आखों कोई देखी सच तो मैं कहती हूँ आखिन देखी पदमा सच देवा यानि B नंबर यात्रिक किसकी करती है यात्रिक यात्रिक बताना है संजू दोबे जी बताइए चेन करना है शिलपा जी महेंद्र केम जी अजली जी बताइए यात्रिक किसकी करती है 37 नमबर का question है 37 का उत्तर है कि सर यात्रिक जो करती है कि करती है सिवानी किसकी है सिवानी की है यह जो का नमबर है सिवानी आपका बिल्कुस है यात्रिक यात्रिक अपन को यादर्टिना बुलिसर सिवानी कहां गई यात्रिक पे गई है यात्रा यात्रिक पाकिस्तान का मतलब क्या पाकिस्तान का मतलब क्या 38 नंबर में यारोन जी बताइए पाकिस्तान का मतलब क्या अनीता याताओ हरीश जी पाकिस्तान का मतलब क्या क्या विजय सहेगल प्रदीप पंथ असगर बजाहत सिबेंदरन 38 का उत्तर बतना है और राइट आंसर इसका जा रहा है पाकिस्तान का मतलब क्या उत्तर हो जाएगा असगर बजाहत सि नंबर आपका सही है असगर बजाहत बिलकु सही है मौण जोदलो मौण जोदलो के लेकक कोन है दोस्तो और सभी साती लाइक जरू कर दें दोस्तो मित्रों को सेयर भी कर दें कि लास रोज रात त्री नौ बजे होती है मनीसा सीवी जी है ना तो मौन जोदरो इसके लेका के आम थानवी है ना पुले मौन जोदरो देखने की थानी है हमने थानवी थानवी अपन को याद करोगे ठीक है थानवी कस्मीर के सेर कस्मीर के सेर चालीस नंबर का कस्मीर के सेर पताना है सेर, सेर, तो कस्मीर के सेर, चालीस में कस्मीर के सेर कैसे हैं, सेर, पुरिसर, सत्य हैं, सत्य, है ना, सत्य बती मलेक, कस्मीर के सेर में, सत्य बती मलेक, तो उत्तर, चालीस नमबर में, सभी का उत्तर, डी नमबर, ठीक है, बहुत बढ़ी आप, अंगले कोस्टन की सब्सक्रामार दाइगे रिपोर्टाज कि तुल्की Google है एक मसरे बोटी खोश नहीं ब्राइब प्रांस की क्या करना रिपोर्ट करना रिपोर्ट रिपोर्टाज विधा का प्रारम किस पत्रीका से माना जाता है दो नंबर किस पत्रीका से बहुत अच्छा क्वेस्चन है किस पत्रीका से माना जाता है आस्था जी सेयर कर दिया करो दोस्तों ये रोज रात्री नो बजे कितनी स्पेसल क्लास आप लोगों को आती है इतनी अच्छी क्लास आप लोगों को आती है कि आप लोग रिपोर्टाज विधा का प्रारम किस पत व्वाब, रुवाब पत्रीका से बिदा का प्रारम माना जाता है रिपोर्टाज का प्रारम रिपोर्टाज का प्रारम कब हुआ कब हुआ ये भी आप बता दो इसका प्रारंब माना जाता है कम से बताओ 35 से या 36 से 38 से तो आपका राइट अंसर क्या जा रहा है रिपोर्ट आज का प्रारंब कब से माना जाता है रिपोर्ट आज का प्रारंब कब से माना जाता है तो आपका उत्तर है दोस्तों कि ये 36 से माना जाता है दोस्तों 1936 शी नमबर 36 से ठीक है उसके बाद हिंदी के प्रतम रिपोर्ट आज लेका कोई है बताइए जल्दी से बताइए हिंदी के प्रतम रिपोर्ट आज लेका ठीक है और यहाँ पर दोस्तों इसको सुदार लो ये 1936 ही माना जाएगा इसको सुदार लो एक बार ठीक है तीन नमबर का आपका जो हो जाएगा वो डी ही हो जाएगा ठीक है क्योंकि जो रूपाब पत्र निकला था वो 1938 पत्रिका के दिसंबर 1938 अंक में हुआ है इसका है ना ठीक है तो यहाँ पर आप डी नमबर लगा दो क्योंकि आपको पता है लेक्षमी पुरा है जो है ना रचमी पुरा हिंदी का प्रतम रिपोर्टाज माना जाता है और इसका प्रिकासन हुआ था हैना रूपाब पत्रिका के दिसंबर 1938 अंक में हुआ था तो 1938 आप लोग लगालो डी नमबर लगालो जो बिलकु सही है इंदी के प्रतम रिपोर्टाज लेकख को अनमार जाते है इसका उत्तर बता दो शवी ओु worldwide चार नमबर का कोस्चन है इंदी के प्रतम रिपोर्टाज लेखक चार का उत्तर है शवी का उत्तर है शियोदान से चोहान ये जो का नमबर है शियोदान ठीक है ये प्रतम रिपोर्टाज कर लेखक माण जाते हैं और इनों ने लेखा था लच्छमी पुरा और इस लच्छमी पुरा 1938 में है रूपाब के दिसंबर अंक में प्रकासे तुगाता दोस्तों दिसंबर अंक में प्रकासे तुगाता तो 1838 से ही इसकी शुरूआत मानी जाती है है रेना हिन्दी का प्रथम रिपोर्ट आपको बताना है कौज़सा है हिन्दी का प्रथम रिपोर्ट आज बता दीजिए तूफानों के बीच है लच्वी पुरा है पिलाट का मोर्चा ये लिमोड़े का बजार है चैन कर्दु जन्दी से बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है हिंदी का प्रतम रिपोर्टाज हिंदी का प्रतम रिपोर्टाज बताइए पांच नंबर का क्वेश्चन है सबी लोगों ने बताए कि सर ये तो लच्छमी पुरा है लच्छमी पुरा लच्छमी पुरा 1938 में प्रकासित हुआ है लच्छमी पुरा ठीक है और रिपोर्टाज बिधा का प्रारंब ये माना जाता है अब यहां चटबी नंबर का क्वेस्चन है तो आप क्या उत्तर लगा होगी पुर्टाज बिधा का प्रारंब अगर इस प्रकार से पूंचा जाएगा तो लग बग आप क्या लगा ओगी दुत्य बिश्वियुद्य के आस पास से माना जाता है अगर एसा पूंचा जाए तो दुत्य बिश्वियुद्य आपको लगा देना है ठीक है यह यहां तो यहां पर आपको जो बी नमबर है बी नमबर आपको लगाना है उसके वास से उदान से चो अंदोरा लिकित मौत के खिलाब जिन्दिगी की डडाई रिपोर्टाज किस पत्रीका में चपा इस पत्रीका में चपा यह आपको बताना है बताएए तो यहां पर स्योदान से चोहान का है साथ नमबर का और आपका उत्तर विसाल भाराते सीनमबर आपको लगाना है बहुत यह अच्छा में dein चैन करिए जग्दी से तो यहाँ पर कौन सा रेपोर्टास प्रकास चंद गुप्त का नहीं है तो उत्तर हो जाएगा प्राग एक स्वपन है यह नहीं है ठीक है अंगले कौस्चन के और हम बढ़ेंगे अंगला कौस्चन यहाँ पर आ रहा है अंगला कौस्चन यहाँ पर आ रहा है दोस्तों पिलाट का मोर्चा पिलाट का मोर्चा इसकी रिचना कार कौन है नौ नमबर का कौस्चन है पिलाट का मोर्चा बताओ फिलाट का मोर्चा फिलाट का मोर्चा बताईए जन्दी से नौ नंबर का कोस्चन और सबी लोगों ने उत्ता लगया समसीर बहादुर से पिलाट का मोर्चा कौन समार रहा है तूफानों के बीच रिपोर्टाज के लेखा कौन तूफानों के बीच तो यहां पर तूफानों के बीच इस रिपोर्टाज के लेखा क्वताना है तूफानों के बीच बोले रांगे रागव मदद करेंगे दस नंबर में प्राग एक स्वपन रिपोर्टाज के लेखा कौन है प्राग एक स्वपन है प्राग एक स्वपन है तो यहाँ पर प्राग एक सापने ग्यारा नंबर की कोस्चन में शबी का उत्तर बिल्कु सही आसराया की सर निर्मल बर्मा प्राग एक सापने यानि कि उत्तर है आपका भी निर्मल बर्मा ठीक है डिर्वाल बरमा प्राग एक सो अपने पहाड़ों पर प्रेम माई संगीत पहाड़ों पर प्रेम माई संगीत रिपूर्ट आज के लेका कोण है पहाड़ों पर प्रेम माई संगीत पहाडों पर प्रेमबाई संगीत 12 नमबर का क्वेस्चन है सभी लोग बताएंगे जबी का अंसर जारा की सर पहाडों में प्रेमबाई संगीत सुनकर कि क्या होता है अस्क निकल जाते अस्क तो पेंदरनाथ अस्क के नमबर बिल्कु सही है क्रांती करते हुए आदमी देखना इस रिपोर्टाज के लेकग कोन है क्रांती करते हुए आदमी देखना क्रांती करते हुए आदमी देखना इसके रिपोर्टाज 13 नमबर का क्वेस्चन है 13 में सभी लोग ने उत्तर लगाया क्रांती बोले कमल की क्रांती कमलेश्वर जौदा का राइट आंसर है और सभी का उत्तर है विवे की राय विवे की राय है जुलूस रुकाय बाड़ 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 ठीक है अंगले क्वेस्चन की और हम बढ़ेंगे यहां पर आते हैं पेरिस के नोट्स पंद्रा में पेरिस के नोट्स बताई रामकुमार बर्मा रेणू से उसागर मिस्तर धरंबीर बारती पेरिस के नोट्स पंद्रा का उत्तर है ठीक है तो पेरिस के नोट्स और पंद्रा नंबर की क्वेस्चन में सभी का उत्तर है रामकुमार बर्मा का नंबर आपका सही है कौनसा रेणू का नहीं है सोला में रेणू का कौनसा नहीं है एक नंबर का सोला नंबर का क्वेस्चन है रेणू का रेपोर्ट आज कौनसा नहीं है शबी लोग आत्र बता रहे किसार इसमें लगा दो रिड़जल धंजल तो है नेपाल की क्रांती है सुरत आसुरत पूर्व है और यह नहीं है जी है तो यह से जी है यह वाला रेणू जी का नहीं है पढ़े सुना नहीं का एक लब्ब के नोट्स के सत्रा में एक लब्ब के नोट्स इसकी रचनाकार कोन है एक लब्ब के नोट्स बताना है मौटिवेशनल जी सोहानी जी स्रीकांद बर्मा है रामकुमार बर्मा है रेणू जी है ना तो अठारा का उत्तर बताना है शबी लोग बताईए राइट अंसर है कि सर कहां लड़ेंगे बोले सिव के सागर में बे लड़ेंगे हजारों साल ठीक है ये नमबर युद्ध्यात्रा रिपोर्ट आज है किसका है उन्नीस में युद्ध्यात्रा नौ पैतारीस पर किलास आएगी तिर्की गुरु यूटूब चैनल पर नौ पैतारीस पर ठीक है तो उन्नीस नमबर के क्वेश्चन में युद्ध्यात्रा धरंबीर युद्ध्यात्रा करते हैं ठीक है बहुत बढ़ जाग अंगला एक और क्वेश्चन है कौन सा सब्सक्राइब करना है तो इस नंबर पर संपर करना है ठीक है जिनको भी मंगवाना आप संपर कर सकते हो और प्राडर कर सकते हो ठीक है इस नंबर पर आपको संपर करना है इन्दरण तर इसी परकार से बने रहना है नौप एतालीस पर आपको किलास मिल लए है तिरकी गुरु यूट्व चैनल बढ़ ठीक है तो सभी सातियों को धन्डबाद सभी लोगों को जय हिंद दोस्तो अगर आप MPTAT exam की तैयारी कर रहे हैं TGT PGT की तैयारी कर रहे हैं GIC KBS DSSB LT grade आदी exam की तैयारी कर रहे हैं और दोस्तो पंजाब master grader HTAT HPTAT UGC net आदी exam की तैयारी कर रहे हैं और हिंदी साहित आपका subject है तो हिंदी साहित के लिए बहुत ही bumper तरीके से book launch की गई हैं दोस्तो यह बहुत ही बड़ी नोट्स हैं और दोस्तो क्रमबध हैं भिष्तरित हैं ट्रीक भी इसमें आपको महत्पुन महत्पुन बिलेंगी तो यह फस्ट पार्ट है आपको दिखरा होगा हिंदी साहित का पद्य साहित ठीक है और यह इसका दूसरा पार्ट है यानि कि गद्य साहित पूरा हिंदी साहित का इतिहास में है आज मैं आपको इसका पूरा रिव्यू देने वाला हूँ कि किस प्रकार से यह दोस्तो पुष्टक बनाई गया है ठीक है अगर आपको अच्छा लगे तो दोस्तो मैं नंबर दे रहा हूँ आपको 9098609291 इस नंबर पर संपर करके इन वोकों को दोस्तो आप अपने घर पर मंगवा सकते हैं तो हिंदी साहित का निचोड और तिरिकी इतिहास पद्य साहित के बारे में सबसे पहले अपने यहां पर देखेंगे तो यहां पर आप देख सकते हो सबसे पहले तो इसकी बिसह सूची इस परकार से देख लो कि इस पद्य साहित में आपको क्या क्या मिलने वाला हिंदी भासा देव नागरी लिपी, हिंदी साहित का इतियास लेकन कि स्रोत, हिंदी साहित, आदिकाल, भक्तिकाल, दीतिकाल, आदुनेकाल में, दुवेदी योग, है ना भारतेंदु योग, चायाबाद, प्रगतिबाद, प्रियोगबाद, नई कविता नवगीत, हिंदी साहित की नवीन भासा हैं बोल जाती है, इसका बर्गी करण यहाँ पर दिया है, कि किस प्रकार से इसका उद्भाव और बिकास हुआ, और यह पूरे के पूरे भासा के बारे में दिया है बिलकुर दोस्तों, यहाँ संस्क्रेट, मद्यकारी, नार भासा, ठीक है, इस प्रकार से, यहाँ पर आपको अपभरंस की रचनाय मिल जाएंगी देखने इस प्रकार से ठीक है तो यहाँ पर देखते हैं हिंदी की प्रमुक बोलिया नामकरण करता है जैसे यहाँ पर ट्रिक बनाई गई है यह ट्रिक देखो यहाँ पर यह बड़िया ट्रिक मिलेगी पस्चमी राज गुजरात के खड़ी बुंदेडी ब्रेजभान हरी के पास तो यह ट्रिक है यहाँ पर पहाड़ी हिंदी जैपुरी माल में बाती की मारबड़ी है यह ट्रिक है ठीक है पहाड़ी घरवाली कमाउनी है इस प्रकार से ट्रिक भी दोस्तों इसमें आपको देखने को मिलेंगी तो यह हि यहां पर दोस्तों अपनको लिपी के बारे में आएगा लिपी ठीक है लिपी के बारे में देखेंगे यहां पर अनुसूचियां भी दी हैं यहां पर आपको देख रहे हैं देव नागरी लिपी ठीक है तो लिपी की परिभासा इस प्रकार से अलग-अलग लिपी सबसे प्र पूरी की पूरी आपको मिलेंगी यहाँ पर दोस्तो नाम करण किस विद्वान ने क्या नाम करण किया है हिंदी का प्रिथा महाकाब रासो परमपरा यहां से भी कॉस्चन आते हैं ठीक है इस चीज को आपको देखना है और दोस्तो इसके बाद दोस्तो आपको पूरा का पूरा एक एक रचनाओं के बारे में बिस्तार से दिया गया ठीक है फिर यहां पर अपन देखें तो भक्तिकाल का आएगा पूरा यहां पर आदिकाल की पंग्तियां दी है आदिकाल की रचनाए दी है आदिकाल के बारे में महत्पूर्टत्थ भी दिये हैं फिर यहां पर आता है भक्तिकाल यह भक्तिकाल के बारे में पूरा है ना किस प्रकार से भक्तिकाल का ओदय हुआ प्रमुक कथन कौन-कौन से हैं फिर भक्तिकाल में यहां पर देखें तो यह भक्तिकाल का पूरा दिया है ठीक है भक्तिकाल क पुष्टी मार्ग, रादावल्लब संप्रदाय, हरिदासी, रुद्र संप्रदाय, शबी के बारे में इसमें दिया है, संत काभी की विशेष्टा है, एक एक चीज यहां पर आपको मिलेगी, तो यह पूरे के पूरे तक्ते दोस्तों इस प्रकार से आपने देखे, हैना क्रश्ण वक्ति साका देख सकते हो, क्रश्ण वक्ति साका के बारे में बताया, क्रश्ण काभी के महत्पूर्द तक्ते यहां पर आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है, तो यहां पर दोस्तों हटी जी, राम सहाय, इस सारे के सारे आएंगे, फिर यहां पर पूरी की पूरी रीतिकाल की पूरी रचना है, इस प्रकार से करम बद्द आपको देखने को भिलेंगी, रीतिकाल के महत्पूर तत्थे यहाँ पर आ गए, ठीके, रीतिकाल की जो पंक्तियां, पंक्तियां भी यहाँ पर हैं दोस्तों, बैयारी, बोधा, और फिर आता है यहाँ पर आधनेका वाल और भारतेंदुयोग टिक है इस प्रकार से गट्दे का विकास ःपकर आपको देखो है नहां भारतेंदु योग में अन्ह Gefangumm में भारतेंदु मंदलके कभी बाल बारती के प्रैम का पुड़ाप जगमे CC when बनी हैं ठीक है उसके बाद यहां पर आते हैं तो दोस्तो भारतbourg TU पर पूरा का पूरा दोस्तो इसमें डिया गया है यहांपर नई कविता नई कविता से सब्मंदित महत्कूर तथ्थ दिये गए है ठीक है और दोस्तों यह पूरे की पूरी हिंदी की गद्य साहित की वोग है दोस्तों है ना गद्य और पद्य तो ये पद्य साहित की है इस प्रकार से पूरा का पूरा आपने इसका रिब्यू सबसे पहले ही देख लिया था है ना कि किस प्रकार से क्या क्या तत्थ है आपको इसमें मिले वाले सबसे पहले तो आपने देखा कि यहाँ पर देख लो जे इंदी भासा, देव नांगरी, हिंदी साहित इतियास लेकन कि स्रोत, वक्तिकाल, है ना हादिकाल, वक्तिकाल, रीतिकाल, भारतेंदु योग, दोवेदी योग, ठीक है, शायाबाद, प्रगतिबाद, प्रियोगवाद, नई कव पितार, नावगी, तो इस प्रकार से आपको मिल ले वाली, ठीक है, अब इसी में हम बात करें, दोस्तों, यह दोनों सेट आते हैं, और यह दोनों सेट आएंगे, आपको 1600 रोपे में, 1400 की सेट हैं, 200 रोपे पोस्ट चार्ज लग जाएगा, गद्दे साहित का सबसे पहली हिंदी में प्रिथम, हिंदी में बेबेद, यानि की दोस्तों, परुस्कार आदी सारी, हिंदी पत्र पत्री का प्रमुक का थन, कुछ डाउट्स वाले प्रस्टने भी हैं, ठीक है, तो इस प्रकार से यहाँ पर इसका एक बार रिव्यू देखें, तो हिंदी गद्द का व स्मर्निय तत्त दोस्तों, यहाँ से टी जी टी में कई क्वेस्टन आये थे, रूपक के दस भेद आये हैं, है ना, तो यहाँ पर यह आपको पता है, पिछली बार आया था, कि ब्रह्मा ने या जुर बेश से अभिनाय, या अभिनाय कहां से लिया, इस प्रकार से पूचा यहाँ पर यह देखो, प्रासंगे कथा, पता का, प्रकरी, पास्चित सासाद में नाटक के तत्तों कितने हैं, इहा मरग, है ना, फिर यहाँ पर बिसकंबग, प्रवेशक, चूली कांका, संकावतार, प्रख्या, तुत्पाद, मिस्त्र, कथा विन्यास के तीन आधार कौन कौन से हैं, है ना, उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि प्रारंब, कार्यावस्ता, प्रत्यासा, नियतापती, फलापती, बीज, बिंदु, पता का प्रकरी, ठीक है, प्रती मोख, और यहाँ पर देखें तो दोस्तों आपको दिख रहा होगा, नाएक के चार प्रक पूर्वे हिंदी नाटक, ठीक है, यह नाटक के बारे में दिया गया, फिर इसी प्रकार से दोस्तों कहानी, है ना, यह ना, यह नाटक का दुती है, उत्थान योग, नाटक से सम्मंदित महत्पूर्ण नाटक, यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, लेच्श्मिनारण मिस्र के नाटक, बिलकुल क्रमबध भी मिलेंगे, है ना, क्रमबध दोस्तों संसाहित आपको मिल लाएंपर मुख नाटक अब उनके पात्र भी है, यहाँ पर एक पात्र भी दिये हैं, ठीक है, यह नाटक आ गये, महत्पूर्ण नाटक है, बहुत भड़ीया बंपर तरीके से ब बुक में नहीं मिल ले बाढ़े, अब यहाँ पर नाटक के महतपूर महतपूर तथ भी हर टॉपिक के बाद उसके महतपूर तथ भी रखे गए हैं तो यह पूरा का पूरा नाटक हो गया और उसके बाद कहानी कहानी का तत्था तो कहानी का ओदभाव के से योग से माना जाता है हिंदी की प्रतम कहानी कौन कौन सी है अलग-अलग कहानी मानी हिंदी की प्रतम कहानी रामचन सोबर ने कौन सी मानी है बच्चन सेने कौन सी मानी है है ना रायकर्ष नदास देवी परसाद बर्माने कौन सी मानी तो यह कहानी के बारे में पूरा का चेप्तर है और एक कहानी का इस प्रकार से दिया गया है प्रेमचंद के कुछ महत्पूर कहानीकार प्रेमचंद पूरवे योग के थी है ना यह इस प्रकार से देख सकते हैं फिर यहाँ पर प्रेमचंद योग 1916-36 का योग है कर्फंड का फूसे समय में ede कर रचना आपको कहीं मिलेंगाएं किसी भी पुस्तक पुरस्ट कोई भी बैंगी किससी कि क्या ह्यों स्कून कौन कहानी काई और पृत्फंड reading के पादी यहां पर धिए अंगा ओपन्यास का अर्थ सब्ध का सर प्रताम प्रियोक किस ने किया हिंदी का प्रताम उपन्यास कौन कौन सा है पंडित गौरी दत्त है ना प्रेम चंद पूर्वे प्रताम उत्थान लाला स्री नवास ठाक और जगमोहन बालकन भट्त इनके वारे में ठीक है दुर्गा प्रसाद खत्री तो यह पूरा उपन्यास दोस्तो उपन्यास के बाद यहां पर आपन देख सकते है यह पूरी की पूरी बिधाएं यहां पर दी है है ना यह आलोचना दी है आलोचना के बाद यहां पर देखो इस्त्री में मर्स आलोचना है डलेत इस्त्रीमर्स और आलुचना की बाद इह दिया है ठीक defence अब यह अलुचना की महत्पूर्द तत्त हैं तर उसके बाद आती है एक इक कांकी एकांकी के बारे में भी पूरा दिया है हिंदी की प्रथम एकांकी कौनसी है गद्ध की अन्य विधाएं भी दोस्तों यहाँ पर बहुत ही अच्छे तरीके से समझाएं गई है ठीक है यहाँ पर अब देख सकते हैं आप जीवनी जीवनी देखो किसी ब्यक्तिव से इसके जीवन बरताणत पूरा यहाँ यहाँ पर दोस्तों दिया है ठीक है और यह पूरा सब जीवनी के महत्पूरता थे, M.P.C.E.S. सबी के लिए बहुत यह उप्योगी है फिर यहाँ पर देखे हैं आत्म कता है ना आत्मकता की बारे में तो हिंदी की पूरी अन्नेघद्ड बिधाएं है ठीक है और उसके बाद दोस्तो यहाँ पर आप देख सकती हैं कि हिंदी में बिबि-बिबिद में देख जेएं तो बिबि-बिद में का है सहितकारों के गुरूशिष्ष है ना गुरूशिष्ष इसके बाद पिरमखस्ग, शंप्रदय, ठीक है? पुरुषकार, शंबान, पिरमखस्ग, शिद्दान्थ, दर्शन, यह बवेध में है, पास्चात्य काब्रशास्त्री के सिद्दान्त, यहां से भी कोशन आये हुई है. ठीक है? ज्यान पीट पुरुषकार, साहिद अकादिम प्रुष्कार ये बिविद में हिंदी बिविद में देखो भारत भारती शलाका सम्मान हो गया है फिर यहां पर साहित्तकारों के उपनाम है उपनाम है फिर हिंदी की पत्र-पत्रिकाएं ठीक है के हिंदी की पत्र-पत्रिकाएं आ गई पूरी की पत्र-पत्रिकाएं किरम से आपको देखने को मिलेंगी ठीक है पत्र पत्री का उसे फिर आगे दोस्तों हिंदी के महत्पूर कथन अगधा आग दोस्ते हिंदी डाक्टर राम कुमार वर्मा सांती प्रिय दोवेदी राम दरस मिस्र मुक्ति वोद राम विला सर्मा जी के कथन है फिर यहाँ पर कुछ महत्पून डाउट्स वाले प्रस्ण रखे गए लास्ट में जिन प्रस्णों को आपको डाउट से होता है वो प्रस्ण रखे गए ठीक है इस प्रकार से यहाँ पर है ना प्रगतिबाद इनसे संबंदे दोस्तों इसमें बस्तू निष्ट प्रस्न हैं है ना तो इस प्रकास इना टक निबंद कहानी उपन्यासे कांकी जीविनी आत्मकता संश्मन रिपोर्ट आज और यहां पर देखें तो गद्दकाप डायरी नौगी साठो तरी कविता पत्र पत काब सास्त्र बर्णमाला सब्द वेत परियाबाची बिलोम संदी समासुपसर्ग प्रत्य बाक मुहावरे रस चंद लंकार किरिया विसेशन संग्या लिंग सर्वनाम और प्रमुक कथन इस प्रकार से ठीक है तो इस प्रकार से इसमें हिंदी भासा से संबंदे ते कथन है यह दोस्तू निश्ट परस्ण है तो कोल मिला के टोटल मार के दोस्तो तीनओ अगर बुक आपको घर पर मंगवाना है तो आप इन बुकों को अपने घर पर मंगवा सकते हैं 2100 रोपे में अगर गद्द और प्दसाहित मंगवाना है तो केबल आप दोस्तो 16 शो में और आपका बचे जाएगा ठीक है जैसे आधी काल कोई प्रकार से question बस तुनिष्ट प्रस्ण है तो दोस्तों ये तीनों की तीनों book का review मैंने आपको दे दिया कि किस प्रकार से ये book हैं फिर इस प्रकार से उत्तर माला दी जाती है और ये संसो देते दोस्तों बहुती संसो देत दूसरा संस्क्रान है है ना कोई भी दोस्तों बड़ी मुश्किल में आपको कोई फैक्टिस में कोई ऐसा लगेगा कि ये इसमें टाउट से बहुती संसो देत रूप से बनाया गया है ठीक है तो जिन भी सात्यों को दोस्तों ये मंगवाना है नई कविता से संबंदित वो संपर्क करें 9098609291 में ठीक है सभी लोग संपर्क करेंगे और इनोट्स अपने घर पर मंगवा सकते है ठीक है तो सभी सात्यों को धनबाद जरूर संपर्क करें पास्ते है इसमें काब्य सास्त्री के भी दोस्तों प्रश्न है काब्य सास्त्री के भी प्रश्न आपको यहा वाना है संपर्ग जरू करें और दोस्तों वीडियो को लाइक सेर जरू करें जै हिन